So finally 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 so आज हम आ चुके हैं अपने एक और 3D animation mastery course के साथ, जो आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं देखने को मिलने वाला है। वैसे 3D animation का जो प्लेटफॉर्म है बहुत ज्यादा बड़ा है, इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज भी है। देखो, ये एक ऐसा कोर्स है ना जिसके बारे में आपको पूरी क्लैरिटी से इसके बारे में हर चीज पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एक प्रोफेशनल कोर्स है जिसमें अगर आप काम करना स्टार्ट करते हो तो मैं आपको 100% गारंटी देता हूं कि भैया आपका फ्यूचर सेट है। Because ये जो animation की जर्नी है ना, ये अभी से नहीं स्टार्ट है, बल्कि पुरातन काल से ही चलता आ रहा है। क्या पुरातन काल से? जी हाँ, आपने कई सारी मूवीज तो देखी होगी जिसमें गुफा में कुछ स्ट्रक्चर बना के रखते हैं समझाने के लिए कि भाई इधर है क्या चीज और आगे होने क्या वाला है, क्या क्या चीजें होगी। मतलब ये animation की जर्नी अभी से नहीं स्टार्ट है, पुरातन काल से स्टार्ट हुई पड़ी है और इसका जो ट्रेंड है अभी भी है, कल भी होगा और इन फ्यूचर भी रहने वाला है। अब बात करते हैं भाई इसमें अपॉर्चुनिटीज वगैरह है कि नहीं, इसमें काम कैसे करते हैं, स्कोप वगैरह क्या क्या है, पूरा डिटेल से समझाने वाला हूँ ताकि आपका माइंडसेट पहले क्लियर हो जाए कि इसमें काम करूं कि ना करूं और करना है तो क्यों करना है, सब कुछ पहले ये समझ लेते हैं, फिर वीडियो को स्टार्ट करेंगे। देखो, ये जो प्लेटफॉर्म है आपको भी पता है काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में, काफी लोगों को पसंद भी आता है और लोग इसे बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। है प्रोफेशनल कोर्स है, पैसे तो इसमें बहुत सारे हैं, बट इसमें आपको दिल लगा के, मन लगा के हर तरीके से एकदम अच्छे से काम करना होता है। जैसे कि आपको भी पता है कि इसका जो यूज है film, video games, ads, technology, education और डिजाइनिंग एटसेट्रा के लिए किया जाता है। इसकी मदद से हम किसी भी हैवी प्रोजेक्ट को ना बहुत ईजी लैंग्वेज में समझ सकते हैं और समझा भी सकते हैं। तो भाई लोग, आप लोगों को पहले मैं कुछ ऐसे यूट्यूब चैनल्स के बारे में बताना चाहता हूँ ना जो animation के थ्रू लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। चलो उसके बारे में तो आगे बात करेंगे, पर पहले मैं आपको एक ऐसी मूवी के बारे में बताना चाहता हूँ जो 3D animation के थ्रू बनाई गई है, वर्ल्ड की one of the best 3D animated movie है। उसको ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित भी किया गया है। जी हाँ, ये मैं क्यों बता रहा हूँ ताकि आप लोग को पता तो चल जाए भाई कि ऐसा भी कोई सिस्टम है, इतनी कमाई भी इसमें होती है। तो उस मूवी का नाम है टॉय स्टोरी, जिसके 4 से 5 बार बन चुके हैं। हम्म, एक बार देख जरूर लेना, क्योंकि देखो आप ये देख लोगे ना तो आपको समझ आएगा भाई animation है क्या चीज। इस मूवी के जो सीन्स है ना कुछ इस तरीके से डिजाइन किए गए हैं ताकि वो बच्चों को भी पसंद आए और बड़ों को भी। और 3D animation किसको नहीं पसंद है यार, मोटू पतलू जैसे कार्टून्स तो अभी भी आप लोग देखते होंगे, चाहे आपकी एज 50 साल क्यों ना हो। ये एक ऐसा cartoon है ना जो सबको पसंद है। क्यों? क्योंकि इसमें इमोशंस भी साथ में ऐड होता है। लोगों के इमोशंस को अगर आप साथ में अट्रैक्ट कर देते हो तो भाई लिटरली कौन नहीं देखेगा, किसको नहीं पसंद आती है। अब बात करते हैं टॉय स्टोरी ने कमाई कितनी की है। देखो, अगर आप इसके ऊपर रिसर्च करते हो तो इसने अभी तक 300 करोड़ से ज्यादा कमाई की है। कितने घंटे की मूवी है? सिर्फ 2 घंटे की मूवी है और 300 करोड़ से ज्यादा कमाई। जी हाँ, एक बार खुद रिसर्च कर लेना, आप लोगों को पता चल जाने वाला है। आपने भी कुछ सोचकर इस वीडियो पर क्लिक किया होगा, आपके दिमाग में भी ये तो जरूर होगा कि भाई आज की वीडियो में हमें कुछ तो ऐसा सीखने को मिलेगा जिससे हम अपनी जर्नी को आगे बढ़ा सकें। क्योंकि काफी लोगों को मैंने देखा है यार जो 3D animation में अपना करियर तो बनाना चाहते हैं, पर काफी ऐसी चीजें ना होने की वजह से, लाइक पैसे ना होने की वजह से या उसके कुछ टूल्स ना होने की वजह से वो अपने करियर को आगे नहीं बढ़ा पाते हैं। वो भी चाहते हैं कि भाई हम भी कोई मूवी वगैरह क्रिएट करें, कोई शॉर्ट फिल्म ही क्रिएट कर दें, बट कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती है, स्किल्स तो है अपने पास, स्किल्स तो है, बट हमारे पास कुछ ऐसी चीज़ें ना होने की वजह से, लाइक नॉलेज ना होने की वजह से, अच्छी गाइडेंस ना होने की वजह से हमें प्रॉपर तरीके से नहीं पता चलता कि आगे काम कैसे करना है। बट आज के वीडियो देखने के बाद आपको मैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि इस वीडियो के बाद आप एक शॉर्ट मूवी तो बहुत ही ज़्यादा आसानी से बना लोगे। मैं ये तो नहीं बोलूँगा आप तीन सौ करोड़ की कमाई करने वाले हो, बट उससे आप तीस हज़ार की कमाई बहुत ही ज़्यादा आसानी से कर लोगे, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। देखो यार, ये कोर्स कोई मामूली कोर्स नहीं होने वाला है, क्योंकि जब आप इसे देखोगे ना तो आपको खुद पता चल जाने वाला है। एक स्मार्टफोन का ऐसा कोर्स जिसमें आपको मैं शॉर्ट मूवी बनाना सिखाने वाला हूँ। भाई पूरे यूट्यूब कम्युनिटी में आपको किसी ने ना बताया होगा ना सिखाया होगा, क्योंकि वो लोग खुद सोच रहे भाई ये स्मार्टफोन में पॉसिबल है ही नहीं। बट आप लोग खुद सोचो यार, मेरे जितने भी अभी सब्सक्राइबर जुड़े हैं ये animation के हैं, ये लोग खुद बना रहे हैं, काफी सारे कार्टून्स बना रहे हैं, काफी सारे ऐसे शॉर्ट मूवीज बना चुके हैं और बना भी रहे हैं। मेरे पास इंस्टाग्राम पे काफी सारे ऐसे मैसेजेस आते हैं, वो अपने दिखाते हैं टैलेंट की, भाई आज मैंने ये क्रिएट किया, ये क्रिएट किया with the help of smartphone. तो आज की वीडियो आपको पूरी इसी पे डेडिकेटेड होने वाली, सब कुछ डिटेल से बताने वाला हूँ। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ ऐसे चैनल्स दिखा देना चाहता हूँ जो 3D animation में काम कर रहे हैं। उनके सब्सक्राइबर्स, उनके अर्निंग प्लस उनके व्यूज देखकर आप बिल्कुल हैरान हो जाने वाले हो। किस लेवल पे भी कोई काम करके इतनी ज्यादा पहुंच बना सकता है, आपको विश्वास नहीं होने वाला भाई। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, बात करते हैं कि मैं यूट्यूब से क्यों स्टार्ट कर रहा हूँ। देखो, यूट्यूब सिर्फ रील देखने और वीडियोस देखने के लिए नहीं है, इधर आप अपना टैलेंट दिखा के ना पैसे भी कमा सकते हो। चलो आप लोगों को दिखाता हूँ कुछ ऐसे महारथी को जो 3D animation में काम करके करोड़ों अर्न कर रहे हैं। सिंपल सा इधर देखो मैं क्या लिखता हूँ, किड्स वीडियोस। इसके बाद भैया आप कुछ ऐसे चैनल्स को देखने वाले हो जो लाखों करोड़ों में व्यूज छाप रहे हो और अर्निंग उनकी तो पूछो मत। Starting में देख लो कितने व्यूज हैं, एक सौ बहत्तर मिलियन व्यूज। इसकी अर्निंग मैं आप लोगों को बाद में बताने वाला हूँ। नीचे और स्क्रॉल करो, कितने व्यूज हैं, दो सौ सत्रह मिलियन व्यूज। पहले थोड़ा सा मैं वॉल्यूम को लो करता हूँ क्योंकि इनकी वीडियो को हम करने वाले हैं प्ले। अब देखो भाई एड्स आ रहे हैं, वाह अर्निंग तो अच्छी खासी हो रही होगी इसमें। चलो अब इधर मैं देखो ये एड बना है ना, एड भी 3D animation के थ्रू ही बनाया गया। देखो ये क्या है, 3D animation है भाई, ये चीज जो है 3D animation की मदद से क्रिएट किया गया है। ऐसी चीजें आपको मैं सिखाने वाला हूँ, इस तरीके की कुछ बना पाओगे आप, अपने एंड्रॉइड में बना पाओगे। एक शॉर्ट स्टोरी बहुत ही आसानी से बनाने वाले हो। देखो व्यूज कितने इसमें, दो सौ सत्रह मिलियन। इतने ना तो मैंने तो कमी आपको बता दी कि भाई इसमें सिर्फ तीस लाख के करीब कमाई होगी, इसमें करोड़ों में कमाई हुई होगी। आपको पता है यूट्यूब पे एक ऐसी वीडियो है ना जो 3D animation की वीडियो है और सबसे ज्यादा व्यूज उसी पे है। चलो दिखाता हूं आप लोगों को। आपने जॉनी जॉनी यस पापा तो बचपन में काफी सारे ऐसे सुने होंगे ना यार। देखो अब आपको दिखाता हूं सबसे ज्यादा व्यूज, बिलियन में व्यूज, मिलियन में व्यूज, ये कितने हैं, दो बिलियन व्यूज, 3D animation है ये। नीचे स्क्रॉल करो, ये देखो कितने व्यूज हैं, six point eight billion views. YouTube का एक ऐसी वीडियो जो सबसे ज्यादा व्यूज इसी पे आए हुए हैं और इस पे कमाई भी बहुत ज्यादा हुई है। इस बंदे के चैनल पे कितने सब्सक्राइबर आप लोग गैस कर सकते हो, चलो वो भी दिखा देते हैं कितने सब्सक्राइबर हैं। सो आप लोग चेक करो भाई, 55 मिलियन सब्सक्राइबर है। कितनी वीडियोस बंदे ने अपलोड किए, सात सौ छियासठ वीडियो। इधर बंदे चार चार पाँच पाँच हजार वीडियोस अपलोड कर देते हैं, फिर भी उनके एक मिलियन नहीं क्रॉस होते हैं। और इस बंदे ने सिर्फ 700 वीडियोस अपलोड किए और 55 मिलियन से ज़्यादा इसके सब्सक्राइबर्स हैं। और हाँ, इसका एक लौता चैनल नहीं है, इसने अपनी जर्नी में कम से कम ऐसे 10 से 12 चैनल खोल के रखे हुए हैं। अगर आप सर्च करोगे तो आप लोगों को मिल जाने वाले हैं। मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। ये देखो, पहले आप इसकी वीडियोस देखो, अब दिखाता हूँ आपको मिलियन में व्यूज आते हैं भाई इसके। देखो पॉपुलर पे चलते हैं, देखो billion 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 million भाई, 700 मिलियन, 700 मिलियन, 600 मिलियन, और सबसे जो ज्यादा व्यूज आए इस पे है। चलो अब हम दूसरे चैनल पे चलते हैं और उसके चेक करते हैं सब्सक्राइबर्स वगैरह। इसके तो भैया करोड़ों में सब्सक्राइबर है, अर्निंग तो पूछो मत कितनी होने वाली है। जैसे कि ये एक चैनल है, ठीक है, इस चैनल पे सब्सक्राइबर्स देखो और व्यूज वगैरह देख लो आप लोग। उससे छोटा चैनल है वो, अर्निंग आप लोग देखना कितनी होने वाली है। इस पे भी 34 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। कितनी वीडियोस, 338 वीडियोस में 34 मिलियन सब्सक्राइबर। बंदे इधर दो दो हजार वीडियोस डाल देते हैं, उनके 1 मिलियन नहीं क्रॉस होते हैं। और इधर देख लो animation वाली कैटेगरी में इतने ज्यादा सब्सक्राइबर्स और मिलियंस में व्यूज आ रहे हैं, भाई गजब। चलो इसके हम शेयर करते हैं। शेयर पे जाके सोशल ब्लेड नाम का एक प्लेटफॉर्म है, एक वेबसाइट है, जहां पर जाके इनके लिंक को अगर आप पेस्ट करते हो तो आपको इनकी अर्निंग पता चल जाने वाली है। जैसे कि देखो मैं इधर लिख देता हूँ सोशल ब्लेड, देखो लिख दिया है। अब इसमें जो फ्रंट में अपनी वेबसाइट आने वाली ना सबसे टॉप पर, देखो इसी वेबसाइट पे आपको जाना है। उसके बाद क्या करना है, जो आपने लिंक को कॉपी किया हुआ है ना, इधर सिंपल सा उसे पेस्ट कर देना है। जैसे कि मैंने जो कॉपी की थी, इधर मैं थोड़ा सा क्लिक करता हूँ, पेस्ट वाले पे क्लिक करके मैं इधर सर्च वाले पे क्लिक कर देता हूँ। अब देखो जैसे मैं सर्च पे क्लिक करता हूँ, मेरे सामने जो रिजल्ट आने वाला है उससे मैं तो हैरान होऊंगा ही, साथ में आप भी हैरान होने वाले हो, because इसकी जो अर्निंग है आपने सोची नहीं होगी कि इस तरीके की अर्निंग animation कैटेगरी में होती है। तो भाई अपने सामने अपना रिजल्ट आ चुका है। मैं नीचे स्क्रॉल करता हूं और देखो आप लोग इसकी अर्निंग चेक करो, भाई साहब बावन हजार डॉलर तक ये मंथली अर्न कर रहा है, ईयरली तो 10 मिलियन डॉलर तक अर्निंग कर रहा है। बावन हजार कितना होता है मैं आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके दिखाता हूँ इंडियन करेंसी में। सबसे पहले हमें क्या करना है, इधर मैं जाता हूँ होम पे, इधर लिखता हूँ यूएसडी, ठीक है। इसके बाद आप लोग सोचो कितनी होगी बावन हजार। इस समय करंट जो अपनी डॉलर की प्राइस चल रही है वो I think चल रही है तिरासी पॉइंट अट्ठारह, ठीक है, अच्छी खासी अर्निंग होने वाली है, मेरे ख्याल से लाखों में होएगी तीस चालीस लाख, ठीक है। बावन हजार मैं इधर लिख देता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। ओ भाई कितनी अर्निंग है, अर्निंग चेक करो इसकी आप, तिरालीस लाख पच्चीस हजार एक सौ पचहत्तर रुपए animation कैटेगरी में ये बंदा अर्न कर रहा है। और जिसकी हमने सबसे पहले देखा था उसकी तो बिलियंस में भी जाती है, उसकी अर्निंग होने वाली करोड़ों में।
तो भाई साहब इस कैटेगरी में ये इकलौती अर्निंग नहीं है, आप स्पॉन्सर लेकर भी अर्निंग कर सकते हो, आप दूसरे की वीडियोस बना के भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। अगर आप एक मूवी बनाते हो दो घंटे की, सोचो उससे कितनी अर्निंग होने वाली है। टॉय स्टोरी मूवी जो मैंने आप लोगों को बताई, उस बंदे ने 300 करोड़ की कमाई की है सिर्फ एक मूवी बना के, वो भी सिर्फ दो घंटे की मूवीज। मैं तो आपको एक शॉर्ट फिल्म बनाने सिखाने वाला हूँ आपके स्मार्टफोन में, सो आप कितना कमा सकते हो आप लोग सोचो। ये तो चैनल चला रहे हैं, आप मूवीज बना के अपलोड करो यार। मूवीज में जितनी अर्निंग होती है किसी चीज में नहीं होती। यूट्यूब पे हम वापस चलने वाले हैं क्योंकि अब हम मूवीज को सर्च करने वाले हैं और उनकी अर्निंग जानते हो मूवीज में थोड़ी अलग अर्निंग हो जाती है। ये तो एंटरटेनमेंट वाली अर्निंग होगी, पर फिल्म और animation में जब आप काम करते हो ना तो आप लोग सोच लो एक प्रोफेशनल वर्क है यार, उसमें कितनी ज्यादा अर्निंग होती होगी। लाइक अभी मैं इधर सर्च करता हूँ एनिमेटेड मूवीज, ठीक है, एनिमेटेड, और हाँ इसमें कंपटीशन भी कम है, ये तो मैं आप लोगों को बताना भूल गया, क्योंकि एक ऐसा प्रोफेशनल वर्क है ना जो हर कोई नहीं कर पाता है। इसमें मन भी लगना चाहिए, दिमाग भी लगना चाहिए। मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे रील शेयर करना चाहता हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग उसे देखो और समझो वो बताना क्या चाह रहे हैं। अगर आप लोग ये समझ जाते हो तो मैं आपको गारंटी देता हूँ, ये पांच घंटे की जो मैंने वीडियो बना के रखी हुई ना, इससे आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करने वाले, पूरा सीख के निकलोगे। और अगले दिन आपने एक सच में शॉर्ट स्टोरी बना देनी है और मुझे आपने मेरे इंस्टाग्राम पे सेंड जरूर करना है, जिसने भी बना लेना है। और जिसको सीखने में मजा आए ये कोर्स तो कमेंट में जरूर लिखना, भाई मजा आ गया, बहुत तगड़ा कोर्स था। और इसके बाद मैं आप लोगों के लिए एक सरप्राइज भी देने वाला हूँ, वीडियो के अंदर बताऊंगा वो सरप्राइज क्या है। सो वीडियो को जरूर से वॉच करना। आप लोग ये तो देखो भाई, इधर कितनी सारी मूवीज आ चुकी हैं, मूवीज भाई साहब बहुत सारी हैं। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इतना इंट्रो बहुत है यार आप लोगों को समझाने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, आपको कैसे काम करना है, क्या करना है, क्यों करना है, कितनी अर्निंग है, ए टू जेड तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। चलो फिर स्टार्ट करते हैं।
Consistency.
सो अभी मैं अपनी स्क्रीन पे आ चुका हूँ। ये देखो अपना एप्लीकेशन ये रहा, इसको मैं आपको प्ले स्टोर में प्रोवाइड कर दूंगा, सो आप वहाँ से ले लेना। ये जो एप्लीकेशन है मैं खुद भी यूज़ करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, पहले इसके कुछ सेटिंग्स के बारे में बता देता हूँ, इसकी कुछ फीचर्स के बारे में। देखो इधर मैं आपको इन्फो पे जाके दिखा देता हूँ मैं कौन सा वर्जन यूज़ कर रहा हूँ। तो मैं बीटा 2.0 12 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ इस समय। अगर आप देखो यहाँ पर देखने को मिलता है ना ये सेटिंग का ऑप्शन, इसके बारे में आपको बताता हूँ। सेटिंग में देखो आपको सबसे पहले लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको नहीं छेड़ना है। ये जो you I size है ना, ये आपका जैसे कि ये पूरा स्क्रीन है ना, ये जो है पूरा स्क्रीन जो इतना आपको दिख रहा है, ये ये छोटा बड़ा करने के लिए होता है। मैं आपको एक बार माइनस करके दिखा देता हूँ। ये देखो छोटा हो रहा है ना, इसको जैसे मैं बड़ा करता हूँ ये बड़ा हो रहा है। डिस्कॉर्ड होता है, अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हो। और एडिटर क्वालिटी ये होता है जैसे किसी का लो डिवाइस है, सो क्या करना है, इसको लो पे करके रखना। जब भी आप कोई मॉडल वगैरह डिजाइन करते हो, लाइक animation वगैरह देते हो, तो इसे लो करके रखना चाहिए। अगर आप जब animation कर लेते हो, लाइटिंग वगैरह जब देने जाते हैं तब इसे हाई करते हैं, बट हम इसे अभी लो करके रखते हैं, जब लाइटिंग देंगे तब इसे हाई कर लेंगे।
अब हमने क्या करना है, ये देखो आपको इधर इंपोर्ट का ऑप्शन एक देखने को मिलता है, एक न्यू वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। इंपोर्ट के बारे में आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। सबसे पहले न्यू वाले पे हम क्लिक कर देते हैं। न्यू वाले पे क्लिक किया तो देखो कुछ इस तरीके के इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। अब देखो इधर आपको कुछ टूल्स देखने को मिलता है, इधर आपको animation वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इधर आपको मॉडलिंग का देखने को मिलता है, इधर आपको थ्री डॉट पे इसके बाकी होम वगैरह सेटिंग्स के बारे में देखने को मिलता है। नीचे आप बोन वगैरह सेट करते हो, इधर से आप कटिंग वगैरह करते हो। अब कैसे कैसे क्या क्या करना है एक एक करके मैं आप लोग को समझाता हूँ। सबसे पहले मैं इस टूल के बारे में बताऊंगा। और ये देखो ये अपना बीच में जो है ना यहाँ पर अपना सारा मॉडल आने वाला है। देखो जैसे मैं इस क्यूब पे क्लिक करता हूँ तो अपने कुछ मॉडल्स आ जाते हैं। अब सबसे पहले क्यूब वाले में आपको देखो क्या क्या देखने को मिलता है। एक क्यूब देखने को मिलता है, एक स्पेयर देखने को मिलता है, एक सिलेंडर देखने को मिलता है, एक प्लेन, फिर ये फिर ये देखने को मिलता है, ठीक है। और इसके नीचे आपको मोर का जो ऑप्शन देखने को मिलता है ये है स्टोर का ऑप्शन, मतलब स्टोर में कुछ मॉडल्स देखने को मिल जाते हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो फ्री में। देखो काफ़ी सारे मॉडल्स हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हो, ये सारे फ्री वाले मॉडल्स हैं। ये पेड दिखा रहा है, पहले ये फ्री में था, लगता है काफ़ी लोगों ने यूज़ किया होगा इसलिए इसे भी पेड कर दिया गया है। सबने क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको क्यूब वगैरह लेकर दिखाता हूँ। देखो ये क्यूब आ चुका है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि आपने इस animation वाले पे क्लिक नहीं करना है, ये जो मॉडलिंग वाला क्लिक है ना जस्ट इस पर क्लिक करके रखना है, तब ये जो ऑप्शन आपको देखने को मिलता है ना ये आएगा और ये वाले ऑप्शन आते हैं। अब देखो आप जैसे ही इसके मॉडल पे क्लिक करते हो, लाइक देखो मैं आपको दिखाता हूँ, इस मॉडल पे जैसे ही आप क्लिक करते हो साइड में देखो बॉल का ऑप्शन देखने को मिलता है। ये क्या चीज़ है, देखो आप जैसे ही बॉल पे क्लिक करोगे ना तो आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, लाइक कलर का, टेक्सचर का, फिर रिफ्लेक्शन का, फिर नीचे और भी ऑप्शन है जैसे कि ये ट्रांसपेरेंट का। ये सब क्या है, देखो कलर वाले पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो मैं अपने ये जो मॉडल है इसे हम मॉडल कहेंगे, ये जो आपको देखने को मिल रहा है ना ये सब हम मॉडल कहेंगे, ठीक है। क्यूब है तो इसको मैंने कलर देने के लिए इधर से यूज़ करनी है, आपको कलर इधर से देखने को मिल जाता है। अगर आप कलर अपने हिसाब से एडजस्ट करना चाहते हो तो लाइक इधर देखो ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको देखो नीचे स्क्रॉल कर करके ऐसे देख लोगे तो आप अपने हिसाब से इसमें कलर मतलब अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा बेटर लगा था इस एप्लीकेशन के अंदर। अब इधर आपको टेक्सचर का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आपके पास कोई टेक्सचर अवेलेबल, लाइक मैं इसमें कोई भी टेक्सचर ऐड करके दिखाता हूँ, उससे पहले हम इसे व्हाइट कर लेते हैं, because जब टेक्सचर देंगे तो वो येलो सा हो जाएगा जो कि हमें नहीं चाहिए। सबसे पहले मैं इधर अपने फाइल में जाता हूँ, डाउनलोड वाले ऑप्शन में देखते हैं अगर हमारे पास कुछ टेक्सचर अवेलेबल है, सो मैं इसमें ऐड कर देता हूँ। जैसे कि मेरे पास एक बनी का टेक्सचर है, नहीं बट हम इसे नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा हाई क्वालिटी का टेक्सचर हो, लेकिन कुछ बॉडी बिल्डर का टेक्सचर है, सो मैं इसे ऐड कर देता हूँ। देखो अब ये टेक्सचर ऐड हो चुका है, कुछ इस तरीके का टेक्सचर ये आ चुका है इसमें, ठीक है। तो सब कुछ डिटेल से बताने वाला हूँ, लास्ट तक बने रहोगे तो आपको लाइटिंग का, मॉडल डिजाइनिंग का, animation का सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। कैसे करना है, कैसे आप रेंडर कर सकते हो। देखो ये आ चुका है। अब क्या करना है, आप अगर animation वगैरह देना चाहते हो उसके बारे में बताऊंगा कैसे दोगे। अब नीचे आप हल्का से स्क्रॉल करोगे तो ये आपको रिफ्लेक्शन का ऑप्शन देखने को मिलता है। जस्ट आप इस पर क्लिक करोगे तो देखो ये जो इसके मॉडल का देखो थोड़ा रिफ्लेक्ट कर रहा है ना, देखो कलर थोड़ा चेंज हो रहा है, लाइटिंग वगैरह आ रही है इसमें, ये देखो ये रिफ्लेक्शन के लिए होता है, इसका यूज़ भी बताऊंगा आगे, ठीक है, जब जब हमारा जिस जिस टूल का काम आने वाला है उसके बारे में बताऊंगा आपको। अब नीचे आपके देखो पिक्सल वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इसे आप हमेशा ऑन रखना, ठीक है, इसको छेड़ने की जरूरत नहीं है। और नीचे देखो आपके प्लस वाला ऑप्शन भी देखने को मिलता है। ये क्या चीज़ है, देखो जैसे मैं प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो एक और बॉल अपना आ जाता है। मैं इस बॉल पर क्लिक कर दूंगा ये वाइट हो जाएगा। इस बॉल में इसका टेक्सचर है। अब ये किस काम के लिए होता है पहले मैं आपको वो समझाता हूँ। लाइक मैं क्या करता हूँ, इसका एक क्यूब लेता हूँ, इसके बारे में आपको बताता हूँ। इस पर आप डबल क्लिक करो, जैसे आप डबल क्लिक करते हो तो आपका ये ऑप्शन देखने को मिलता है। डबल करोगे या सिंगल करोगे तो आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये देखो ये जो पहला ऑप्शन देखने को मिलता है ये हाइड का होता है। देखो हाइड हो चुका है, बट आपका इधर देखो हाइड का भी ऑप्शन आ चुका है, ठीक है। और नीचे जो ये ऑप्शन देखने को मिलता है ये नेम का, जैसे कि इस क्यूब का नेम आपने चेंज करना है। लाइक मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, इधर मैं वन लिख देता हूँ, ठीक है, बी वन या वन लिख देते हैं, इसे ओके कर देते हैं। देखो नेम चेंज हो गया। आप इसे कॉपी वाला दबा दोगे तो ये एक और मॉडल कॉपी हो जाएगा। लाइक मैं देखो इसे कॉपी पे प्लस कर देता हूँ तो ये देखो कॉपी हो चुका है। देखो दूसरा मॉडल भी आ चुका है। जस्ट मैंने क्या करना है, इसे आगे करना है, ठीक है। इधर मैं कर देता हूँ इस मॉडल को, लाइक मैं इसे आगे कर चुका हूँ, ठीक है। अब देखो ये दोनों का सेम टू सेम कलर है। अगर आप इधर से ना कोई भी चेंज करोगे, लाइक मैं इसे कलर देता हूँ तो दोनों में सेम कलर हो रहा है, बट हमें सेम कलर नहीं चाहिए। तो हमने क्या करना है, इस मॉडल पे क्लिक करना है। लाइक मैंने इस मॉडल पे क्लिक किया हुआ है, इस पर क्लिक करने के बाद जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, ठीक है, इस पर क्लिक किया है, फिर आपको ये बॉल वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करना है, फिर आपके वाला ऑप्शन आ जाएगा। अब प्लस वाले आइकन पे आपने क्लिक करना है, फिर आपको एक और बॉल देखने को मिलेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक कर देना। देखो ये वाइट हो गया। अब इसका टेक्सचर आप डिफरेंट ऐड कर सकते हो। लाइक मैं इसमें कलर दे देता हूँ, देखो ऐड हो चुका है। तो आपको मतलब इस टूल के बारे में पता चल गया, इधर से आप टूल्स वगैरह ले आ सकते हो। लाइक मैं आपको एक और बार दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं ये ले आता हूँ, ये देखो ये आ चुका है, सिलेंडर आ चुका है। इधर मैं स्पेयर भी ले लेता हूँ, लाइक ये स्पेयर आ चुका है। मतलब इधर से टूल वगैरह क्या आता है कि आप टूल्स वगैरह ले आ सकते हो ईजिली। बहुत सिंपल है, बहुत आसानी से आप animation इसमें बना सकते हो। एंड्रॉइड animation का full course है तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। बाकी इधर मोर वाले सेटिंग पे आपको कुछ मैं ले आके दिखा देता हूँ, जैसे मॉडल्स वगैरह हैं, इधर से मैं ले आ देता हूँ, एक सिंपल सा कार ले आ देता हूँ। तो ये जैसे ही डाउनलोड होता है आपको मैं दिखाता हूँ कैसे होता है। सिंपल सा मेथड है यार, आपको बस लेकर आना है। देखो आपका ये मॉडल भी आ चुका है कार वाला। मैं आपको एक छोटी सी animation करके दिखाता हूँ सिंपल सी। उसके बाद हम हाई animation पे भी जाएंगे कि आप हाई क्वालिटी के animation कैसे बना सकते हो अपने एंड्रॉयड में। तो ये हो चुका है। अब देखो इसके बारे में आपको आगे चल के बताने वाला हूँ, बट पहले मैं आपको एक छोटी सी animation क्रिएट करके दिखाता हूँ। और ऊपर देखो आपको क्या देखने को मिलता है, कैमरे का देखने को मिलता है, एक लाइट का देखने को मिलता है। जब आप वीडियो बना लेते हो ना उसके बाद ये काम आता है। तो animation क्रिएट करने के लिए हमें इधर animation वाले ऑप्शन पे जाना होगा। उससे पहले देखो आपको ये ऊपर अंडो रीडो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लाइक मैं इसे बैक करता हूँ तो पीछे चल जाएगा। देखो ये हट चुका है। इधर मैं वापस अपने मॉडल को ले आ देता हूँ तो ये अंडो रीडो का ऑप्शन है। इधर जो तीन लकीरें देखने को मिलते हैं, जस्ट आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लाइक होम का, होम पे प्रेस करोगे तो अपने मेन स्क्रीन पे चले जाओगे। सेव पे प्रेस करोगे तो ये मॉडल सेव हो जाने वाला है। रेंडर पे प्रेस करोगे तो देखो जो आप animation वीडियो बना चुके होगे तो ये रेंडर के समय काम आता है। इसके बारे में बताऊंगा अभी मैं।
थ्री डी इंपोर्ट पे जब आप कोई मॉडल इधर लेकर आओगे इसके बारे में बताऊंगा। थ्री डी एक्सपोर्ट जैसे कि आप किसी को मॉडल अपना शेयर करना चाहते हो तो इधर से शेयर होता है। हेल्प वाले पे जाके अगर आप कुछ हेल्प वगैरह लेना चाहते हो prisma 3D का ऑफिशियल साइट से तो आप इधर से ले सकते हो। बाकी नीचे आपको बोन्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इसके बारे में अभी आगे चल के बताने वाला हूँ कैसे बोन्स ऐड होगा, कैसे आप मूवमेंट करा सकते हो, इन सब के बारे में। बाकी इसके टूल भी मैं आगे बताने वाला हूँ। तो देखो सबसे पहले क्या करना है, आपको जो animation वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। तो आपके देखो कुछ की फ्रेमिंग आ जाता है, इसे हम की फ्रेमिंग कहते हैं। पहले मैं आपको बता देता हूँ। देखो इस की फ्रेमिंग के अंदर हम अपनी animation करते हैं। कैसे करते हैं, देखो सबसे पहले हमने एक Car Animation क्रिएट करना है। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो आपको देखने को मिल रहा है ना जितने भी मॉडल है, कार वाले मॉडल को छोड़ के मैंने सबको डिलीट कर देना है। डिलीट कैसे करते हैं, आपको सिंपल सा उस मॉडल पे क्लिक करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ये आपका डिलीट वाला ऑप्शन आ जाता है। देखो ये कट वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, जस्ट आपको फिर इस पर क्लिक कर देना और ये डिलीट हो जाने वाला है। मैंने देखो जैसे इससे रोटेशन वगैरह करानी तो वो कैसे होता है, देखो इधर वाले ऑप्शन से आपका क्या होता है, मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। जस्ट इस पर क्लिक किया तो ये आगे पीछे करने के लिए है, बट इसको आप अगर रोटेट करना चाहते हो तो वो कैसे होता है, रोटेट वाले के लिए ये वाला ऑप्शन है। जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखो ये रोटेट हो रहा है, ठीक है। अगर आप इसकी साइज़ को घटाना है बढ़ाना चाहते हो तो दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं अपने को इसमें भी। लाइक ये देखो इधर से आप इसकी साइज़ को इंक्रीज कर सकते हो, लाइक देखो इस तरीके से कुछ कर सकते हो, बट हमें इधर से नहीं करना है क्योंकि इधर से काफ़ी ज़्यादा बेकार हो जाता है यार। मतलब कि मैं आपको बताता हूँ किस तरह, देखो इसकी साइज़ किस तरह अजीब सी होगी, बट मैं इस मॉडल की जैसे साइज़ को एकदम एक्यूरेट सेट करना चाहता हूँ अपने हिसाब से। देखो ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है, नीचे हल्का सा स्क्रॉल करना है, फिर आपके स्केल का ऑप्शन देखने को मिलता है। इधर एक्स वाई जेड तीनों की साइज़ को आप अपने हिसाब से सेम कर लेना। लाइक मैं इसे थ्री कर लेता हूँ, देखो वन टू थ्री, अब इधर भी मैं वन टू थ्री, अब नीचे वाले को भी थ्री। अब ये जो साइज़ है ना एकदम एक्यूरेट है, हर जगह से सेम टू सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं है, सब जगह एकदम बढ़िया सेट है। अब मैं एक छोटी सी animation आपको क्रिएट करके दिखाने वाला हूँ। जस्ट क्या करना है, सबसे पहले आपको इधर प्रेस करके रखना है, ठीक है। जस्ट मैं इस पर प्रेस किया हूँ, इसको हल्का सा पीछे करता हूँ। अब देखो नीचे पहले मैं रोड ले आ दूँ, हाँ रोड ले आ देते हैं। रोड के लिए मैं क्यूब का यूज़ करने वाला हूँ। क्यूब आपको पता है ना इधर से लेकर आया हुआ है। अब मैं इधर से ले आऊँ। अब क्यूब क्या क्या करना है, मैंने इसका रोड बनाना है, तो इसकी स्केलिंग कर देता हूँ, थोड़ी साइज़ को इंक्रीज कर देता हूँ। साइज़ मैं इधर से इंक्रीज कर रहा हूँ। अब इसको मैं थोड़ी सी ऐसे कर देता हूँ। देखो जो जो मैं प्रेस कर रहा हूँ कि वैसे इसके बारे में, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। देखो फिर मैं इसे थोड़ी सी साइज़ को और इंक्रीज कर चुका हूँ। अब सिंपल से मैं इस कार वाले मॉडल पर क्लिक करके इसको रोटेट करके थोड़ा सीधा कर देता हूँ और हल्का सा इसे ऊपर कर देते हैं because इसके टायर जो है ज़मीन में जा रहे हैं। बाकी टायर वगैरह के animation हम हाई animation बनाएंगे तब अभी आपको सिंपल सा क्रिएट करके दिखाने वाला हूँ, जिसमें आपको एकदम सिंपल सा बता रहा हूँ कि कैसे क्रिएट हो सकता है। लाइटिंग वगैरह आपको आगे बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहना तब जाके पता चलने वाला है। देखो बिगिनर से लेकर ये एडवांस तक है, सो हो सकता है थोड़ी लॉन्ग वीडियो हो जाए, बट आपको एक एक चीज़ एकदम क्लैरिटी से समझाने वाला हूँ क्या क्या चीज़ कैसे कैसे होती है।
इस तरीके के animation में आपको भी पता है, Starting मैंने बता दिया बहुत ज़्यादा पैसे होते हैं, सो आप बहुत आसानी से काफ़ी ज़्यादा अर्निंग जनरेट कर सकते हो। बाकी सिखाने के लिए मैं बैठा हूँ, आपको एक एक तरीके का animation मैं सिखाने वाला हूँ इसी चैनल पे, अगर आप बने रहते हो तो। बाकी सेकंड चैनल पर हम अर्निंग के कोर्सेज देते हैं कि आप और भी कैसे डिफरेंट मेथड से अर्निंग कर सकते हो, like affiliate marketing, network marketing और भी बहुत सारे ड्रॉप शिपिंग हो गए, social media influencer, Google ads या फेसबुक एड्स, इन सबसे अर्निंग कैसे की जाती है, इनकी कोर्सेज हम सेकंड चैनल पर प्रोवाइड करते हैं। अगर आपने हमें व्हाट्सअप पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ जरूर से फॉलो कर लेना, क्योंकि उधर हम ऐसे कोर्सेज प्रोवाइड करते रहते हैं। देखो हमने क्या करना है, सिंपल सा हमने इस मॉडल पर क्लिक करना है, जस्ट जो आपका कार वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट इस पर क्लिक कर देना अपने इस मॉडल पे। उसके बाद इधर आपको देखने को मिलता है की फ्रेमिंग। देखो आप जहां से की फ्रेमिंग स्टार्ट करना चाहते हो, लाइक मैंने जीरो से स्टार्ट करना है, जीरो पे प्रेस किया है, मैंने इसको पहले प्रेस किया, फिर इसको प्रेस किया, फिर जाके मैंने जीरो को प्रेस किया है। अब थर्ड ये रहेगा कि मैंने देखो ये जो घड़ी वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट इस पर प्रेस करना है। अब सेकंड मेथड ये रहेगा कि आपको इधर से देखो दस पे, बीस पे या तीस पे, जितने का भी गैप देना है, लाइक मैं तीस पे क्लिक करता हूँ और थोड़ा सा इसे आगे करता हूँ। उसके बाद देखो तीस पे मैंने क्लिक किया हुआ है, उसके बाद मैंने इस पे क्लिक कर देना है। देखो अपना ये की फ्रेम सेट हो चुका है। एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ। प्ले कहाँ से करना है, ये वाला जो ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट मैंने प्ले किया, देखो गाड़ी चल रही है। अब थोड़ा सा आपको आगे इसको फिंगर से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद ये जो सिक्सटी वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। लाइक मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब देखो अपना मॉडल सिलेक्ट है, पहले मैंने मॉडल को आगे किया, फिर जाके मैंने सिक्सटी को प्रेस किया, फिर जाके मैंने एक घड़ी वाले ऑप्शन को प्रेस कर देना है। बट घड़ी वाले को प्रेस करने से पहले हमने थोड़ी सी इसे आगे करना है, अब घड़ी वाले ऑप्शन को प्रेस करना है। मैं एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। देखो गाड़ी जा रही है इसी तरीके। अभी इसको आप कैसे वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हो वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो छोटी सी animation है बट इसको कन्वर्ट करना भी तो आना चाहिए। एडवांस कैसे करना है वो मैं बताने वाला हूँ। अब इसका काम आता है आपके जो तीन लकीरें देखने को मिलते हैं ना, यहाँ पर आपको प्रेस करना है। इसको आप जैसे ही प्रेस कर देते हो तो आपको कुछ और ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। ना आपको होम पे जाना है, ना आपको सेव पे जाना है, आपको जाना है ये जो रेंडर वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें भी काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। सो इनके बारे में मैं डिटेल से बताऊंगा। अभी एडवांस जब हम जाने वाले हैं ना तो वहाँ ये अपना थोड़ा सा मैं मतलब बेसिक समझा रहा हूँ, जिसके वजह से आपको समझ आ जाए कि कैसे आप बना सकते हो। अब देखो इधर आपको वन एटी पी ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। बाकी ये देखो फ्रेम का ऑप्शन है, जैसे हमने जीरो से स्टार्ट किया था ना तो ये फ्रॉम जीरो से स्टार्ट हुआ है। अब लास्ट कहाँ तक लेकर गए थे हम सिक्सटी तक, बट हम दस फ्रेम आगे कर रहे हैं, सेवेंटी पे कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो डे और नाइट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो इसके बारे में आगे आपको बताने वाला हूँ डे नाइट क्या होता है। वैसे ऐसे देखो नाइट कर देता हूँ तो ये देखो इधर ये नाइट सा हो गया ना, अगर मैं डे कर देता हूँ तो देखो ये डे सा हो जाएगा, ठीक है। ऐसा कुछ है तो ये लाइटिंग में आपको समझ आएगा। मुझे अभी पता है काफ़ी लोगों को नहीं समझ आ रहा होगा, बट जिसको समझ आ रहा है तो अभी मुझे कमेंट करो कि भाई बहुत बढ़िया समझा रहे हो, मजा आ रहा है वीडियो देखने में। ऐसी वीडियोस आप और भी लेकर आना, हम डिटेल से देखने वाले। फुल जो वॉच कर रहे हैं thank you so much, जिसने सब्सक्राइब कर दिया उसका भी धन्यवाद, जिसने लाइक कर दिया उसका भी धन्यवाद। अब देखो ये जो रिमूव वाटरमार्क देखने को मिलता है ये रिमूव कर लेना यार। देखो क्योंकि जब वीडियो आप अपलोड करते हो किसी भी प्लेटफॉर्म पे करते हो तो उसका वाटर मार्क ना रहे तो बेटर, देखने में अच्छा लगता है। देखो इधर इसका वाटर मार्क आ रहा है ना, ये जो आपको छोटा सा वाटर मार्क दिख रहा है, मेरे को पता नहीं दिख रहा होगा, बट जिसको दिख रहा है आंखें बहुत ज़्यादा आपकी क्या बताऊँ अब। तो रिमूव वाटर मार्क है, जस्ट मैंने इस पर क्लिक किया, उसके बाद ये देखो रेंडर वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर मैं जैसे ही प्रेस कर देता हूँ अपनी रेंडरिंग देखो स्टार्ट हो चुकी है। अब ये जैसी कंप्लीट हो जाती तो अपनी वीडियो बन चुकी है। जी हाँ, सिंपल सा था यार, ऐसी वीडियोस बना के आप काफ़ी ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो। देखो बन गई वीडियो, आप इसे कहीं पर भी अपलोड कर सकते हो। बट अब आते हैं हाई animation पे। आप हाई animation कैसे बना सकते हो, उससे पहले आपको मैं मॉडल डिज़ाइन करना सिखाता हूँ। Because यार मॉडल डिज़ाइन किए बिना हम कुछ भी नहीं क्रिएट कर सकते, तो इसको आपको डिलीट करना होगा। सिंपल से आपको ये देखो ऊपर ऑप्शन देखने को मिलता है ना, ये दोनों को सिलेक्ट करना है। लाइक मैंने इसे लॉन्ग प्रेस करके रखा, इसके बाद मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है। अब ये जो कट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट इस पर क्लिक कर दूंगा और ये कट हो चुका है। सिंपल सा था। बट अब देखो एक और चीज़ आप लोगों ने ध्यान देना है, अब animation करते वक्त ना, जैसे कि मैं इधर एक मॉडल लेकर आ गया हूँ, क्यूब लेकर आ गया हूँ, ठीक है, इसे मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ because काफ़ी ज़्यादा छोटा हो चुका है। देखो ये आ चुका है, अब मॉडल आ चुका है। काफ़ी लोग बोलेंगे भाई ये तो animation वाला है, इसमें हम कटिंग वगैरह कैसे करें। तो कटिंग वगैरह करने के लिए आपको मॉडलिंग वाले ऑप्शन में जाना होता है भाई, तो ये चीज़ आप ध्यान देना। मॉडलिंग वाले में हम चले गए, अब इधर से आप मॉडल को कट कर सकते हो, इसकी साइज को बढ़ा सकते हो, टेक्सचरिंग दे सकते हो, अपने हिसाब से मतलब मॉडिफाई कर सकते हो। टेक्सचर के लिए हम अलग एप्लीकेशन का यूज़ करेंगे, इसमें दरअसल टेक्सचर नहीं होता है। सो वो कौन सा एप्लीकेशन है आगे आपको बताने वाला हूँ, उसकी भी ट्यूटोरियल आपको शायद इसी में देखने को मिल जाए या किसी और वीडियो में उसको बना दूंगा। Because texture की जो डिटेलिंग वगैरह है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। अगर आप उसे सीख लेते हो ना तो आप दूसरों के लिए मॉडल बना के भी काफ़ी अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर सकते हो। एक मॉडल क्रिएट करने का आप किसी भी बंदे से हज़ार रुपये तक चार्जेस कर सकते हो। Starting 500 से होती है, वो हज़ार रुपये तक चार्ज कर सकते हो और एंडिंग इसकी पचास हज़ार से ऊपर होती है। मॉडल क्रिएट करने का बोल रहा हूँ सिर्फ भाई, आप कोई भी सिटी वगैरह क्रिएट कर दे तो फिर तो लाखों तक चली जाती है, उसकी बात वो अलग है, ठीक है। तब देखो मैंने क्या करना है, इसकी साइज़ को हल्के से पहले मैं इंक्रीज कर देता हूँ, because यार हमें कोई एक ऐसा मॉडल क्रिएट करना है जो देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। मुझे भी नहीं पता मैंने क्या क्रिएट करना है, बट आप लोगों को सिखाने के लिए मैं कुछ भी क्रिएट करने वाला हूँ। सिंपल देखो मैंने इससे ले लिया है। अभी आपको इस मॉडल पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपका ये ध्यान देना, ये पहले वाले पे क्लिक रहेगा ना तो आपका कुछ भी कटिंग वगैरह नहीं होगी। बट जब आप सेकंड वाले पे क्लिक करते हो तो देखो आपको कुछ ऑप्शंस और देखने को मिल जाते हैं, लाइक ये वाले, ये वाले, ये वाले। ये क्या है, ये है कटिंग करने के लिए। कैसे कट करते हैं मैं आप लोगों को सिखाता हूँ। देखो जैसे कि मैंने इस पर क्लिक किया है, अब मैं जैसे ही इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ ना तो मेरे को कटिंग के कुछ टूल्स देखने को मिल जाते हैं। लाइक ये देखो मैं इधर से ये बैक करता हूँ, इसे मैं इधर सेट कर दिया हूँ। देखो इधर से मेरे को इतना कट करना है, तो सिंपल से जो टिक वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इसे मैं सिलेक्ट करके ऐसे टिक कर दूंगा, देखो कट चुका है। अब यहाँ से देखो एक ही तरफ का कटा है, बाकी कहीं पर भी कटा है, देखो इस तरफ नहीं कटा है, यहाँ कटा है, ये चीज़ कट चुका है। अब आपको कैसे पता भाई कट चुका है, तो देखो आपको क्या करना है, सिंपल सा ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, इस पर आपको क्लिक करना है, फिर इसको बाहर की ओर खींचना है। देखो हो चुका, बाहर आ चुका है। देखो एक अलग सी शेप बन चुकी है इसकी, बनेगी नहीं, बिल्कुल अलग शेप बनी है। पहले ये एकदम क्यूब सा था, आप देखो मैंने कुछ ऐसा डिजाइन कर दिया है। अब मैंने क्या करना है, देखो वापस से इस पर क्लिक करना है। अब मुझे जैसे कि इसके एक ही साइड अभी कटिंग हुई ना, अब मैं चारों तरफ से कट करता हूँ, तो उसके लिए मुझे इस वाले ऑप्शन क्लिक करना होगा, इस वाले, ठीक है। उससे पहले मैंने अपने मॉडल को क्लिक करना है। ज़्यादातर लोग जानते हो क्या मिस्टेक करते हैं जब इस एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, तो भाई मॉडल को नहीं क्लिक करते, वो डायरेक्ट इस पर क्लिक करने लग जाते हैं, कटिंग हो कटिंग हो कटिंग हो, नहीं होगा कट यार, आप कैसे कट करोगे, आपको नहीं पता चलने वाले कि कहाँ पर कैसे कट करना है। देखो जैसे मैंने इसे कट कर दिया, अब मैंने क्या करना है, एक ही तरफ कट हुआ है ना, सिंपल से मैं पूरे मॉडल को पहले सिलेक्ट करने वाला हूँ। लाइक ये पूरे मॉडल को सिलेक्ट करते हैं हम। देखो मैंने पूरे मॉडल को इसके सिलेक्ट किया, उसके बाद मैंने इसको सिलेक्ट करना है, जस्ट मैंने इसे सिलेक्ट किया। अब मैंने इसे देखो कटिंग करना है, ये ये मैंने कट किया, ठीक है। देखो चारों तरफ से कट हो चुका है ना। अब मैंने इधर से जैसे कि इस वाले शेप को निकालना है बाहर, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, इस वाले ऑप्शन क्लिक करना है। ये जो आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, इस वाले ऑप्शन क्लिक करके इसे मैं बाहर कर सकता हूँ। देखो कुछ ऐसे बाहर आ चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, इसके नीचे से इधर से थोड़ा सा कट करता हूँ। उसके बाद एक छोटा सा मैं कुछ ब्रिज सा बनाने वाला हूँ, वो कैसे बनता है आप लोगों को मैं डिटेल से बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहना। अब मैं इसे थोड़ा इधर से कट करता हूँ, स्क्रॉल डाउन। अब देखो इधर से मैं कट के इसको नीचे की ओर मैं करने वाला हूँ। सिंपल से मैं इधर करके देखो नीचे कर चुका हूँ, एक छोटी सी ब्रिज सी बन चुकी है। मैं इसी को एक हाउस सा बना दूँ, आप क्या कहते हो, एक मॉडल हम डिजाइन कर देते हैं जिसमें आपको हॉल टाइप का कुछ दिखाने वाला हूँ। ये देखो अपने सामने का फ्रंट का कुछ इंटरफेस हो गया इस तरीके का। बट अगर आप डिफरेंट डिफरेंट कलर जैसे कोई हाउस वगैरह क्रिएट करो, उसके लिए डिफरेंट कलरिंग होती है ना, तो वो थोड़ा अलग तरीके से होता है, वो मैं बताता हूँ कैसे होता है। बट देखो एक तरीके की दीवार कुछ ऐसी अपनी आ चुकी है। अब इधर आप टेक्सचर वगैरह देना चाहो तो सिंपल सा इधर टेक्सचर दे सकते हो, आपको काफ़ी सारे टेक्सचर्स का ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था। ये देखो कुछ ये आ चुका है जो कि मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है, बट काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, बेटर है, कोई बात नहीं। देखो इस तरह आप इसमें कटिंग कर सकते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट टूल के बारे में। तो अपने हिसाब से आप डिज़ाइन कर लेना मॉडल को, तो आपको पता चल जाने वाला है। वैसे मॉडल डिज़ाइन में आपको एक छोटा सा हाउस क्रिएट करके दिखाई देता हूँ। सिंपल से क्या करता हूँ, मैं इससे पहले डिलीट करता हूँ, एक हाउस क्रिएट करता हूँ, ठीक है। सिंपल से ये मैंने लिया है। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी करने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि आप लोगों का टाइम ना वेस्ट हो, इसलिए मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ। अब देखो ये मैंने किया हुआ, अब इसे मैंने कॉपी करना है। एकदम सिंपल सा मैं हाउस बनाने वाला हूँ और कुछ नहीं। कॉपी वगैरह कैसे करना है अगर आप लोग को अभी तक नहीं <laughs> समझ आया तो आप बैक कर लेना। देखो कोई भी अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है सब मेरे से इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर लेना। मैं आपका देखो 48 घंटे के अंदर जो भी आपका सवाल होगा उसका जवाब दे देने वाला हूँ। मैंने इसे क्रिएट कर लिया है। अब मैं थोड़ा सा एक और कॉपी कर लेता हूँ इसे, इसे मैं ग्रुप, ठीक है। अब मैं इसे एक बार कॉपी करता हूँ, मैं इसे रोटेट कर देता हूँ, रोटेट कर दिया हूँ। अब मैं इसे बाहर निकालता हूँ थोड़ा, इसे आगे की साइड करते हैं। देखो एकदम सिंपल सा मैं हाउस बनाने वाला हूँ, एकदम सिंपल सा, कुछ नहीं होएगा, बिल्कुल सिंपल सा हाउस होगा। आप भी बोलोगे भाई लिटरली इसमें एंड्रॉइड में इस तरीके की मॉडल कैसे क्रिएट किया जा सकता है, आपने कभी सोचा नहीं होगा कि इस तरीके के animation आप इसमें बना सकते हो। बहुत ज़्यादा, मतलब इतना ज़्यादा बेटर मैं आप लोगों को इसमें सिखाने वाला हूँ। इस तरीके के animation आपको पूरे यूट्यूब पे किसी ने नहीं सिखाई होगी, नहीं किसी ने बताई होगी। वैसे जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसके लिए पेमेंट लगती है, आप लोगों को पता है पेमेंट देनी पड़ती है यार, लोग इसके लिए पता नहीं कितने कितने चार्जेस करते हैं, बट मैं आप लोगों को फ्री में सिखाने वाला हूँ क्योंकि मेरा एक ड्रीम है।
आप मेरे इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे चल जाना, आप लोगों को उधर पढ़ने को मिल जाएगा कि लिटरली मेरा क्या ड्रीम है, क्या चीज़ मैं करना चाहता हूँ। animation में ना, जानते हो अभी के टाइम पे animation में जितना क्रेज है किसी चीज़ में नहीं है। आप पुरानी चीज़ों को न्यू बना सकते हो। मैंने Starting में आप लोगों को बताया कि आप एक animation ही एक ऐसी चीज़ है, जैसे मूवी की कोई आप क्लिप ले लो, उसको आप रीमेक कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप उसको अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हो। कोई स्टोरी वगैरह आपको दिखानी तो आप पैसा नहीं खर्च करना चाहते हो तो आप 3D animation के जरिए उसे सिखा सकते हो, काफ़ी बेटर है यार। देखो 3D animation एक ऐसा जरिया है जिससे आप काफ़ी अच्छी खासी अर्निंग तो जनरेट कर ही सकते हो। अगर आप इसमें अपना करियर बनाना चाहते हो तो वो भी आपको चांसेस मिलते हैं। इससे बेटर और क्या है यार कि किसी चीज़ में हमें अगर अपना करियर बनाने का मौका मिल जाता है तो हम ईजिली बना ले। तो मेरे को काफ़ी ज़्यादा बेटर लगा था, इसलिए मैंने 3D animation का जो करियर है चूज़ किया था। प्लस मैं मास्टरी कर रहा हूँ अर्निंग वगैरह के ऊपर कि अर्निंग वगैरह हम कैसे कर सकते हैं, ऑनलाइन इनकम कैसे जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि भाई ऑनलाइन अर्निंग नहीं होती, बहुत अच्छी खासी अर्निंग होती है, आप बहुत अच्छा अर्निंग भी कर सकते हो। तो मैं डिटेल से बताऊंगा। अब देखो आप सेकंड चैनल पर चल जाना, उधर वैसे मैंने काफ़ी सारी वीडियोस इसके ऊपर बना के रखी हुई है। जिसको सेकंड चैनल हमारा नहीं पता है तो सेकंड चैनल मुझसे लिंक मांग लेना कमेंट में, या मैंने पहले से कमेंट कर दिया हो तो आप देख लेना, वहाँ पर आपको मिल जाने वाली है। तो वो कुछ इस तरीके का अपना कुछ मॉडल बन के आया। अब इधर मैंने क्या करना है, इधर अब मोड पे जाता हूँ, इधर मैं सिंपल सा ना कोई बैकग्राउंड देखता हूँ, कुछ मस्त सा हो, लाइक I don't know मैं क्या करने वाला हूँ, बट मुझे इतना पता है कि जो भी करने वाला हूँ काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग बनने वाली है। अब सिंपल से मैं देखो मैं इसे डाउनलोड करता हूँ, उसके बाद मैं इसे थोड़ा साइज़ को इसकी इंक्रीज़ कर लेता हूँ, क्योंकि मैं जो करने वाला हूँ ना आप लोगों को भी अच्छा लगना चाहिए, देखने में बेटर लगेगा तभी जाके मजा आएगा। वरना देखो हर कोई बकवास करता है, जो कि मुझे भी नहीं पसंद है कि बकवास करी जा रहा है ये वो वो मेरे को भी यार गुस्सा चढ़ने लग जाता है कि भाई क्या है तुझे, अगर सिखाना तो सिखा, नहीं सिखाना तो नहीं, फालतू की बकवास नहीं करना है, ठीक है। मैं इसकी साइज़ को हल्की से और इंक्रीज़ करता हूँ, आप लोगों को समझ आ गया होगा कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा इधर कर देता हूँ, ठीक है। मेरे ख्याल से थोड़ा टेढ़ा है, नहीं ओके रिपोर्ट है, तो इसे मैं इस तरफ लेकर चलता हूँ। देखो कुछ इस तरीके से अपनी बन के आने वाली है। भाई इस तरीके का मॉडल बताओ आपको किसी और सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करते हैं कि भाई किसी और सॉफ्टवेयर में, ये पेड प्रमोशन नहीं है, इसको मैं फ्री में बता रहा हूँ कि भाई इस एप्लीकेशन का आप यूज़ कर सकते हो। सो ये मत कर देना कि भाई साहब आप प्रमोशन वगैरह करो एप्लीकेशन का, आपका प्रमोशन वगैरह मिला है कि पैसे पूसे दिए हैं क्या इस एप्लीकेशन के बारे में, काफ़ी लोग कमेंट कर देते हैं, सो इसलिए मैं बोल रहा हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा इधर कर देता हूँ अपने हिसाब से एडजस्ट, इसी तरह आपको एडजस्ट करना होता है। एक बार बस आपको मॉडल बना लेना, उसके बाद animation में आपका बिल्कुल भी टाइम नहीं खर्च होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं खर्च होगा। मैं इसे पहले सेट कर लेता हूँ। ओके, I think इसे नीचे करना है मुझे। Now is better look. देखो अब कुछ इस तरीके का मॉडल अपना बन के आया है, कितना ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। इधर आप कार ले आओ, सिंपल से कार ले आते हैं, ये जो कार वाला ऑप्शन है इसे हम सिंपल से डाउनलोड कर लेते हैं। बाकी और भी ऑप्शंस देखने को मिलता है, आप अपने हिसाब से जब डिजाइनिंग वगैरह करोगे ना तब आपको मज़ा आने वाला है, वैसे नहीं आएगा। अब मैं इधर देखो इसकी साइज़ को हल्के से इंक्रीज़ कर देता हूँ, इधर से कर देता हूँ, थोड़ी सी और, ठीक है, हल्की सी इसको मोटा, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, इसको इधर पार कर देना है। देखो लग रहा है ना अमेजिंग सा कुछ आ चुका है लुक वगैरह। अब इसका हम टेक्सचर देना चाहते हैं तो टेक्सचर दे देते हैं। अगर कलरिंग वगैरह जो कहते हैं, कलरिंग देना चाहते हो तो इधर से आप कलरिंग दे सकते हो। लाइक मैं इधर दे देता हूँ। देखो आपके पास टेक्सचर कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे डाउनलोड करना है, इसके ऊपर भी मैं बताने वाला हूँ। अभी एक पूरी मतलब जब कोर्स है तो यार फुल देखो, आपको सबको समझ आने वाला है कि भाई एक्चुअली मैं समझाने क्या क्या वाला हूँ। बहुत मजा आने वाला है, बहुत कुछ सीखने वाले हो। ऐसा कोर्स आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं मिला होगा, मैं हंड्रेड परसेंट एक गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि भाई आपको कहीं नहीं मिला होगा। बाकी आप देखो इमेजेस देख सकते हो, कितनी सारी अमेजिंग अमेजिंग मेरे पास इमेजेस अवेलेबल है। ये मैंने क्रोम से डाउनलोड किया था। <laughs> मुझे ना इस तरह की इमेज काफ़ी ज़्यादा पसंद है। मैं कोई और भी वर्क कर रहा हूँ जिस पे मैं अभी रिसर्च कर रहा हूँ, तो वो मैं आपको बाद में बताऊँगा कि क्या रिसर्च है, क्या कर रहा हूँ मैं। अभी बता दूंगा तो कुछ मज़ा नहीं आने वाला है। अब मैं इधर देखो टेक्सचर मैं दे रहा हूँ, इधर कुछ टेक्सचरिंग देखो भाई कितनी अमेजिंग लग रही है अपनी, बहुत खतरनाक लग रही है। इस तरह की टेक्सचरिंग आप भी दे सकते हो। टेक्सचर इस तरह कहाँ से मिलेंगे सब कुछ बताने वाला हूँ। मतलब इस वीडियो में आपको ऐसी चीज़ प्रोवाइड करने वाला हूँ ना जो आपने कभी सोची नहीं होगी। अब देखो ये मॉडल अपना क्रिएट हो चुका है। आप बताओ ये आपको कैसा लग रहा है। सिंपल से मैंने मॉडल क्रिएट किया है, दो मिनट, इसका टेक्सचर हमने नहीं दिया है, इसके भी टेक्सचर को हम दे देते हैं कलरिंग पे जाके, थोड़ा इसका ब्राउन हो, ठीक है, ये रहा। अब देखो किस तरह लग रहा है, लग रहा है ना काफ़ी अमेजिंग सा कुछ। अब इस हिसाब से आप सोचो कितनी बढ़िया सी वीडियोस बना सकते हो। आपको मैं कैमरा एंगल भी इसी में बता देता हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम ना करे। तो अब वापस आपको क्यूब वाले ऑप्शन पे जाना है। अब इधर आपको लाइटिंग वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, प्लस ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको सेट करने से पहले हमने क्या करना है, इधर सेव वाला ऑप्शन है, पहले आप मॉडल को सेव करो, ठीक है। जस्ट मैंने इस पर सेव पे प्रेस कर दिया है। अब मैं इधर होम पे चलता हूँ। उसके बाद हम लाइटिंग सेट करने से पहले ये आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद देखो ये जो लो है इसको क्या करना है, आपको हाई कर लेना है, because अब आप लाइटिंग देने वाले हो। सिंपल से मैं वापस से इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखो अपना मॉडल ये आ चुका है। अब हमने इसमें लाइटिंग देनी है, लाइटिंग कैसे देनी है, लाइटिंग के लिए हमने क्या करना है, जो लाइटिंग वाला ऑप्शन है इस पर बस प्रेस कर देना, उसके बाद आपकी लाइट आ जाने वाली है। तो मैं करने वाला हूँ सनलाइट का यूज़, पहले इसके बारे में आपको डिटेल से बता देता हूँ। ये देखो ये पॉइंट पे है, पॉइंट बोले तो जैसे कि अभी एक जगह है, मुझे जैसे इसी मॉडल पे अभी लाइटिंग देनी है। लाइक देखो ये मॉडल के पास गए, अब ये आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है। मैं लाइट पे क्लिक करता हूँ, ये आपको कलर का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे आप लाइट के कलर वगैरह चेंज करना चाहो तो इधर से आप लाइटिंग के कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, जो कि मुझे नहीं करना है, सो मैं इसे छोड़ देता हूँ। अब देखो क्या करना है, मैं इसे वाइट कर देता हूँ वापस से, मैं इसे वाइट कर दिया हूँ। अब इस लाइट पे जैसे ही क्लिक करते हो तो आपको कुछ और ऑप्शन देखने को मिलते हैं, लाइक इंटेंसिटी, रेंज, फिर नीचे शैडो का ऑप्शन देखने को मिलता है। ये क्या चीज़ है, तो मैं इंटेंसिटी पे जैसे ही क्लिक करता हूँ, देखो अभी ये मॉडल पे जैसी लाइट पड़ेगा तो थोड़ा हाई करेगा, देखो लाइटिंग कितनी ग्लो करेगा। मैं इसे नीचे करता हूँ थोड़ा, देखो ये ग्लो कर रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा ग्लो कर रहा है। अब मैं इसे कलर एक बार चेंज करके दिखाता हूँ, देखो लाइट चेंज हो रही है ना, तो इस तरह आप कर सकते हो। अब ये देखो इंटेंसिटी को मैं और इंक्रीज करता हूँ तो और ज़्यादा लाइटिंग करेगी, बट मैं ज़्यादा इंक्रीज नहीं करना चाहता हूँ। अब देखो ये रेंज क्या होता है, रेंज जैसे कि इसकी रेंज आप देखो, अब मैं थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ। अब ये जो आपको देखने को मिल रहा है ना गोल सा, ये रेंज है, ठीक है। इसको मैं एक बार रेंज आपको दिखाता हूँ, ये देखो ये बड़ा हो रहा है, मतलब कि ये ज़्यादा दूर तक फैलने वाला है। इसका जो नेक्स्ट ऑप्शन है शैडो का है। देखो शैडो नहीं आती, जब आप धूप में चले जाते हो शैडो देखने को मिलता है, तो ये शैडो वाला ऑप्शन जस्ट मैंने इस पर क्लिक कर दिया, देखो आपको शैडो को देखने को मिल जाएगा इस कार का। उससे पहले नीचे आपको एक ग्राउंड तो सेट करना पड़ेगा ना, शैडो कहाँ पर नीचे है, तो मैंने एक प्लेन ले लिया है। अब इसकी मैं साइज़ को हल्की से इंक्रीज़ कर देता हूँ, हल्की से क्या काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब देखो नीचे आपको शैडो देखने को मिल रही है, तो इसमें भी मैं कलरिंग दे देता हूँ, लाइक मैंने ये वाली कलर दे दिया है। देखो शैडो देखने को मिल रहा है इस कलर की, जैसे अब ये देखो आप नोटिस करो ये आपको शैडो देखने को मिल रहा है इस चीज़ का। अगर मैं लाइट को हटा देता हूँ, लाइट में से एक बार डिलीट कर देता हूँ, आपको कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। बट जैसे आप लाइट को, ये जो ऊपर ऑप्शन देखने को मिलता है अंडो रीडो का, इसमें मैं इस पर वापस करता हूँ, देखो आपको लाइट देखने को मिल रहा है। ये होती है लाइट का कमाल, ठीक है, ये होता है लाइट का कमाल और ये होता है लाइट का काम, दोनों चीज़ें। देखो मैं इसे थोड़ा सा हल्का सा ऊपर करता हूँ because थोड़ा बेटर लगना चाहिए। देखो अब ठीक है, अब थोड़ा बेटर लग रहा है, देखने में काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है। वापस मैं लाइट पे क्लिक करता हूँ तो मुझे ये देखो, आप अगर नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको ट्रांसफॉर्म वगैरह कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है जो मैंने पहले बता दिया है। जैसे ही क्लिक करते हो इस पर तो आपको देखो सन का ऑप्शन देखने को मिलता है, प्लस पॉइंट का देखने को मिलता है स्पॉट लाइट। तो मैंने आपको पॉइंट का बता दिया, पॉइंट बोले तो एक ही जगह पे लाइटिंग करने वाला है, स्पॉट लाइट बोले तो आप जैसे कोई, मैं आपको करके दिखाता हूँ, ऐसे नहीं समझ आएगा। ये देखो ये कुछ आ चुका है ना, इस पर मैं एक सीपरेट जगह पे लाइट फैलाना चाहता हूँ। लाइक मैंने इधर क्लिक किया, देखो ये एक ही जगह पे लाइटिंग देगा। ये जिस जगह पे मैं लाइट देना चाहता हूँ, लाइक मैंने इसी जगह पे इसके देना है, या मैंने क्या करना है इधर देना है लाइटिंग। देखो ये इसी जगह पे लाइटिंग देगा और कहीं नहीं। अगर आप इसकी इंटेंसिटी को बढ़ा देते हो तो देखो काफ़ी ज़्यादा लाइटिंग करेगा। फिर अगर आप इसकी रेंज को हाई कर देते हो, लाइक मैं इसकी रेंज को जो है 120 कर देता हूँ, फिर आपको देखना किस तरह का लगने वाला है। देखो 120 करने के बाद किस तरह हो गया, इसके मैं थोड़ा ऊपर करता हूँ, उसके बाद देखो ये होती है, मतलब एक सीपरेट जगह पे ये देने के लिए होता है। मैं बैक कर देता हूँ क्योंकि मुझे ये नहीं चाहिए। अब देखो मैंने क्या करना है, अब ये जो सन वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है ये ऑप्शन। देखो सन पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो हर जगह लाइटिंग हो गया, हर जगह देखो कितनी ज़्यादा लाइटिंग आ चुकी है। अब इसके बारे में आपको मैं डिटेल्स समझाने वाला हूँ because ये जो पार्ट है ना, अब मेन पार्ट स्टार्ट हो चुका है। सो अब स्किप मत करना अगर आप पहले से स्किप कर रहे थे तो। सिंपल से मैं इंटेंसिटी पे गया, इंटेंसिटी को मैं हल्की सी लो कर लेता हूँ। इंटेंसिटी को मैंने लो कर लिया है, देखो ये आपको थोड़ा जूम आउट करोगे तो ये कुछ लाइनिंग सा देखने को मिलता है, लाइक कभी नहीं देख, ये जो लाइनिंग सा देखने को मिल रहा है ना, ये आपके ज़्यादा जूम करने की वजह से हो रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप थोड़ा मॉडल को छोटा या बड़ा अपने हिसाब से जब डिज़ाइन करोगे तो उस हिसाब से ये सेट हो जाने वाला है। अब देखो आप ये सेट कर चुके हो तो आपको क्या करना है, अब इधर शैडो आप अपने हिसाब से इंक्रीज कर चुके हो, अब सनलाइट को आप एडजस्ट करो। देखो जैसे मैं इधर थोड़ा सा सन कर दूँ हाई, अभी आपको क्या करना है, ये जो रोटेशन वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस रोटेशन वाले पे क्लिक करना, अब रोटेट करके आप आपको अपने हिसाब से एडजस्ट करना होगा। लाइक मैं एक बार एडजस्ट करके आपको दिखाता हूँ, देखो इस तरह करके आप एडजस्ट करो इसे आगे पीछे करके, जहाँ पर आपको लाइटिंग सेट लगे कि हाँ ये लाइटिंग थोड़ा ठीक लग रहा है तो इधर हम रहने देंगे इसे। लाइक ओके, मैं इसकी इंटेंसिटी को अब हल्का सा ग्लो करता हूँ, थोड़ा सा बैक। ओके now अब थोड़ा बेटर लग रहा है, देखो किस तरीके का लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। बाकी आप कमेंट करके बताना आपको ये मॉडल किस तरीके का लग रहा है। मैं थोड़ा ऊपर करता हूँ, इस कार को भी मैं हल्का सा ऊपर कर देता हूँ। ये भी पीला हो गया है, सो मुझे नहीं अच्छा लग रहा है। मैं इसका पहले कलर को चेंज करता हूँ, इसके कलर को हम देने वाले हैं, ठीक है अब थोड़ा सही लग रहा है क्योंकि दोनों पीला पीला हो गया था, not better. ठीक है, अब क्या करना है, हमने कैमरा एंगल सेट करना है, तो वापस से मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आपको एक कैमरा वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फिर आपको इस पर क्लिक करना है। अब क्या करना है, देखो कैमरा आ चुका है। कैमरे में भी आपको जंप इन का ऑप्शन देखने को मिलता है, हाइड करना चाहते हो कैमरा का तो वो, नेम चेंज करना चाहते हो तो वो, कॉपी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी एक ग्रुप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सेंटर पर क्लिक करोगे तो आप बिल्कुल इसके सेंटर पर चल जाने वाले हो बीच में। ठीक है, देखो ऐसा कुछ, पर हमें सेंटर में ही जाना है। वापस में जो कैमरे वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट इस कैमरे वाले पे क्लिक करूंगा, फिर उसके बाद क्या करना है, डबल क्लिक करने पे ऑप्शन आ जाता है, फिर जंप इन पे क्लिक कर दूंगा तो मैं कैमरे के अंदर अभी आ चुका हूँ। अब मैं देखो वापस अब क्या करना है, हमने एक animation करने वाले हैं, तो सिंपल से जो animation वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, इस पर क्लिक करना है। इस पर मैं जैसे क्लिक करता हूँ तब क्या करना है, मैं आपको इधर से स्टार्ट करने वाला हूँ, इसके अंदर से देखो यहाँ से हमने animation स्टार्ट करनी है। तो देखो सबसे पहला की फ्रेमिंग हमने कहाँ देना है, सबसे पहला हमने देना है जीरो पे। जीरो पे देखो ये जो लकीर है आपको इस पर क्लिक करना है, जस्ट मैंने क्लिक किया है इस पर। उसके बाद देखो घड़ी वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर प्रेस कर देना है। अब मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ, जैसे कि मैं इधर आ जाता हूँ, अब सिक्सटी पे आ जाता हूँ, सिक्सटी पे आ चुके हैं। अब थोड़ा सा मैं स्क्रीन से ऐसे जूम ऑन कर, जूम इन जूम आउट करूँगा अपने हिसाब से जिस तरह मैं सेट करना चाहूँ। उसके बाद एक और फिर प्रेस करके घड़ी वाला दबा दूंगा। अब वापस से मैं चलने वाला हूँ, जैसे कि वन ट्वेंटी पे चलता हूँ, वन ट्वेंटी पे आ चुके हैं। अब मैं हल्का से इसे ऐसे रोटेट करने वाला हूँ, वापस से मैं घड़ी वाले प्रेस कर दूंगा। इसी तरह आपको करना है, मतलब आप कैमरा एंगल सेट करो जिस तरीके से आप स्क्रीन पे दिखाना चाहते हो ना। लाइक अब मैं वापस से इस पर प्रेस करता हूँ, अब मैं थोड़ा सा बैक चलता हूँ, अब मैं थोड़ा सा और रोटेट करता हूँ, अब फिर से मैं कैमरा एंगल प्रेस कर देता हूँ। फिर से मैं इसी तरह आपको अपने हिसाब से जिस तरीके की Starting में अभी आपको पता चलने वाला है मैं एक्चुअली कर क्या रहा हूँ। देखो ये हो चुका है। अब मैं वापस से बैक चलता हूँ। इसके कुछ सीक्रेट ट्रिक्स हैं, कुछ सीक्रेट टिप्स हैं जो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर वैसे पहले से अपलोड किया है, सब वो वीडियोस भी जरूर देख लेना। अब देखो मैं एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ, देखो किस तरीके का, इस तरीके के कुछ सीन अपने जब हम क्रिएट करते हैं ना तो इस तरीके कुछ मॉडल नहीं आता है, जैसे आप कुछ सिनेमैटिक सीन शूट कर रहे हो तो इस तरीके से आप शूट कर सकते हो। देखो ये हो चुका है। अब क्या करते हैं, हम थोड़ा सा इसको ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं। लाइक मैंने इसे चार सौ पे लेकर आ चुका हूँ, तो इसे मैं ऐसे कर देता हूँ। देखो अब ये हो चुका है। अब मैं एक बार प्ले करता हूँ आप लोगों के लिए।
देखो इसी तरीके का बिल्कुल आपका आने वाला है, आपको कुछ भी नहीं करना है। अब काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि भाई बैकग्राउंड को ग्रीन कैसे करते हैं। अभी देखो बैकग्राउंड में ब्लैक ब्लैक्स है ना, तो इसे आप ग्रीन कैसे कर सकते हो, ये कोई और कलर कैसे दे सकते हो, उसके बारे में बताता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, जस्ट ये जो बैकग्राउंड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, बाकी आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है। जैसे कि मैं इससे देखो इस कलर में कर चुका हूँ, अगर मैं ये करना चाहूँ ये कर सकता हूँ अपने हिसाब से। आप लोग कहते हो ग्रीन, तो ये लोग ग्रीन भी आ चुका है, बट मैंने ग्रीन नहीं करना है, मैंने ये करके रखना है। अब मैं दिखाता हूँ एक बार प्ले करके देखो किस तरह लग रहा है। इस तरीके से आप बहुत ही ज़्यादा आसानी से वीडियोस बना सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब मैं आपको सिखाने वाला हूँ कैसे आप हाई animation जनरेट कर सकते हो, वो भी अपने स्मार्टफोन की मदद से। ज़्यादा बहुत कम वीडियोस अवेलेबल है इस टॉपिक पे, हमारे चैनल पे एक वीडियो बनाई गई है। अब देखो मैं हो चुका है तो मैं सिंपल सा बैक करता हूँ। अगर आप वीडियोस को वापस से रेंडर करना चाहते हो तो देखो जो वीडियो आपने बनाई है सिंपल सा आपको क्या करना है, इधर ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये जो रेंडर वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक कर देते हो तो आपका ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब मैं बताता हूँ इसके बाकी ऑप्शंस के बारे में। एक हज़ार अस्सी पी पे करके आप लोग करना। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो ना, ये आपको स्क्रीनशॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आप इधर से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी देखो हमने 400 की फ्रेमिंग तक किया था, 10 फ्रेम आगे आ चुका है। जीरो से स्टार्ट किया था, इसे जीरो पे रहने दो। आप फ्रेम साइज को भी बढ़ा सकते हो, लाइक 60 फ्रेम्स पर सेकंड, 60 फ्रेम्स या ऐसा कुछ है, ठीक है। तो आप नीचे चलते हैं। अब नाइट वाले पे क्लिक कर दूंगा तो देखो नाइट सा हो गया कुछ, है ना, तो ये नाइटिंग का आ गया है। हमें डे वाले पे वापस क्लिक कर दूंगा तो डे आ जाएगा। देखो डे हो चुका है। अब नीचे आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है, सिंपल से क्या करना है, आपने रेंडर करना है, रेंडर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपकी रेंडरिंग देखो स्टार्ट हो जाने वाली है, बट मैंने इसे रेंडर नहीं करना है क्योंकि मैंने आप लोगों को सिखाना था। ये जैसी रेंडर कंप्लीट हो जाता है तो आपके गैलरी में जो आपका वीडियो है वो सेव हो जाएगा, फिर आप उसे कहीं पर भी ईजिली अपलोड कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है। देखो आप चलते हैं हम थोड़ा एडवांस वीडियो के ऊपर कि एडवांस वीडियो हम कैसे बना सकते हैं। मैं इसे सेव करता हूँ, सिंपल सा होम पे चलता हूँ। अब मैं बताता हूँ आप हाई क्वालिटी के मॉडल्स कैसे डाउनलोड कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी पैसे नहीं लगने वाला है, इसी में देखो आने वाला है। अब मैं चलता हूँ बैक। अगर आप यहाँ तक आ चुके हो तो अब जो है बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको किसी भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। किसी ब्राउजर को आप यूज़ कर सकते हो, मैं तो क्रोम को यूज़ कर रहा हूँ। आपके स्मार्टफोन में जो भी हो आप उसे यूज़ कर लेना। अब ये जो सर्च वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, आपको मैं दो ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूँ, दो ऐसे सीक्रेट वेबसाइट जिसकी मदद से ना आप बहुत ही खतरनाक मॉडल्स डाउनलोड कर सकते हो, बहुत डेंजर डेंजर। सबसे पहले हम दिखाने वाले हैं Rig Model, जो कि इसमें काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। लाइक ये मैं Rig Model लिखा हूँ, इस पर मैं जैसे ही जाता हूँ तो देखो फ्रंट में अपनी एक वेबसाइट देखने को मिल जाती है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। इधर से आप बहुत अच्छे अच्छे मॉडल्स, हाई क्वालिटी के मॉडल्स डाउनलोड कर सकते हो। ये देखो कुछ इस तरीके के मॉडल्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं। जैसे कि मैं आपको एक सिंपल सा एयरप्लेन वाला ये जो मॉडल देखने को मिल रहा है ना, इधर मैं जाता हूँ, इसको मैं डाउनलोड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। इसे मैं कट करता हूँ। देखो ये वाला मॉडल मैंने देखो नहीं बनाया, बट इस मॉडल को मैं उसमें लेकर जाने वाला हूँ। हाँ कैसे लेकर जाने वाला हूँ सब कुछ बताने वाला हूँ। नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपका ये जो मॉडल है सिंपल सा कुछ सेकंड लेगा, उसके बाद डाउनलोड हो जाने वाला है। डाउनलोड होके सेव हो जाएगा। उसके बाद एक और प्रोसेस है जो आपको इसमें अप्लाई करना होता है। काफ़ी लोगों को नहीं पता होता, वो ढूंढने लग जाते हैं भाई मॉडल कहाँ गया। ये देखो आ चुका है ना ऊपर डाउनलोडिंग कुछ।
तो ये देखो अपना मॉडल ये रहा, ये जैसे ही डाउनलोड हो जाता है फिर मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट प्रोसेस क्या होने वाला है। अभी हम बैक चलते हैं, आपको और भी मॉडल दिखा देते हैं। लाइक मैं अभी बैक आता हूँ, देखो ये हो चुका है। पहले मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ, बाकी हम वापस से इसी वेबसाइट पे आएंगे। देखो आ चुका है। अब क्या करना है आपको, इधर वापस से इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके ये आपके प्रोफाइल में भेज देने वाला है। देखो अभी मैं अपने गैलरी में आ चुका हूँ, मैंने नीचे स्क्रॉल करना है। अब आपको ये एक्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। देखो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करने से आपका मॉडल और प्लस आपका जो टेक्सचर है वो अलग हो जाता है। ये क्या होता है भाई हमें नहीं पता है, सो मैं बताता हूँ वो क्या होता है। पहले मैं इसे हटा देता हूँ, इधर मैं लिख देता हूँ एरोप्लेन, एरोप्लेन स्पेलिंग सही है ना यार? <laughs> चलो कोई बात नहीं, जो भी है ठीक है। देखो हो चुका है, ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है आपका मॉडल और प्लस जो फाइल वगैरह वो एक्सट्रैक्ट हो चुका है। मैं इसे कट करता हूँ, वापस आपने अपना prisma 3D को ओपन करना है। जस्ट मैंने ओपन कर लिया। अब आपको इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखो मैं जैसे इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे प्रोफाइल में भेज देने वाला है। देखो भेज दिया है। अब ये मेरा जो मैंने सेव किया था ना वो मेरा डाउनलोड वाले ऑप्शन पे था। देखो एरोप्लेन आ चुका है, A I R O P L A N, नहीं पता नहीं स्पेलिंग सही है कि नहीं मुझे नहीं पता। अब देखो नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको काफ़ी सारे चीज़ें देखने को मिल जाती है, बट आपको क्या करना है, ये जो दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं ना, इसमें में से किसी एक आपका वर्क करने वाला है आपके स्मार्टफोन में। जैसे कि मेरा हमेशा सेकंड वाला वर्क करता है, तो मैं सिंपल से इस मॉडल पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद मेरा मॉडल यहाँ पर आ जाने वाला है। देखो ले रहा है ना इंपोर्टिंग 3D models, ये जैसे इंपोर्ट होता है देखो भाई बिना बनाए आपका देखो 3D model आ चुका है। क्या औसम बात है ना। इस तरीके से आप वीडियोस बनाओगे तो कितना ज़्यादा अमेजिंग लगेगा। इसमें ये लेकर जा सकते हो। अब इस ये थोड़ा टेक्सचर वगैरह नहीं है, इसमें कलरिंग वगैरह रियलिटी में मतलब रियल वाला कैसे करना है वो मैं आपको सिखाता हूँ। तो आपको सिंपल से इस मॉडल पर क्लिक करना है, फिर टेक्सचर जैसे देना है जैसे मैंने बताया, फिर मॉडल पर क्लिक करने के बाद आपको बॉल वाले पर क्लिक करना है, फिर टेक्सचर पर क्लिक करना है, फिर प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक कर दो तो आपको कुछ ऑप्शंस आएगा। तो आप गैलरी में अगर आपका टेक्सचर मिल जाता है तो वहाँ चल जाना, वरना फाइल वाले ऑप्शन पे जाके जैसे मैं बैक आता हूँ, देखो फिर एरोप्लेन वाला जहाँ आपका फाइल था ना, ये रहा एरोप्लेन, यहाँ पर आने के बाद आपको देखो ये टेक्सचर्स देखने को मिल जाते हैं। आप इन सब में टेक्सचर पे क्लिक करोगे तो आपका टेक्सचर ऐड हो जाने वाला है। लाइक मैं टेक्सचर पे जैसे क्लिक करता हूँ, देखो अभी अपना टेक्सचर देखो ऐड हो चुका है, कितना औसम लग रहा है। अब इसके अगर ये देखो ये सब भी देखने को मिलता है, इसमें भी टेक्सचर ऐड कर देते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट करने वाले हैं नेक्स्ट प्रोसेस। इसको थोड़ी सी animation देकर भी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ किस तरह animation आप लोग दे सकते हो इसमें, ठीक है। मैं इस पर क्लिक कर दिया हूँ, इस पर जैसे क्लिक करता हूँ देखो अभी अपना ये भी टेक्सचर हो चुका है कंप्लीट। अब देखो कितनी ज़्यादा औसम लग रही है, बट इसका ये वाले भी टेक्सचर को हम दे ही देते हैं, बट इसमें मैं थोड़ा अंदर के साइड ना कलरिंग देने वाला हूँ, because colouring देंगे उसके बाद हम ये जो ट्रांसपेरेंट देंगे, फिर इसकी जो ट्रांसपेरेंसी मैं इसे कम कर देने वाला हूँ ताकि अंदर का सीन पानी जो है हमें पता लगता रहे। देखो क्या लग रहा है भाई, बहुत ज़्यादा औसम लग रहा है। अब मैं इसके अंदर साइड भी इसकी टेक्सचर को दे देता हूँ। सिंपल से मैं देखता हूँ ये वाला टेक्सचर, हाँ ठीक है, इसे मैं बैक करता हूँ। अब, अब देखो कितना ज़्यादा औसम लग रहा है आपका मॉडल, आप देख सकते हो। अब इसको मैं आपको छोटी सी animation करके दिखाता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़ने वाले हैं। animation करने के लिए आपको पता ही क्या करना है, ऊपर जो animation वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब देखो animation क्लिक करने के बाद मैंने सिंपल से देखो इस मॉडल पे क्लिक करना है, उसके बाद वन पे क्लिक करना है, फिर अपना घड़ी वाला आ जाता है उस पर क्लिक करना है। देखो मैंने मॉडल पे क्लिक किया, उसके बाद मैं ये वन पे जीरो पे क्लिक किया हूँ, फिर ये इधर एक की फ्रेम लगा दिया हूँ, फिर इसको थोड़ा सा आगे करूँगा, लाइक मैं इसे कर देता हूँ हंड्रेड या टू हंड्रेड तक लेकर जाता हूँ, because मुझे थोड़ा लॉन्ग animation चाहिए, वन एटी तक लेकर आ गया हूँ। इसे मैं थोड़ा सा आगे करता हूँ ऐसे, उसके बाद मैं एक इधर लगा दूंगा, फिर थोड़ा सा आगे चलते हैं, फिर इधर थोड़ा इसको मैं आगे ले जाके ऐसे, फिर मैं थोड़ा सा ये, फिर थोड़ा सा इसे मैं और आगे करने वाला हूँ, लाइक इसे मैं थोड़ा सा इसे देखो क्या करूँगा, हल्का सा उठाऊंगा, देखो ऐसा उठाऊंगा और हल्का सा इसे आगे करूँगा ऐसे, फिर मैं इसे करने वाला हूँ थोड़ा सा और आगे, फिर मैं हल्का सा और आगे करने वाला हूँ, फिर थोड़ा सा और आगे चलते हैं, फिर मैं और आगे करने वाला हूँ, फिर ऐसे करके आपको बनाना है। फिर आपको रेंडर पता ही कैसे करना है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो आप लोगों को पता चल ही गया है। मैं एकदम ही आगे करके इसे उड़ा देने वाला हूँ। इस मॉडल पर क्लिक करते हैं, लाइक पाँच सौ पे आ चुका हूँ। अब मैं इसे सू करके उड़ा चुका हूँ। अब मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ किस तरीके का लग रहा है। देखो animation देखो आप लोग, चढ़ रहा है आपका एरोप्लेन आ रहा है। अब एरोप्लेन जैसे ही उड़ जाएगा उसके बाद आप लोगों को पता चलने वाला है। देखो ये उठा, ये आपका चल रहा है, इसके बाद ये उड़ जाएगा। देखो एरोप्लेन जा चुका है। मैं आपको एक बार इसका स्क्रीन में आप लोग कैसे वीडियो एक्सपोर्ट कर सकते हो वो भी मैं बता देता हूँ, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब सिंपल से मैंने क्या करना है, जो कैमरा वाला ऑप्शन देखने को मिलता है आप इस पर क्लिक करना है, कैमरा लेकर उसके अंदर जंप इन कर लेना है, उसके बाद वापस जीरो की फ्रेमिंग पे जाना है। जी हाँ, क्योंकि हमने वापस से की फ्रेम सेट करना है ना एक अपनी वीडियोस बनाने के लिए। अब मैं इधर जीरो पे आ जाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ आपने क्या करना है नेक्स्ट स्टेप। देखो अभी मैं आ चुका हूँ जीरो पे, मैंने इधर जीरो पे प्रेस किया, अब यहाँ से अपनी वीडियो स्टार्ट हो रही है ना, बट मैंने इसे थोड़ा आगे से लेना है। इसके बैकग्राउंड को मैं चेंज कर देता हूँ। बैकग्राउंड आप लोगों को मैंने बताया कैसे चेंज होता है, सो आप वहाँ से चेंज कर सकते हो। लाइक मैं थोड़ी इसे ऐसे रखने वाला हूँ अब, ठीक है। अब मैं इसे पहला की फ्रेम जीरो पे था अपना, दूसरा की फ्रेम हम कुछ ऐसे देने वाले हैं और पीछे चलते हैं हम, इसे हम ऐसे करते हैं। एक बार प्ले करके देखो आप लोग, ये देखो कुछ आपकी ऐसी वीडियो बन के आ रही है। अब यहाँ से जब उठता है ना तो मैंने इसे थोड़ा सा नीचे लेकर जाना है, because मुझे इधर से ये वाले सीन को शूट करना है ऊपर की साइड को। लाइक मैं इसे सेट कर चुका हूँ। अब मैं थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अब लाइक यहाँ पर अब देखो ये मैं थोड़ा सा इधर जूम करता हूँ, वापस मैं पहले इधर कट करता हूँ, कैमरे पे जाते हैं, फिर इधर करते हैं। एक बार प्ले करके दिखाता हूँ आपको वापस से। देखो किस तरीके की वीडियो लग रही है। इसी तरीके से सिंपल से आपको क्रिएट करना है। अभी मैं आपको हाई animation में सिखाने वाला हूँ, हाई animation कैसे क्रिएट कर सकते हो। देखो ये अपनी ये आ चुकी है, इसके बाद ये उड़ जाएगा। देखो ये गया। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर ऐसे ही रखना है। अब इधर एक की फ्रेम लगा के अब बैक करना है, बैक करके इधर से देखना है, ये उड़ रहा है। अब थोड़ा सा और आगे चलो, ये उड़ चुका है। अब मैं एक की फ्रेम इधर देता हूँ, उसके बाद एक की फ्रेम इसके आगे चलते हैं ऐसे। इसकी स्क्रीन को मैं थोड़ा सा ऐसे रोटेट कर देता हूँ। देखो मैं एकदम आगे कर देता हूँ। देखो अभी एक बार प्ले करके देखो आप लोग। बस सिंपल से आपको रेंडर करके इस वीडियो को जो है एक्सपोर्ट कर लेना है। अब ये जैसी आपकी रेंडर हो जाएगी आप कहीं पर भी अपलोड कर सकते हो। लाइक ये देखो कुछ इस तरीके की वीडियो अपनी बन के आई है। आपकी एरोप्लेन गई, ये देखो जा रही है। तो सिंपल सा था यार। अब यहाँ पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। अगर आपको इस वीडियो को निकालना है तो वापस से रेंडर वाले पे जाके सेम प्रोसेस है, वाटरमार्क हटा के रेंडर वाले पे क्लिक कर देना, आपकी वीडियो रेंडर हो जाने वाली, फिर आप कहीं पर भी सेव कर सकते हो। मैं होम पे वापस चलता हूँ, आपको नेक्स्ट मॉडल ले आके दिखाता हूँ नेक्स्ट मॉडल भी कैसे आ सकते हैं। वैसे इस वेबसाइट पे काफ़ी सारे मॉडल्स देखने को मिल जाते हैं। मैं बैक चलता हूँ, ये रहा अपना मॉडल, इसे मैं कट करता हूँ, ठीक है। जस्ट मैंने इसे कट कर दिया है, अब आपको इसे भी हटा देना है। अब देखो कुछ ऑप्शंस आपको वापस देखने को मिल रहे हैं ये वाले, तो आपको वापस से इस पर क्लिक करना है। आपको जिस टाइप का मॉडल चाहिए, लाइक मुझे चाहिए मैन का, ठीक है, मैं इधर मैन लिख देता हूँ, नहीं कोई cartoon लिखता हूँ, cartoon लिखते हैं। अब देखो cartoon के काफ़ी सारे मॉडल्स आ जाने वाले हैं। देखो इसे कट करता हूँ, देखो आ चुका है ना, एक गाड़ी वगैरह भी आ चुका है आपका, ये भी आ चुका है, बाकी ये गर्ल की बॉडी भी आ चुकी है, काफ़ी सारे आ चुके हैं। ये देखो इनको आप यूज़ कर सकते हो। देखिए पांडा वाला हो गया, ये बॉल वाला हो गया। नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये देखो आपका सुपर मारियो भी देखने को मिलता है। लाइक मैंने सुपर मारियो का एक बार डाउनलोड करना है, उसके बाद इसमें आपको छोटे इसमें animation करके दिखाता हूँ। स्क्रॉल करता हूँ, नीचे स्क्रॉल कर रहा हूँ, अब देखो नीचे आपको और भी सारे मॉडल्स देखने को मिल जाते हैं। ये देखो इनको भी आप यूज़ कर सकते हो। कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा डाउनलोड करना है, उसके बाद आप आराम से यूज़ कर लेना। अब ये हो चुका है, देखो काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं। अब सिंपल से मैं नीचे स्क्रॉल करके इसे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। ये जैसे ही डाउनलोड हो जाता है उसके बाद हम वापस से अपना नेक्स्ट प्रोसेस, इसमें animation कैसे देना है, animation का आपको बताता हूँ, फिर जाके हम आगे और बढ़ेंगे कि अब क्या होने वाला है। तो मैं ये डाउनलोड हो चुका है। अब मैंने क्या करना है, अब इस वाले ऑप्शन पे वापस से क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करोगे ये एक्सपोर्ट का प्रोसेस, आपका मॉडल और जो टेक्सचर है दोनों अलग हो जाता है। वापस मैं एक्सपोर्ट वाले पे क्लिक कर दिया हूँ, ये जो एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इधर मैं सुपर मारियो लिख देता हूँ।
या हीरो लिख देता हूँ सिंपल सा। मैंने कट किया मारियो, ठीक है। इसे मैं एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ। इससे अपना मॉडल और वो जो फोल्डर है वो भी अलग हो चुका है। अब मैं वापस से बैक चलता हूँ, अपने इस prisma 3D को ओपन करता हूँ। इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे अभी हम वापस से आ चुके हैं। इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद हमें क्या करना है, वापस अपने जो प्रोजेक्ट है उसको लेकर आना है, जो मॉडल है। बैक चलते हैं। अब देखो बैक आ चुके हैं। अब क्या करना है, ये देखो मारियो का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इधर आपको मॉडल देखने को मिलता है। लाइक ये जो मॉडल है, अब मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। इस पर जैसे क्लिक करता हूँ तो अपना मॉडल आ जाने वाला है। अब मैं आपको बोन्स ऐड करना सिखाने वाला हूँ, कैसे आप बोन्स ऐड कर सकते हो, मूवमेंट दे सकते हो। उसके बाद हाई क्वालिटी की जो animation वगैरह जनरेट होती है वो आपको मैं सिखाऊंगा वो कैसे होगी। देखो ये आ चुका है आपका मारियो। देखो मारियो में हम टेक्सचर देते हैं। टेक्सचर देने के लिए आपको क्या करना है, देखो बॉडी कितनी एक्यूरेट है, आपको बनाना भी नहीं पड़ा, आपको फ्री में मिल चुका है। सो आप यूज़ कर सकते हो कहीं पर भी, आपको कोई भी कॉपीराइट वगैरह नहीं देने वाला है, क्योंकि ये लाइसेंस प्रोवाइडेड होती है, क्रिएटिव कॉमर्स कुछ ऐसा है, तो उधर से आप ईजिली डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। मैं इसे सिंपल से देखो ये टेक्सचर दे दिया है। अब इसके हैंड में भी टेक्सचर दे देते हैं। वापस हम टेक्सचर वाले पे जाते हैं, जिसका हैंड वाला कौन सा होगा, I think ये वाला इसका हैंड का है। देखिए हाँ ये इसका हैंड का है। इसके माउथ को भी दे देते हैं, फेस को। वापस से टेक्सचर वाले पे क्लिक किए, वापस से इस पे आए, देखो ये इसका टेक्सचर ये रहा। अब इसके आइस वाले पे देते हैं, इसका आइस भी है। वापस से टेक्सचर पे जाते हैं, अब इसकी आइस ये रही, देखो आइस भी हो चुका है। इसकी कैप को भी दे देते हैं हम, टेक्सचर ये रहा, इसकी कैप ये रही मारियो की। इसके ईयर्स को भी देना पड़ेगा हमें, देखो ईयर्स है ना, तो इस पर भी टेक्सचर दे देते हैं। वापस से टेक्सचर वाले पे चलते हैं, प्लस वाले पे। अब वापस से टेक्सचर पे आ चुके हैं। अब देखो ये रहा इसका ईयर और हेयर। देखो अभी आपका जो मारियो है रेडी हो चुका है। अब इसमें मूवमेंट कराने के लिए कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा आपको मूवमेंट देना है और इसे बना देना है। चलो अब मैं आपको सिखाता हूँ आप इसमें मूवमेंट कैसे दे सकते हो। तो चलो फिर हम जल्दी से सीखते हैं कि मूवमेंट कैसे की जाती है, एक एक चीज़ आपको बताता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, देखो ये जो animation वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर टैप करना है। इस पर आप जैसे ही टैप कर देते हो तो इधर आ जाते हो। बट इधर आने से पहले इधर तो हम animation देते हैं ना, इसके बोन्स कहाँ है यार, इसके बोन्स तो ऐड करने पड़ेंगे ना। तो बोन्स कैसे ऐड करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो ऊपर जो ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल रहा है मॉडलिंग, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो तो देखो पहले आपको इसके मॉडल पे क्लिक करना है, उसके बाद ये जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, ये जो बोन्स वाले हैं, एलियन सा कुछ दिख रहा है, जस्ट आपको फिर इस पर क्लिक करना है। मैंने इसके मॉडल पे जस्ट देखो क्लिक कर दिया है। अब मैं इधर क्लिक करता हूँ, उसके बाद हमने बोन सेट करना है। जिस तरीके से मैं बोन सेट करने वाला हूँ सेम इसी तरीके से सेट करना, वरना आप लोगों का मिस्टेक हो जाएगा, तो भैया आपका वर्क नहीं करने वाला है। अगर फिर भी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो इंस्टाग्राम पर, मैं आपको बता दूंगा उसका सॉल्यूशन। देखो सबसे पहले मैंने इसके एक पेट के पास बोन सेट करना है, देख लेते हैं एक्यूरेट हमने बिल्कुल मीडियम में सेट करना है। ओके यहाँ पर सेट करना है। अब इसको एक ऊपर, फिर इधर, फिर एक इधर, फिर इसके फेस पे। ओके ये हो चुका है। अब मैं एक इधर शोल्डर के पास, एक इधर देता हूँ, एक इधर देता हूँ। प्रोफेशनल बोन ऐड करना भी सिखाऊंगा, पहले आपको मैं सिंपल से एक animation क्रिएट करके दिखा देता हूँ ना कि आखिर मूवमेंट होता कैसे है। नहीं तो भाई आप लोगों को यहाँ तक भी नहीं समझ आएगा तो मेरे लिए भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी कि भाई इतना समझाने का मेरा कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा फिर। तो चलो फिर आपको समझाता हूँ। देखो सिंपल सा इसी बोन पे मैं टैप करता हूँ, फिर नीचे टैप करता हूँ, फिर से इसी बोन पे टैप करूँगा, फिर नीचे टैप करूँगा। अब जस्ट मैं इसको थोड़ा सा रोटेट करके इसके नीचे देख लेता हूँ सेट है कि नहीं। जस्ट फिर इधर करता हूँ इसे, थोड़ा सा इसे और पीछे करना पड़ेगा मुझे लग रहा है। ओके, फिर इसे मैं इधर करता हूँ। अब ये वाले बोन्स को मैं इधर कर देता हूँ सेट। ठीक है, ये सेट हो चुका है। अब मैंने क्या करना है, ये हो जाने के बाद अब ये वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। अब इसको पहले बोन्स देखो बाहर आ चुका है ना, इसे मैं अंडर कर देता हूँ। अंदर करने के बाद इधर क्लिक करता हूँ, फिर मैं इधर करता हूँ, फिर जस्ट आगे कर देता हूँ। इतना होने के बाद मैंने टिक वाला जो ऑप्शन है उसे क्लिक कर देना। उससे पहले एक बार मैं इसे और सही से सेट कर लेता हूँ। देखो अभी ये हो चुका है। अब मैं ये जो टिक वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, ये जो आपको चेक वाला है, जस्ट इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका बोन्स ऐड हो जाने वाला है। देखो बोन्स ऐड करते वक्त काफ़ी बार हो सकता है आपका बोन्स एक्यूरेट ना ऐड हो। ये क्यों होता है? क्योंकि देखो जब भी आप कोई बोन्स वगैरह ऐड करते हो तो वो अपनी जगह से हिल जाता है। लाइक मैं एक बार मूवमेंट करके दिखा देता हूँ। देखो इसकी बॉडी हिल रही है, बट इसके साथ इसका देखो टेक्सचर भी साथ में आ रहा है। ये आप देख रहे हो ना, ये जो टेक्सचर इसके साथ में आ रहा है। सो इसका सोल्यूशन ये है कि आप इसके ढंग से बोन्स को ऐड करना, तब ये वर्क करेगा, वरना नहीं करने वाला है। मैं आप लोग को अभी प्रोफेशनली ऐड करके दिखा देता हूँ कि कैसे ऐड होगा। इसके लिए मैं दूसरे करेक्टर का यूज़ करने वाला हूँ। इसमें जो है मैं दूसरा मॉडल आपको ऐड करके दिखाऊंगा, फिर आपको बताऊंगा आपको कैसे करना है। जस्ट मैं इससे पहले मैं डिलीट करता हूँ। उसके बाद आपको एक और वेबसाइट के बारे में बताता हूँ जिधर से आप 3D models को डाउनलोड कर सकते हो। सिंपल से आपको अपने क्रोम पर जाना है। उसके बाद आपको एक सर्च वाले ऑप्शन पे कुछ सर्च करना होगा, जैसे कि एक वेबसाइट है Sketchfeb नाम की, ठीक है। Sketchfeb मैंने इसे सर्च कर लिया है। तो आपको लॉगिन वगैरह करने का आएगा, सो आप लॉगिन वगैरह कर लेना। जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद ये आ जाने वाला है। देखो कुछ इस तरीके का इसका इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको जो सर्च वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, इधर आपको कोई भी मॉडल को सर्च कर लेना है। लाइक मैं लिख देता हूँ फ्री फायर, अगर आप लोग देखते हो तो उसी के रिलेटेड मैं कुछ सर्च करने वाला हूँ। वैसे मोटू पतलू के कैरेक्टर भी इधर आप लोग को देखने को मिल जाता है। इधर जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इधर मैं सर्च कर रहा हूँ। इससे पहले मैं कट कर देता हूँ, ठीक है। इधर मैं लिख देता हूँ मोटू और पतलू, इसे फिर मैं सर्च कर दूंगा। जैसे ही सर्च करता हूँ, नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको मोटू पतलू के काफ़ी सारे करैक्टर्स देखने को मिल जाएंगे जिनको आप यूज़ कर सकते हो। ये विदाउट कॉपीराइट के आपको कोई भी कॉपीराइट देखने को नहीं मिलने वाला है अगर आप इन करेक्टर को यूज़ करते हो तो। जस्ट ये जो डाउनलोड वाला आपको ऑप्शन देखने को मिलता है ना, आपको इस पर क्लिक कर देना। इस पर आप जैसे ही क्लिक कर दे तो आपका जो डाउनलोडिंग वाला प्रोसेस है वो आ जाएगा। फिर आपको ये देखो, ये जो डाउनलोड मॉडल वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। उससे पहले लॉगिन करने को बोलेगा, सो लॉगिन कर लेना। Rig Model Website पे चलते हैं, इधर से कोई और मॉडल को उठा लेते हैं। रिग मॉडल्स, उस वेबसाइट में आपको देखो पहले लॉगिन करना होगा। इसे मैं डेस्कटॉप मोड से हटाता हूँ क्योंकि मुझे डेस्कटॉप मोड में नहीं करना है यूज़। तो सिंपल से मैं Rig Model पे जाता हूँ। इधर देखो लॉगिन करने का भी झंझट नहीं होता, आराम से आप काफ़ी सारे मॉडल्स को फ्रीली यूज़ कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लाइक स्पाइडरमैन वाला मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ।
जस्ट इसके बाद इसमें हम animation वगैरह देंगे, जो भी करना है वो आपको बताता हूँ कि वो कैसे होगा। ये डाउनलोड वाला ऑप्शन है, जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद ये डाउनलोड होता है, फिर आपको मैं बोन्स वापस ऐड करके दिखाऊंगा। देखो उसमें जो टेक्सचर वो ऐड हो जा रहा था, आपको उसके लिए प्रोफेशनल टेक्सचर ऐड करना होगा, मतलब प्रोफेशनली बोन्स ऐड करना होगा। वो कैसे होगा वो मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ आगे चल के, जब हम प्रोफेशनली मूवमेंट कराना भी सीखेंगे। जी हाँ, मैं आपको दो टाइप के मूवमेंट करना सिखाने वाला हूँ, जिसके मदद से आप अलग अलग टाइप के मूवमेंट करा सकते हो। पहले इसका नेम चेंज कर देता हूँ, क्योंकि बाद में जाकर अगर मैं इसे सर्च करता हूँ, अगर मुझे ना मिला तो, तो S U P E R spider है ना, S P I D R Spiderman, ठीक है, ओके, ये हो चुका है। मैं सिंपल से इसे कट करता हूँ, अपने prisma 3D को ओपन करता हूँ। इसको पहले पूरा हमने काट देना है क्योंकि हम न्यू animation बनाने जा रहे हैं ना। जैसे डोंट सेव कर दो, वापस हम न्यू चलते हैं, वो इंपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, ये एक्सपोर्ट वाला ऑप्शन है, जस्ट बैक करता हूँ इसे मैं। तो वो एक्सपोर्ट में आप किसी को अपनी फाइल को शेयर कर सकते हो, बट इंपोर्ट में जो आपका फाइल है, देखो ये आ चुका है ना, तो इधर से आप शेयर कर सकते हो। इसको सेव कर लोगे जो भी आपने मॉडल वगैरह क्रिएट किया हो, फिर आप किसी को भी शेयर कर सकते हो। इधर से आप सेविंग का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है कि आप शेयर वगैरह कर सकते हो, काफ़ी बढ़िया है। मैं इधर होम करता हूँ, ठीक है, इंपोर्ट वाले पे क्लिक करके मैं डायरेक्ट अपने फोल्डर में आ चुका हूँ। इसे मैं बैक करता हूँ। उसके बाद ये रहा स्पाइडरमैन। जस्ट मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ये देखो अपने मॉडल्स आ चुके हैं, इस पर मैं क्लिक कर दिया हूँ। अब ये जैसे अपना मॉडल आ जाता है, इसमें हम टेक्सचर दे देते हैं। टेक्सचर मेरे ख्याल से वन क्लिक में हो जाने वाला है। जी हाँ, वन क्लिक में हो जाएगा, because इसका सारे टेक्सचर जो है एक ही फाइल में है। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है यार, एक फाइल में अगर टेक्सचर मिल जाता है तो हमें बाद में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। देखो ये आ चुका है, इसमें आपको मैं मूवमेंट करके दिखाऊंगा। उससे पहले बोन्स ऐड करना है। बोन्स ऐड करने के लिए सिंपल से इस बॉडी पे क्लिक करना है, फिर आपको इधर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे मैं जिस तरीके से बोन्स ऐड कर रहा हूँ, आपको भी इसी तरीके से ऐड करना है। वैसे इसमें पॉइंट दिख रहा है जो काफ़ी बेटर है यार, क्योंकि इसकी वजह से हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। मैं इसे सिंपल से ऐड कर लेता हूँ। वेट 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 वेट, भाई के एक इधर, फिर एक इधर, फिर पूरा थोबड़े पे, ठीक है। अब एक शोल्डर पे आएगा ना इनके। वैसे ये तो इधर उधर हिल जाते हैं तो इनका मुझे नहीं लगता कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत पड़ने वाली है, फिर भी हम कर देते हैं इनको। बैक हो जाओ तुम, इधर आओ, ओके। अब इधर, ठीक है, इधर। अब इनके फिंगर पे भी एक कर ही देते हैं हम, ठीक है। फिंगर पे भी ऐड हो चुका है। अगर पूरा प्रोफेशनली ऐड करना तो अभी बताऊंगा, वेट करो, आप लोग को सब कुछ डिटेल से बताने वाला हूँ कैसे क्या क्या होने वाला है। जस्ट मैं एक इधर क्लिक करता हूँ, फिर मैं इधर क्लिक करता हूँ, इधर क्लिक कर देता हूँ, ये हो चुका है। अब देखो जस्ट इधर वाला क्लिक करके इधर, फिर मैं इसके नीचे लेकर जाने वाला हूँ, इसके थंब में, ओके, घुटने के पास कर दिया हूँ। फिर एक डायरेक्ट नीचे करने वाला हूँ मैं, यहाँ पर फिर एक इधर कर देते हैं। ओके, ये भी हो चुका है। अब जस्ट मैं वापस से इधर ही क्लिक किया, अब इसके दूसरे घुटने पे वापस अब नीचे जाके मैं इधर लगा दूंगा, एक इधर कर देने वाला हूँ। देखो अभी बोन्स मैंने कहीं पर भी नहीं ऐड करना है, सिंपल से इसे क्लिक करके यस कर देता हूँ। अपने बोन्स जो है ऐड हो चुका है, बिल्कुल प्रोफेशनली ऐड हुआ है। एक बार मैं आपको मूव करके दिखा देता हूँ। देखो देखो मूव हो रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं यार। ये हल्का सा घूम रहा है, इसका टेक्सचर जो है बोन्स जो है काफ़ी ज़्यादा हो गया मैसी, सो मैं इसे ठीक कर देता हूँ। इस पर जाते हैं इसके बोन्स पे। ओके ओके, यह है बोन्स, हल्का सा नीचे हो जाओ, इसके पूरी बॉडी नीचे होगी। अब हम कुछ नहीं कर सकते, मैं आपको सिंपल सा animation करके दिखाने वाला हूँ कि animation आप लोग कैसे कर सकते हो। वही बस इंपॉर्टेंट, देखो ये बस ये मूव हो रहा है ना, अपने को और कोई भी दिक्कत नहीं है यार, क्योंकि देखो मेन चीज़ मूव हो रहा है, मैं आप लोगों को वही समझाना चाहता हूँ कैसे मूव करा सकते हो। अब इसकी एक प्रोफेशनल वीडियो मेरे पास पड़ी हुई है, मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। वैसे इसमें भी सिखाने वाला हूँ कैसे हो सकता है। देखो क्या करना है, अब आपका जैसे ये मॉडल आ जाता है उसके बाद मूवमेंट करानी, जिस तरह आप वॉल करते हो ना, आपको भी इसको भी वैसी वॉल कराना है। सो मैं नीचे एक वैसी सिंपल सा ये देखो प्लेस सा कुछ ले आया हूँ, इसे मैं लॉन्ग कर देता हूँ। अब इसी के ऊपर हम इसे चलाने वाले हैं, इसे मैं थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, ठीक है, ये हो चुका है। ओके, फ्लैट पे खड़ा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ ओके है। अब हमने क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, इसको थोड़ा पीछे करना है, थोड़ा नीचे सेट कर देना है इसे। अब आपको देखो इसमें मूवमेंट करानी होगी। मूवमेंट कराने के लिए क्या करना है, जैसे इसके पैर पे मैं मूवमेंट कराने वाला हूँ, आगे पीछे करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इसके एक पैर को आगे लेकर जाने वाला हूँ, फिर जाके पीछे करने वाला हूँ, ठीक है। तो उसके लिए देखो मैं इस वाले पोर्शन को टच करने वाला हूँ। जस्ट मैं इस पहले सबसे पहले इस बोन को टच करूँगा, फिर इधर जीरो पे क्लिक करने वाला हूँ। उसके बाद ये जो घड़ी वाला ऑप्शन देखने को मिलता है उस पर देखो इस पर क्लिक किया मैंने, उसके बाद मैं इधर क्लिक करूँगा, फिर ये जो घड़ी वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर जीरो पे मैंने क्लिक किया, फिर घड़ी वाले पे क्लिक किया, ठीक है। अभी खड़ा है, अब मैंने इसे आगे करना है तो शांति से मैं बीस पे क्लिक किया, देखो बीस पे क्लिक किया हूँ, मैंने इसे पीछे करना है। अब पीछे किया, देखो अभी ये मैंने हल्का सा पीछे किया, अब इसे इधर क्लिक किया। अब मैं वापस से साठ पे जाने वाला हूँ, जैसे कि चालीस पे आ चुका हूँ। मैंने इसे आगे करना है, फिर एक सेट कर देना है। अब मैं सिंपल सा देखो फिर से साठ पे गया हूँ। अभी प्रोफेशनल सिखाने वाला हूँ आप भाई। देखो इस वीडियो में जिस तरीके के animation सीखने वाला हूँ ये आपका बिगिनर ट्यूटोरियल है। अभी मैं आपको इसमें एडवांस लेकर जाने वाला हूँ, जिसमें आप लोग सीखोगे ना तो आप लोग बोलोगे वाह भाई मज़ा आ गया, ऐसी चीज़ आपने पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं सीखी होगी। जिस तरीके से मैं आपको 3D animation सिखाने वाला हूँ, पूरे यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस आपको कहीं नहीं मिलने वाली है। जिस तरीके से सिखाने वाला हूँ ना, लिटरली आप कहीं नहीं सीख पाओगे। आप लोग को पैसे देकर इस तरीके की वीडियो सिखाई जाती है। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह के कोर्सेज जो है हमारे चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं, जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हो, लाइफ में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ सकते हो। इस तरह के कोर्सेज सीखने के लिए वैसे लाखों रुपए दिए जाते हैं, बट मैं आपको फ्री में सिखाने वाला हूँ, आपको कोई भी पैसे नहीं लगने वाला है, सब कुछ। अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमारे सपोर्ट टीम से कांटेक्ट कर सकता है। मेरे इंस्टाग्राम पर आप लोग मैसेज कर देना, आपका जो है अड़तालीस घंटे के अंदर रिप्लाई दे दिया जाएगा। अगर उसकी वीडियो प्रोवाइड करना हमें ठीक लगा कि वीडियो हम इसके ऊपर बना देते हैं तो वीडियोस भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दी जाएगी। उसके लिए हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, हम आप लोगों के साथ रहेंगे। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेरे साथ बेफिक्र होकर शेयर कर सकते हो।
अब मैं देखो इधर बस सिंपल सा बोन्स ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तीन सौ तक मैं बोन्स ऐड कर दूँ, आपको एक बार मैं दिखाता हूँ। देखो आगे पीछे वॉल कर रहा है ना, मैं आपको इसके हैंड मूवमेंट बाकी सारी मूवमेंट भी सिखाने वाला हूँ कि वो कैसे होते हैं। वापस से हम देखो पीछे आ रहे हैं, मैंने क्या किया, इधर क्लिक किया, ठीक है। अब मैं वापस जीरो पे स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि एक पैर की मूवमेंट हो चुकी है, अब हमें सेकंड पैर की जो है मूवमेंट स्टार्ट करनी है। देखो अगर मैं तेज़ तेज़ बोल रहा हूँ या ज़्यादा तेज़ बोल रहा हूँ तो आपको सेटिंग पे जो स्लो करने का ऑप्शन मिल जाता है, सो आप वहाँ से स्लो कर लेना, ठीक है। अब देखो हमने क्या करना है, वापस मैं जीरो पे आ गया हूँ, इसे यहीं छोड़ते हैं। ट्वेंटी पे देखो ये पैर पीछे था तो, तो हमने इसे आगे करना है। जस्ट मैंने इसे आगे किया, अब हमने वापस चालीस पे चलना है। अब ये देखो ये आगे था तो हमने इसे पीछे करना है, देखो इसे मैंने पीछे किया। अब वापस से हम चलते हैं साठ पे, अब इसे मैं आगे कर देता हूँ। ऐसे करना आपको और कुछ नहीं करना है। और इसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि आप इसे लॉन्ग कैसे कर सकते हो, क्योंकि भाई हम इसी तरह हज़ार तक थोड़ी ना animation लेकर जाएंगे, हमें कोई ईजी मेथड तो बताओ जिसकी मदद से हम इसी animation को लॉन्ग कर सकें। सो आपको ये भी बताने वाला हूँ, ये भी इस ऐप के अंदर फीचर प्रोवाइड किया गया जो कि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। इस एप्लीकेशन की यही खासियत है भाई, अगर आपके पास एट जी बी रैम फ़ोन है सो आप काफ़ी अच्छी खासी animation बना सकते हो, आपको लैग का भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगा। काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा कि आप पीसी में यूज़ कर सकते हैं, तो भाई पीसी है आपके पास, आप आईक्लोन सेवन यूज़ करो, ब्लेंडर यूज़ करो, इसके भी बहुत जल्दी हम कोर्सेस लाने वाले हैं। वैसे यूट्यूब पे काफ़ी सारे कोर्सेस अवेलेबल हैं, बट हम ऐसा कोर्सेस ले आएंगे जिसमें आपको वीएफएक्स वगैरह भी सिखाया जाएगा। वैसे इस वीडियो में आप लोगों को पता ही है सीजीआई वगैरह भी बताने वाला हूँ, तो लास्ट तक बने रहोगे तो आप लोग सब कुछ सीखने वाले हो। एडिटिंग भी बताने वाला हूँ भाई, एडिटिंग कैसे करते हैं, और कॉपीराइट वगैरह आपको नहीं आने वाला है, जैसे कि मैंने आपको Starting में तो बताया ही है, सब कुछ बताया है, तो भाई बने रहोगे। देखो अपने को जो इस वीडियो में सीखने को मिलने वाला है ना, अल्टीमेट आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगा। देखो अभी इसका, अभी देखो पैर मूव कर रहा है, बट अभी इसके हम हैंड मूव कराने वाले हैं। ये देखो एक जगह स्टेबल है ना, एक जगह सिर्फ कर रहा है। अभी मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे ये भाई चलेगा, जी हाँ चलने वाला है। उसकी आप सीन को शूट कर सकते हो। इसके बैकग्राउंड जैसे देखो ब्लैक ब्लैक है ना, तो ये भी आप लोगों को चेंज करना सिखाने वाला हूँ कैसे आप इसे चेंज कर सकते हो, सब कुछ बताने वाला हूँ यार, बहुत कुछ बताने वाला हूँ। अब देखो वापस मैं जीरो पे आ चुका हूँ, जीरो पे ये स्टेबल था, बट जीरो पे हम इसके शोल्डर को थोड़ा ऐसे कर देते हैं, ओके, इसे ऐसे हल्का सा इसके हैंड को भी ऐसे कर देते हैं, ठीक है, ओके अभी डन है ये। अब इसको मैं इधर से ओके करता हूँ। अब क्या करना है मुझे, तो ट्वेंटी पे पैर पीछे था, इसका मैं आगे करता हूँ हैंड, ये हो गया हैंड आगे। अब वापस चलते हैं हम चालीस पे, चालीस पे आगे था, इसे मैं पीछे करता हूँ, ओके। अब वापस से मैं देखो साठ पे था, साठ पे ये देखो पीछे था, इसे मैं हल्का सा आगे करता हूँ। अब एट्टी पे आता हूँ, इसे मैं हल्का सा पीछे करता हूँ। मतलब अब जिस तरीके से अपना दिमाग थोड़ा सा लगाना होगा, जिस तरह हम चलते हैं ना सेम इसी तरह आपको मूव वगैरह कराना है। अब रनिंग एंड जंपिंग, फाइटिंग वगैरह सब कुछ इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। Car animation, fountain animation, animal वाली animation किस तरह बना सकते हो भाई, इसी एप्लीकेशन के थ्रू सब कुछ पॉसिबल है। जी हाँ, सब कुछ पॉसिबल आप लोग बहुत आसानी से बना सकते हो। कई लोग बोलते हैं भाई नहीं पॉसिबल है, मैंने पॉसिबल करके दिखाया है। इस तरीके का animation मैंने इसी एंड्रॉयड में बनाया हुआ है। आप लोग पता है जिस एंड्रॉयड में मैं अभी क्रिएट कर रहा हूँ ना, तीन जी बी रैम का फ़ोन है, उसमें अभी कितना फिल है, सत्ताईस जी बी तो फिल ही होएगा, बत्तीस जी बी स्पेस है इसमें, ठीक है। सत्ताईस मैंने पहले भर के रखा है, स्पेस जो खाली है तीन या चार जी बी खाली होगी, उससे ज़्यादा नहीं खाली होगी, क्योंकि भाई इतने सारे फोल्डर्स में ही रखता हूँ जिसके वजह से पहले से क्रैश होके ख़त्म हो जाता है, तो इसलिए स्पेस वगैरह नहीं है, मैं इसमें बना रहा हूँ। बट जिसमें वॉइस वगैरह रिकॉर्ड वगैरह करते हैं, वॉइस मैं अलग से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। देखो जो जो चीज़ें कर रहा हूँ मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ ताकि इन फ्यूचर अगर आप लोग भी करना चाहो सो आपको कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो हमारी तरफ से। भाई बिल्कुल भाई स्टार्ट कर दो आप लोग, कुछ भी माइंड में है बस स्टार्ट कर दिया करो। देखो हमें क्या, हमारी जो युवा है क्या सबसे बड़ी उनकी प्रॉब्लम क्या है, वो लोग स्टार्टअप नहीं करते हैं, कोई भी चीज़ स्टार्ट नहीं करते हैं, सोचते हैं बस हो जाए, कोई ईजी मेथड ढूंढते हैं। तो अगर हम ईजी मेथड के चक्कर में बैठे रहे ना तो भाई कभी भी कुछ भी नहीं होने वाला है। लिटरली मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देकर कह सकता हूँ, कभी भी लाइफ में सक्सेस नहीं पा सकते हैं अगर आप सिर्फ सोचोगे कि बैठे बैठे मिल जाए या काम पहले से हो। अगर एआई के थ्रू भी हर चीज़ जनरेट की जा सकती है, बट कई लोग अपना दिमाग क्यों लगा रहे हैं, एआई हर चीज़ नहीं कर सकती भाई, जितना एक ह्यूमन ब्रेन कर सकता है एआई पॉसिबल ही नहीं है। एआई को कितना आप यूज़ कर लोगे, एआई तो ह्यूमन ही चला रहा है ना, उसको बनाया किसने, एक इंसान ने बनाया, किसी और ने थोड़ी ना बनाया। सो इसीलिए यार आप लोगों को अपने हिसाब से अगर कोई चीज़ एनिमेट करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर एआई से हर चीज़ नहीं कराई जा सकती, एआई से कुछ चीज़ें कराई जाती है, कैसे कराई जाती है, क्या क्या चीज़ें करानी है, इसी वीडियो में आप लोग को डिटेल से बताने वाला हूँ। सो बने रहोगे तो सब कुछ पता चल जाएगा। अब देखो सिंपल सा ये मैं भी हैंडेड पे आ चुका हूँ, ये तो समझ आ रहा है कि नहीं जो मैं अभी कर रहा हूँ, जिस तरह की animation बना रहा हूँ, आप लोगों को समझ आ रहा है कि नहीं, मुझे पहले कमेंट में ज़रूर बता देना, क्योंकि भाई बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। अगर ना समझ आए तो मुझे ज़रूर कमेंट करना, मैं कोशिश करूँगा जो मैं नेक्स्ट कोर्स लाने वाला हूँ। वैसे नेक्स्ट कोर्स आप लोगों को अभी नहीं बताने वाला हूँ नेक्स्ट कोर्स क्या आने वाला है, अगर आप लोग चैनल पर बने रहोगे तो आप लोगों को वैसे भी पता चल जाने वाला है, ठीक है। तो मैं इसे आगे करता हूँ थोड़ा सा। हम हर टाइप के animation सिखाएंगे, आप लोगों को पता है हर टाइप के, जिस भी टाइप के आप लोगों को animation सीखनी है, I am ready भाई, आप लोगों को सिखाने के लिए मैं तैयार हूँ। जिस टाइप के भी सीखनी है बस कमेंट करो भाई हमें तो ऐसी animation चाहिए, ऐसी animation कर सकते हैं क्या। सो, देखो अगर मैंने वो रिप्लाई पढ़ा या हमारी टीम ने पढ़ा तो आपका रिप्लाई ज़रूर देंगे। फिर भी अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे को इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर लेना। मैं नाइट में वैसे काफ़ी बार ऑनलाइन आ जाता हूँ, सो तब मैं पढ़ लूँगा। अगर उस समय मैं ऑनलाइन हुआ तो आपका रिप्लाई भी दे दूँगा भाई, बिल्कुल रिप्लाई दूंगा। देखो अभी ये हैंड भी मूव कर रहा है, कर रहा है, अभी लग रहा है ना चल रहा है, बट ये एक ही जगह स्टेबल है, तो इसको कैसे आप मूव करा सकते हो इसके बारे में बात करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, देखो इस पर क्लिक करना है, जस्ट इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये जो इधर उधर वाला ऑप्शन करने को मिलता है, जस्ट इस पर क्लिक करना है। मॉडल को आपको हल्का पीछे करना है और वापस से फ्रेम जो है ये जीरो पे आना है। मैं इसे पीछे कर देता हूँ, जस्ट अभी मैं इसे पीछे करता हूँ, I think ठीक है, जीरो पे आ चुका हूँ मैं। अब इसे हल्का से पीछे करते हैं। अब आपको क्या करना है, जीरो पे करने के बाद सिंपल से घड़ी वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। और हाँ, ये ध्यान रखना कि आपका ये सिलेक्ट होना चाहिए। उसके बाद जहाँ तक आपने लास्ट की फ्रेमिंग दी हो ना, लाइक हमने तो तीन सौ तक दी है, है ना। एक बार मैं आगे करके देखता हूँ, वैसे मूव कर रहा है, उससे तो हमें पता चल ही जाएगा कि कहाँ तक हमने की फ्रेमिंग दी हुई है। तो देखो तीन सौ तक दी हुई है, तो तीन सौ तक मैंने सिलेक्ट किया है और इसे सिंपल से मैं इधर आगे कर दूंगा। आगे की ओर मैंने यहाँ से उठा के इसको शांति से आगे कर दिया है। ये इधर था, मैंने स्लाइड करके आगे कर दिया। उसके बाद ये जो घड़ी वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये हो जाने वाला। देखो अभी ये चल रहा है। इसको आप और अपने हिसाब से सेट करके और भी बढ़िया मूव करा सकते हो। मैं आपको वो भी सिखाता हूँ, वो भी कैसे होगा सब कुछ बताने वाला हूँ, बस बने रहो। देखो वापस से मैं इस पर क्लिक करता हूँ, हल्का सा मैं इसे पीछे कर देता हूँ because हमने कम की फ्रेमिंग दी है ना। देखो अभी अभी भी थोड़ा ऐसा लग रहा है कि टूटा फूटा हाथ पैर है। इसको आप कैसे सही कर सकते हो उसके बारे में बताता हूँ। उससे पहले देखो, अगर आप इसे रिकॉर्ड करना चाहते हो तो जो पहले वाला प्रोसेस था सिंपल सा वही प्रोसेस आपको अप्लाई करना है। इधर आपको बॉक्स पे जाना है, ठीक है, बॉक्स पे मैं आ चुका हूँ। अब कैमरे वाले को दबाना है। उसके बाद सिंपल सा आपके जो जंप इन वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर क्लिक कर देना है। वापस आप अपने हिसाब से जैसी की फ्रेमिंग सेट करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। देखो ये आ चुका है। मैंने क्या करना है, जैसे कि जीरो से स्टार्ट करता हूँ इसे मैं, वापस हम जीरो पे चलते हैं। लाइक देखो अभी मैं जीरो पे आ चुका हूँ, ये रहा जीरो, जस्ट इस पे आ गया हूँ। उसके बाद मैंने घड़ी वाले पे क्लिक कर देना, घड़ी वाले पे क्लिक किया। और हाँ, आपका ये कैमरा वाला सिलेक्ट होना चाहिए। जब आप कुछ भी करो ना तो वो मॉडल सिलेक्ट होना चाहिए, तभी आपका वर्क करेगा, वरना नहीं करने वाला है। देखो यहाँ तक मैं कर देता हूँ, इसे मैं ओके कर देता हूँ। अब एक बार देखो प्ले करके, यही चीज़ आपका रिकॉर्ड होने वाली है। बैकग्राउंड वगैरह कैसे चेंज करनी है, बैकग्राउंड आप कैसे बदल सकते हो, किस तरीके के बैकग्राउंड आप लगा सकते हो, इसी वीडियो में आपको प्रोफेशनली सिखाने वाला हूँ भाई। बाकी इधर से तो आप लोगों को पता ही है, बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हो। देखो जैसे ये हो गया, पिंक हो गया, ये हो गया, इसे मैं चेंज करके देखो एक बार, कुछ इस तरीके की बैकग्राउंड हो गई है। अब हम रियल बैकग्राउंड कैसे लगा सकते हैं आप लोग को वो भी बताने वाला हूँ। देखो बने रहोगे तो सब कुछ सीखने वाले हो। अब इसे क्या करना है, सिंपल से मैं कर देता हूँ सेव और कर देता हूँ इसे मैं न्यू प्रोजेक्ट में कुछ भी लिख देते हैं, जैसे कि न्यू ही लिखे रहने दो, डन करके इसे मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद होम पे चलते हैं। अब मैं आपको सिखाता हूँ आप प्रोफेशनली मूवमेंट कैसे करा देते हो, जो कि काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम है। अब सिंपल से मैं इसे कट करता हूँ। उसके बाद आपको एक वेबसाइट का यूज़ करना होगा। हाँ, एक वेबसाइट का यूज़ करना है, इसी के थ्रू हम करने वाले हैं। मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ भाई कि आप लोग शौक हो जाने वाले हो। इधर मैं लिख देता हूँ मैक्सिमो, जस्ट मैं जैसे मैक्सिमो लिखूंगा तो मेरे सामने वैसे काफ़ी सारी वेबसाइट्स आ जाने वाली, देखो काफ़ी सारी आ चुकी है। आपको नीचे स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है, फिर एक वेबसाइट आएगी, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। उसी वेबसाइट पर क्लिक करना, उसका लोगो वगैरह देख लेना कैसे है। हमने गलती स्पेलिंग लिखी थी M A X I M O, तो ये लिखना है, ठीक है। आपको जैसे आप इस पर कर दोगे तो आपके सामने देखो वैसे काफ़ी सारी वेबसाइट आ गई, बट ये जो वेबसाइट है ना आपको इस पर क्लिक करना है। तो हमने जो है एम नहीं लगाया था इसलिए इस तरह आया था। देखो ये जैसे ही ओपन हो जाएगा तो इसको लॉगिन वगैरह कर लेना, आप लोगों को लॉगिन करने क्या आएगा। वैसे मैंने भी लॉगिन नहीं किया है। सो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, लॉगिन करने वाले हैं। उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा नेक्स्ट प्रोसेस। भाई बस बने रहो। देखो आप लोग जो सीखने वाले हो ना आपको कहीं नहीं सीखने को मिलेगा।
Sign up for free, just मैं इसे साइन अप कर लेता हूँ। मेरे वैसे आईडी मेरी बनी हुई है, सो सिंपल उससे मैं लॉगिन करूँगा और कुछ भी नहीं करने वाला हूँ, वो बस ओपन हो जाए। उसके बाद मेरे कुछ मॉडल्स उसमें पहले से सेव होंगे। कह रहा है भाई अपने पासवर्ड वगैरह दो, so I can't do this, I only log in, so direct मैं लॉगिन कर लेता हूँ। इधर गूगल का ऑप्शन आ जाता है ना, तो डायरेक्ट हम आईडी सेलेक्ट कर देते हैं, पासवर्ड वगैरह नहीं बोलता है भरने को। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए मैं डायरेक्ट गूगल वाला क्लिक करके ना अपने सिंपल सा एक ईमेल को क्लिक कर देता हूँ। डायरेक्ट गोल गोल घूमेगा, फिर अपना लोडिंग होके आ जाने वाला है। देखो ये आ चुका है, सिंपल सा मैटर था यार और कुछ नहीं। देखो अब इधर आपका जो मैं बताने वाला हूँ ना, आपने सोचा नहीं होगा। ये देखो ये जो मूवमेंट है ना, आप देखो animation देखो किस किस तरीके की है। इसमें से एक सिंपल मैं कोई भी एक डाउनलोड करता हूँ, उसके बाद मैं लेकर चलता हूँ आप लोगों को उसमें, ठीक है। उसके बाद आप अपना खुद का कैसे इसमें मॉडल ले आ सकते हो, कोई भी मॉडल। ये जिस तरह देखो वॉल के देखो किस तरह प्रोफेशनल कर रहा है, इसी तरह से आप वॉल करा सकते हो। आपको क्या करना है, इस वेबसाइट पे आने के बाद सिंपल से जो डाउनलोड वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। जस्ट आपको इस पर भी क्लिक कर देना है। आपका जैसे ही डाउनलोड हो जाता है, फिर एक प्रोसेस और करना होगा। वो प्रोसेस क्या है मैं आप लोग को बताता हूँ। देखो ये वैसी बस डाउनलोड हो जाता है, फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। एक बार डिटेल में चेक कर लेते हैं, एक बार डिटेल में चेक कर लेते हैं। देखो बस ये हो ही चुका है। ओके, हम मैक्सिमो को ऑन करते हैं, उसके बाद इस करेक्टर को इंपोर्ट करते हैं। मेरे पास वैसे इसका टेक्सचर नहीं है, सो मैं आप लोगों को विदाउट टेक्सचर दिखाने वाला हूँ, पर इसका टेक्सचर काफ़ी बार आ जाता है, जो <laughs> मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है। आपको मैं कुछ और करेक्टर्स प्रोवाइड करने वाला हूँ इसी के थ्रू, आप लोगों को बताऊँगा कैसे क्या। अब देखो ये आ चुके हैं ना, ये रहा वो फाइल। अब मैं बैक चलता हूँ, देखो ये रहा ये वाला, जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ। देखो जैसे ही मैंने क्लिक किया है उसके बाद आप मैजिक देखो भाई, जिस तरीके के animation आपने नहीं सोची होगी उस तरीके के animation आपको इसमें देखने को मिलती है। देखो ये आपका दो ऑप्शन कुछ बोलता है, सो नो कर दोगे तो आपका animation नहीं आने वाला है, येस कर दोगे तो आपका animation आ जाएगा। सो मैं इसे येस करता हूँ। इसमें आप बोन्स देखो प्रोफेशनली लगा हुआ है। इसको मैं एक बार आपको मैं मूव करके दिखाता हूँ। देखो आप ये हैंड है, हैंड पे एक बार मूव करता हूँ, देखो कोई भी बॉडी नहीं हिल रही भाई, एकदम एक्यूरेट मूव कर रहा है। कुछ हो रहा है? कुछ भी नहीं हो रहा है। अब मैंने इसे आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये जो animation वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर चलता हूँ, फिर जो प्ले वाला ऑप्शन देखने को मिलता है जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद देखो मैजिक देखो, वाओ क्या मूवमेंट है, देख रहे हो। ये देखो आप खुद देखो भाई, इस तरीके की animation आप इसमें कर सकते हो। देखो इसे रिकॉर्ड करके फिर आप कहीं पर भी अपलोड कर सकते हो। आपको मैं एक स्टोरी वैसे क्रिएट करके इसी में दिखाने वाला हूँ कैसे आप क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। तो उससे आप लोगों को पता चल जाएगा ए टू जेड हो गया। अब आप इसमें अपना जो मॉडल है ना, जैसे कि हमने दो मॉडल यूज़ किया था, सो वो वाले मॉडल को कैसे ले आ सकते हो, इसी तरीके का animation देंगे हम, एक स्पाइडरमैन एक इसको। सो मैं स्पाइडरमैन को सिलेक्ट करने वाला हूँ।
जस्ट मैं इसे क्लिक करने वाला हूँ, ठीक है। उसके बाद इसमें बोन्स वगैरह ऐड करना होता है। बोन्स वगैरह कैसे ऐड करनी है आप लोगों को बताता हूँ, उसी मेथड का यूज़ करके आप भी बोन्स ऐड कर सकते हो। अब ये देखो इधर आपको अपलोड अ करैक्टर का ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद देखो इसमें तीन फॉर्मेट के करैक्टर जो अपलोड होते हैं, एक एफ बी एक्स हो गया, एक ओ बी जे हो गया, एक जिप फाइल हो गया। सो हमारे पास जो है ओ बी जे फाइल है, सिंपल से मैं इधर क्लिक करता हूँ। उसके बाद ये अपने फोल्डर में पहुंचा देने वाला है। फोल्डर में हम अपने कोई भी एक कैरेक्टर जो हमें अभी डाउनलोड किया था ना, वही वाला इधर लेकर आना है। जस्ट रिसेंट पे नहीं, अपना ये देखो डाउनलोड वाला ऑप्शन है, इधर आते हैं। उसके बाद हमने ये स्पाइडरमैन का लेना है ना, जस्ट इस पर क्लिक करता हूँ। अब देखो इधर आपको काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं, बट आपको ये वाला सिलेक्ट करना है और कोई भी मत सिलेक्ट करना, इसे मैं जस्ट सिलेक्ट कर देता हूँ। देखो फिर कुछ टाइम लेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा, उसके बाद एक न्यू इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। उसमें क्या है कि आपको बोन्स ऐड करना होता है। जी हाँ, उसमें बोन्स ऐड करना है। किस तरह ऐड करना है, ये जो बोन्स ऐड करना है इसके लिए आपको माउस की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो, वैसे स्मार्टफोन में बना रहे हो तो स्मार्टफोन ही यूज़ करोगे। सो देखो ये आ चुका है अपना मॉडल स्पाइडरमैन का। जस्ट मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, उसके बाद ये नेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक कर देते हो, देखो ये आ चुका है। आपको ये जो पिक्चर देखने को मिल रहा है ना आपके राइट साइड, ये वाला, इसी की तरह इस मॉडल में आपको इसमें बोन्स ऐड करना होगा। मैं इसे पहले रोटेट कर देता हूँ, तो बैक चलते हैं क्योंकि ये रोटेशन नहीं हुआ है। सो बैक आता हूँ मैं, मैं सीधा कर लेता हूँ पहले। देखो ये हो चुका है सीधा। वापस मैं नेक्स्ट क्लिक करता हूँ, देखो अब बोन्स आ चुका है। अब मैंने बोन्स ऐड करना है तो मैं माउस का यूज़ कर रहा हूँ। आप लोग के पास माउस होना चाहिए तभी आप ये प्रोसेस कर सकते हो, वरना नहीं हो पाएगा। सो ये रहा अपना माउस। अब देखो मैंने इधर जैसे ये अपना है ना, किधर गया सर्कल, ये देखो इधर ये वाला दिख रहा है ना अपने को, तो ये इधर हम सेट कर देते हैं। लाइक इसे मैंने क्लिक करके रखा, इसके माउथ पे कर दिया, ये मैं इधर कर देता हूँ, ठीक है, ये हो चुका है। अब इसके हैंड पे कर देता हूँ, ये ग्रीन वाला जो है, ये जो ग्रीन का दिख रहा है, जस्ट मैं इसको भी सिलेक्ट करके इधर कर देता हूँ। इसके बाद ये येलो वाला भी सेम। अब मेरे पास माउस है, देखो आप किसी से भी माउस मांग लेना, बोल देना कि भाई पाँच मिनट के लिए माउस दे दो। उसके बाद अपना बोन्स को ऐड करके आप कर सकते हो। देखो फ्रेंड सर्कल में किसी ना किसी के पास तो होगा ही, काफ़ी लोगों के पास नहीं होता है, सो फ्रेंड से मांग लेना यार, खरीदने की जरूरत नहीं है। आप बस एक animation बना लेना। अगर आप इसमें लाइफ टाइम वर्क करना चाहते हो ना, प्रोफेशनली चीज़ें बनाना चाहते हो, सबको वैसे भी बाद में माउस की जरूरत पड़ने वाली है। सो आप बाय कर लेना, सौ डेढ़ सौ का आता है, ईजिली बाय कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। फ़ोन से कनेक्ट करके आप फिर अपना जो भी वर्क है ना आराम से कर सकते हो। वापस इसे सिलेक्ट करता हूँ, ये इसके घुटने पे कर देता हूँ, मैं ऊपर कर देता हूँ इधर। देखो अपना ये सेट हो चुका है और अपना माउस का काम खत्म हो गया। अपने को पाँच मिनट भी नहीं लगा यार, <laughs> एक से दो मिनट लगा होगा, अपना ये भी सिलेक्ट हो चुका है। मैं इधर नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, देखो उसके बाद लिखता है ना ऑटो Rigging, मतलब कि इसमें जो बोन्स ऐड हो रहा है वो अपने आप हो रहा है, हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें बस वेट करना है। उसके बाद यहाँ से हमें animation लेकर चलनी है। फिर आपको बताऊंगा आप बैकग्राउंड कैसे सेट कर सकते हो, उसके बाद animation को और ज़्यादा कैसे इंक्रीज़ कर सकते हो, ये मैंने अभी आपको नहीं बताया, सो वो मैं बताऊंगा वो कैसे पॉसिबल है।
सो देखो ये जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद हमारा देखो मूवमेंट इधर ही स्टार्ट हो जाएगा इसी करेक्टर में। ये देखो ये करेक्टर था ना अपना, इसको मैं पहले नेक्स्ट करता हूँ, आप लोगों को सीधा फ्रेम साइज में लेकर चलता हूँ। और आप अपने हिसाब से जिस तरीके की मूवमेंट चाहते हो, लाइक रनिंग वाला चाहते हो तो वो भी देखने को मिल जाता है। मैं एक बार दिखाता हूँ आप लोगों को। हो जाओ भाई, कहाँ तुम भाग रहे हो। देखो ये आ चुका है। अब इसको मैं आपको ये डाउनलोड कर लेता हूँ, उसके बाद ओपन करके दिखाता हूँ मैं। जैसे इसे मैंने डाउनलोड वाले पे क्लिक किया है, ये जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा आपके सिंपल सा डाउनलोड वाले सेक्शन में जाने वाला और कहीं भी नहीं जाएगा। देखो डाउनलोड, वापस मैं इसे डाउनलोड अगेन कर देता हूँ। देखो मैं इसे कट करता हूँ। सबसे पहले हमें मैक्सिमम वगैरह में नहीं जाना है, हमें इधर prisma को वापस से ओपन किया अभी। अब इधर मैं आपको वही जो स्पाइडरमैन का भी animation हमने डाउनलोड किया है ना, वो इधर करके दिखाने वाला हूँ। अब देखो ये चीज़ काफ़ी लोगों को नहीं समझ आ रहा है कि कैसे हम कर रहे हैं, क्या चीज़ें कर रहे हैं, तो एक बार आप वापस से बैक करके देख लेना, आप लोग को पता चल जाने वाला है। पर जिसको समझ आ रहा है सो वो भी कमेंट कर देना कि भाई मुझे समझ आ रहा है जो आप समझाना चाह रहे हो। अब सिंपल से देखो इस फोल्डर को मैंने क्लिक किया है, जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो अपना देखो मॉडल आ जाएगा। अब यस या नो दो ऑप्शन पूछता है, तो देखो बोन्स मैंने कहा था ना प्रोफेशनली बोन्स आप कैसे ऐड कर सकते हो, तो आप नो वाला क्लिक कर दोगे तो आपका सिर्फ बोन्स आने वाला है। तो आप अपने हिसाब से जिस तरह की animation देना चाहते हो वो दे सकते हो। यस क्लिक करोगे तो आपका animation के साथ आ जाने वाला है। सिंपल से देखो मैंने यस क्लिक किया है, अपना मॉडल देखो कितना छोटा सा है। मैं एक बार जूम कर लेता हूँ, इसकी साइज़ को इंक्रीज़ करो यार, आप साइज़ पता ही है कहाँ से इंक्रीज़ करते हैं। सो मैं इसे कर देता हूँ पाँच, इसे भी कर देता हूँ मैं पाँच, और इसके नीचे वाले को भी कर देता हूँ पाँच। अब ठीक है, अब डन। अब देखो आपको क्या करना है, जस्ट इसे जूम करना है, एक बार प्ले करके देख लेना आपका वर्क कर रहा है कि नहीं। देखो ये आ चुका है, इसमें टेक्सचर नहीं है, टेक्सचर देकर दिखाऊंगा आप लोगों को पहले, तो बाद में बोलोगे भाई टेक्सचर नहीं दिया, ये स्पाइडरमैन कोई और है। टेक्सचर वाले पे क्लिक किया, प्लस पे गए, इसकी टेक्सचर को मैं ऐड करता हूँ, फिर आप लोगों को बताता हूँ कि देखो ये रहा अपना टेक्सचर। सिंपल से देखो टेक्सचर ऐड हो चुका है, आपका स्पाइडरमैन है, हमने कोई मूवमेंट दी नहीं दी। अब देखो देखो आप प्रोफेशनली मूवमेंट हो रहा है यार, कुछ नहीं कर रहे हैं हम। ये गया। अगर इधर आप कुछ रखना चाहते हो, लाइक मैं इधर क्यूब रख देता हूँ, क्यूब वैसे काफ़ी बड़ा हो चुका है क्योंकि अपना स्पाइडरमैन ही छोटा है। सो इसकी साइज़ को मैं इधर इंक्रीज़ करता हूँ पहले पच्चीस, पच्चीस और ये पच्चीस। ठीक है, क्यूब को मैं अब छोटा कर लेता हूँ। ओके, अब क्यूब को हम इधर रखते हैं। ठीक है, स्पाइडरमैन काफ़ी ज़्यादा ऊपर चला गया है, नीचे आ जा भाई, हम्म, थोड़ा सा ऊपर, डन है।
अब ठीक है, ये ये हो चुका है। अब इसे मैं थोड़ा सा ऊपर करता हूँ, लाइक this type. ठीक है, ये भी हो चुका है। अभी प्ले करके दिखाता हूँ आप लोगों को। देखो हल्का सा पीछे हो गया था ना, इसे मैं और पीछे कर देता हूँ। अब ठीक है, एक बार देखो आप कितनी एक्यूरेट मूवमेंट हो रही है। आप इसे बस सिंपल से जानते हो, एक्सपोर्ट करके आपको अपलोड करना है और कुछ नहीं करना है। मैं आपको एक बार सिंपल से ना एक बैकग्राउंड सा क्रिएट करके दिखाता हूँ, ठीक है, फिर आप लोगों को बढ़िया लगने वाला है। मुझे पता है ऐसे नहीं बढ़िया लगेगा जब तक इसमें बैकग्राउंड ना ऐड हो जाए, ये टेक्सचर ना ऐड हो जाए। तो आपको पहले टेक्सचर और प्लस बैकग्राउंड जो आसमान वगैरह आप लोग देखते हो वो क्रिएट करके दिखाऊंगा। ये हो चुका है। अब मैं इधर पीछे बिल्डिंग ले आना चाहूँ तो बिल्डिंग भी ले आ सकता हूँ, अब वो भी आप लोग बताऊंगा। बिल्डिंग ले आते हैं हम, ठीक है, और कुछ नहीं, बिल्डिंग लेकर आते हैं सिंपल सा। मैं उसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, इधर से एक क्यूब उठाऊंगा, और क्यूब नहीं, हमने लेना है एक प्लेन लेना है क्योंकि बिल्डिंग से ऐड करना है ना। प्लेन लेते हैं, इसे हम रोटेट करके खड़ा कर देते हैं। देखो ये हो चुका है, इसे मैं ऊपर की साइड करता हूँ, ठीक है, डन। अब इसे मैं इधर कर देता हूँ, थोड़ा सा वापस से ऊपर, ठीक है, ये हो चुका है। अब मैंने इसे कट करना है, फिर आप लोग को सीन क्रिएट करके दिखाता हूँ। एक सिंपल से जाना है हमने क्रोम पे। क्रोम पे जैसे कि मैंने ग्रास वगैरह के लेने, इधर से ना आप एक वॉल्किंग वगैरह की भी डाउनलोड कर लो। अब बैक होने से पहले आपको सिंपल से देखो सर्च वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जस्ट आपको पहले सर्च वाले पे क्लिक करना है। सर्च वाले पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका सर्च वाले में ऑप्शन आ जाएगा कि भाई किस तरीके का आप डाउनलोड करना चाहते हो। वैसे इसमें बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं, बट हमने सर्च करके करना है। और हाँ, आपको करेक्टर भी काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं, वो भी दिखाता हूँ कहाँ से आप करेक्टर्स को कर सकते हो। लाइक ये देखो वॉल्किंग लिख दिया, अब मैं सर्च वाले पे क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं वॉल्किंग लिख के सर्च वाले पे क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने बहुत सारी चीज़ें आ जाने वाली है। लाइक देखो आ चुकी है ना वॉल्किंग वगैरह, काफ़ी सारी animation आ गई। मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। सिंपल से मैंने इस पर क्लिक किया, उड़ने वाला भी आता है, आप लोगों को पता है। अब मैं एक बार और देख लेता हूँ, और भी काफ़ी सारे हैं लाइक ये, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ओवर ड्राइव को थोड़ा इंक्रीज़ कर देता हूँ, आर्म वगैरह हमने नहीं छेड़ना है, ठीक है। जैसे बाकी इसी तरह रहने देना। स्पीड आप हल्की स्लो कर दो, लाइक ठीक है, मैं इसकी स्पीड पूरी स्लो कर दी हूँ, ठीक है। ओके, डाउनलोड वाले पे क्लिक करके मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। ये मैंने डाउनलोड वाले पे क्लिक किया और ये डाउनलोड हो ही चुका है, ठीक। उसके बाद मैं आपको कुछ करैक्टर्स भी इधर प्रोवाइड करने वाला हूँ। देखो ये जो करैक्टर वाला आप लोग को ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट पहले तुम साइड हो तब मैं करैक्टर का ऑप्शन दिखाऊँ। चलो तुम हट जाओ। देखो आपको करैक्टर वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, जैसे आप करैक्टर वाले पे क्लिक करोगे तो आपके सामने काफ़ी सारे करैक्टर्स आ जाने वाली हैं। There are no results. अच्छा करैक्टर आपने ये लिखा है ना, तो आपको ये पहले हटाना होगा। मतलब वॉल्किंग वगैरह हटा देता हूँ, फिर आपको करैक्टर दिखाता हूँ। सो देखो मैंने इसे हटा दिए, कितने सारे करैक्टर्स आ चुके हैं, इनका भी आप यूज़ कर सकते हो। क्या करना है आपको, जैसे कि मैं इसमें एक भी कोई भी एक डेंजर सा करैक्टर ले लेता हूँ, क्योंकि हमें उसके साथ फाइट भी करानी होगी कुछ ऐसा, ठीक है। तो मैं इस करैक्टर को लेने वाला हूँ। लाइक ये देखो आ चुका है यूज़ this character, मैं सिंपल से क्लिक कर दिया हूँ। उसके बाद मेरा जो करैक्टर आ जाने वाला है, सिंपल सा यार, कुछ नहीं करना, इसी तरीके के मेथड का यूज़ करके आप काफ़ी अच्छी खासी एक animation video बना सकते हो, animation शॉर्ट मूवी बना सकते हो। लॉन्ग का तो नहीं कहूँगा क्योंकि लॉन्ग के लिए भाई अगर आप मेहनत करोगे तो हो जाएगा, वो भी ईजी है। मैं आप कोई भी चीज़ नहीं कहूँगी भाई मुश्किल है, अगर आप दुनिया में हो ना तो कुछ भी कर सकते हो क्योंकि आप एक इंसान हो, ठीक है, जो कुछ भी कर सकता है। उसकी अगर वो ठान ले कुछ भी तो मतलब एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता ऐसे यार। अब यहाँ पर अपने को देखो काफ़ी कुछ मिल चुका है। अब जैसे मैं एक बार करता हूँ, स्क्रॉल करते हैं, देखते हैं। हम्म, ओके, ये माफ़ी मांग रहा है, माफ़ी वगैरह ले लेते हैं, ठीक है। ये लेने के बाद हमने एक छोटी सी मूवी आप लोग को क्रिएट करके दिखाऊंगे। जैसी हो जाता है उसके बाद कुछ नहीं करना है, डाउनलोड वाले पे क्लिक करके और आपको डाउनलोड वाले पे क्लिक कर देना। वापस डाउनलोड डाउनलोड जो भी कह रहा हूँ, ठीक है, इसे क्लिक कर दोगे तो आपका डाउनलोड हो जाने वाला है। अब मैं आपको पीछे का बैकग्राउंड जो डाउनलोड करने का बता रहा था ना, सिंपल देखो मैं बैक आया हूँ। अब इधर से मैं लिखता हूँ ग्रास, ठीक है, ग्रास टेक्सचर लिख दो, ग्लास टेक्सचर, ठीक है। इसके बाद आपको डॉट कॉम वगैरह नहीं लगाना है, सिंपल सा सर्च कर देना है। इमेज पे जाना, इमेज पे जाने के बाद आपको इधर से कोई भी इमेज को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। सिंपल से मेरे को ये बेटर लग रहा है, मैं इस पर क्लिक करके इसे मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। उसके बाद यूज़ कर लेता हूँ। अगर आप लोग कहीं और से भी डाउनलोड करना चाहते हो तो कहीं और से भी डाउनलोड कर सकते हो। वैसे मुझे ये वाला नहीं चाहिए, I don't use this, I use some different like wood texture, ठीक है। वुड टेक्सचर मुझे काफ़ी ज़्यादा बेटर लगता है, लाइक वुड टेक्सचर, क्योंकि वुड टेक्सचर में काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ आ जाती हैं। जैसे कि लाइसेंस वाला है, सो मैं इसे यूज़ करना चाहूँगा। विदाउट लाइसेंस भी मैंने काफ़ी सारे यूसेस किए हुए हैं, बट मुझे कोई भी प्रॉब्लम तो नहीं हुई थी, बट अब मत करना यार, ठीक है। मैं इधर बैक आता हूँ वापस, इसे मैं कट करता हूँ। अब हमें बैकग्राउंड के लिए क्या चाहिए था, बिल्डिंग टेक्सचर, या बिल्डिंग लिख देते हैं, बिल्डिंग बैकग्राउंड टेक्सचर। अब मैं इसे वापस सर्च वाले पे क्लिक कर दिया। अब देखो काफ़ी सारे बैकग्राउंड्स आ चुके हैं अपने पास जिनको मैं यूज़ कर सकता हूँ, बट मैं कोई एक सिंपल सा यूज़ करने वाला हूँ। लाइक कौन सा यूज़ करूँ, I think I will use this. Okay, मैं ये यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि यार अपने को बिल्डिंग सा चाहिए, अपने को ज़्यादा कुछ हैवी नहीं चाहिए, सिंपल सा रहेगा तो काफ़ी बेटर रहेगा, जो देखने में भी अच्छा लगता है। लाइक मैंने इसे डाउनलोड कर लिया है। अब मैं आपको एक और जो वेबसाइट बताना चाहूँगा, इधर आपको लिखना है पोली हेवन, ठीक है, पोली हेवन। अब यहाँ से हम जो है एक बैकग्राउंड सा सीन डाउनलोड करने वाले हैं। देखो ये वेबसाइट आएगा, आपको इसको ओपन कर लेना है। ये होने के बाद इसे मैं गोट इट करता हूँ। उसके बाद क्या करना है, आपको इधर जानते हो लिखना है, जैसे मैं इधर एच डी आर हेवन आ चुका है, मैं ये वाला लेने वाला हूँ, ठीक है। ब्राउज से करते हैं। उसके बाद मेरे पास काफ़ी सारे आ जाने वाले हैं। बैकग्राउंड में देखते हो ना, जैसे आसमान वगैरह के हो गए, देखो इस तरह कुछ है। उसमें इधर से कोई भी एक डाउनलोड कर लूँगा। लाइक मैं इसे क्लिक करके रखता हूँ, ओके करा, ठीक है, ओपन कर लेते हैं।
ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, ठीक, इस पर क्लिक करके रखना कुछ देर, उसके बाद डाउनलोड इमेज आएगा। इसे आप सिंपल से डाउनलोड कर सकते हो या दूसरा मेथड भी है। अब आपको इधर तीन डॉट भी देखने को मिलती है ना, ये जो तीन लकीरें थे, मैं बैक आता हूँ, ये जो आपको तीन लकीरें देखने को मिल रही है, इस पर क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। देखो फिर आपको इधर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, लाइक थंबनेल, थंबनेल प्रीव्यू, ऐसा कुछ, ठीक है। तो इधर से आप प्रीव्यू वाले पे जाके इसका प्रीव्यू कर सकते हो, लाइक ये वाला, ठीक। और नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको कुछ नहीं देखने को मिलेगा। सिंपल से आपको क्या करना है, प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर ये देखो ये आपका प्रीव्यू आ जाएगा। आपको क्या करना है, इसे क्लिक करके लॉन्ग प्रेस, अब इसे डाउनलोड वाले पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। देखो ये डाउनलोड होने के बाद कुछ आपका इस तरह लगने वाला है। अब आपको वापस से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, अपना prisma 3D को ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद आपका एक और मेथड रहेगा। अब आपने जो टेक्सचर डाउनलोड किया हुआ है ना, इधर टेक्सचर लगाने वाले हैं हम। मैं तो वापस से जाता हूँ, ये रहा अपना। सो देखो मैं बैक आता हूँ, उसके बाद टेक्सचर आपको बताता हूँ। देखो जो हमने टेक्सचर डाउनलोड किया था, बिल्डिंग वाला टेक्सचर नहीं आया है, सो मैं वापस से उससे ले आता हूँ, क्योंकि यार वही तो अपना मेन है, उसके बिना तो काम होने नहीं वाला है। डाउनलोड वाले पे गया मैं, अपना ये रहा बिल्डिंग वाला। मेरे ख्याल से मुझे इससे स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा I think, क्योंकि ये हुआ नहीं है यार। सो देखो ये जो रिस्टोर वाला ऑप्शन है, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, उसके बाद रिस्टोर कर लेता हूँ। जो अपना मॉडल अभी हमने बनाया था ना वही आएगा। देखो आ चुका है। अब मैं इधर टेक्सचर ऐड करता हूँ, जो अभी हमने डाउनलोड किया, ये रहा टेक्सचर वाला ऑप्शन, प्लस वाला ऑप्शन। जस्ट फिर इधर मैं फाइल पे गया, उसके बाद टेक्सचर को ऐड कर लेते हैं, फिर आपको बताता हूँ क्या करना है। रिसेंट पे गया, अपने टेक्सचर को मैंने ले लिया है। अब ये टेक्सचर आ चुका है, बिल्डिंग अपनी आ गई है। इसे मैं ऊपर करता हूँ और इसे मैं हल्का छोटा करता हूँ। ओके, अभी अपना जो फ्लोर है इसकी टेक्सचरिंग भी कर देते हैं। टेक्सचर पे जाके प्लस वाले पे गए, अब ये रहा अपना, इसे मैं कर देता हूँ ओके, ठीक है। वापस से मैं क्यूब वाले पे गया, इसे मैं टेक्सचर दे देता हूँ। क्यूब वाले पे भी हम सेम टेक्सचर देने वाले हैं, उसमें हम कोई चेंजेस नहीं करने वाले हैं। सिंपल से मैंने इसमें ये वाला कुछ दे दिया, ठीक है, ऐसा कुछ। देखो अभी, अब देखो आपका मॉडल किस तरह लग रहा है। एक बार मैं प्ले करके आप लोगों को दिखाता हूँ। देखो ऐसा कुछ आ चुका है। अब मैंने आपको एक चीज़ दिखाना है जिसको देख के आप बिल्कुल शौक हो जाने वाले हो। उससे पहले मैं लाइटिंग करके दिखाता हूँ आप लोग को। तुम बैक हो, देखो ये लाइटिंग आ चुका है। अब मैं इधर सन करने वाला हूँ, ओके। इसके बाद मैं इसे रोटेट करने वाला हूँ। इंटेंसिटी अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। लाइक मैं इसे हल्का सा इसे मूव करता हूँ। उसके बाद इसमें शैडो को मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब मैंने क्या करना है, इसको थोड़ा पीछे करना है।
ये आ चुका है, ओके डन। अब देखो आप एक, एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ मैं। देखो इसकी शैडो भी साथ साथ में आ रही है, देखो मूव इसकी शैडो भी हो रही है, देख रहे हो आप लोग। इस तरीके की animation आप इसमें कर सकते हो। आपने सिंपल सा रिकॉर्ड करना है, ठीक है। अब मैं आप लोग को इसका बैकग्राउंड में वो जो देखते हो ना आप, जो हाई क्वालिटी की होती है टेक्सचरिंग, वैसा कुछ को इसको मैं पहले बड़ा करता हूँ फिर आप लोग को दिखाता हूँ। इसमें और बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, ये हो चुका है, ये डन, ठीक है। इतना रहने दो, ये कुछ <laughs> अजीब सा हो गया है अंडे का शेप का, बट मैंने इसे टेक्सचर ऐड करना है। सो सिंपल सा वापस मैं इस पर जाता हूँ और टेक्सचर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखो देखो आपकी बिल्डिंग के साथ टेक्सचर कुछ आ चुका है, है ना। अब आप इसे नीचे कर सकते हो, रोटेट वगैरह करना चाहो रोटेट कर सकते हो। लाइक मैं इसे हल्का सा रोटेट करता हूँ, उसके बाद इसे मैं नीचे कर देता हूँ, ठीक है, मैं और नीचे कर देता हूँ। टेक्सचर देखो ये हमने दूसरे तरीके के डाउनलोड किया है, ओरिजिनल टेक्सचर ढंग से कैसे करते हैं वो भी आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये सिंपल से आप लोगों को समझाने के लिए मैंने डाउनलोड किया है। देखो आप कैसा लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। देखो आप लोग खुद देखो यार, इस तरीके की आप इसमें वीडियोस क्रिएट कर सकते हो। भाई जो पीसी में क्रिएट होता है वो उस तरीके से आप इसमें क्रिएट कर पा रहे हो, कितनी बढ़िया बात है। देखो लग रही है ना अमेजिंग। आप इसे सिंपल सा उठा के रिकॉर्ड करके ले आओ, देखो हो गया। अब वापस मैं क्या करता हूँ, कैमरा वाला ऑप्शन ले आके इसे मैं एक बार रिकॉर्ड करता हूँ, उसके बाद आपको एक सिनेमेटिक शॉट लेकर दिखाता हूँ, ठीक। लाइक मैं बैक आया, एक इधर मैं क्लिक किया, कैमरे वाले पे चल रहा है ना अपने को, वापस मैं कैमरे वाले पे जाता हूँ, इसे मैं हटाता हूँ, ठीक है। कैमरे पे गया, अभी कैमरे के अंदर हूँ, एक की फ्रेम मैं जीरो पे देता हूँ, ओके इधर दिया, फिर मैं आगे चलता हूँ, ये देखो पचास पे गया, थोड़ा सा इसे रोटेट करता हूँ। अब मैं इसे इधर करता हूँ, आगे चलते हैं इसे, अब प्ले करता हूँ। देखो अब ये आपकी पूरी वीडियो है, इस तरीके से आप इसमें बना सकते हो। बस आपको क्या करना है, वापस से रेंडर वाले ऑप्शन पे जाके रेंडर कर लेना है, कुछ नहीं करना है। रिमूव वाटरमार्क रेंडर वाले पे आप जैसे क्लिक करोगे आपकी वीडियो जो रेंडर हो जाएगी, सेव हो जाएगी। आपको मैं एक बार रेंडर करके भी दिखा देता हूँ, तब आप लोगों को पता चलेगा भाई इसमें इस तरीके की वीडियोस क्रिएट होती है। लिटरली इस तरीके की वीडियोस आपको कोई और एप्लीकेशन क्रिएट करके नहीं देने वाला है, जिसमें आप अपने हिसाब से जिस तरीके की भी animation देना चाहते हो दे सकते हो।
सो देखो अपनी वीडियो बन चुकी है, किस तरीके की बन के आई है आप खुद एक बार देखो यार, प्ले करके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। एक बार बैक चलते हैं, अब खुद देखो इस तरीके की वीडियो इसमें बनी है। कोई और एप्लीकेशन बना के देखा, आपको सिंपल सा सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना, आपकी ये वीडियो सेव हो जाने वाली है। अब मैं आपको Car Animation के साथ फाइटिंग सीन प्लस इस स्पाइडरमैन के साथ एक स्टोरी बना के दिखाने वाला हूँ। कोई और यूट्यूब चैनल आपको ऐसे नहीं बना के दिखाने वाला है जिस तरीके की हम आपको ए टू जेड सिखाने वाले हैं। चलो अब सीखते हैं आप Car Animation कैसे कर सकते हो और बाकी सारी animation video कैसे इसी में क्रिएट कर सकते हो। अब पूरी डिटेल से समझाने वाला हूँ, सो वीडियो को स्किप मत करना और पूरे अच्छे से कॉन्सेंट्रेशन के साथ समझना। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं कॉन्ग्रेचुलेशंस कह देने वाला हूँ, क्योंकि भाई अब मैं जो आपको सिखाने वाला हूँ ना वो आपने सोचा नहीं होगा। अब हाई animation आप सीखने वाले हो, अब तक का सबसे हाई animation एंड्रॉइड animation में। जी हाँ, हम आपको Car Animation सिखाने वाले हैं, फाइटिंग सीट क्रिएट करना और एक पूरी स्टोरी बना के दिखाने वाला हूँ आखिर इसमें स्टोरी कैसे बनती है, जो कि काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम है यार, नहीं बना पाते, बट मैं आपको ए टू जेड डिटेल से बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं एक अपना ऑब्जेक्ट लेने वाला हूँ, लाइक कोई मॉडल लेने वाला हूँ, कार का मॉडल ले लेते हैं। सबसे पहले देखो मैंने क्या करना है, जो न्यू वाला ऑप्शन है मैंने इधर एक न्यू लेकर नीचे प्लेन से कुछ लगा देता हूँ, पहले लाइटिंग करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। लाइक मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है, अब मैं प्लेन ले चुका हूँ, ठीक है। अब मैं इसे थोड़ा सा इसकी साइज को इंक्रीज करते हैं, लाइनिंग रहेगा तो थोड़ा बेकार लगता है, ठीक है। इसे मैं हल्का सा ऊपर करता हूँ। अब मैंने क्या करना है, इसमें टेक्सचरिंग देना है। वुड का टेक्सचर जो हमने डाउनलोड किया था ना, वही टेक्सचर को हम इसमें यूज़ करेंगे। उसके बाद हमने इधर कार को लेकर आना है, उसमें animation देना है। पहले मैं आपको लाइटिंग कुछ करना दिखाने वाला हूँ, लाइक सीजीआई वगैरह जो होता है ना, कुछ वैसे ही मैं आपको दिखाऊंगा करके। सो आप बने रहो, आप लोगों को पता चलने वाला है। देखो अपने पास काफ़ी सारे हैं, जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखो कुछ इस तरीके से आ गई है ना। पहली देखो आप इसके साइडिंग में हल्की सी लाइटिंग दिख रही है, वाई ये आखिर क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने इस समय हाई ग्राफिक पे सेट किया हुआ है, जिस कारण से हमें इस तरीके का दिख रहा है। अब मैं ये लाइटिंग वगैरह करने से पहले मैंने क्या करना है, कार लेकर आना है, ठीक है। मैं इधर से गया, 3D import पे आ चुका हूँ, सब कुछ आप लोगों को बता ही दिया, तो मुझे नहीं लगता है कि आप लोग को ज़्यादा कुछ बताने की मुझे ज़रूरत है, because आप लोगों को सब कुछ तो पता ही है यार। Starting से हम देखते आ रहे हैं, हम सीखते आ रहे हैं, तो सब कुछ हमें पता है। तो ये रहा अपना मकलेरन का जो मॉडल है, मतलब एक कार है। सो ये वाला कार आपको कहाँ से मिलने वाला है, तो आपको Sketchfeb Website पर मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। वैसे ये वाला कार आपको Rig Model Website पर भी मिल जाने वाली है, सो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। बाकी जिसको मेरी तरह बिल्कुल सेम चाहिए ना, सो मेरे इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर लेना, मैं आप लोग को उधर प्रोवाइड कर देने वाला हूँ। देखो काफ़ी ज़्यादा छोटा लग रहा है, सो सबसे पहले इसकी साइज़ को हम हल्के से इंक्रीज करते हैं, 1 2 3, 1 2 3, ओके ओके, अब थोड़ा ठीक लग रहा है, ठीक है। अब इसमें हम कलरिंग देते हैं। वैसे मेरे पास आपको मैं दिखाता हूँ किस किस टाइप के कलर जो है अभी मेरे पास अवेलेबल हैं जो करंट में। देखो मैं टेक्सचर पे गया, टेक्सचर पे फिल करते हैं। देखो ये इसके टेक्सचर थोड़ा मुझे डिफिकल्ट लगेंगे because यार सब कुछ अलग अलग है। ये कौन से ले, येलो वाला लेते हैं। देखो ये आ चुका है ना, येलो वाला टेक्सचर आ चुका है। अब मैं इसकी टायर वगैरह पे भी टेक्सचर देने वाला, टायर का अलग दे रही है, क्या बात है यार। ये कौन सा टेक्सचर आ गया, कार का texture no no no, this wrong this wrong. Okay back चलते हैं। मेरे ख्याल से इसका टेक्सचर जो है सब कुछ अलग ही दिया हुआ है। सो मुझे इसमें कुछ ना कुछ ग्लिच सा हो गया, ठीक है, ग्लिच हो गया ये कुछ। वापस हम इसे सिलेक्ट करते हैं। ओके, पूरा मॉडल हमने सिलेक्ट किया, ये देखो इसका कुछ ग्लिच सा हो गया है। अब मैं वापस से टेक्सचर पे जाता हूँ, एक और बार टेक्सचर को सिलेक्ट करते हैं, कोई और कलर का टेक्सचर देते हैं, शायद वो वाला ऑब्जेक्ट सही हो। नो, ये पूरा ग्लिच हो गया है, जिसकी वजह से हमारे मकलेरन पूरा ख़राब हो चुका है। बट वेट, मेरे पास एक पहले से जिसमें मैंने टेक्सचर दिया हुआ वो वाला अवेलेबल है। देखो ये रहा अपना 3D car. Just मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ऊपर कर देते हैं। देखो ये रही अपनी कार, कितनी ज़्यादा औसम लग रही है भाई। <laughs> इस तरह की अमेजिंग सी मॉडल आप जो एकदम रियल लगते हैं ना वैसे डाउनलोड कर सकते हो Sketchfeb Website से। तो Sketchfeb Website पे ज़्यादातर जो मॉडल्स है ना वो होता है ब्लेंडर वगैरह के लिए, बट आप prisma 3D में भी यूज़ कर सकते हो। आपको बस ऑब्जेक्ट वाले मॉडल डाउनलोड करना है, कोई और डाउनलोड करोगे तो भैया सपोर्ट नहीं करने वाला है। सो ये ध्यान रखना कि आपने कौन सा डाउनलोड करना है। अगर ये आप ध्यान रख के डाउनलोड करते हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होएगा, आपका मॉडल ईजिली सपोर्ट करेगा। कुछ भी होता है तो मैं बैठा हुआ हूँ यार, मेरे साथ इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर लेना, मैं उसका सॉल्यूशन बता दूंगा, या उसकी एक सेपरेट वीडियो मुझे लगी कि हाँ इस पर बना देनी चाहिए, ये सेम प्रॉब्लम सब लोगों को देखने को मिल रही होगी। सो इस पर एक सेपरेट वीडियो बना देनी है मैंने, जिससे आप लोगों को फुल क्लियरिटी से समझ आ जाने वाला है भाई काम कैसे करना है इस पर। अब देखो मैंने इसकी साइज को इंक्रीज कर दिया है। अब मैं आपको सिखाता हूँ लाइटिंग देना। देखो सीजीआई में जैसे लाइटिंग नहीं होती, इधर से लाइट पड़ती है, इस तरफ से लाइट अलग, इस तरफ से लाइट अलग, पीछे से अलग लाइट, सो वो कैसे दी जाती है देखो वो भी काफ़ी ज़्यादा बेटर लगता है क्योंकि एक सिनेमैटिक शॉट होता है ना। सो देखो ये मुझे अच्छा लग रहा है। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें लाइटिंग लेना है। लाइटिंग लेने के लिए हमें क्या करना है, क्यूब पे प्रेस करना है। लाइक मैंने क्यूब पे प्रेस किया, अब एक लाइट ले लिया। लाइट को आपको जानते हो बस ऐसे सिंपल से इसके ऊपर लेकर आना है। आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो, लाइक इसकी कलरिंग वगैरह अगर आप डिफरेंट करना चाहो तो मैंने आपको बताया कि नहीं बताया, आप मुझे <laughs> देखो दोबारा एक बार बता देता हूँ अगर नहीं भी बताया होगा तो। तो मैं इधर आ चुका हूँ कलर पे। देखो मैं कलर इधर से चेंज करना चाहूँ सो कर सकता हूँ। देखो जैसे मैंने ये कुछ ऑरेंज सा ले लिया है, अब इसकी इंटेंसिटी को मैं इधर से ग्लो करना चाहूँ तो और इंटेंसिटी ग्लो कर सकता हूँ, रेंज बढ़ाना चाहूँ तो वो बढ़ा सकता हूँ, शैडो देना चाहूँ तो वो भी दे सकता हूँ। तो शैडो नीचे आ चुकी है ना, मेरे को नहीं लगता कि मुझे शैडो देना चाहिए because हम शैडो देने के लिए सनलाइट का यूज़ करने वाले हैं, वो काफ़ी ज़्यादा बेटर लगेगा। अब ये मैंने पीछे से हल्का सा इसे ऊपर की साइड करना है, ठीक है। एक सिनेमैटिक सूट से मैं कुछ क्रिएट करने वाला हूँ, सिनेमैटिक सीन क्रिएट करूंगा, ठीक है। सूट कह रहा हूँ मैं। अब इधर से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद हम इधर थोड़ा सा पीछे आते हैं, अब इस तरफ लेकर आते हैं इसे। इसकी कलर को हम करने वाले हैं कोई और करते हैं, लाइक ये कर देते हैं, ठीक है।
हम देखो आप किस तरह लग रही है, काफ़ी ज़्यादा औसम लग रही है भाई, मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है। आप कमेंट में बताओ आप लोग को कैसी लग रही है ये कार। मेरे ख्याल से आपको भी बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि देखो भाई ये जो मॉडल है हमें बनाने में कितनी मेहनत लगती है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। बट अगर आपको यही बना बनाया मिल जाए तो कितनी ज़्यादा बेटर बात है ना। सेम भाई इसकी मदद से आप लोग डाउनलोड कर लेना ये जितने भी मॉडल है। इसलिए मैंने आपको वेबसाइट बता दी है कि इधर से आप मॉडल्स को डाउनलोड कर सकते हो ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब मैं इधर से थोड़ा सा देखो लाइटिंग वगैरह देखता हूँ, अगर मुझे सनलाइट अच्छी लगी तभी मैं सनलाइट का यूज़ करने वाला हूँ, वरना हम सनलाइट को नहीं यूज़ करने वाले हैं। लाइक इससे मैं हल्का सा ऐसे करता हूँ, ओके ओके, नहीं सनलाइट ही मुझे काफ़ी ज़्यादा औसम लग रही है यार, देख रहे हो कितनी ज़्यादा औसम लग रही है भाई। इसी तरह हम इसकी इंटेंसिटी को पहले लो करते हैं because intensity I think बहुत ज़्यादा है। अब ठीक है इंटेंसिटी आप देखो, आप चेक करो, वाओ सुपर, बहुत ज़्यादा औसम लग रही है। अब आपने सिनेमैटिक शूट कैसे करना है, जैसे सिनेमैटिक सीन होता है वो शूट कैसे होगा, उसके बाद आपको animation करके भी दिखाता हूँ कि वो <laughs> कैसे होता है। सबसे पहले देखो सिनेमैटिक शूट करने के लिए आपको क्या करना है, इधर से लेना है कैमरा। हम्म, कैमरा लेने के बाद मैंने बताया, उसके बाद आपको जाना है animation वाले ऑप्शन पे। animation वाले जाने के बाद आपको सेट करना होगा की फ्रेमिंग। उससे पहले कैमरा के अंदर ये जो जंप इन वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, ये जरूर कर लेना जब भी आप की फ्रेमिंग सेट करने जाओ, क्योंकि इससे आपको पता चल जाएगा कि भाई किस तरह हो रहा है, क्या क्या चीज़ें हो रहा है, सब कुछ ठीक है। अब इधर से मैं करता हूँ एक जीरो पे, ठीक है, इसको मैं आगे लेकर चलता हूँ। अब मैं इसको देने वाला हूँ, देखते हैं, ठीक है 120 भी देते हैं, हल्का सा इसे रोटेट करते हैं और हल्का सा पीछे भी लेते हैं। देखो पहला ये हो गया। अब इसे मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ। देखो यही होता है ना जब भी कोई सिनेमैटिक सीन 3D में जो हम शूट करते हैं भाई, इसमें करियर भी बहुत है, बहुत कुछ है यार। अगर आप करना चाहो तो इसे अभी से अभी स्टार्ट करते हो ना, अपने चैनल पे अभी से डालना स्टार्ट करो, तो 2025 एंड होते होते आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। क्योंकि 3D animation में लिटरली भाई बहुत ज़्यादा करियर है, हर चीज़ 3D में समझाने के लिए ज़रूरत पड़ती है। अब लोगों को ऐसे नहीं समझ आता है। अब काफ़ी सारी मूवीज़ को आप 3D में कन्वर्ट करके सिखा सकते हो, जैसे कि मैंने आपको इंट्रो में बताया कि 3D से क्या क्या आप लोग को प्रॉफिट होगा अगर आप इससे सीख लेते हो तो। वैसे इसमें आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, क्या क्या चीज़ कैसे कैसे होता है, स्पेशली एंड्रॉइड यूजर्स के लिए। Because यार काफ़ी लोग जानते हो क्या कहते हैं कि भाई एंड्रॉइड में तो कुछ हो ही नहीं सकता है, बट आपके भाई ने पॉसिबल कर दिया कि 3D animation को आप एंड्रॉइड में सीख सकते हो। कितनी बढ़िया बात है ना। तो चैनल को सब्सक्राइब करना अगर आप लोग कर चुके हो तो बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि हम एक यूट्यूब की मास्टरी कोर्स लेकर आने वाले हैं। वैसे यूट्यूब पे बहुत सारे कोर्सेज तो अवेलेबल होंगे ही, बट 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 हमारा जो कोर्स होएगा एकदम डिफरेंट होने वाला है, क्योंकि हम ऐसी ऐसी नॉलेज उसमें प्रोवाइड करने वाले हैं ना जो आपको कोई यूट्यूबर्स नहीं बताया होगा। मैं यूट्यूब पे 3 साल से काम कर रहा हूँ, मैंने 4 स्ट्राइक्स झेल चुके हैं, 4 स्ट्राइक्स, अपने 3 चैनल गवा चुके हैं और 2 चैनल को वापस लेकर भी आया है। आपको प्रूफ भी दिखा दूंगा, आप चाहे प्रूफ देख लेना, मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, मैंने फोटो वगैरह कम्युनिटी वगैरह की, आप वहां से देख लेना, या मेरे इंस्टाग्राम पर आ जाना, आप लोगों को वहीं पर मैं दे देने वाला हूँ। देखो भाई ये रही मेरी पिक्चर्स जो मेरी चैनल डिलीट हुई थी, ऐसे आई है, सब कुछ आप लोगों को बता देने वाला हूँ, वहीं से आप लोगों को पता चल जाने वाला है। देखो कुछ इस तरीके की अपनी शूट हो रही है, लग रही हो सब। इसमें आप कोई ट्यूनिंग लगा दोगे भैया कौन नहीं देखेगा। अब देखो इतनी शूट होने के बाद आप इसे रेंडर कर लेना, मैं तो रेंडर नहीं करने वाला हूँ। अब मैं आपको सिखाता हूँ भैया इसे आगे कैसे बढ़ाओगे। अब उससे पहले हम मॉडलिंग में चलते हैं, because हम मॉडलिंग में जाना जरूरी है। कैमरे से हम बाहर आ जाते हैं, ठीक है, कैमरे से बाहर आ चुके हैं, एकदम, एकदम ही रोटेट हो जाते हैं जब भी कैमरे से बाहर आते हैं। मैं इसकी साइज़ को हल्के से इंक्रीज कर देता हूँ। सो मैं इसी मैट पे करने वाला हूँ जो भी करने वाला हूँ, और किसी पे नहीं, क्योंकि मैट पे ही मुझे सही लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा बेटर है। अब मैं इस कार के मॉडल को हल्का सा क्या करता हूँ, पीछे करता हूँ, ठीक है, लाइक मैंने पीछे किया है। अब animation वाले ऑप्शन पे चलते हैं, ठीक है, animation वाले पे आ चुके हैं। अब देखो इसकी टायर वगैरह को आपको घुमाना होगा, इसके फ्लोर पे तो करो, ये फ्लोर से ऊपर क्यों उठा है। अब यहाँ से जानते हो आपको क्या करना है, आपको मैं पहले इसमें जो बोन्स ऐड किया ये दिखा देता हूँ। देखो बोन्स वैसे ही जैसे आप उस बंदे में ऐड करें तो वैसे ही ऐड करना है। देखो इसकी गाड़ी का दरवाजा खुल चुका है ना, अब इसके अंदर चलते हैं थोड़ा। भाई ये देख सकते हो हैंडल वगैरह एकदम ओके। अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट कर देना, मैं आप लोग को ये बीस तीस करोड़ में प्रोवाइड कर देने वाला हूँ। फिर मैं प्रोवाइड करूँगा, इंस्टाग्राम पर आ जाना, वहीं दे देने वाला हूँ। जैसे बोन्स लगा हुआ है ना, ऐसी बोन्स लगे हुए आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा। जब देखता हूँ अगर मेरे को इधर प्रोवाइड करना हुआ तो मैं इधर ही प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग यहीं से डाउनलोड कर लेना, कोई भी दिक्कत नहीं है यार, आप लोग को यहीं पर दे देने वाला हूँ। जो जो मॉडल आपको डिस्क्रिप्शन देखने को मिलेगा वो आप डाउनलोड कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी पैसे नहीं लगने वाला है। सो आराम से पाँच छः सेकंड में डाउनलोड हो जाएगा, आप डाउनलोड कर लेना। अब इसके टायर को भी तो रोटेट करना है। देखो टायर हल्का सा घूम रहा है, घूम भाई, नहीं घूम रहा है, लगता है गुस्सा वगैरह हो गया। सबसे पहले मैं Starting में चलता हूँ। इसके टायर को रोटेशन देने के लिए हमें इसमें बोन्स ऐड करने होंगे, because यार देखो जब आप इसे आगे लेकर जाओगे तो इसके टायर भी तो घूमने चाहिए, एक ही तरफ थोड़ी ना रहेगा यार, रियल लगना चाहिए ना यार, गाड़ी चलती हो तो टायर वगैरह तो घूमेगा, वो कैसे होगा भाई। यहाँ तक आए हो तो सब कुछ सिखाने वाला हूँ, सब कुछ बताने वाला हूँ ए टू जेड। इसमें हम गाड़ी में वैसे बंदे को भी बैठाने वाले हैं, ठीक है, तो कैसे होगा सब कुछ बताऊंगा। अब मैंने एक कार को सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि अपनी कहाँ रही कार, कौन सी है, कहाँ की भाई, ये रही अपनी कार। जस्ट मैं इससे सिलेक्ट करता हूँ थ्री डी कार, तुम पहले क्लोज हो इसके साथ, ठीक है, हो चुका है। अब देखो मैंने क्या करना है, एक की फ्रेमिंग Starting में लगाना है, एक की फ्रेमिंग सबसे लास्ट में जाके, जहां तक मैंने इसकी लास्ट animation देनी है। हम देखते हैं तीन सौ चार सौ के आगे तक देते हैं, क्योंकि कम से कम यार दस बीस सेकंड के तो बने, क्योंकि देखो ग्यारह बारह सेकंड की अगर आपको बनानी तो एक हज़ार की फ्रेमिंग तक लेकर जानी होगी। मैं इसे इतनी आगे कर देता हूँ, ठीक है, हो चुका है। मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। देखो जा रही है आपकी गाड़ी, बट इसकी टायर देखो, टायर कुछ खास नहीं <laughs> भाग रहा है, एक ही जगह टिका हुआ है। सो वो कैसे सही होगा उसके लिए आपको वापस से जीरो की फ्रेमिंग पे जाना है Starting में। लाइक मैं Starting में चलता हूँ। देखो यार अगर मैं तेज़ बोल रहा हूँ तो सेटिंग आपको पता ही है, यूट्यूब के सेटिंग में आपको देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आपको क्वालिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है, वहाँ से आप स्लो कर लेना, ठीक है। तो इतना आप मेरे लिए कर देना भाई, कमेंट में मत लिखना भाई आप बहुत तेज तेज बोलते हो, मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट टाइम थोड़ा स्लो बोलूं, अभी से स्लो वैसे बोलना स्टार्ट कर देता हूँ क्योंकि मुझे भी लग रहा है कि मैंने तेज बोल रहा हूँ। देखो क्या करना है, ये होने के बाद आपको ये जो बोन्स वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, इस पर सिलेक्ट करना। उससे पहले अपने बोन्स को सिलेक्ट कर लेना। लाइक मैंने इस बोन पे क्लिक किया हुआ है, उसके बाद मैं इधर बोन्स पे क्लिक करूंगा। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मेरे पास कुछ ऑप्शंस आ जाने वाले हैं। लाइक ऑप्शंस नहीं है, बोन्स पे नहीं क्लिक करना है, आपको ये ट्रांसफॉर्म वाले पे क्लिक करना है। हल्का सा नीचे स्क्रॉल करोगे, फिर क्या करना है, देखो एक की फ्रेमिंग आपको पहले से जीरो पे दे देना है, लाइक मैंने दे दी है। उसके बाद नेक्स्ट वाले पे भी जाके हमने एक की फ्रेमिंग जीरो पे दे देनी है। उसके बाद पहले वाले पे जाना है। मैंने दोनों पे क्यों दिया, क्योंकि भाई बाद में भी तो वही सेम काम करना है, करना है कि नहीं। देखो Starting से आके वापस हम 300 पे जाए, पहले की फ्रेमिंग पे दे, इससे बढ़िया दोनों पे एक साथ दे दे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब अपना 300 पे कहाँ है की फ्रेमिंग, देखो इधर पहले से दिया हुआ है, सो मैं इसे हटा देता हूँ। वैसे अपनी गाड़ी देख रहे हो कहाँ तक पहुँच चुकी है, अपनी जगह पे पहुंच गए, उसी के पास चलते, क्योंकि यार इसके टायर को हमें रोटेट करना होगा। अब यहाँ पर आने के बाद ट्रांसफॉर्म वाले पे जाने के बाद हल्का सा आपको इसे रोटेट करना है, एक बार देख लें। देखो आप ना इधर ध्यान देना, इधर इनमें से ध्यान देना, किसी में ना मूवमेंट होगी, मतलब कि नंबरिंग चेंज होगी, उसी से अपना काम। देखो यहाँ पर नंबरिंग चेंज हो रहा है, आपको क्या करना है, सिंपल से देखो माइनस इलेवन ट्वेल्व ऐसा कुछ दिख रहा है ना, इसको आप चेंज कर दो, आप अपने हिसाब से जितना भी देना चाहो। लाइक ये बारह हज़ार है तो मैं इसे देने वाला हूँ माइनस इक्कीस हज़ार, ठीक है, माइनस में है ना क्योंकि आगे को जा रहा है तो हमें उसी हिसाब से देना होगा। जैसे कि माइनस इक्कीस हज़ार मैं दे देता हूँ इसे। ओके, ये मैंने इक्कीस हज़ार इसे दे दिया है। अब इधर मैं इसे लॉक कर दूंगा। देखो इक्कीस हज़ार पे जैसे ही मैंने इधर इधर किया इक्कीस हज़ार, उसके बाद मैंने इसे दबा दिया तो ये देखो फिर ये लॉक हो चुका है। अब वापस से हम दूसरे पे चलते हैं, मैं वापस समझाता हूँ मैंने क्या किया। वापस से मैं देखो इसी पे आ चुका हूँ। अब एक सौ अस्सी पे तीन सौ पे पहले से है, हट जाओ, तीन सौ पे आ चुके हैं। देखो इधर क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको ट्रांसफॉर्म वाले पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। और हाँ ये ध्यान रखना कि आपका बोन सिलेक्ट होना चाहिए, अगर सिलेक्ट नहीं होगा तो भैया कोई काम का नहीं है, आपको ऐसे पता चल जाएगा घड़ी वाला ऑप्शन नहीं आने वाला है। अब वापस आपको क्या करना है, हल्का सा ऊपर स्क्रॉल करो और इसे रोटेट करो। देखो ये दो हज़ार तीन हज़ार हो रहे हैं ना ये माइनस वाला, तो इसको वापस हम क्या करेंगे, इस पर सिलेक्ट करके इसे भी इक्कीस हज़ार कर देने वाले। दोनों का सेम स्पीड रखना, ये नहीं एक टायर का आप कुछ और कर दो दूसरे कुछ और कर दो, सो अजीब लगेगा, ठीक है। ये होने के बाद वापस हम क्या करेंगे, देखो ये हो चुका है। अब मैं इधर घड़ी वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा, देखो इक्कीस हज़ार मैंने सेलेक्ट कर दिया है। अब इधर मैं की फ्रेमिंग देने के लिए इधर प्रेस किया हूँ, फिर इधर कर दूंगा, ठीक है, इसे मैं कर देता हूँ। ओके, अब देखो इसका मूवमेंट देखो, आप टायर की मूवमेंट खुद देखो, सिलेक्ट चेक करो, घूम रही कि नहीं। अरे भाई इतना तेज नहीं भाग, देखो घूम रही है, देखो देखो मूव कर रही है ना। इसी तरह आपको भी मूव कराना होगा। देखो हो चुका है। अब वापस से क्या करना है, अब आपको कैमरा एंगल अपने हिसाब से सेट करना होगा। कैसे सेट करना है अब मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। उसके बाद हम एक मैप भी क्रिएट करने वाले हैं जिसमें आपको बताऊंगा कैसे मैप क्रिएट होगा। अब मैं सिंपल वैसे एक छोटा सा मैप आप लोगों को बता ही देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हमने कुछ मॉडल्स को यूज़ किया हुआ है। बाकी हम अभी डाउनलोड करेंगे तो उसमें आपको सिखाएंगे आप कैसे डाउनलोड करके ले आ सकते हो, और भी चीज़ें आपको सिखाने वाला हूँ। मैं इसे ऊपर करता हूँ हल्का सा, अब इधर मैं पीछे लेकर चलता हूँ, ठीक है।
ओके, इसकी साइज़ को हमें इंक्रीज करनी होगी क्योंकि भैया हमें चाहिए एक बैकग्राउंड अच्छा सा। अब ये नोटिस करो इधर कुछ लाइनिंग्स आ गई ना, सो भाई बेफिक्र रहो, अगर आप ज़्यादा बड़ा मॉडल बनाओगे तो इस तरह की लाइनिंग देखने को मिल सकती है, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर एक कैमरा एंगल सेट करते वक्त दिख रही है ना, तब प्रॉब्लम हो सकती है, तब आप थोड़ा छोटा सा मॉडल बना लेना, क्योंकि देखो ज़्यादा बड़ा मॉडल ये ऐप भी सपोर्ट नहीं करता है, ये खुद बोलता है मेरी औकात से बाहर है भाई, कुछ और करो आप। सो इसीलिए बोल रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा छोटा सा मॉडल बनाना। अब मेरे पास काफ़ी सारे हैं, मैं क्या यूज़ करूँ यार। वैसे बॉडी बिल्डर देख लो काफ़ी सारे अपने पास अवेलेबल हैं। मैं इन एलियन को क्या करूँगा ले जाके यार। मैंने एक सिंपल से कहा, गाड़ी वाले देखे कैसा लगता है, I think better लगे यार, क्योंकि देखो ये जितने भी मॉडल्स है काफ़ी हाई क्वालिटीज़ के पिक्चर्स मेरे पास अवेलेबल हैं। मैं इसमें से एक सिलेक्ट करता हूँ, ठीक ही ठाक है, बट हमें नहीं चाहिए ये। मैं इसे रोटेट कर देता हूँ यार, क्योंकि देख रहे हो भाई किस तरह लग रहा है, अजीब सा लग रहा है। अब मैं इसे छोटा करता हूँ। ओके नाइस, बट मैं आपको रियल में बताऊंगा रियल कैसे बनता है, सो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। मैं आपको बता दूँ आप कैमरा एंगल कैसे सेट करोगे। सिंपल से वापस आपको कैमरा लेकर आना है, लाइक मैंने कैमरा ले आया, जंप इन करते हैं, वापस हमें जीरो पे जाना होगा। जीरो पे जाने के बाद सेम प्रोसेस है, बट इधर आपको कुछ ध्यान रखना होगा। वो ध्यान क्या रखना है, इसमें आपको कुछ ऐसी ट्रिक्स बताता हूँ जिससे आपको कैमरा चेंज करने की जरूरत नहीं है। बोले तो बार बार इस कैमरे में एक सीन शूट किए, दूसरे कैमरे में दूसरा सीन शूट किए, नो, मैं आपको एक ऐसा मेथड बताने वाला हूँ जिससे आप एक ही बार में काफ़ी अच्छे मतलब सीन शूट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इधर एक की फ्रेम पहले दिया हूँ, देख कहाँ गया भाई, एक ये रहा Starting में दे चुका है। अब मैं थोड़ा आगे चलता हूँ, देखो यहाँ से गया, फिर मैं एक इधर देता हूँ। अब आपको क्या करना है, एक नेक्स्ट की फ्रेम पे जाना है, इधर जाना है। अब आपको यहीं से आगे हो जाना है, देखो यहीं से आगे हो जाना है। अब थोड़ा सा ऐसे होना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये सिलेक्ट किया, अब पीछे की ओर होते हैं, देखो अब ये गया। अब मैं इसे वापस से इसे करता हूँ, एक इधर की फ्रेम सेट करता हूँ और वापस मैं पीछे आता हूँ। अब आप बस नोटिस करो मैं करना क्या चाह रहा हूँ। आप भी बोलोगे भाई इस तरीके का हो सकता है ये, मैंने सोचा नहीं था। मैं इधर सेलेक्ट करता हूँ, नीचे भाई टायर छुआ नहीं है, सो मैं इसे हल्का सा इसे रोटेट करता हूँ। मैं इधर सेलेक्ट करता हूँ, मैं इसे वापस से आगे कर देता हूँ, ठीक है। लाइक मैंने इसे यहाँ पर कर दिया है, ये दो सौ नब्बे कर दिया। एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ। देखो ये गाड़ी गई, इधर से सेकंड सीन आ गया, थर्ड सीन आ गया। इस तरीके से होता है। मतलब कैमरा एंगल आपको बार बार एक कैमरा एंगल में एक सीन लिया, दूसरे कैमरा एंगल में दूसरा सीन लिया, नो भाई हम एक बार में करेंगे, सब करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्या करना है, अब इसके टायर की स्पीड वाली लेनी है। अब टायर के साथ साथ हम चलने वाले हैं। देखो ये है, मैंने इधर एक की फ्रेमिंग लिया है, अब इसी के साथ साथ हम भागेंगे। उसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके साथ साथ चलना होगा। ये ये आ चुका है। अब मैं इसे थोड़ा सा इसे रोटेशन में देने वाला हूँ because sir तीन सौ पे अपनी की फ्रेमिंग जो है खत्म हो चुकी थी। हाँ मैं इधर से इसकी रोटेशन देता हूँ कुछ ऐसे, ठीक है। ये देने के बाद वापस हम थोड़ा सा और आगे जाएंगे और एक और रोटेशन देंगे, क्योंकि यार रोटेशन से अपना सारा काम होने वाला है। देखो अब मैं हल्के से ऐसे भी रोटेशन देता हूँ, बस इतना बहुत है। अब मैं एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ। देखो यही चीज़ जो आपको अभी स्क्रीन पे आपके दिख रही है ना, यही चीज़ आपकी रिकॉर्ड होकर आपके गैलरी में सेव होगी। देखो ये आपकी animation चढ़ी है, सिंपल सा था भाई, कुछ भी नहीं था। देखो आपके एक और बार प्ले करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा सिंपल है यार, 3D animation कोई मुश्किल नहीं है। बट हाँ की फ्रेमिंग अगर आपको आती है ढंग से सेट करनी आ गई ना, की फ्रेमिंग और बाउंस का कमाल और कुछ नहीं है भाई। लिटरली बोल रहा हूँ, 3D animation कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। आप बहुत ज़्यादा आसानी से सीख सकते हो, क्योंकि मैं आपको सिखाने वाला हूँ कैसे करना है, ए टू जेड समझाऊंगा तो सब कुछ वैसे भी समझ आने वाला है। तो यहाँ तक हो चुका है। अब बात करते हैं आप जो बंदे को लेकर आओगे उसके बाद इससे गेट वगैरह खुलाओगे वो कैसे होगा। उसके बाद हमने क्या करना है, एक और सीन को शूट करना होगा। मैं इसे होम पे चलता हूँ, don't save कर देता हूँ। होम पे आ चुका हूँ। अब मैं इधर थोड़ा ना क्वालिटी को लो करने वाला हूँ, because अब हम मॉडलिंग करने वाले हैं, ठीक है, जिसमें हम क्या करने वाले हैं, animation के की फ्रेमिंग वगैरह सेट करेंगे। सो ये जो है लो क्वालिटी में करना ही बेटर रहता है, क्योंकि देखो आप कुछ भी बनाने जाओगे, अगर आपका लो क्वालिटी का फ़ोन लाइक लो सॉफ्टवेयर है, मेरा तीन जी बी रैम है जिसमें मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ, तीन जी बी रैम में आप सोच सकते हो भाई इतने घंटे की वीडियो जो मैंने <laughs> क्रिएट किया, ये एडिट भी इसी फ़ोन से होगा, तीन जी बी रैम फ़ोन से। सैमसंग का फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी लोग ये भी पूछते हैं ना कि भाई कौन सा फ़ोन है यार, तीन जी बी रैम तो चलो ठीक है। और ये ए टेन एस मॉडल है, मैं आपको वो भी बता देता हूँ। ए टेन एस मॉडल मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा भाई, चार साल तक इसने मेरा साथ दिया है। इस फ़ोन ने मुझे भाई साठ हज़ार रुपये कमा के दिए हैं <laughs> लिटरली चार महीने के अंदर साठ हज़ार इसने यूट्यूब से कमा के दिए मुझे भाई, समझ सकते हो, सिर्फ 3D animation complete बनाते बनाते। और जानते हो आप लोग को मैं 3D animation जो सिखाता हूँ ना, मुझे भाई मतलब बाहर से कहते हैं आप मेरे लिए ये animation बना दो, ये बना दो, आप इसका चार्ज कितने लोगे आप बताओ, हम देने के लिए तैयार हैं। बंदे दो दो हज़ार तक देने को तैयार हैं आपके सिर्फ दो मिनट के क्लिप के। कुछ नहीं करना है यार, सिर्फ बना देनी है। कितने घंटे लगेंगे दो हज़ार के रुपए कमाने में आपको? ज़्यादा से ज़्यादा पाँच घंटे लगेंगे या आठ घंटे लगेंगे। आप जब उसे बना दोगे, उस बंदे को दे दोगे, तो आपको पैसे तो मिल जाने वाले हैं ना। सिंपल है भैया, बहुत अच्छी अर्निंग होती है इससे अगर आप ढंग से कंसिस्टेंसी से काम करते हो तो। वैसे आप लोगों को मैंने Starting में कुछ अगर वीडियो दिखाई है ना तो बहुत बढ़िया बात है, एडिटर ने अगर उसे ऐड किया होगा तो, नहीं तो भैया क्या कर सकते हैं। <laughs> अब मैं इधर थोड़ा क्या करता हूँ इधर वापस हम टेक्सचर में नीचे वुड का टेक्सचर देते हैं, because यार मैं कुछ सीन एक छोटा सा क्रिएट करने वाला हूँ और कुछ नहीं, ठीक है। उसके बाद एडवांस लेवल के भी, भी जाएंगे। देखो मैं Starting से इसलिए बता रहा हूँ ना, हर बार आपको पहले लो सिखा रहा हूँ उसके बाद एडवांस जा रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों को नहीं समझ आता है। जब हम छोटे से शुरुआत करते हैं ना तो सही रहता है यार, सबके दिमाग में बैठ जाता है कि भाई इसमें ये चीज़ें ये ऐसे होती है ऐसे होती है, आराम से पल्ले पड़ जाता है। बट इकट्ठे मैं हाई लेवल के आप लोगों को बता दूं, अगर मैं आपको Starting से यही चीज़ें सिखाने बैठता तो आप लोगों को पता चलती भाई मैं कौन सा टूल प्रेस कर रहा हूँ, मैं कर क्या रहा हूँ, नहीं पता चलती है। अब देखो मैं मॉडलिंग कर रहा हूँ ना, देखो अपना एक करेक्टर आ चुका है, अब मैं इसे इधर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं अपना जो डाउनलोड किया था ना हमने स्पाइडरमैन का, उसी को हम लेकर आने वाले हैं। उसके बाद मैं आपको भाई लिटरली कह रहा हूँ, जिस हिसाब से आप लोगों को मैं अभी बताने वाला हूँ ना, उस हिसाब से पूरी यूट्यूब पे आपको कोई नहीं बताया होगा। देखो 3D import पे गया हूँ, अब मैं वापस से देखो जो डाउनलोड किया था हमने पिछली बार, कौन सा वो स्पाइडरमैन का था, वॉल किंग वगैरह वाला, तो उसे हम वापस यहाँ से लेकर आने वाले हैं। लाइक मैं इधर ले लिया हूँ, अब मैं इसे जैसे ही लेता हूँ उसके बाद क्या करना है, देखो इसे नो करना है क्योंकि हमें बोन्स ऐड किया हुआ करेक्टर चाहिए सिर्फ। मैंने इस करेक्टर को देखो काफ़ी ज़्यादा नीचे भाग गया, भाई तो ऊपर आ, तेरा ऊपर काम है, नीचे नीचे तेरा कोई काम नहीं है। मैं इसे 10 कर देता हूँ because काफ़ी ज़्यादा छोटा है, 10 पे तो होने नहीं वाला, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव पे भी नहीं मानेगा ये, पचास, पचास नहीं पचास ज़्यादा हो जाएगा भाई, ट्वेंटी, अब इस समय मैं 20 कर देता हूँ। सबकी हम साइज़ को 20 20 कर देते हैं, अगर ज़्यादा लगेगा तो कम कर देंगे, या गाड़ी की साइज़ को इंक्रीज़ कर देंगे, क्या दिक्कत है। देखो हो चुका है, वैसे काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है because देखो गाड़ी से कितना ज़्यादा बड़ा है, तो हमें इसकी 5 करना होगा मेरे हिसाब से। बाकी मुझे नहीं लगता 5 या 6 से कोई प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि हमें करना है इसे बस बना देना है 6। देखो जब आप ये मॉडलिंग वगैरह करो तो साइज़ वगैरह का ध्यान रखना, because यार इसी पे मैटर करता है सब कुछ। लाइटिंग हो गया, आपकी की फ्रेमिंग हो गया, आपकी animation जिस तरह कराओगे वो हो गया, इन्हीं सब पे आपका सब कुछ मैटर करेगा और कुछ नहीं। देखो हो चुका है, वैसे काफ़ी छोटा लग रहा है बट मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी यार छोटा है सो इसे मैं थोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ, 7 7, ठीक है। अब मैं इसे भी 7 9 8 9 10 8 9 10 8 9 10, अब ठीक है। अब थोड़ी साइज इसकी बराबर की लग रही है, अब इसके लग रहा है कि हाँ इसके लेवल की गाड़ी है, ये अचीव कर सकता है इससे। मैं इसके थोबड़े को क्लिक करता हूँ, मॉडलिंग पे आ चुके हैं ना, हम इसके टेक्सचर पे जाते हैं, टेक्सचर को फिल करते हैं। स्पाइडरमैन के टेक्सचर को देने के बाद थोड़ा रियलिस्टिक फील आएगी कि हाँ भैया तुम हो इसके काबिल। अपना स्पाइडरमैन ये रहा, स्पाइडरमैन ओबीजे, ये रहा इसके कॉस्ट्यूम, लाइक हमने सिलेक्ट कर लिया है। अब देखो गाड़ी और ये दोनों साथ आ चुके हैं, बट गाड़ी देख रहे हो फ्लोर से कितना ऊपर है भाई, हम फ्लोर ऊपर कर देंगे।
ओके, now Spiderman भी अपनी जगह पे खड़ा हुआ है। अब क्या करना है आपको, देखो animation वाले पे जाना है। अब आपको की फ्रेमिंग एक एक करके सेट करनी होगी। कैसे करनी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हमने क्या करना है कि स्पाइडरमैन को थोड़ा रोटेट कर देते हैं, because यार हम इसे ओपन करना है ना आपको। फिर इसके बाद देखो मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूँ, एक आप खुद से करा सकते हो और दूसरा आप जो है मतलब एक टूल की मदद से करा सकते हो, कुछ ऐसा समझ लो। एक की फ्रेमिंग Starting में दी, अब मैंने इसे थोड़ा सा रोटेट कराना है, बीस पे जाके, बीस नहीं तीस, तीस की की फ्रेमिंग देते हैं तब जाके बेटर रहेगा। अब तीस पे देखो इसे मैंने थोड़ा सा इसके बोन को सेट करना है। अब जिस तरह हम गाड़ी खोलने के लिए झुकते हैं ना, वही मैं इससे कराने वाला हूँ, बट इसकी तो पूरी बॉडी हिल रही है। <laughs> ये बोन को नहीं सेट करना होगा, ये वाले सिलेक्ट करना होगा मेरे ख्याल से। ये हल्का सा झुका, अब इसके बाद टेढ़े होते हैं ना, हल्का तीस फिर साठ, हल्का सा टेढ़े होते हैं हम, हाँ ठीक है साठ। उसके बाद हम और आगे चलते हैं, फिर नब्बे, फिर और झुकेगा और घूमेगा, ठीक है। अब देखो क्या करना है आपको, अब एक काम करना है, इस इसका जो ढक्कन है ना ये वाला, ये इसको सिलेक्ट करना है, इसको अब ओपन करना है आपको। जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब मैं इसे जैसे झुका है, फिर इसको आगे भी लेकर चलना होगा भाई, एक एक पैर की मूवमेंट हमें देनी होगी। आप लोगों को मैं बता देता हूँ, देखो ये चीज़ आपको सिलेक्ट करके रखनी है। इसे मैं थोड़ा सा रोटेट करता हूँ, ओपन करता हूँ, फिर रोटेट करता हूँ, फिर इधर कर देता हूँ। इसके हाथ को भी उसी हिसाब से सेट करना होगा, बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो अपने को। देखो ये हो चुका है, एक बार प्ले करता हूँ, देखता हूँ मैं, ठीक है। अब देखो क्या करना है, इसके हैंड में अब आपको मूवमेंट देनी है, क्योंकि इसका हैंड भी उस पर टच होना चाहिए ना, क्योंकि ये उठा रहा है। अब इसके हैंड को हम इस पर लेकर जाते हैं, सिंपल सिंपल सा इधर गए। ओके, पहले मैं इसे दूसरी जगह टच हो गया यार, वापस हमें Starting जीरो से करना होगा। लाइक इसे मैं टच कर चुका हूँ। ओके, अब क्या करना है आपको, देखो स्पाइडरमैन को थोड़ा पीछे करो, स्पाइडरमैन को पीछे करना है, स्पाइडरमैन को पीछे कर दिए, थोड़ा सा इसे आगे करो क्योंकि टच होना चाहिए भाई, तभी काम होगा आपका। तो ये टच थोड़ा सा और, ठीक है, इसको और झुकाएंगे उसी हिसाब से। लाइक मैं इस पर क्लिक करता हूँ, अब जैसे जैसे खुलेगा ना, देखो ये पहले से ओपन हो चुका है, सो इसे हमें और झुकाना होगा। लाइक इसके बोन्स को हमें और भी नीचे झुकाना होगा। लाइक मैं इसे हल्का झुका देता हूँ, इधर किए हैं, इधर किए हैं, टच होना चाहिए भाई, ये याद रखना कि आपका जो ये मॉडल है टच होना चाहिए इस पर। देखो अभी आप, बट ये Starting में मूव नहीं किया, इसको Starting में आपको सीधा करना होगा। अब चलो अब देखो, पर ये पूरा मूव नहीं किया ना, अभी आप इसे पूरा मूव कराने वाले हैं। इसकी बॉडी देखो पूरी मूव नहीं की, बॉडी और इसके जो पैर वगैरह ये हिले नहीं है, इसके पैर वगैरह में मूवमेंट करनी होगी। एक पैर हम इसे आगे करेंगे, तो जिस तरह मैं कर रहा हूँ इसी तरह आपको करना है, ठीक है। अब मैं Starting में चलता हूँ, फिर आपको एकदम ईजी मेथड बताऊंगा। इसके बाद ईजी पहले जान लेना, फिर बेकार हो जाएगा, क्योंकि आपका ना दिमाग एकदम घूम जाएगा, animation के बारे में आपको पता नहीं होने वाला है कि इसमें मूवमेंट वगैरह कैसे करानी है। अब देखो Starting अपनी जीरो से ये हुई थी, फिर तीस पे अपनी ये हुई थी, अब तीस में इसका एक पैर आगे जाएगा, ये गया। अब क्या करना है हमें, ये किया, फिर उसके बाद हल्का सा ये घुमा, ठीक है। अब इसे घुमाना भी है, इसके हाथ को हम Starting में वापस जाओ, एक एक बोन को सेट करना है, ठीक है। एक एक बोन को आपको सेट करना होगा। लाइक मैं इस बोन को सिलेक्ट किया हूँ, इसका हाथ नीचे करो आप, नॉर्मल हल्का सा ऐसे, ओके, ठीक है। यो ये हो चुका है। अब इसके बोन को भी आप सीधा करो। Starting में इसे एकदम सीधा रखना है। ये हल्का सा टेढ़ा क्यों लग रहा है भाई, तेरी हड्डी टूट गई है, इसको सीधा हो तू, क्योंकि तू बाद में जा रहा है उधर, ठीक है। अब देखो हुई ना मूवमेंट, अब देखो किस तरह लग रहा है ये, इसका हाथ भी मूवमेंट हुआ। अब इसके हाथ को हमें आगे लेकर जाना होगा, क्योंकि हमने हाथ को सीधा कर दिया है ना। अब इसे हाथ को आपको रोटेट करना है, हाथ के बोन को भी सिलेक्ट करना है। देखो हाथ का बोन ये रहा, देखो आप नोटिस करो जिस जिस बोन को मैं जिस जिस पार्ट को सिलेक्ट कर रहा हूँ ना, उसी पार्ट को आपको भी सिलेक्ट करना है। वापस से मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ, हल्का सा इसे ऐसे करता हूँ, ओके। हैंड को मेरे को घुमाना होगा हल्का, क्योंकि ये देख रहे हो कितना ज़्यादा दूर हो चुका है। ये इधर करते हैं, इसे हल्का सा ऐसे करते हैं, वापस से हम थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ये हो चुका है। अब थोड़ा ठीक लग रहा है। इसे मैं वापस से वैसे सिलेक्ट करने वाला हूँ जैसे हुआ था। इसके हैंड को हल्का सा इधर से भी मूव दे देते हैं, ओके। बट इसकी बॉडी को हमें आगे करना होगा। जस्ट हमें क्या करना है, फिर से पूरी बॉडी को सिलेक्ट करना है, Starting में जाना है, इसकी बॉडी को आगे करना है। अब ठीक है, अब देखो अब इसकी पूरी बॉडी अभी मूव नहीं हुई, देखो यहाँ पर आई है, बट ये टच पहले कहीं नहीं किया है। तो वापस हमें अपने हिसाब से देखो, वापस हमें आगे चलना है, इसे थोड़ा सा और आगे करना है, हल्का सा पीछे करना है, वापस से की फ्रेमिंग लगा देनी है। अब देखो ये जैसे किया, अब देखो आपको डोर डोर में थोड़ा अपने हिसाब से करना होगा। डोर की मैं थोड़ी की फ्रेमिंग सही करता हूँ, क्योंकि डोर की की फ्रेमिंग अपनी ख़राब हो चुकी है।
जैसे जैसे सिलेक्ट करता है, लाइक थर्टी पे था, थर्टी पे इसका हाथ पहुंचा था, लाइक ये देखो थर्टी पे हाथ पहुंचा है। अभी आप डोर की की फ्रेमिंग ना करो तब बेटर है, क्योंकि अभी हमने इस बंदे को उधर तक पहुंचाना है। तो तीस तक हो चुका था, देखो साठ पे क्या हुआ था, ये थोड़ा घूमा था। देखो अब क्या करना है, इधर आपको वैसे मैं एक पहले बोन को सिलेक्ट करता हूँ, एक बार वापस हम प्ले करके देख लेते हैं। लाइक ओके, इसने इतना उठाया बट इसे घूमना चाहिए था। तो इसके एक एक बोन्स को ना आपको काफ़ी हिसाब से अपने सेट करना होगा। अब देखो मैं ये क्यों बता रहा हूँ, ताकि आप लोग सीख जाओ। अब देखो कोई कंपनी है, कंपनी आपको बोलेगी भाई मेरे लिए ऐसा बना दे, ये चीज़ ऐसा होना चाहिए, ये इस तरीके से रोटेट करना चाहिए, तब जाके काम बनेगा ना। अब रुको मैं पहले इसे एक बार बोन्स को इसके सेट कर देता हूँ अपने हिसाब से। लाइक पहले वाला बोन सेट था, यहाँ तक इसने मूव किया था, बट इसको भी हमें रोटेट करना पड़ेगा। ये हुआ, ठीक है। इसके भी पहले इसे हटाओ यार, ये चलो हो चुका है। अब इसके ना हाथ के हिसाब से हमें इसके डोर को भी ओपन करना होगा। लाइक देखो डोर है, Starting में वापस चलते हैं हम, एक एक करके देखो हमें ये सेट करना है। लाइक इसके हैंड पहुंची यहाँ पर, अभी नहीं गया, अभी थोड़ा पहुंचा है। अब यहाँ पर भी थोड़ा सा इसको आप अपने हिसाब से देखो, ये हैंड इस पर आया था ना, इसको नीचे करो हाथ अब इसके डोर पे और नीचे, ओके ठीक है। इसे आप डन करो और नीचे करो इसे आप, और इसके हैंड को ना आप रोटेट करो पूरा अपने हिसाब से एकदम एक्यूरेट सेट करना, तब जाके आपकी animation जो बनने वाली काफ़ी ज़्यादा अच्छी बनेगी, वरना एकदम बकवास सी बनेगी, फिर मत कहना भाई कुछ भी बढ़िया नहीं बनी है को। क्योंकि देखो कोई भी अगर आपको एड्स वगैरह मिल गया तो, तो अपने हिसाब से बोलेगा ना भाई मुझे ऐसी चाहिए चीज़, ऐसी बना के दे, इसका हाथ इधर होना चाहिए, टच इधर नहीं होना चाहिए। सो इसलिए मैं आप लोगों को ये समझा रहा हूँ, वरना आप सिंपल सी बना सकते हो। देखो अभी ये काफ़ी अच्छा मूवमेंट कर रहा है, बट इसका ये वाला हैंड मूव नहीं कर रहा है, सो इसको भी हमें मूव कराना होगा थोड़ा हल्का सा इधर, फिर इसके इधर भी थोड़ा मूवमेंट आए। देखो अब Starting में भी यही था, ये भी थोड़ा मूव करे, इसको भी हम थोड़ा सा मूव करा देते हैं। लाइक के देखो ऐसे कुछ लगना चाहिए कि हाँ भाई रियल में कुछ हो रहा है। देखो मूव कर रहा है ना, अभी ये इधर हाथ डाला फिर इसे उठाया, बट ये चीज़ जब उठाता है तो इसे घुमाना भी है ना। अब इसकी पूरी बॉडी घूमेगी यहाँ से, लाइक मैं इसकी पूरी बॉडी को, और इसे हम सीधा करेंगे अब।
ये हो चुका है, एक बार प्ले करते हैं। देखो ये यहाँ से गया फिर यहाँ पहुँचा, पर ये डबल बार क्रैक करता है। I think यहाँ पर कोई बोन हमारे से गड़बड़ हुई है, ये इसको नहीं करना है। आप देखो, आप प्ले करो, ये हुआ। अब वापस से आप नीचे वाले बोन को सेट करो। आप ये इधर गए, इधर है, ये इधर आया, डबल आया था, इसे नहीं करना है आपने। देखो आप यहाँ पर काफ़ी तेज़ी में इसको खड़े होना है। सो हमने 70 पे रखना है, एक एक की फ्रेम हमने सेट करना है, ठीक है। ध्यान से पहले आपको एक गेट को पूरा ओपन कर लेना है, उसके बाद आगे का प्रोसेस बताता हूँ क्या होगा। ये हो चुका है, देखो अब जब गेट को ओपन करा तो भाई इसके हैंड भी ये वाले पीछे जाएंगे ना, एक ही तरफ थोड़े ना रहने वाले हैं, इसके हैंड भी ऐसे जाएंगे। सो इसे भी आप ऐसे करो, उससे पहले इसके पीछे जाके एक बार देखो आप, काफ़ी ज़्यादा पीछे चला गया है। सो इसे अब इतना होने के बाद आप इसे वापस ले आओ। अब ये हो चुका है, अब इसे वापस कर दो ऐसे, एक की फ्रेम लगाओ और इसके हैंड को थोड़ा अंदर की ओर करो अब। ओके, अब देखो थोड़ी रियल वाली फीलिंग आनी चाहिए भाई कि हाँ थोड़ा असली मूवमेंट हो रहा है, ये नहीं कि नकली सा कुछ भी मूवमेंट करा दो ना, असली लगनी चाहिए थोड़ी। अब मैं आप लोगों को इसीलिए समझा रहा हूँ कि भाई आप अपने हिसाब से कुछ क्रिएट कर लोगे। देखो पूरी डिटेल से समझाएंगे, वीडियो हो सकती है थोड़ी लॉन्ग बन जाए, बट आपकी हर एक चीज़ मैं कोशिश करूंगा कि हर एक चीज़ क्लियर हो। यहाँ पर मैंने पहले जैसे इधर हाथ लगाया इसने, यहाँ पर हाथ लगाया ना, तो इससे पहले मैंने एक की फ्रेम इधर देना है, फिर की फ्रेम एक इधर देना है। अब यहाँ से हमने इसको उठाना है एक आगे करके, लाइक इसको थोड़ा सा हम ऐसे खोलेंगे। अब ये बंदा थोड़ा ऊपर कर रहा है तो हम इसके गेट को भी इसके हाथ के साथ, देखो हाथ इसका यहाँ पर है, दो मिनट का हाथ पूरी गाड़ी पे नहीं यार, पूरी गाड़ी टच हो गई। सो वापस हमें बोन सेट करना होगा। यहाँ पर पहले मैं बैकग्राउंड में सेलेक्ट कर लेता हूँ, वापस चलते हैं इधर ही। तो आ चुके हैं, वापस हम इसे सिलेक्ट करते हैं। इसकी गाड़ी थोड़ी सी ओपन हुई है बूट। अब इसे हम ऐसे रोटेट करेंगे, ये चीज़ अपने हिसाब से। अब हल्का सा ये देखो इसका हाथ थोड़ा अंदर गया है, तो इसे आपको सेट करना होगा अपने हिसाब से वापस से। ये ओपन हुई, ये हुआ, इसने पकड़ा, इसे आप ऊपर करो, इसके हाथ के साथ ही लेकर जाओ आप, आप कहीं मत ले जाओ, इसके हाथ के साथ ही ले जाओ जहां इसका हाथ जा रहा है। इसको और ऊपर, फिर आप अपने हिसाब से हैंड को टच कर देना। ये हुआ है, फिर इसे ये ऐसे करेगा, फिर इसे ये पूरा ओपन कर देने वाला है, इसे झटका दे देगा, फिर ये ऐसे ओपन हो जाएगा, ठीक है। एक बार मैं देखता हूँ, एक बार आप लोग आगे से देखो किस तरह लग रहा है ये। नहीं, यहाँ पर गड़बड़ लग रहा है क्योंकि देखो गेट जिस तरह ओपन हो रहा है ये अंदर की साइड जाके हो रहा है, जो कि एकदम बेकार बात है। इसको ऐसे करके ओपन होना चाहिए ना। देखो अब एक बार प्ले करता हूँ मैं, आगे देखो यहाँ पर गड़बड़ हुई है, यहाँ पर डायरेक्ट ओपन होना चाहिए, ठीक है। बट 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 वेट, क्योंकि देखो ये काफ़ी ज़्यादा नीचे जा रही है, इसको ना भाई इस तरह आपको एक्यूरेट सेट करना होगा, तभी जाके आपकी ये जो बोन और जो animation है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगेगी, वरना एकदम बेकार सा बनाना है सो आप इजीली बना सकते हो, उसकी कोई भी दिक्कत नहीं है भाई। देखो अब इसने ये कर दिया, ठीक है। अब क्या करना है, अब इसकी आपको बोन्स को सेट करना होगा। अब हमारे लिए थोड़ा ईजी हो जाएगा because देखो इसके साथ साथ हमने देना है ना हर चीज़। अब ये इधर गया, इसके बोन को इधर ही इसने पकड़ा, अब इधर इसको सिलेक्ट किया, अब इधर थोड़ा इसने ओपन किया, अब ये थोड़ा पीछे होगा हल्का सा। अब हमने क्या करना है, इसकी पूरी बॉडी को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर इसकी बॉडी को हमने पूरा सिलेक्ट किया, ये वाला सिलेक्शन टूल हल्का से इसे हम पीछे करेंगे। अब वेट, पहले एक बोन ना इसके आगे लगा दो आप यहाँ पर। अब हल्का से इसे थोड़ा सा पीछे करेंगे, एक बार देखो, नो, एक पैर पीछे होके आगे हो, ये तो एकदम ही खराब हो जाएगा फिर अपना। यहाँ पर हमने वापस से सिलेक्ट किया, ये यहाँ पर है। अब इसका एक पैर आप पीछे करो, आप हल्का सा पैर पीछे किए, उससे पहले एक जो आगे फ्रेम करो, फिर एक पैर ऐसे पीछे करो इसका। अब इसके बोन्स को आप सीधा करो क्योंकि ये उठेगा ना, अब सीधा होगा। इसके बोन्स को आप सीधा करो, ओके। अब हल्का सा आप रोटेट करो, फिर पूरा इसको हटाओ आप, क्योंकि अब ओपन हो चुका है, सो ये अब सीधा जाएगा। और इसका ये हाथ आगे कर दो ऐसे, ठीक है। एक बार देखूं, ओके। अब इसके हाथ को आपको सेट करना होगा जिस हिसाब से इसका हाथ और गाड़ी के साथ मैच करे। ये देखो मैंने इसे थोड़ा सा ऊपर ये ज़्यादा हो गया है, एक एक करके हमने की फ्रेम सेट करना है इधर पे, थोड़ा ध्यान देकर अपने हिसाब से। इसके ये जो हैंड के है मैं इसे सिलेक्ट करता हूँ because देखो इसके साथ हमें मैच करना होगा तभी जाके अपना एक्यूरेट मूवमेंट होने वाली, वरना भैया एक्यूरेट मूवमेंट नहीं होगी आपकी, एकदम खराब सी और बेकार बनने वाली। फिर मत कहना भाई ऐसी बन चुकी है। ये देखो लगना चाहिए कि हाँ टच है, देखो बस लगे कि टच है। थोड़ा सा मैं इसे आगे करता हूँ, थोड़ा सा और नीचे, ओके हो चुका है। अब देखो ये वापस उठ चुका है ना, अब इसे हमने वापस से टच कराना है।
इसका भी फेस वगैरह को भी मूवमेंट देंगे जिससे लगेगा एकदम रियल लगने वाला है। आप खुद बोलोगे भाई क्या था क्या बन चुका है, हो चुका है। अब देखो ये थोड़ा सा ऐसे पकड़ा हुआ है, बट वेट, अगर ये इधर पकड़ेगा तो इसका काम खराब हो सकता है because हाथ पे इसके चोट लग जाएगा। अब क्या करना है इसे, आपने इसे झटके से ये किया है। अब अब इस करेक्टर को देखो आपको घुमाना होगा। यहाँ पर देखो यहाँ से ओपन कर दिया ना, अब पूरे करेक्टर को आपको रोटेट करना होगा। एक मैं इधर 50 पे दे देता हूँ, 51 पे इसे हम रोटेट कर देते हैं। ठीक है, 50 पे एक बार दे देता हूँ मैं वापस से, यहाँ दिया। इस करेक्टर को मैं पूरा रोटेट करने वाला हूँ। अब इसके हैंड को मैं नीचे कर दूंगा, इसके कैरेक्टर को मैं पूरा सीधा कर देने वाला हूँ। ओके, एक बार देखूँ जरा, वेट, ये हमें इसके आगे भी थोड़ा जो बोन्स दिए इसे अब डिलीट करना होगा because हमें देखो सीधा सीधा रखना है, एक एक करके हमें की फ्रेमिंग सेट करनी है। एक एक करते जाएंगे तभी हमारा बेटर होने वाला है, नहीं होने वाला है। अगर आप डायरेक्ट कर दोगे तो वैसे कुछ नहीं होगा। देखो यहाँ पर इसका जो पैर का है डायरेक्ट घूम गया है, इस तरह नहीं घुमाना है। अब इसके साथ हमें इसके पैर को भी मूवमेंट देनी होगी। लाइक ये देखो ये घुमा था, एक बार देखो प्ले करके दिखाता हूँ आपको। ये कुछ ऐसे घुमा है ना जैसे कट कुट गया है, सो वैसा नहीं, हमें एकदम एक्यूरेट घुमाना होगा इसे। लाइक इसके पैर को भी हल्का सा ऐसे फोल्ड कर दो आप, देखो अभी इसके फेस को भी घुमाओ यार। ओके, यहाँ पर एक की फ्रेमिंग दो, फिर इसको फेस को भी रोटेशन देना है हमें। देख रहे हो ये इसकी हैंड की मूवमेंट देखो आप लोग, हैंड की मूवमेंट थोड़ी हमें अजीब लग रही है because हमने इधर थोड़ा गलत सेट कर दिया है। अब देखो, बट ये देखो इसमें ये जो है लड़ रहा है, ठीक है, ये लड़ रहा है। सो इसके लिए हमें क्या करना है, इसको सेट करना होगा। अब अब यहाँ से हम पहले इसे तोड़ते हैं, ये है, इसे यहाँ तक किया, फिर सीधा हो चुका है। अब इसे हम पूरा ओपन कर देने वाले हैं, पूरा हम इसे ओपन कर देंगे।
कुछ ऐसे, ठीक है, कुछ इस तरीके से हम इसे ओपन कर देने वाले हैं। वैसे इसका शीशा देखो कहाँ गया है, टेढ़ा हो गया, टेढ़ा नहीं करना है भाई, सीधा सीधा लेकर जाना है अपने को। ये हो चुका है, इसे ऐसे करो। अब देखो, देखो आप लोग, ये हो चुका है। इसका हैंड ही पीछे गया, देखो इसका हैंड, हैंड पे भी आपको की फ्रेमिंग देनी, एक एक जगह ना एकदम एक्यूरेट करके दोगे तभी आपका होने वाला है सेट, वरना फिर भाई एकदम बेकार सा लगेगा, आप भी बोलोगे ये तो हुआ ही नहीं, कुछ बढ़िया ही नहीं लग रहा है। तो आपको उस हिसाब से काम करना होगा। देखो अभी मैं इसको नीचे करता हूँ, इसे हल्का सा मैं नीचे करके यहाँ रखता हूँ, फिर अगले टाइम में इसे पीछे कर दूंगा, लाइक ये किए। अब इसे मैं पीछे की साइड कर दूंगा। देखो आप, ये इसने खोला, ये हो चुका है, इसने फेंक दिया, बट इसका हैंड का मूवमेंट थोड़ा अजीब लग रहा है, इसको आपको सेट करना होगा। लाइक इधर कुछ हैंड का मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। सो मैं इसे हटा देता हूँ, इसे हटा देता हूँ, नॉर्मली रखते हैं इसे। ये हो चुका है, ठीक है। अब क्या करना है, इसे हमने रोटेट कराना है, तो एक एक करके रोटेट वापस से कराएंगे क्योंकि अब खुल चुका है, अब ये ओपन हो ही चुका है। सो इसे मैं मूव कराता हूँ हल्का सा, इससे नहीं मूव कराना, पहले आपको इधर इधर देखना है, इस तरफ देखना है, फिर हल्का सा इस तरफ देखना है, फिर इसका फेस को, फेस पहले एक की फ्रेमिंग लगाओ, फेस को इधर करो, फिर फेस को इधर करो, फेस को वापस से इस तरफ और वापस नॉर्मल वाली जगह पे ये, ये। अब इसके हैंड को भी इसी तरह मूवमेंट दो आप, देखो आप प्ले करके देखो, ये हो गया। अब इसके एक पैर को आप आगे करो, ये वाले पैर को आगे करो अब, क्योंकि अब यहाँ तक हो चुका है ना, अब इसके पैर को हमने आगे करना है, ये हमने इसके इस पैर को आगे करना है। वेट, पहले आपको एक की फ्रेमिंग इधर लगा देनी होगी, तब जाके वापस। जब भी आप कोई न्यू, न्यू की फ्रेमिंग सेट करो ना, तो उससे पहले उसके पीछे वाले को हटा देना। इससे क्या होगा कि आपकी जो उसके आगे की फ्रेमिंग वो सही रहेगी। लाइक मैं इस पर किया, अब इससे पहले एक की फ्रेमिंग हम पीछे देते हैं, अब इसे हम पीछे करेंगे। अब चेक करो, अब इसे झुकाओ आप थोड़ा सा, अब इसे, क्योंकि अब इसने बैठना है यहाँ पर। अब मैं इसे थोड़ा सा नीचे की साइड कर देता हूँ, लाइक कुछ ऐसे करता हूँ और एक की फ्रेमिंग लगाता हूँ। फिर इसके हाथ को हमने आगे करना है, अब इसके हाथ को आगे करना है सही से। ये घूम गया है ना, इसे आप सीधा करो। अब इसे हम रोटेट करते हैं। ओके, अब इसे अब धीरे धीरे आप आपको अब धीरे धीरे आपको क्या करना है, इसे आगे लेकर जाना है। तो वापस हम हल्का सा इसको अब झुकाएंगे। देखो इधर से क्या करेंगे, इसको ऐसे झुकाएंगे थोड़ा सा और 200 पे। अब इसके पैर को फोल्ड करो आप नीचे की ओर, तो ये चला जाएगा नीचे की ओर, ठीक है। अब इधर से मैं इसे थोड़ा सा आगे करूंगा because हमने इसे झुकाना है। ये हो चुका है। वापस इसे मैं फोल्डिंग में लाने वाला हूँ। अब पूरा फोल्ड में लाते हैं और इसके अंदर घुसाएंगे। अब ये बैठेगा सिंपल। इसका हैंड वगैरह का मूवमेंट अगर आप साथ साथ में दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। लाइक मैं एक की फ्रेम इधर देता हूँ, अब इसको सेट करता हूँ, थोड़ा इसे आगे करता हूँ, एक बार प्ले करते हैं। ओके, अब इसे आप अंदर बैठाओ। अब इस पैर को आगे करो आप, इससे पहले एक पीछे, फिर इस पैर को आगे करो। ये हो चुका है। अब इस पैर को, ये जो पैर पहले एक सिलेक्ट करो, क्योंकि कहीं और सिलेक्ट हो जाता है फिर आपका ख़राब हो जाता है। लाइक मैंने कहीं और सिलेक्ट कर दिया अभी बैकग्राउंड में। इसको सिलेक्ट करना है, एक की फ्रेम पीछे देना है, फिर एक की फ्रेम जब ये आगे जाता है तो इसे हम पीछे करेंगे, और फिर ये जैसे ही आगे जाएगा अब इसको हमने नीचे की ओर करना है रोटेशन। देखो अभी ये मैंने किया दो मिनट, इसे हम नॉर्मल रहने दो। ये हो चुका है। अब इसे हमने हल्का सा रोटेट करना है। इसकी घुटने की तरफ से भी आप रोटेट करो हल्का सा, यहाँ से, यहाँ से इसको सेट करो, फिर एक हल्का सा से रोटेशन दो, फिर इधर से आप इसको उठाओ, इसके इस वाले बोन को एक एक करके। देखो जिस तरह मैं कर रहा हूँ इसी तरह आपको करना है। ये उठाया, सिंपल से थोड़ा सा टेढ़ा करो, ये इधर किया। अब मैं इसे अंदर देखो, अब एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ मैं। देखो हो चुका है, ये इधर हो गया है। अब आपको इसे बैठाना होगा, ठीक है। इसे मैं वापस अब नीचे पूरा नीचे कर दूंगा इसे फोल्ड। अब यहाँ से मैं इसको और फोल्ड करता हूँ। उससे पहले हमें एक की फ्रेमिंग देना है, इसे और फोल्ड करना होगा। ये मैंने और फोल्ड किया। अब इस करेक्टर को हमें नीचे लेकर जाना होगा। ये मैंने अंदर कर दिया है, प्ले करता हूँ। अब इसे मैं अंदर कर देता हूँ। इसका पैर अंदर जा चुका है। अब क्या करना है, हल्का सा करेक्टर को मैं इधर करता हूँ, फिर पहले ये एक सेट किए, फिर इस करेक्टर को मैं इधर करता हूँ, फिर हल्का सा अंदर करेंगे इस करेक्टर को। लाइक मैंने इसे अंदर किया है, ओके हो चुका है। अब देखो अब क्या करना है, एक एक करके हम सेट कर रहे हैं, ठीक है। देखो अभी मैं एक बार प्ले करके दिखाता हूँ, क्योंकि देखो जब एक एक पूरा सेट हो जाएगा, गड़बड़ में सेट होगा, बट उसके बाद आपको एक एक चीज अपने हिसाब से सेट करना होगा, इधर उधर तोड़ मोड़ के। ये हो चुका है, इसने अंदर किया, ये बैठा। अब यहाँ से हम हमें अब अच्छे से सेट करना होगा। देखो ये हो गया है। देखो यहाँ पर क्या करना है, अब यहाँ पर जब ये जाता है तो अब ये हो चुका है। अब देखो इसने ये किया, अब इधर इसके पैर को हम थोड़ा सा रोटेट किए थे, अब वापस ये अंदर गया था। अंदर जाने से पहले इसके इस पैर को आप आगे करोगे, ये हल्का सा आगे किया, वापस हम इसे करते हैं, ये हो चुका है। एक इधर सेट करो, अब इसके जाने से पहले आप ये आगे करो। देखो ये किया, ये हो गया है, ये आगे पीछे देख रहा है, ठीक है, डन है, ओके। अंदर देखा, ये इधर गया, इधर हुआ, ऐसे हुआ, ये बैठा अंदर। यहाँ से आपको दूसरे पैर को भी अब उठाना होगा। देखो ये हो चुका है। अब इस पैर को भी आपको हल्का सा ऐसे फोल्ड करेगा, वेट, उससे पहले आप इधर एक सेट करो की फ्रेमिंग लगाओ। अब इस वाले को उठाओ, एक की फ्रेमिंग सेट करो, हल्का सा इसे पीछे करो। अब ये उठाओ, एक की फ्रेमिंग पीछे करो, ये उठाओ, ये करो और जाके अंदर इसको रख दो पैर, क्योंकि अब सीधा हमने गाड़ी में इसको बैठाना है। ये हो चुका है। अब देखो इसका ये हैंड हो चुका है। अब हैंड की बारी है, हैंड को भी क्योंकि उसी हिसाब से लेकर जाना पड़ेगा हमें। सो हैंड को हम थोड़ा सा रोटेट करते हैं पहले, अब यहाँ से इसके हैंड को मैं उसके ऊपर कर देता हूँ, ये हो गया। अब अपने को देखो इसके करैक्टर को भी साथ साथ में मूव कराना होगा, क्योंकि देखो ये बैठ चुका है। अब ये हुआ एक साथ, देखो ये पूरा हो चुका है ना, देखो ये इसने पूरा घुमा, फिर अब अंदर देखा, अब यहाँ पर गया, अब ये पैर घुमाया, फिर ऐसे हुआ, फिर एक पैर रखा, फिर एक घुमा, फिर दूसरा पैर भी रखा, बट ये पूरी तरह बैठा नहीं है। अब इसके जानते हो आपको पूरे करैक्टर को अपने हिसाब से सेट करना होगा। अब मैं बताता हूँ वो किस तरह होगा। लाइक ये इधर गया था, इसको मैं हल्का सा नीचे करूँगा, ये नीचे किया, ठीक है। अब और ये उधर बैठा, अब मैं हल्का सा इसे और नीचे करूँगा, फिर ये हो जाएगा, ये बैठा। अब देखो अभी इधर से इसके अंदर की साइड जाना था ना इसने, क्योंकि ये बैठ गया था। अब यहाँ से अंदर जैसी पैर करता है तो इसकी बॉडी को हम हल्का हल्का आगे लेकर जाएंगे। ये इधर बैठा, फिर हल्का सा आगे, फिर हल्का सा आगे, फिर हल्का सा आगे। वेट, ये मेरा मिरर सिलेक्ट हो चुका है, मैं वापस आ गया। ये ये करैक्टर को आया था, इसको इधर और झुका देते हैं थोड़ा, एक इधर करके हल्का सा और झुक जा भाई, ये हो चुका है। अब इसके पूरे करैक्टर को हमने सिलेक्ट करना है ना, इस बोन को आप सिलेक्ट करो, इधर से सिलेक्ट करो। अब धीरे धीरे इसको अंदर लेकर जाना है हमें, उसके लिए हल्का सा अंदर, वेट इसके पैर में गया, सिलेक्ट हुआ ये, इस वाले बोन को सिलेक्ट करना है ना हमें। देखो अब हल्का सा अंदर, फिर हल्का सा अंदर। वेट यार, इसके बोन जब सिलेक्ट हो जाते हैं तब बड़ा ख़राब काम होता है। तो ये रहा इसका बोन, मिडल बोन ये है। अब इधर गया ये, अब ये थोड़ा सा हल्का सा अंदर जाता है, बट नीचे के साइड होके। ये जैसी पैर अंदर करता तो हमें इसे अंदर के साइड लेकर जाना होगा। ये हो चुका है, ये हो चुका है, ये हो गया है। अब यहाँ पर जैसी होता है हमें इसे और अंदर लेकर जाना है और ऐसे करना है। यहाँ पर इसको पहले आप हटाओ, अब ऐसे आप हल्का सा घुमाओ, अब इसे आप थोड़ा सा अंदर करो और अंदर करो, घुमाओ।
ये अंदर हो चुका है। अब वापस इसे अंदर करो, हल्का रोटेशन दो, घुमाओ, अंदर करो, अंदर करो। इस सीट पे अभी बैठाएंगे इसको। देखो अभी मैं एक्यूरेट नहीं सेट कर रहा हूँ क्योंकि धीरे धीरे मैं कर रहा हूँ एक एक चीज़। अब इसका कैरेक्टर मेरे ख्याल से थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो चुका है इसलिए ऐसा हो रहा है, टेढ़ा सा है। कैरेक्टर छोटा होगा तो अपने आप सेट हो जाएगा, बट अभी टेढ़ा है तो हम क्या कर सकते हैं, इसकी थोड़ी मुंडी को सीधी करता हूँ पहले मैं। इसकी मुंडी को मैंने कर दिया है हल्की सी सीधी, अब इधर रहने देता हूँ। अब देखो आप लोग, ये हो चुका है, अब ये अंदर जाएगा। इसके पैर को एक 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 बोन को सेट करना है। देखो हो चुका है, देखो अंदर बैठ गया अब ये। अब इसके पूरी बॉडी को मुझे थोड़ा नीचे करना होगा क्योंकि अभी ये ढंग से बैठा नहीं है, ठीक है। तो इसकी बॉडी को हम पहले ढंग से बैठाते हैं। मैं इसे नीचे करना पड़ेगा मुझे, हर जगह से थोड़ा थोड़ा मैं इसे नीचे करना है। ये हुआ नीचे, तो भी हो नीचे, तुम भी हो नीचे, तुम भी हो नीचे और तुम भी हो नीचे। इसकी बोन्स को मैं सीधी करता हूँ यार, क्योंकि एकदम टेढ़ा सा बैठा हुआ है ये बेचारा। नहीं तुम्हें नहीं करना, ठीक है। अब यहाँ पर इसके बोन को मैंने सेलेक्ट करना है पहले ना, ये बोन को मैंने सेलेक्ट किया, ये हो चुका है। एक इधर की फ्रेमिंग, अब इसे मैं हल्का सीधा करूँगा, हल्का सा रोटेट करूँगा, फिर सीधा करूँगा। ये हो चुका है, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। देखो इतना होने के बाद इसकी मुंडी आप चेक कर लो, बाहर तो नहीं आ रही है, बाहर आ रही है, तो मुझे हल्का से इसे और सही करना होगा। यहाँ पर, यहाँ पर है जो थोड़ा सा नीचे करना होगा इसको, हल्का सा मैं नीचे करता हूँ। ओके अब डन है। इसके हैंड को आप थोड़ा साइड करो। अब ये रहा इसका हैंड का, एक इधर सेट किया, हम्म, ओके इसके हैंड भी आ चुके हैं, इसके पास ही आ चुके हैं, बट इसका जो गर्दन है ये थोड़ा नीचे है ना, नीचे हो जा भाई तू ऊपर ना। अब एक बार मैं आपको वापस से पूरा प्ले करता हूँ, देखो कैसा लग रहा है ये। आप इसमें और भी एक्यूरेट एक एक जगह पे बोन सेट कर दोगे तो हो जाएगा। देखो पूरा ये मूव कर रहा है, ठीक है, एक एक चीज़ देख रहा है, अभी आगे गया फिर एक एक चीज़ देखो, हाथ वगैरह आप जैसे जैसे सेट करोगे वैसे वैसे एक्यूरेट सेट होगा। अब इसमें काफ़ी चीज़ें हमें काफ़ी जगहों पे, जैसे यहाँ पर भी काफ़ी सारी बोन सेट करनी होगी इसके पैर वगैरह की। लाइक ये खोला था जब, इधर भी मुझे इसके पैर को अच्छे से मूवमेंट देनी थी, बट वो अभी मूवमेंट नहीं दी हुई है। उस मूवमेंट को मुझे काफ़ी सोच समझ के एक एक करके देना पड़ेगा। अब मैंने तो जल्दी जल्दी दे दी है, बट आपको एकदम आराम से तसल्ली से बैठ के इसमें मूवमेंट वगैरह देनी होगी। लाइक एक बार, एक बार देखो आप लोग, प्ले कर दिया हूँ, एकदम सिंपल था यार, इसमें कुछ भी नहीं था। मैंने देखो क्या किया है, देखो ये बस मूवमेंट दी है एक एक बोन्स को। मेरा जो मकसद था कि भाई ऐसे ऐसे इसमें बोन सेट होता है, ऐसे गाड़ी में बैठता है। फिर देखो अब गाड़ी में बैठ गया तो चलो मैं एक पूरी सी animation ही बना देता हूँ, इसे मैं कंप्लीट ही कर देता हूँ। अब ये अंदर बैठ गया तो अब गाड़ी स्टार्ट करेगा। अभी इधर देखो इसको मैं, इसके जो गेट है इसे मैं क्लोज करता हूँ। उससे पहले इधर मैं एक बोन्स लगाता हूँ। अब मैंने इधर क्लोज करना है इसे, सिंपल सा मैं इसे अब ये मैं क्लोज कर देना इसे। देखो कुछ ऐसे इसको मैं क्लोज हो चुका है, बस ये देखो क्लोज हो गया है, काम खत्म। देखो अब ये हुआ, ये अंदर जैसे ही जाएगा उसके बाद गाड़ी का जो दिक्किया बंद हो जाएगा, वो गाड़ी अपनी आगे निकल जाने वाली है। ये हो गया, ये जो इसमें बैठ गया है, बस यहाँ से ख़त्म काम। फिर गाड़ी का डिक्की बंद हो चुका है। अब देखो बस आपकी ये जो animation है छोटी सी क्लिप रेडी हो चुकी है, आपकी 20 सेकंड की क्लिप है, इससे ज़्यादा नहीं रेडी हुई है। अब और भी आप रेडी करना चाहते हो तो आपको और एडवांस भी करना पड़ेगा। इसी तरीके से बनता है यार, इसी तरीके से काफ़ी सारे एनिमेशंस बनती है जिसमें आपको साइज वगैरह आप अच्छे सेट करते हो तो आपकी बन जाएगी। अब बात करते हैं कि इसी तरीके से आप एडवांस कैसे बना सकते हो। उसके लिए मैं इसको सेव करके होम पे चलता हूँ। ये मैं होम पे आ चुका हूँ, ठीक है। अब मैं बताने वाला हूँ आप इसी तरीके में एडवांस कैसे बना सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कई लोगों को वो नहीं समझ आता है। चलो फिर उसको मैं आपको क्रोम पे समझाने वाला हूँ। क्रोम पे हम बताते हैं कैसे क्या क्या होने वाला है। सो, अब मैं क्रोम को ओपन करता हूँ। इधर हमें क्या करना है, मैक्सिमो वेबसाइट को ऑन करना होगा वापिस से। हाँ, मैक्सिमो में हम क्या करेंगे, एक animation को लेने वाले हैं। सिंपल सा मैं इधर मैक्सिमो सर्च कर लेता हूँ, M A X I M O Maximo, ठीक है। उसके बाद पता ही आपको कौन सी वेबसाइट पर जानी है, ये जो वेबसाइट आपको दिख रही है इसी पे क्लिक करना है। अगर हमारा जो कैरेक्टर लॉगिन हुआ तो बढ़िया बात है, वरना हमें फिर से उस कैरेक्टर में बोन सेट करना होगा, ठीक है। सेट करने के बाद ही हम एक animation को इधर से उठा के लेकर जाएंगे, उसमें करने वाले हैं। भाई एडवांस होगा आप लोगों को, देखो मैंने उसमें बेसिक बता दिया ना कि आखिर ये कैसे बनता है। अब आपको सिखाने वाला हूँ कि ये पूरा बनने के बाद कैसे लगता है, एक एक बोन्स इसमें एक्यूरेट सेट होता है। अभी काफ़ी कुछ बताने वाला हूँ, तब आपको समझ आएगा। ऐसे बताऊंगा नहीं पल्ले पड़ने वाला है। देखो वापस से कह रहा है कि आप अपना लॉगिन वगैरह करो, सो हम लॉगिन वापस कर लेते हैं। बेसिकली यार काफ़ी बार हट जाता है, सो हमें करना पड़ता है ये।
अब जैसे ही लॉगिन हो जाता है फिर आपको मैं नेक्स्ट प्रोसेस बताता हूँ कि नेक्स्ट प्रोसेस जो है क्या होने वाला है। भाई वीडियो लिटरली काफ़ी ज़्यादा आगे की जो एडवांस अब चल रहा है ना, तो अब बहुत ही ज़्यादा औसम होने वाली है। सो बिल्कुल भी स्किप मत करना क्योंकि बहुत कुछ सीखने वाले हो, बहुत कुछ बताने भी वाला हूँ मैं। एआई से भी हम कुछ बनाने वाले हैं, उस साथ में इसका फेस का मूवमेंट हो गया, मतलब काफ़ी कुछ है यार। अर्थ वगैरह भी आप लोग देखने वाले हो। आपने Car Animation सीख ली, बॉडी मूवमेंट सीख ली, अभी और भी चीज़ें हैं जो आपने अभी सीखना बाकी है, ताकि आप लोग कमेंट में ये ना बोलो कि भाई मुझे इसका नहीं पता, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। सो ये मांग रहा है कुछ लॉगिन कोड वगैरह मांग रहा है। सो अपना जो कोड है ये आ चुका है, इधर मैं लिख देता हूँ छत्तीस चौबीस एंड तेईस, दो मिनट, तो थर्टी सिक्स आना था, तुम भी हटो, तुम भी हटो, छत्तीस चौबीस एंड तेईस, ओके ये हो चुका है, इसे मैं ओके कर देता हूँ। मेरे ख्याल से मुझे वापस से अपने करैक्टर को लॉगिन करना होगा। सो एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू यार, सिंपल सा ये सब मत पूछा करो आप लोग, एक बार पूछ लिया करो क्योंकि बार बार लॉगिन करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाता है। अब ये जैसी लॉगिन होता है हम नेक्स्ट प्रोसेस जल्दी से कंप्लीट करते हैं, because पहले से अपना काफ़ी ज़्यादा टाइम इस लॉगिन ने कंज्यूम कर लिया है। अब इसमें हम मॉडल्स को इंपोर्ट करें, कौन सा बोलते हो जो हमने यूज़ किया वही वाला मॉडल को यूज़ करें, बिल्कुल वही यूज़ करने वाले हैं। Because यार देखो जो मॉडल यूज़ किया उसी के ऊपर animation भी जो इसमें कराया जाएगा ना वो रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं सिंपल सा अपने इस माउस को इसमें लॉगिन कर लेता हूँ। देखो माउस मैंने इसीलिए लिया हुआ है क्योंकि मेरे पास लैपटॉप भी है, सो मैं इसलिए कर लेता हूँ। अब काफ़ी लोग बोलेंगे भैया लैपटॉप है तो आप क्यों नहीं बनाते। देखो भाई मेरे को बनाने से ज़्यादा लोगों को सिखाने में मजा आता है। बनाएंगे भी, बहुत जल्दी बनाएंगे जब आप लोग उसमें बनाना चालू कर दोगे। animation का मैं चाहता हूँ क्रेज हो जाए, जिससे क्या होगा हर कोई सीखे, हर कोई बनाए, अपना एक बिजनेस कर सके ना यार। अब देखो आपको काफ़ी सारे ऐसे बिजनेस देखने को मिलेंगे, बिजनेस मॉडल मिल जाएंगे, लाइक एफिलिएट मार्केटिंग हो जाएंगे, नेटवर्क मार्केटिंग हो जाएंगे, बट उसमें बोलते हैं आप मेरे कोर्सेज सेल करो, हम्म, उसका आपको कमीशन मिलेगा। बट मैं आपको बोलता हूँ आप सीखो और इससे आजमाओ, आप मार्केट में उतरो, ये एक स्किल है, इसके लिए आपको सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। आप अगर किसी कंपनी में जाते हो तो आपका सर्टिफिकेट नहीं देखेगा, वो देखेगा भैया तुमने किया क्या है, बनाया क्या है, वो दिखाओ, कहाँ पर अपलोड किया, उसका आप प्रूफ दिखाओगे ना किया क्या है। सर्टिफिकेट क्या भाई कहीं से भी मिल जाता है यार, सर्टिफिकेट की उतनी अहमियत नहीं रहेगी अभी के टाइम में। अभी के टाइम में स्किल और आपके अंदर जो टैलेंट है लोग वो देखते हैं। अगर आपका टैलेंट अच्छा है ना तो आप हर चीज़ अचीव कर सकते हो, टैलेंट अच्छा नहीं तो भैया कुछ भी नहीं अचीव कर पाओगे। लिटरली बोल रहा हूँ यार, हुआ है मेरे साथ तभी बता रहा हूँ मैं। अब मेरा एक दोस्त है जो मूवीज़ में काम करता है, मूवीज़ उसने बनाई है, हॉरर वाली एक मूवी बनाई हुई है, जी हाँ, वो बैंगलोर में रहता है। तो उसने एक मूवी बनाई, उससे मैं पूछा था भाई क्या क्या कैसे कैसे सिस्टम होता है, तो उसने खुद बताया था देख भाई अगर तुझे इसमें टिकना है सर्टिफिकेट तो सिर्फ वैसे ही कि तुझे एंट्रेंस के लिए जिस कॉलेज में पढ़ा है तेरे को वही भेजेंगे ना। मैं कहा हाँ ये तो वही लोग भेजेंगे और कौन भेजेगा, क्योंकि उन्हीं के पास पढ़ाई की है ना। तो मैं कहा हाँ ठीक है। उसके आगे का जो होता है, ये भाई इधर मैंने बोन्स नहीं सेट किया, डायरेक्ट नेक्स्ट अप गया है। बोन्स पहले हमें सेट करना होगा तब जाके आगे प्रोसेस कंप्लीट होने वाला है, पर ये तो पहले ही से अपनी कंटिन्यू हो चुका है। कोई बात नहीं, तुम कंप्लीट हो फिर देखते हैं क्या सिस्टम होगा।
ऑटो Rigging स्टार्ट हो चुकी है, बट इधर देखना क्या लिखा जाएगा, क्योंकि ये देखो लिखा गया है ना एरर। पहले आप इसे सेट करो। सो हम बैक चलते हैं, क्योंकि देखो एक कैरेक्टर भी थोड़ा तिरछा सा है, इसे हमें सीधा करना होगा। भाई पहले तो सीधा हो जाए, ठीक है सीधा हो चुका है। अब इसे मैं नेक्स्ट करता हूँ। अब इसमें बोन सेट करना होगा। ये देखो पहले इसके फेस पे कि मैंने इसे क्लिक करके रखा कुछ देर, फिर इसके माउथ पे ले गया, फिर एक ग्रीन वाला देखो कहाँ है, ग्रीन वाला इसके हैंड के पास था। वापस हम इसे सेट करते हैं। कहाँ गया भाई मेरा माउस, चलो ऊपर आ जाओ, ये रहा। इसे मैं इधर करता हूँ, इसको मैं इधर करता हूँ। पाँच मिनट भी नहीं लगता यार ये सब करने में। इसको मैं इधर करता हूँ और ये जो लास्ट वाला बचा हुआ है, सो देखो ये कंप्लीट हो चुका है। मेरे ख्याल से मैंने एकदम बेटर सेट किया हुआ है। सो मैं वापस से क्या करता हूँ, नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर देता हूँ। ये जैसी मॉडलिंग कंप्लीट हो जाती है हम आपको बताते हैं आप कैसे इसमें से animation को डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ, जब हमने Car Animation करते वक्त इतना टाइम लगाया ना, वही आपको इसमें बताऊं कैसे आपको बना बनाया मिल सकता है। हर चीज़ बना बनाया नहीं मिलने वाला है, काफ़ी चीज़ों में आपको खुद भी मेहनत करनी होगी। वैसे इसमें दस हज़ार प्लस आपको animation देखने को मिल जाता है जिसको आप यूज़ कर सकते हो, बट कहीं जगहों पे आपको अपने हिसाब से खुद से करना होता है। देखो मूवी में क्या होता है वो थोड़ी ना आपको दे देंगे कि ये लो भाई आप इधर से आप यूज़ कर सकते हो। जी नहीं, मूवीज़ वाले जो होते हैं उसमें वैसे कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिसमें इस तरीके की चीज़ें प्रोवाइड की होती है, बट काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स में नहीं होता है। देखो इधर मैंने क्या लिखना है, ड्राइविंग करके लिख देता हूँ, ड्राइव लिख दिया हूँ, ठीक है। ड्राइव करके सर्च करता हूँ, देखता हूँ कुछ रिजल्ट आता है कि नहीं। मेरे ख्याल से आना तो चाहिए क्योंकि ड्राइविंग करने वाले भी काफ़ी सारे एनिमेशंस होते हैं। ये मैंने सर्च वाले पे क्लिक किया है, अब नीचे स्क्रॉल करते हैं, देखते हैं नहीं आया रिजल्ट। मेरे ख्याल सर्चिंग में है। देखो जैसे मैंने सर्च किया वैसे काफ़ी सारे आ चुके हैं। ये देखो ये आ गया है, और भी नीचे है, ये कुछ बड़े दूसरे तरीके के हैं। एंटर इन कार, ये देखो एक ये है ना, ये वाला हमने लेना है। सब इसका नाम देख लो, एंटर कार ऑन कुछ ऐसा लिखा हुआ है। सो सिंपल से इसको डाउनलोड कर लेना। आप जैसे ही डाउनलोड कर लोगे आपको इसे क्या करना है, प्लीज तो इसके बाद उसको prisma 3D में लेकर जाना है। लाइक ये हो चुका है। अब मैं इसकी आर्म स्पेस वगैरह को हमने कुछ भी नहीं छेड़ना है। सिंपल से क्या करना है, जो डाउनलोड वाला ऑप्शन इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, डाउनलोड हो जाता है। इसके बाद एक और आपको animation को डाउनलोड करना होगा जो होगा वॉकिंग का। हाँ देखो वॉकिंग करा के लाना है, उसके बाद कार में बैठाना है, उसके बाद अपनी गाड़ी आगे जाने वाली है, ठीक है। देखो आ चुका है एंटरिंग कार FBX। सो ये हो गया पहला। अब हमें देखते हैं और कौन सा चाहिए। हम्म, ये अपना कुछ उठाने वाला, ये भी नहीं चाहिए।
देखो ये एग्जिट वाला हो गया, हमें एग्जिट वाला भी चाहिए ना, कार से निकल के अपने दोस्तों वगैरह से बात बूत करेगा। सो देखो इधर से आपको काफ़ी सारे मिल जाते हैं, इधर से आप सीख लेना भाई किस तरह होता है। और इसमें देखना जिस तरीके के बोन्स इसमें सेट किए होते हैं ना, आप विश्वास नहीं करोगे भाई, इस तरीके के बोन्स ना आप अपने हाथ से सेट करने बैठोगे तो वैसे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, बट अगर आप उसमें प्रोफेशनल बन गए ना तो आप काफ़ी जगह पे अपना हाथ बता सकते। लाइक कोई कंपनी कहती है भाई मुझे इस तरीके के आप animation करके दे दो, मैं आपको पाँच से हज़ार रुपये दे दूंगा, बंदे दे देते हैं, आराम से दे देते हैं यार, पाँच सौ हज़ार रुपये दे देते हैं। अब क्या करना है, बस आपको की फ्रेमिंग सेट करनी है, एक अच्छी सी मूवमेंट उनको बना के दे देनी है। उनको तो यही चाहिए ना भाई कि मेरा बना बनाया हो और भी कुछ नहीं करना है। बाकी हाँ, इसमें काफ़ी सारी चेंजेस आपको करनी होगी अपने तरीके से, अपने हिसाब से, तभी जाके आपका वर्क करने वाला है, वरना वर्क नहीं करने वाला है। इसकी एक एक चीज़ पे animation दी होती है, एक एक बोन्स पे animation दी होती है। अब मैं इधर स्क्रॉल करता हूँ, बस ये हो चुका है। अब मैं एक वॉकिंग का animation लेने वाला हूँ जो चल के आने वाला है, ठीक है। इधर मैं वापस से सर्च वाले ऑप्शन पे जाता हूँ, इधर मैं वॉकिंग लिख देने वाला हूँ, मैंने वॉकिंग लिख दिया है। अब इसे मैं सर्च करता हूँ, ठीक है। उसके बाद वॉकिंग की अपनी animation आ जाएगी, उसको मैंने डाउनलोड करना है। अब मैं एक स्टोरी बना के दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। वैसे आप लोगों को बता दिए कि कैसे आप मूवमेंट वगैरह दे सकते हो, बट स्टोरी जब तक आप लोग नहीं देखोगे तब तक आपको समझ नहीं आएगा कि ये वर्क कैसे करता है, ये क्या होता है। मैं देखता हूँ इधर कौन सा है, वैसे काफ़ी सारे हैं, इसको मैं ले लेता हूँ because अपने कुछ सेकंड का बच्चा चाहिए, सो मैं यूज़ कर सकता हूँ इसे, कोई दिक्कत नहीं है। इसके animation को लॉन्ग करना चाहते हो सो मुझे कमेंट कर देना भाई इनके animation को लॉन्ग कैसे कर सकते हैं ये तो बताओ, तो मैं आपको बता दूंगा भाई इसकी animation जो है ऐसे लॉन्ग होती है, तो आप इस तरीके से इसकी animation को लॉन्ग कर सकते हो। लाइक इधर देखो ट्रिम वाला ऑप्शन जो है इधर कर दोगे तो आपके कुछ छियालीस से चार सेकंड का हो जाएगा, ज़्यादा नहीं होगा। अब ये वाला animation देखो, ओके काफ़ी सारे हैं, मैं इसे थोड़ा सा डाउनलोड कर लेता हूँ। लाइक इसे स्लोमो कर लेना है, एडिटिंग करने वक्त आप स्लोमो कर लेना, सिंपल सी बात है। स्लोमो कर लोगे तो वैसे भी बेटर हो जाने वाला है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब इसे भी मैं डाउनलोड करता हूँ। अब मैं इधर जो है ये सिलेक्ट करता हूँ। अब देखो क्योंकि ये चलते चलते खड़ा हो गया था तो अपने को इसकी भी जरूरत पड़ने वाली ना, ये देखो ये बस चलते चलते उधर जाके खड़ा हो जाएगा। बट इसकी भी animation को आप लॉन्ग करो, देखो ट्रिम का ऑप्शन अगर आप लोग को देखने को मिल रहा है तो आप उसका यूज़ कर लेना। मैं इसे कैंसिल करता हूँ because ये नहीं चाहिए, थोड़ा ट्रिम ओके पहले से है सो मैं इसे डन कर देता हूँ। डाउनलोड, इसे डाउनलोड करने के बाद अपने कुछ ही नहीं करना है, सिंपल से क्या करना है, एक मतलब जंप वाला होता है ना कि हाँ हिप्पी हिप्पी कुछ कर देना, कुछ भी डाउनलोड कर देना, ये हो जाएगा। इसे मैं डाउनलोड कर देता हूँ। अब नीचे स्क्रॉल करो, अगर देखो कुछ भी और देखने को मिलता है सो आप उसे भी यूज़ कर लेना, वरना आप सिंपल सा बैक कर सकते हो। लाइक ये भी हो चुका है, मुझे नहीं लग रहा कुछ और करना है सो मैं इसे सिंपल सा कट करता हूँ because जितनी animation हमें चाहिए था हमने यूज़ कर लिया है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट प्रोसेस क्या होने वाला है। मैं इसे पहले कट करता हूँ। ओके, वापस हमने prisma 3D को ओपन करना है, अपने कार को वापस लेकर आना है, अपने मॉडल को वापस लेकर आना है, एक एक सीन को आप शूट करना होगा।
और बैकग्राउंड वगैरह आप लोगों को चाहिए, because बैकग्राउंड कहाँ से मिलेगा यार, क्योंकि हमने कोई बैकग्राउंड तो डिजाइन किया नहीं है, बैकग्राउंड भी चाहिए होगा ना। तो वापस हमने अपने क्रोम को ओपन करना है, होम पे जाना है, इधर हमने लिखना है रिग मॉडल्स। जी हाँ, रिग मॉडल से हमने कुछ मॉडल्स को डाउनलोड करना है। रिग मॉडल्स MOD, ठीक है, रिग मॉडल लिख दिया है। इसके बाद अपनी ये देखो फ्रंट में वेबसाइट आ गई, इस पर आपको क्लिक करना है। देखो 10 से 15 मॉडल्स आप फ्री में डाउनलोड कर लोगे, बट उसके बाद आपको लॉगिन करना पड़ेगा, सो आप लॉगिन कर लेना। देखो लैम्बोर्गिनी की भी है इसमें, ये देखो आपको लैम्बोर्गिनी भी देखने को मिल जाती है। सो आप इधर से भी डाउनलोड कर सकते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के मॉडल्स आपको इधर भी प्रोवाइड किए जाते हैं, तो आप कर लेना यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी स्ट्राइक वगैरह कॉपीराइट नहीं देखने को मिलेगा। बाकी देखो बोहना सा स्पाइडरमैन आप देख सकते हो, एक छोटा वाला स्पाइडरमैन भी आ चुका है। देखो काफ़ी ज़्यादा क्यूट सा लग रहा है, इसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज़ करना चाहिए था हमें animation के लिए, पहले नहीं मिला भाई ये। चलो हो चुका है। अब हमने क्या करना है, हमने माउंटेन ले लेते हैं, माउंटेन, ठीक है, माउंटेन अब इसे सर्च करते हैं। देखो ज़्यादा हैवी फाइल मत डाउनलोड करना अगर आपका लो एंड डिवाइस है तो। मैं इस वाले मॉडल को डाउनलोड कर लेता हूँ। देखो मेरे को ना सिंपल सा एक छोटा सा मॉडल चाहिए जिसमें मैं animation करके दिखा सकूँ लोगों को। अब यहाँ पर डाउनलोड वाला ऑप्शन है, सिंपल से इसे डाउनलोड करता हूँ। उसके बाद एक्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा तो उसे मैं एक्सट्रैक्ट कर दूंगा। देखो ये 6 4 3 2 1 कुछ ले रहा है, उसे जैसी होता है उसके बाद हम अपना नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। ये हो चुका है मेरे ख्याल से, आ गया ये। तो इधर मैं यार इसका नेम चेंज करूँ, बिकॉज नेम चेंज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमें बाद में नहीं पता चलता है क्या चीज़। MOUNTAIN, mountain, spelling ठीक है ब्रो? <laughs> ठीक भी नहीं होगी तो क्या मुझे बस समझ आ रही है ना। ओके बैक चलता हूँ मैं, और भी मॉडल्स देखते हैं अगर और भी अवेलेबल है तो। ऐड आ रहा है भाई, ऐड हमें नहीं देखने का है। और कौन से मॉडल्स हैं जिनका मैं यूज़ कर सकता हूँ? नहीं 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 नहीं, no no brother no, I can't use you. और कौन से मॉडल हैं? काफ़ी सारे मॉडल्स हैं, बट मेरे जो कुछ काम के मॉडल हैं ना वो कुछ नहीं दिख रहे हैं जिनको मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो रहने दो, मैं हाउस के एक दो मॉडल डाउनलोड कर लेता हूँ, उसका यूज़ कर लेंगे। इधर लिख देता हूँ हाउस, ठीक है, इसे मैं सर्च कर दिया हूँ। अब हाउस के भी काफ़ी सारे मॉडल्स आ जाने वाले हैं, सो इनका मैं यूज़ कर सकता हूँ। कौन सा मॉडल यूज़ करूँ? एक काम करता हूँ, ये मॉडल मुझे अच्छा लग रहा है क्योंकि वाइट सा हाउस है, इधर से एंटर करके निकलेगा ना तो बेटर लगेगा। मैं इसे सिंपल से डाउनलोड कर लेता हूँ। सपोर्ट भाई काफ़ी सारे मॉडल्स जो prisma 3D में ना, मतलब डिवाइस के हिसाब से सपोर्ट करता है। अगर आपका डिवाइस एट जी बी रैम का है तो सारे मॉडल सपोर्ट कर लेंगे, बट अगर एट जी बी रैम से कम है आपका डिवाइस तो हो सकता है कई मॉडल्स ना सपोर्ट करें, क्योंकि काफ़ी सारे जो हैं हैवी मॉडल्स होते हैं, समझ रहे हो। हैवी बोले तो काफ़ी यार आ, कैसे समझाऊँ मैं, मतलब एम बी उनकी ज़्यादा होती है और आपके फ़ोन में नहीं सपोर्ट करेगा। बाकी तो कोई हाउस वगैरह भी काफ़ी सारे देखने को मिलते हैं हमें, इनमें से अगर देखते हैं एक और डाउनलोड कर लेते हैं, पर छोड़ो, हमने सिंपल से एक मॉडल डिज़ाइन करना है, उस हिसाब से सब कुछ करने वाले हैं। बैक चलता हूँ, prisma 3D को ओपन कर चुका हूँ। अब इधर अपने को उससे पहले यार हमने एक्सट्रैक्ट किया। देखो काफ़ी लोग क्या करते हैं, यहाँ से डायरेक्ट मॉडल को डाउनलोड करने के बाद पहुँच जाते हैं, बट एक्सट्रैक्ट करना भी जरूरी होता है। लाइक ये देखो डाउनलोड वाले ऑप्शन में गया, ये माउंटेन वाला फाइल है और ये फाइल है, इसे एक्सट्रैक्ट भी करना होता है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, अब एक्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा। देखो एक्सट्रैक्ट है, इसमें मैं क्लिक किया, एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर दिया, ये एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अब वैसे दूसरा वाला मॉडल है, इधर भी मैं एक्सट्रैक्ट वाले पे क्लिक करके इसके नेम को चेंज करता हूँ, H O U S E house. Okay extract कर देते हैं इसे भी। ओके हो चुका है डन, अपना काम खत्म। अपने को बस अब एक छोटा सा बैकग्राउंड डिजाइन करना है, लाइक कुछ भी डिजाइन कर देंगे। मैं फ्लोर को भाई सेम अपना जो वुड का टेक्सचर था ना उसी का यूज़ करने वाला हूँ। मैं इसके थोड़ा बड़ा कर देता हूँ साइज़। वापस से हम टेक्सचर पे जाते हैं, डाउनलोड वाले ऑप्शन पे अपने को टेक्सचर मिल जाने वाला है। आपको वापस बता देता हूँ, जहाँ पर आपने डाउनलोड किया होगा वहीं पर जाने वाला है आपका टेक्सचर, उसके अलावा कहीं पर भी नहीं जाएगा। वहीं से आप डायरेक्ट उठा के यहाँ पर अपना एक्सपोर्ट कर सकते हो, सॉरी <laughs> इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। अब ये आ चुका है, ये रहा अपना wood texture, so I will use it. And अपने को अब अपना कार मॉडल चाहिए, उससे पहले हमने हाउस का मॉडल लेते हैं, ठीक है। वापस देखो हाउस का मॉडल लेने के लिए हमें क्या करना है, इधर जो तीन लकीरें इस पे जाना है, फिर आपको ये जो 3D import वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इस पे जाना है, फिर आपका देखो ये डायरेक्ट भेज देने वाला है आपके फाइल में। देखो ये हाउस वाला लिखा है, हाउस पे मैंने क्लिक किया, अपना ये रहा मॉडल का फाइल, इसे मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद इसमें टेक्सचर दे देंगे और अपना काम कंप्लीट हो जाने वाला है। वेट, तुम मत छेड़ो भाई, तुम ऊपर आओ भाई, एक बार में हो जाना नहीं, एक बार में नहीं, इसके अलग अलग टेक्सचर है, सो अलग अलग हमें इसमें टेक्सचरिंग करना होगा। कोई बात नहीं, टेक्सचर कर देंगे, उसमें क्या है। इसके अंदर की ये हो गया कुछ, अंदर के हैं भाई, जीप से हो गया ये, इसका टेक्सचर नहीं अंदर वाला, ये मेरे ख्याल से बाहर का है, तो बाहर का अपना वुड ये रहेगा। ओके, इसका जो बाकी का पुर्जा है ये वाला, इसमें देखते हैं, ये या ये है, ठीक लग रहा है, नहीं ये नहीं हो सकता भाई। चलो कोई बात नहीं, हम वापस से देखते हैं कौन सा होगा, क्योंकि अपने पास चार टेक्सचर दिए हुए हैं, चारों टेक्सचर को एक एक करके इसमें सिलेक्ट करते हैं, जो होगा लग ही जाएगा। ये तो नीचे का हो गया, अपने को दिया हुआ है फिर भी मैपिंग में ये है, इसे मैं कर देता हूँ इस पर, ठीक है। देखो ये हो चुका है, मैं इसे अंदर का सिलेक्ट करता हूँ, भाई कहाँ सिलेक्ट हो गया, देख रहे हो, ये है पूरे ऊपर का टेक्सचर है। सो ये होने वाला है अपना। तो आपको पिक्चर देखने को मिलता है ना इस साइड में, इसी तरह आपको इसमें ऐड करना होगा। ठीक है भाई, हम मिस्टेक कर रहे थे, ये सबसे नीचे वाला है, ये ऊपर वाला है और ये उसके नीचे वाला, मतलब ये सारे में आने वाला है। तो बिल्कुल हम सही कर रहे थे। तो सबसे ऊपर वाला ये है, ठीक है, और ये जो है अपना बीच वाला जो फ्लोर था ना वो उसका है, जो हमने उस बार यूज़ ही नहीं किया था, लाइक ये वाला है, देखो हो चुका है। अब ये जो था जो सबसे नीचे वाला था, देखो इसका ये जो वुड वाला है, तो मैं इसे मैं वापस सेलेक्ट करता हूँ। अब ये फर्स्ट वाला था <laughs> भाई हो ही नहीं रहा था, पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गई थी। लाइक ये देखो हो गया, सिंपल सा था यार, हम फालतू इसे छेड़े थे। अब इससे मैं इधर स्क्रॉल करके देखो एक और चीज़ बताता हूँ, ये वाला जो आपको दिखता है ना, इसको आपने क्या करना है, इधर से स्क्रॉल करके इस बॉक्स में डाल दोगे ना तो इसमें जो मॉडल है सेव हो जाता है। लाइक मैंने इसमें इधर डाल दिया, तब देखो इधर मैंने कार का मॉडल भी सेव किया और हाउस का मॉडल भी सेव किया हुआ है। मैं वापस से बैक चलता हूँ और अपने उस मॉडल को लेते हैं, don't save. देखो इसके अंदर जाते हैं, देखो इसका एक फ़ायदा हो गया कि हमें एक न्यू चीज़ सीखने को मिल गई। अब जो बैक कर रहा है उसे तो नहीं पता चल रहा होगा, बट जो सीख रहा है ना कंसिस्टेंसी से, भाई वो बिल्कुल बनाने वाला बहुत खतरनाक animation बना लेगा, मुझे विश्वास है यार, क्योंकि जिस हिसाब से मैं सिखा रहा हूँ उस हिसाब से आपको कहीं पर भी सीखने को नहीं मिलने वाला है। यार ये खाली खाली लग रहा है, पेड़ वगैरह ले आ लेते तो और ज़्यादा बेटर लगता, पर हमें ज़्यादा भरना नहीं है, ठीक है, हम सिंपल सा रखने वाले हैं। ज़्यादा अगर इसको भर देंगे तो वैसे भी ख़राब हो जाने वाला है। इसकी साइज़ को मैं थोड़ी सी इंक्रीज़ कर देता हूँ स्केलिंग करके, तीन, भाई ऐसी कर सकता हूँ मैं इसे, तीन तीन और इसे भी मैं तीन, ओके ये हो चुका है। इसकी स्केलिंग कर दिया हमने, ओके हो चुका है। अब इसकी मैं थोड़ी सी साइज़ को और इंक्रीज़ कर देता हूँ, because यार देखो इस तरह हो चुका है तो <laughs> अपने को और भी चीज़ें, काफ़ी चीज़ें करनी होती है, क्योंकि अपना मॉडल जब इस तरह बना है। अब ये हो गया है, रोड लाना चाहते हैं रोड ले आ देते हैं, रोड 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 थोड़ा सा ऊपर हो जा, ठीक है ये हो चुका है। अब मैं इसकी साइज़ को भी हल्के से इंक्रीज़ करके इसमें रोड का ब्लैक ब्लैक रोड होती है ना, तो इसको मैं सिंपल सा ब्लैक सा कलर दे देने वाला हूँ और कुछ नहीं करूँगा। कलर में गए, अब इधर से मैं हल्का सा इसे ब्लैक सा टेक्सचर दे देने वाला हूँ, बस। ये देखो ये इसकी रोड हो गई, ये इसका ये घर हो गया। अब इधर से अपने को मोर पे काफ़ी सारे ऑप्शन जो आपको इस स्टोर में दिखाया था, अब इनका भी यूज़ करने वाले हैं हम। एक एक चीज़ पूरा हम बैकग्राउंड डिज़ाइन करने वाले हैं। मज़ा आ रहा है एक नहीं, कमेंट में बताना, क्योंकि अब हम बैकग्राउंड डिज़ाइन करने सीखने वाले हैं खुद से। हमने डाउनलोड करना तो सीख लिया, अब खुद से सीख रहे हैं। और यस ब्रो, आपके पास तो वो भी है ना, दिखाता हूँ किसकी बात कर रहा हूँ। आपने काफ़ी चीज़ें अभी डाउनलोड की थी बट आपको ध्यान नहीं होगा, बट मुझे अभी ध्यान है। इधर से मैं अभी देखना इस तरीके का सीन डिज़ाइन करूंगा, आप बोलोगे भाई इस तरीके का मैंने सोचा नहीं था कि इसमें बन सकता है। अब यहाँ पर मैंने इसे सिलेक्ट कर दिया, अब एक कॉपी कर लो इसे, कॉपी, अब इसे हल्का सा आगे कर दो, इतना थोड़ा सा छोड़ के कर दोगे कोई दिक्कत नहीं। अब इन दोनों को कॉपी करो, इसे और आगे कर दो, पीछे हो गया ना, हल्का सा ऐसे सेट कर दो, अपने हिसाब से सेट कर देना भाई। देखो मेरे हिसाब से करोगे तो ज़्यादा बेटर नहीं रहेगा, आप अपने हिसाब से animation बनाना, मेरे हिसाब से मत बनाना, पहले कह रहा हूँ मैं आप लोगों को। इधर मैं इसे ग्रुप कर देता हूँ, देखो ये ग्रुप वाला ऑप्शन होता है, वापस से मुझे सिलेक्ट करना होगा इसे। देखो ये चारों मैंने सिलेक्ट किया हुआ है ना, लॉन्ग प्रेस करके रखा हुआ है, चारों सिलेक्ट है। सो मैं इसे वापस एक बार प्रेस करता हूँ, उसके बाद ये देखो ग्रुप का ऑप्शन आ गया है। अब ग्रुप वाला जैसे ही बनाओगे तो ये एक में चल जाने वाला है, एक फोल्डर देखो अब एक साथ ये मूव कर रहा है। अब मैं इससे ये फायदा होता है ना कि हमारा कोई भी मॉडल वगैरह हम वापस से बनाने जाएं तो इधर उधर नहीं होता है, एक साथ हो जाएगा। अब ये मैंने इसे वापस से आगे कर दिया है, बट ये पीछे चला गया है, फिर से मैं इसे थोड़ा सा आगे करता हूँ। ओके, अब थोड़ा ठीक लग रहा है। अब अपनी कार को लेकर आते हैं हम। ये रहा अपना 3D car, ये देखो कितना ज़्यादा छोटा है यार, ऊपर आ जाओ, बहुत ज़्यादा छोटा है। इसकी साइज़ को इंक्रीज़ करते हैं हम, इसकी साइज़ दो, ठीक है, दो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, एक, डन, तुम भी एक ही हो गए, टेंशन ना लो, एक, डन, या एक से कम करना होगा, हो सकता है, कुछ पता नहीं अभी, एक, डन। नहीं, घर के हिसाब से वैसे काफ़ी बड़ी है, बट ठीक है। नहीं यार, अपने को उसी हिसाब से animation देनी हुई है जिस तरह घर है, तो क्यों ना घर की साइज़ बढ़ा दी जाए, हम क्यों फालतू इधर उधर छेड़ें। चलो घर की साइज़ को हम हल्की सी बड़ी कर देते हैं। ओके ठीक है, थोड़ी सी और लंबी कर दिए हैं, रोड पे नहीं, अब ठीक है ना। अब देखो अब कैसी लग रही है कार, ज़मीन पे टच हो जा। ओके हो चुका है, बाकी सब तो ज़मीन पे है, ये हाउस भी हवा में है, हाउस को भी ज़मीन पे करो। ओके ये भी हो चुका है। अब देखो किस तरह लग रही है, काफ़ी ज़्यादा औसम लग रही है। इसे मैं हल्का सा पीछे कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा आगे आ चुका है। हल्का सा और पीछे हो जा भाई, ठीक है, अब थोड़ा ठीक है। अब देखो बैकग्राउंड में हमने वो जो मॉडल नहीं डाउनलोड डाउनलोड किया था, कौन सा था वो, माउंटेन का, सो वापस से मैं उसे ले आता हूँ एक बार 3D import पर जाके। और हाँ, animation करते वक्त मैं सबको गैप कर देने वाला हूँ, क्योंकि देखो की फ्रेमिंग सेट करते वक्त फ़ोन जो है हल्का सा लैग होता है, तो लैग मुझे बिल्कुल भी नहीं चाहिए, वरना बाद में मुझे प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। अब ये रहा अपना माउंटेन का, इससे मैं क्लिक करता हूँ, माउंटेन का देखो ये आ चुका है। इस फोल्डर को भी मैं लेकर आ जाने वाला हूँ, पीछे हम माउंटेन से कर देने वाले हैं, इससे थोड़ा बेटर लगेगा यार देखने में। ये रहा अपना माउंटेन, इसकी साइज़ को मैं पहले इंक्रीज कर देता हूँ।
ओके ठीक है, मैं इसमें अब थोड़ी सी टेक्सचरिंग दे देता हूँ। टेक्सचरिंग के बिना एकदम बेकार सा लगेगा इसका लुक। टेक्सचर ये रहा अपना, वापस से चलते हैं। तो लाइटिंग मैं आपको दिखा दूंगा बट animation नहीं दिखाऊंगा। देखो animation रेंडर आप लोग खुद कर लेना, क्योंकि मैंने आप लोग को सिखा दिया आपका ये कैसे रेंडर वगैरह होगा। देखो किस तरह लग रहा है। एक बार मैं वैसी लाइटिंग देता हूँ, लाइटिंग देखते हैं। मेरे ख्याल से मैंने इसे लो में करके रखा है, सो नहीं होगा। मैं इसे सेव पहले कर देता हूँ। एक बार मैं अब सेव ही कर दिया हूँ तो अब इधर से मेरे ख्याल से लाइटिंग वर्क कर रही है। अब देखो इसकी हम थोड़ी सी ऐसे करते हैं, ये हो चुका है। अब मैं इधर थोड़ा शैडो को इंक्रीज करता हूँ, शैडो को बिना क्योंकि मज़ा नहीं आएगा, रियल वाली फीलिंग नहीं आती है, ठीक है। ये हो चुकी है, ये देखो हो गया है। कैसा लग रहा है? लग रहा है औसम। इधर से आप कैमरा ऐसे लेकर जाओगे। अब मैं इधर ना थोड़ा सा मॉडल इसकी कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी करते हैं, कॉपी कर लिया। अब इसको मैं हल्का छोटा कर देता हूँ, कुछ ऐसे कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो क्या हिल एरिया लग रहा है ना, देखो आप, बहुत ज़्यादा औसम लग रहा है, ठीक है। तो मैं अब आपको इतना पता ही चल गया, देखो लाइटिंग वगैरह मैंने बता ही दी अब कैसे होगी। मैं इसको पहले हाइड कर देता हूँ। ये देखो हाइड वाले ऑप्शन से ये होगा कि सॉफ्टवेयर पे ज़्यादा सपोर्ट नहीं पड़ता, इसे मैं हाइड कर देता हूँ, इसे भी हाइड कर देता हूँ। ओके, ये दोनों हाइड हो चुके हैं, अपने को दिख नहीं रहे हैं, बट इसका इधर देखो फोल्डर दिख रहा है ना, इस फोल्डर को आप वापस से अनहाइड कर दोगे तो अनहाइड हो जाएगा। क्या करना है, वापस से इस फोल्डर पर क्लिक करना है, वो अनहाइड वाले ऑप्शन क्लिक कर दोगे तो अनहाइड हो जाएगा, बट हमें हाइड करके रखना है because अब हम animation देने वाले हैं। अब वो जो आपने अभी डाउनलोड किया ना, आपने जो मैक्सिमो से लेकर आया, वापस से 3D import पे जाना है, अब उस फोल्डर को लेकर आना है। सो मैं वापस से डाउनलोड वाले ऑप्शन डॉक्यूमेंट पे आ चुका हूँ, डाउनलोड वाले पे चलते हैं। ये डॉक्यूमेंट है, मैं डाउनलोड वाले पे आ गया हूँ। अब देखो वापस से डाउनलोड वाले पे आने के बाद क्या करना है, देखो काफ़ी सारे मिल जाते हैं। अब ये जो हमने डाउनलोड किया है ना, ये सब, ये सब, ये अपनी वॉकिंग वगैरह, वॉकिंग वगैरह, ड्राइविंग वाला ये है। तो मैं इधर वॉकिंग वगैरह वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैंने वॉकिंग वाला सिलेक्ट किया है, अब इसकी साइज़ भी काफ़ी ज़्यादा छोटे होगी। सो दो ऑप्शन है, हमें यस कर देना है because हमें animation चाहिए। मैं इसे वापस से क्लिक करता हूँ और इसकी साइज़ देखो काफ़ी ज़्यादा छोटी है। सो मैं इसकी साइज़ को पहले इंक्रीज़ करता हूँ। इसकी साइज़ दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः सात, ओके, नहीं ज़्यादा करनी पड़ेगी। मैं इधर मैं सिंपल से इधर क्लिक करके ही कर देता हूँ, ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ, डन। अब इधर भी मैं ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ, अब इसको भी मैं ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ।
ये रहा अपना मॉडल आ चुका है। सो इसकी साइज़ के हिसाब से इसको तीस तो होना चाहिए था यार, देखो काफ़ी ज़्यादा छोटा है ना। सो इसे मैं पैंतीस, डन। अब इसे भी मैं पैंतीस कर देता हूँ, डन। तुम भी पैंतीस हो जाओ। साइज़ मेंटेन करनी पड़ेगी बिड़ू, तभी काम होने वाला है। छियालीस, फोर्टी सिक्स। अब इसे मैं फोर्टी सिक्स करता हूँ एक बार, ओके डन। अब नेक्स्ट वाले को एक बार फोर्टी सिक्स कर लेता हूँ, ओके डन। अभी थोड़ी इसकी साइज़ लग रही है, हाँ बराबर आ चुका है। अब इसमें टेक्सचर दे दो आप, फिर आपको मूवमेंट देना सिखाऊंगा, मूवमेंट कैसे देनी है। मूवमेंट वैसे उसमें सिखाया ना, इसमें ऑटोमेटिक मूवमेंट होगी भाई, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, सिंपल सा आपको प्ले करना है, रिकॉर्ड करना है। और हाँ, उससे पहले आप लोग एक सीन क्रिएट कर लेना, मैं आपको एक एक करके सीन भी क्रिएट करना सिखाने वाला हूँ। सो स्पाइडरमैन का कहाँ है, इसलिए मैंने बोला था सबके नाम लिख लेना, तभी आपका काम आने वाला है, वरना बाद में प्रॉब्लम हो जाएगी। देखो ये रहा स्पाइडरमैन, इसका ये रहा कॉस्ट्यूम, मैंने इसे सिलेक्ट कर दिया है। देखो अब स्पाइडरमैन आ चुका है, ये ज़मीन पे ही है ना, हवा में तो नहीं है। एक बार प्ले करता हूँ मैं, काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा रहा है भाई। वॉकिंग, तुम नीचे आओ, नीचे आओ, पीछे से आओ, ठीक है। देख रहे हो ये वॉल करते आ रहा है, कितनी ज़्यादा औसम वॉकिंग चढ़ी है इसकी। ये देखो अब इधर से अपनी कार में जाएगा, बैठेगा, सब कुछ करेगा, खोलेगा वगैरह जो भी करेगा, बट इसकी कार जो है दूसरी तरफ होनी चाहिए। सो इसलिए हम इसके जो मॉडल को है इधर से रोटेट करते हैं और इसको हम गेट के पास लेकर चलते हैं अपने, क्योंकि ये इधर से आएगा ना अपनी गाड़ी के पास। इसमें हल्का सा नीचे करता हूँ, ओके ये हो चुका है, ठीक है। एक बार प्ले करता हूँ मैं इसे वापस से। देखो आप लोग थोड़ा सा आगे हो जाओ भाई, थोड़ा सा और आगे हो जा, और हो जा, थोड़ा सा और। यहीं तक इसकी animation होगी, उससे ज़्यादा नहीं होगी। मैं हल्का से इसे ऊपर उठाना चाहूँगा because ये पूरा ज़मीन में है, ठीक है। ये हो चुका है। अब देखो, अब प्ले करो, देखो अब हमने करना है कैमरा एंगल को सेट। उससे पहले हमें एक एक चीज़ सेट करनी होगी। देखो पूरा बैकग्राउंड वगैरह आप ये जो इसका सीन है अलग से आप कर लेना सूट। मैं इधर एक छोटा सा कैमरा एंगल लेता हूँ, Starting में चलता हूँ। अब यहाँ पर देखो ये है, इसके दो तरीके से मैं कैमरे के एंगल को शूट करने वाला हूँ। एक ऐसे में इसके बैकग्राउंड को मैं बैकग्राउंड करने से पहले हम बैकग्राउंड कर लो यार, हल्का सा इसे आप नीचे ही रखो because ये थोड़ा लगना चाहिए कि हाँ ठीक है।
देखो हो रहा है ना। अब मैं इधर एक की फ्रेमिंग देता हूँ, एक पे जीरो पे देखो ग्लिच सा होगा क्योंकि यार हम उधर से डाउनलोड किए ना। अब ये करने के बाद ये हो गया। अब आप अपने हिसाब से animation देना। इसके बाद मैं बताता हूँ कैसे देना है। देखो ये हो चुका है। अब ये होने के बाद इसके जो स्पाइडरमैन है ना, इसको साइड में दिखाना है, इसको बॉडी को पूरा मूव करना है। यहाँ तक आपका देखो ये आ चुका है। अब इसके पूरी हम रोटेशन देते हैं। रोटेशन कैसे देनी है, सिंपल से आपको अपने वॉल्किंग वगैरह पे जानी है। जो वॉल्किंग वगैरह दिख रहा है ना स्पाइडरमैन का, जस्ट आपको स्पाइडरमैन पे क्लिक करना है। कैमरे से आप बाहर आ जाओ क्योंकि कैमरे का काम खत्म हो चुका है। चलो कैमरे से बाहर आ चुके हैं। अब अब देखो कैमरे का काम खत्म हो गया है। अब देखो इसकी एक एक मूवमेंट पे कितनी ज़्यादा एक्यूरेट की फ्रेमिंग की होती है, आप खुद नोटिस करो। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखो भाई हर एक जगह वॉल्किंग की animation दी हुई है, हर एक जगह। हमने इतनी नहीं देनी, हमने सिंपल सा देना है। इसकी नेक पे मैं क्लिक किया हूँ। अब देखो नेक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर होने के बाद अब इसको आपको इसकी दूसरी तरफ दिखाना है, हल्की सी ये ऐसे हल्का सा घुमाना है। फिर आपको इधर से साठ पे करना है। हम इतनी नहीं देने वाले, हम सिंपल से ये दे दिए। अब क्या करना है, अब इसको इधर से घुमा के लेकर जाना है पूरी तरीके से। अब हल्का सा हल्का सा रोटेशन दो। इसलिए बोला था आपको एक एक चीज़ मैं उसमें बताऊंगा कि कैसे होगा। हल्का सा फिर रोटेशन दो, इसकी पैर की मूवमेंट देनी पड़ेगी आपको, आप लोगों को पता है। हल्का सा और रोटेशन दो, फिर हल्का सा रोटेशन दो, फिर हल्का सा और रोटेशन दो। अब देखो एक बार हल्का सा फिर रोटेशन दो। इसके अभी पैर पे मूवमेंट देनी है आप लोगों को, हल्का सा और रोटेशन दो। देखो जो यहाँ तक आ गया पूरी animation सीख के जाने वाला है। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ आपको आज एक एनिमेटर बना के छोड़ूंगा। आपको एंड्रॉइड में पूरा animation सिखाऊंगा कैसे बना सकते हो। आपको मैं ये तो नहीं बोलूंगा कि भाई दो घंटे के बना लोगे, बनाने वाले वैसे बना लेंगे, इतना विश्वास है मुझे, हंड्रेड परसेंट बना लेंगे। बट आपको मेरे को इतना पूरा मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि आप एक शॉर्ट मूवी तो आराम से पाँच मिनट की क्रिएट कर लोगे। शॉर्ट मूवी क्रिएट कर लेते हो तो काफ़ी ज़्यादा बेटर बात है यार, और क्या चाहिए एक बंदे को। एंड्रॉइड में अगर इस तरीके की मूवी बन जाए तो और कुछ चाहिए आप लोगों को? नहीं, कुछ भी नहीं चाहिए। अब यहाँ तक होने के बाद देखो आपको क्या करना है, इसके पैर वगैरह को मूव करना होगा। मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से। देखो ये हो चुका है। यहाँ पर आने के बाद आपको इसे कहाँ तक मूवमेंट है इसकी, यहाँ मूवमेंट है, ठीक है। ये हल्की से मूव किया था। अब इधर से ना इसके पैर को भी आपको हल्का सा रोटेट देना होगा, रोटेशन देना होगा। यहाँ से ये दिया, अब हल्का सा इसका पैर भी थोड़ा से ऐसे होगा, फिर थोड़ा सा और ऐसे होगा। जैसे जैसे मूवमेंट होती जाएगी ये बॉडी इसकी घूमेगी, वैसे वैसे इसके पैर को भी आपको घुमाना होगा। ये हो गया।
पर ये पूरा लड़की सा हो जाएगा यार। वेट, हमने शायद गलत रोटेशन दे दी है, बट ओके ये हो चुका है। अब इसके पैर को आप दूसरी तरफ करो, सिलेक्ट करा, सीधा किया। अब इसके पैर पे हल्का सा रोटेशन और थोड़ा सा अंदर के साइड। अब ये देखो ये है। अब इसके पैर को हल्का सा आगे करो, उससे पहले आप एक की फ्रेमिंग लगाओ। जैसे मैंने बताया जब भी कोई काम करने जाओ, जैसे की फ्रेम डालने जाओ, उसके बाद एक की फ्रेम लगाना है, उसके बाद थोड़ा सा आगे करो। अब अब इसके पैर को पीछे करो, ठीक है, क्योंकि देखो एक एक चीज़ हम कर रहे हैं ना। अब इसके पैर को यहाँ से होगा पीछे, इसका पैर, इसे आप हटाओ यहाँ से, ये ठीक है, पीछे। अब यहाँ पर एक की फ्रेम लगेगा, इसके दूसरे पैर पे जाना है हमें, यहाँ पर करना है। अब यहाँ पर इसका पैर आगे आएगा, हल्का सा सीधा होगा। ये जो घुमा पड़ा है इसे भी हमें सीधा करना पड़ेगा। देख लो हमने किस तरह घुमा दिया है, ये किया, इसे हमें अब आगे करना है। ये हो गया। इसके जो मुंह है इसको भी अब घुमाओ अब एक एक करके, क्योंकि यहाँ पर तो इसका घूम गया था, ठीक है, यहाँ तक तो हो गया था, यही घुमा। अब एक एक करके इसके फेस को भी अब धीरे से आपको देखो ये बोन सेट है ना, इसको भी आपको सेट करना होगा। अब हल्का सा ऐसे करो, फिर पूरा इस तरह करो, सेट कर दो। अब अब एक बार मैं प्ले करके दिखाता हूँ आप लोगों को किस तरह लग रहा है। देखो अब यहाँ से वापस आप इसे animation दे सकते हो, पैर को आप वापस से इसे मूवमेंट दे दो एक एक करके। मैं करके दिखाता हूँ, पूरी एक स्टोरी क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ से हम कर सकते हैं। देखो एक बार देखो आप, ये हुआ। देखो अब मैं कैमरे के अंदर जाके दिखाता हूँ आप लोग को, जंप इन, ओके, अब प्ले करो। देखो अब यहाँ से हम वापस इसे आगे लेकर जाने वाले हैं, ठीक है। मैं दिखाता हूँ क्या होगा। वापस मैं इसे जंप आउट करता हूँ, वॉकिंग पे गए, देखो वॉकिंग पे आने के बाद अब इसकी animation हमें करनी होगी पैर की। पैर की animation आप टूटी फूटी भी कर दोगे ना चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। हल्का सा मैं इसे पहले हल्का सा इसे आगे करता हूँ, ठीक है, ये आगे किया। यहाँ पर इसके हमें ये जो है पैर को पीछे करना होगा ऐसे। पहले की फ्रेमिंग दो, पैर को पीछे करो, ये इसको भी अब पीछे करो आप, ये हो चुका है। अब देखो ये आया। अब ये होने के बाद अब एक एक पैर को आपको अपने हिसाब से सेट करना होगा। मैं इधर की फ्रेमिंग एक बार दे देता हूँ, लाइक ये दिया। अब इधर से मैं इसके पैर को सीधा कर चुका हूँ, हल्का सा हल्का सा रोटेट करूँगा, ये हो गया। अब इसके इस वाले पोर्शन को मैं आगे करूँगा ऐसे, ठीक है। ये होने के बाद अब मुझे एक पैर को आगे करना है, एक पैर को पीछे करना है। देखो यहाँ पर मैं दबाता हूँ 180 पे, इस पैर को आगे करता हूँ पहले, रेड वाले से मैंने एक पैर आगे किया 180, ठीक है। फिर 200 पे पीछे किया, फिर मैं इधर 220 आगे पीछे, ठीक है। ऐसे ही करना है आपको और कुछ नहीं करना है। मैं सिंपल से आपको बना के दिखा रहा हूँ, जब आप करने लग जाओगे तो आपको पता चल जाएगा आपको क्या चीज़ करना है। ये हो गया है। अब मैं 190 पे ये कहाँ है, पीछे है, 190 पे आ गया है, तो मेरे को इसे पीछे करना होगा। लाइक यहाँ पर है क्लिक, मैं इसे पीछे करता हूँ 190, हल्का सा आगे करता हूँ इसे मैं। अब मैं आगे करता हूँ अपना पैर, ठीक है। एक बार प्ले करते हैं। देखो देखो मैंने ढंग से नहीं सेट किया है, बस आपको बता दें कैसे सेट होता है। बाकी ये मूव किया ना हल्का सा। अब इसकी पूरी बॉडी को हम आगे करने वाले हैं, जैसे कि इसकी बॉडी यहाँ पर सेट है, पूरी बॉडी यहाँ पर सेट होती है। सो यहाँ पर मैं करने वाला हूँ एक की फ्रेमिंग जहाँ से घूमता है, ये हो गया है। एक इधर करते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ से हटाते हैं इसे। अब हमने इसे आगे करना है, ये हो गया। अब इसे मैं आगे करने वाला हूँ, जैसे कि ये मैं आगे ले आया हूँ इसे, ठीक है, मैं इसे आगे करता हूँ, ये ये कर चुका हूँ। अब देखो कैमरे में दिखाता हूँ आपको, ऐसे नहीं दिखाऊंगा मैं। जंप इन किए, वापस से स्टार्ट, देखो ये आगे पीछे देखा, ये घूमा, अब इधर खड़ा हुआ, ये आगे निकल गया, ठीक है। इसी तरीके से करना है यार, कुछ नहीं करना है। देखो आप, ये इधर खड़ा हुआ, ये घूमा, इसके साथ ही साथ हम निकालेंगे। अभी मैं आपको पूरा कैमरा एंगल एक सेट करके दिखाऊंगा, तब समझ आएगा, ऐसे नहीं समझ आने वाला है। ये घूमा, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसके कैमरे को ना इधर करने वाला हूँ, इसके फेस पे, अभी हल्का सा घूमता है तो मैं भी इसको कैमरे को जो है ऐसे करके हल्का सा घुमाने वाला हूँ, कुछ इस तरीके से। देखो अब ये आया, इसने ये किया, ये रोटेशन लिया, अब मैं भी थोड़ा घूम गया। अब क्या करना है, मैंने हल्का सा और घुमाना है लैम्बोर्गिनी की तरफ। अब फिर ऐसे करना है, फिर हल्का सा घुमाना है, फिर ऐसे करना है, फिर देखो ये आगे जाता है ना, कैमरे को भी साथ लेकर जाऊंगा मैं। वेट, कहीं और टच हो चुका है बैकग्राउंड में, वापस से कैमरे को टच करते हैं। अब मैं इधर कर चुका हूँ, देखो ये आगे गया, मैं हल्का, अब मैं क्या करूँगा, जैसे कि इधर आया तो मैं कैमरे को अब इसके फ्रंट में लेकर जाऊँगा, इधर से पूरा ही घुमा दूंगा। ये आ चुका है, अब मैं इसके फ्रंट में आ गया, ठीक है। एक की फ्रेमिंग मैंने देखो घड़ी को बार बार प्रेस कर रहा हूँ मैं, अभी आगे आ रहा है, हल्का सा मैं फिर से पीछे आऊँगा। ये मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब देखो मैं ये और आगे आया, मैं हल्का सा और पीछे किया, ये हो चुका है। अब मैं इसे हल्का सा ऐसे रोटेशन दे दूंगा यहाँ पर, मैं फिर से इधर जाऊंगा, अब ये हल्का सा और रोटेशन दे दूंगा बस। अब मैं एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ किस तरीके का लग रहा है। देखो ये आ रहा है, इसने इधर देखा, रोटेशन लिया, कैमरा अपना घूमा, ये आगे की ओर चल रहा है, इसके बाद ये सामने वाला आया, फिर ये देखो ये इधर का आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, इतना होने के बाद बस आपको रेंडर कर लेना और कुछ भी नहीं करना है। देखो ये अपने एक सीन शूट हो चुकी है और कुछ नहीं है। देखो सिंपल सा शूट हुई है। मैं इससे पहले डिलीट करता हूँ क्योंकि ये थोड़ा घटिया लग रहा है मेरे को, कैमरा एंगल हमने सही से सेट नहीं किया है। बस यहीं तक अपना जो है बेटर सेट हुआ है। देखो ये हो चुका है, इसके आगे गया, ये फ्रंट में आया, बाकी फिर नेक्स्ट की फ्रेम यहाँ से आ गया। बट ये भी जो है ना अजीब सा लग रहा है मुझे, इसे भी हटाओ, ये बेटर है। देखो ये हुआ, ये घुमा, ये इसके फ्रंट में घुमा, फिर इसके फ्रंट में आ गया। देखो ये हो चुका है, अरे चला गया। अब क्या करना है, हमें दूसरा वाला इसका दूसरी तरफ की वॉकिंग करनी है। इतनी क्यों आपको रेंडर कर लेनी है, कहाँ करनी है, इधर जो आपको ऑप्शन देखने को मिलता है इधर जाना है, फिर रेंडर वाले पे क्लिक करना है आपको। सिंपल से रेंडर वाले पे आप क्लिक करोगे तब के वाला ऑप्शन आ जाएगा, रिमूव वाटर मार्क कर देना, इन सबको मत छेड़ना, जो है जितना है रहने देना, एक हज़ार अस्सी पी कर लेना। फिर रेंडर वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो आपका ये रेंडर स्टार्ट हो जाने वाला है। तो फिर ये आपकी वीडियो बन जाएगी। फिर क्या करना है, देखो ये फर्स्ट सीन तो अपनी ये क्रिएट हो चुकी है, मैं इसे कैमरे को ऐसी रहने देता हूँ, इस कैरेक्टर को गैप करूंगा तो अपना खत्म हो जाएगा। मैं आपको रेंडर करके दिखाता हूँ। अब हम क्रिएट करने वाले इसकी सेकंड सीन जो है गाड़ी पे कैसे बैठेगा, तो वो वाली सीन अब क्रिएट करता हूँ, आपको बताता हूँ वो कैसे क्रिएट होगी।
सो, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ये जरूर बताना। पहले देखो अब हम क्या करने वाले हैं, वापस इसकी सेटिंग को हम लो कर देते हैं, क्योंकि देखो रेंडर के वक्त हमने हाई करना होता है because lighting वगैरह करनी होती है। सो मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है। इसे मैं लो कर देता हूँ। क्यों किया है? क्योंकि अब हम दोबारा से मॉडलिंग करने वाले हैं। देखो बैकग्राउंड में जो हमने दिया नहीं था माउंटेन वगैरह, तो माउंटेन वगैरह जो हमने हाइड किया था बाद में रेंडरिंग के वक्त हमने उसे वापस ले आ दिया था, जिसके वजह से वो आ गया था। देखो ये अपना आ चुका है, ठीक है। तो मैं इसे वापस से हाइड कर देता हूँ। क्यों हाइड करता हूँ? Because यार अब मैं वापस से क्या करने वाला हूँ, इसमें हम वापस से मॉडलिंग करने वाले हैं। बोले तो animation के लिए हम कुछ की फ्रेमिंग वगैरह सेट करेंगे, और हमारा फ़ोन जो है इतना कंफर्टेबल नहीं है कि भैया वो इतना जो प्रोसेस है संभाल ले, ठीक है। तो अब पहले देखो इसका आप साइज़ देख लो, साइज़ वगैरह कितना है। मैं एक बार इस पूरे वॉकिंग वगैरह का चेक करता हूँ कितनी साइज़ है, क्योंकि जो हम दूसरा स्पाइडरमैन लाएंगे ना उसको भी इसी साइज़ पे रखने वाले हैं। तो इसका साइज़ है 46, 46, 46, ठीक है। तो मैंने क्या करना है, इसे वापस से डिलीट कर देता हूँ एक बार। ये वॉकिंग वगैरह है, इसे मैं कर देता हूँ डिलीट। पहला कैमरा एंगल जो था अपना हो चुका है कंप्लीट, सो उसे मुझे छेड़ने की जरूरत नहीं है। वो अपना सेकंड जो हमने लेकर आया था ना वॉकिंग वाला, तो हमने वही चीज़ वापस लेकर आना है। तो रेंडर वाला मेरे से क्लिक हो गया गलती से, कोई बात नहीं। इधर मैं चलता हूँ 3D import पे। इधर जाने के बाद हमने क्या करना है, अपना जो हमने मैक्सिमम में सेकंड वाला animation लेकर आया था तो उसे मैं इधर वापस लेकर आने वाला हूँ। काफ़ी सारे वीडियोस हैं, कहाँ की अपनी, ये देखो आ चुका है ना, वॉकिंग वाला था, स्टार्ट वॉकिंग, ये रहा वॉकिंग। फिर नीचे स्क्रॉल करोगे तो देखो ड्राइविंग वाला है, एक्सिट है, एंटरिंग है, तो ये वाला, ठीक है। तो हमें चाहिए था वॉकिंग वाला, तो स्टार्ट वॉकिंग, तो ये रहा अपना। इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, अपना मॉडल आ जाएगा। मॉडल की साइज़ को हमने कितना रखना है, जो हमने पिछली बार रखा था वही वाली साइज़ रखना है। अगर आप कोई और साइज़ रखोगे तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, सो हमने वो चीज़ नहीं करना। ये रहा अपना, देखो ये रहा फाइल, तो हमने फाइल पे क्लिक किया है। उसके बाद इधर ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक किया है। फिर नीचे स्केल का ऑप्शन देखने को मिलता है ना, ये देखो स्केल जो है इसकी जो एक्स वाई जेड है तीनों हमने सेम साइज रखनी है। सो इस पर रख देता हूँ मैं 46, नाउ सेकंड वाले पे भी कर देता हूँ मैं 46 एंड थर्ड वाले पे भी सेम करने वाला हूँ। बाकी वीडियो कैसी लग रही है यार कमेंट में तो ये तो बता दो भाई कि मजा आ रहा है कि नहीं। तो देखो ये स्केलिंग मैंने कर दी है, तीनों की सेट कर दी है। अब क्या करना है, देखो वॉकिंग वाला अपना हो चुका है ना, अब मैंने ओके वगैरह कर दिया है, बट इसका करेक्टर की तरह भाई करेक्टर तो दिख ही नहीं रहा है। करेक्टर देखो ये नीचे की साइड है, नीचे की ओर घुसा हुआ है। इसको मैं क्या करता हूँ वापस से आगे ले आ देता हूँ इस तरफ। बट ये कहाँ देख रहा है भाई, उधर क्यों देख रहा है, तेरा काम उधर नहीं है, इधर देख, ठीक है। हाँ ओके, अब इसमें टेक्सचर भी देना पड़ेगा अपने को। ओके कोई बात नहीं यार, टेक्सचर वगैरह दे देते हैं। एक बार प्ले करता हूँ, देखता हूँ वॉल कर रहा है कि नहीं। कहाँ पर जमीन पर वॉल करना है तूने, ये है इसका वॉकिंग वाला पोजीशन, ठीक है डन। कहाँ तक आएगा? वाह भाई क्या चल रहा है, ऐसे चलेगा फिर तो मज़ा आ जाएगा। चलो ये हो चुका है। अब इसमें हम टेक्सचर दे देते हैं क्योंकि वापस हमने कैमरा एंगल को सेट करना है, सेकंड क्लिप को भी हमने रेडी करनी है। सो आप लास्ट तक बने रहो क्योंकि अब एक और एडवांस ट्यूटोरियल आपको सिखाऊंगा इसके बाद। जी हाँ, एक ऐसा ट्यूटोरियल जो आपको पूरे यूट्यूब पे देखने को तो मिला होगा बट आपने कभी सोचा नहीं होगा कि ये एंड्रॉइड में बन सकता है। बिल्कुल कुछ ऐसा सिखाने वाला हूँ मैं। देखो ये हो चुका है बट इसका हैंड थोड़ा इधर है ना, तो मैं काम करता हूँ इसकी वॉकिंग वाली जो है इसको सिलेक्ट करता हूँ, थोड़ा सा इधर कर देते हैं, डन। अब वापस हमने कैमरा एंगल को लेना है। देखो कैमरा एंगल मैं इधर से ले रहा हूँ, इसलिए मैं बार बार शो कर रहा हूँ ताकि काफ़ी लोग होता है ना कि काफ़ी बार नहीं पता चलता है क्या सिस्टम है कैसे है। सो ये देखो मैं इसे करता हूँ, देखो ये आ चुका है अपना सामने की ओर। अब मैं क्या करता हूँ, पहला मैं जीरो पे की फ्रेमिंग दूंगा, इधर क्लिक करता हूँ। देखो ये अपना सबसे पहले मैं इधर क्लिक करूँगा, ये मैंने किया वन पे, पहले की फ्रेमिंग यहाँ पर दी। अब थोड़ा सा मैं इसे आगे लेकर जाता हूँ, देखो यहाँ तक आने के बाद सेकंड लास्ट की फ्रेमिंग यहाँ पर है, कोई बात नहीं, अपने को इसे हटाते हैं, एक इसे दे देते हैं। अब इसे मैं वापस से रेंडर वाले पे क्लिक करके रेंडर कर लेने वाला हूँ, because देखो रेंडर करने से क्या होगा कि अपनी एक क्लिप जो है रेडी हो जाएगी। रेंडर करने से पहले आपको इसमें लाइटिंग वगैरह चेक करनी होगी, हाई वगैरह कर लेना जो भी हाई करना है। सो इसे मैं सेव करके पहले हाई करता हूँ। उससे पहले सेव करने से पहले जो आप इसे हाइड करते हो ना, जितने भी ऑब्जेक्ट, ये देखो ये रहा हाइड वाला, सो इसे मैं अनहाइड कर देता हूँ, because जब हम इसे वापस से सेव करेंगे ना तो यही फोल्डर अपना सेव हो जाएगा। काफ़ी बार ग्लिच करके कट जाता है, सो मैंने इसे अनहाइड कर दिया है। अब कैमरा एंगल जो है अपना सेट हो चुका है। सो एक और कैमरा एंगल सेट कर लेते हैं। कुछ भी करने से पहले मैं वापस इसे हाइड कर देता हूँ। भाई तुम हाइड हो जाओ। ओके देखो अपना कैमरा एंगल पहला ये रहा, ये हो चुका है, ठीक है। कैमरा एंगल सेट होने के बाद आपको सिंपल सा रेंडर कर देना है। रेंडर कैसे करना है मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। देखो मैंने क्या करना है, सबसे पहले होम पे जाना है, इसे सेव करके। क्यों होम पे क्यों जाना है? देखो यार, क्योंकि हम अभी लाइटिंग नहीं किए हैं, इसको हम लो लो animation मतलब लो क्वालिटी में करके ये सब किए हैं ना, तो उससे पहले हमें क्या करना होगा, इसे हाई क्वालिटी में ऐसा कुछ करना होगा। देखो जब ऐसा कर दोगे तो इसकी लाइटिंग शैडो वगैरह सब आ जाएगी, तब देखने में थोड़ा बढ़िया लगेगा, तब रेंडरिंग भी अच्छी लगेगी। डायरेक्ट कर दोगे तो बिल्कुल बकवास सा लगने वाला है। मैं होम पे चलता हूँ, देखो होम पे आ गया हूँ, इधर सेटिंग पे गया, मैं इसकी जो क्वालिटी इसे हाई कर देता हूँ। हाई पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो इसकी जो शैडो वगैरह एकदम एक्यूरेट और बढ़िया हो जाने वाली है। फिर हम रेंडर कर लेंगे, और रेंडर करने के बाद भाई ये देखो अभी बिल्कुल भी एडवांस नहीं है ना, बिल्कुल भी एडवांस नहीं है। एडवांस तो अब जब मैं आपको बताने वाला हूँ ना सीजीआई वगैरह, उसके साथ जब हम करेंगे तब एडवांस जाने वाला है। अभी ये मत सोचो कि भैया एडवांस चल रहा है, बिल्कुल भी एडवांस नहीं है, एकदम ये समझ लो हल्का सा animation आप लोगों को बता दिया हूँ कि ऐसे होता है, बाकी एडवांस अभी नहीं है। आप लोग एक बार दिमाग में बैठा लो कि भैया एडवांस अभी नहीं किए हम लोग। अब इधर से मैं इसकी थोड़ी इस हेडो को थोड़ा कम कर देता हूँ, ओके, अब देखो मैंने क्या करना है, ये होने के बाद सिंपल सा इधर जो तीन लकीरें दिख रही हैं इस पर क्लिक करने के बाद रेंडर पे जाने के बाद अब वापस से मैं रिमूव वाटरमार्क सब कुछ सेट है, रेंडर वाले पे जैसे क्लिक कर देता हूँ रेंडर प्रोसेस स्टार्ट हो जाने वाला है। ये जैसी रेंडर कंप्लीट हो जाती है तो वापस से मैं आपको एक और न्यू प्रोसेस समझाने वाला हूँ। अब क्या करना है, हमने गाड़ी के अंदर बैठना है, ठीक है, गाड़ी के अंदर बैठ के अपनी मूवमेंट वगैरह देनी है, फिर गाड़ी को चलाएंगे। उसके बाद मैं आपको एक पूरी सी मतलब एडिटिंग करके दिखाने वाला हूँ। और हाँ, सीजीआई वगैरह कैसे क्रिएट करते हैं इसी वीडियो में बताऊंगा, तो लास्ट तक देखना। उससे पहले सीजीआई से पहले मैं आप लोगों को फाउंटेन animation कुछ नाम सुना है कि नहीं? I think कई लोगों ने यार cartoon देखा होगा, इतना तो मुझे विश्वास है आपने कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो देखा होगा। अच्छा, आपने वो वाली मूवी देखी है मोटू पतलू की जो है नहीं, lion of king, lion of king पता नहीं, I don't know, but king king kung fu king यार, किंग कुछ ऐसे रहता है उसमें, सिंगा नाम रहता है उसका, ठीक है। तो उसी की तरह मैं आपको कुछ एक छोटी सी शॉर्ट मूवी भी दिखाऊंगा इसमें बना के, बिल्कुल वो भी अपन बनाएंगे, इसी में बनाएंगे, कैसे बनाएंगे सब कुछ बताऊंगा, डिटेल से बताने वाला हूँ। सो इसलिए बोल रहा हूँ लास्ट तक देखना, क्योंकि देखो ये जो कोर्स है ना आप लोगों को ए टू जेड समझाने वाला हूँ इसके अंदर कैसे 3D animation करते हैं, कैसे वीडियो अपनी बनती है, कैसे रेंडर होती है, तो आप लोग देख ही रही हो, ठीक है। तो ये सब आप समझ जाओगे तो आप आसानी से एक शॉर्ट मूवी तो आराम से बना लोगे और किसी भी प्लेटफॉर्म पे अपलोड करके काफी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। देखो ये आ रहा है अपना चलता हुआ, बस इसको क्या करना है, यहाँ तक पहुंचने के बाद सेव टू गैलरी कर देना, आपका गैलरी में सेव हो जाने वाला है। कुछ नहीं करना है, फिर सिंपल सा आपको वापस अपना नेक्स्ट कैमरा एंगल की ओर चलना है। याद रखना है छियालीस छियालीस पे था ना, तो वापस हम अब सेकंड कैरेक्टर को लाने वाले हैं। इस कैरेक्टर का काम हो चुका है कंप्लीट, मैं वापस से इसे कर देता हूँ, हटा देता हूँ, एक बार इसे हटा चुके हैं। आप देखो हम नेक्स्ट कैरेक्टर वापस लेकर आने वाले हैं, पर इधर जो अपना वो था मॉडल पीछे था ना ये देखो अब ये नहीं आने वाला है। क्यों नहीं आने वाला है? क्योंकि देखो हमने उसे हाइड कर दिया था, अब हाइड के कारण ये अनहाइड हो चुका है। सो ये तो भैया आने से रहा। अब क्या करते हैं, इसे हम वापस एक बार सेव करते हैं। सेव करने के बाद होम पे चलते हैं। होम पे जाने के बाद मैं इधर आता हूँ, फिर इसकी क्वालिटी को वापस से लो कर देता हूँ, because क्योंकि हम वापस से क्या करने वाले हैं, हम एक वापस से सीन क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। तो सीन क्रिएट करने से पहले हमें सब कुछ लो कर देना होगा, ताकि हमारे जो ये सॉफ्टवेयर है ना, जो फ़ोन है, उस पर ज़्यादा लोड ना पड़े, क्रैश क्रैश ना हो यार, क्रैश हो जाता है काफ़ी बार तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। मैं वापस चलता हूँ थ्री डी इम्पोर्ट वाले पे, इधर से अपना एक मॉडल को ले आता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस हम वापस समझाते हैं कि क्या होने वाला है। सो, नीचे स्क्रॉल करते हैं, अपना एंटरिंग वाला था ना, तो एंटरिंग वाला देखो कौन सा है, ये ड्राइविंग वाला है, ये रहा एंटरिंग वाला, तो हम इसे क्लिक करने वाले हैं। नहीं, ये भी एंटरिंग है, ये भी एंटर है, कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो मैं एक बार क्लिक करके देख लेता हूँ, जो होगा उसको हम डायरेक्ट ले आ देने वाले हैं। चलो वापस से चलो, माउंटेन एंटरिंग ओक्योर वॉकिंग, ये रहा एंटर कॉल, इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। अब छियालीस छियालीस का अपना पूरा साइज था, साइज आपको सेम रखना है। देखो साइज का बहुत ज़्यादा यार मैटर करता है जब आप ये बनाते हो। देखो ग्लिच करके कट गया ना, तो इस तरह आपके साथ भी हो सकता है। सिंपल से हम वापस अपने इसीलिए बोला था, देखो भाई लो क्वालिटी कर लोगे तो आपका प्रॉफिट होगा, कई बार कट जाता है बट कई बार नहीं करता है, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो वापस से अपना मॉडल ले आ लियो, मेरे को तो कोई दिक्कत नहीं क्योंकि हमने सेव किया था, इसलिए टाइम टू टाइम इसे सेव भी करते रहना। देखो जिसका एट जी बी रैम का फ़ोन है ना, सो उसको ये वाली प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है, बट जिसका तीन जी बी या चार जी बी है, हो सकता है इसमें प्रॉब्लम देखने को मिल जाए। मैं खुद तीन जी बी रैम में इस समय कर रहा हूँ तो मुझे ये वाली प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, बट अगर मैं भी एट जी बी रैम phone में करता तो नहीं दिखती। बट अभी अवेलेबल नहीं है, जो फ़ोन अवेलेबल है उससे हम क्रिएट करते हैं। अब देखो ये हो चुका है, अब मैं इसे साइड करता हूँ। अब देखो इसकी साइज़ को वापस हमने इंक्रीज़ करनी है, फोर्टी सिक्स फोर्टी सिक्स करना है, ठीक है, क्योंकि हमने सबकी सेम साइज़ रखनी है ना, एक की हम पचास कर दे, एक की सौ कर दे तो ख़राब हो जाएगा animation में। सब बोलेगा भैया ये है क्या, पूरी स्टोरी अपनी ख़राब हो जाएगी। सबकी साइज़ सेम रहेगी तो बेटर लगता है। ये छियालीस, एक बार आप प्ले करके देख लेना यार, क्योंकि देखो पता चला कि ये एग्जिटिंग वाला है, देखो एग्जिट वाला है ये, ठीक है, तो एग्जिट वाला हमें नहीं चाहिए, इसे कट करो, हमें दूसरा चाहिए एंटरिंग वाला, जो गाड़ी के अंदर जाता है वो वाला। तो नीचे स्क्रॉल करो, आपको वो भी देखने को मिल जाएगा। ये रहा एंटरिंग कार, जस्ट मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, सो ये भी आ जाएगी। इसकी साइज को इंक्रीज करते हैं तो ये हंड्रेड परसेंट वही वाला है, सो मैं इसको चेक नहीं करने वाला हूँ, डायरेक्ट मैं टेक्सचर देकर इसका काम जो है सेट कर देने वाला हूँ। अब नीचे ये रहा enter car, but happen I think something wrong, मैं बैक चलता हूँ एक बार। No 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 no, I I don't do this, back. ये आ चुका है, मैं इसे एक बार डिलीट कर देता हूँ। देखो ये दोनों ऐसे मैं हटाऊँ पहले, नीचे ग्लिच सा हो गया यार, चलो कोई दिक्कत नहीं, हम इसे होम पे चलते हैं। अब सेव एंड इसके बाद होम पे क्लिक कर देना है। होम पे हमें वापस इसे लाना होगा। देखो यार काफ़ी बार ग्लिच हो सकता है, सो माइंड मत करना, क्योंकि देखो animation जो हम बना रहे हैं ना ये थोड़ा हैवी है, एक पूरी हम शॉर्ट क्लिप बना रहे हैं, तो हमारे फ़ोन की उतनी लिमिट होनी चाहिए कि भाई वो सह सके। और मेरे फ़ोन ने सच में बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है इस तरह की वीडियोस बनाने में। सैमसंग का फ़ोन है इसलिए यार नाम नाम वाम है यार इसका, ठीक है। चलो मैं वापस से ले आता हूँ उसे एक बार, हार नहीं माननी है, बनाते रहना है, ठीक है। काफ़ी बार इस तरह ग्लिच से कट सकता है आप लोगों का, सेव करते रहना है। जिसका तीन जी बी रैम फोन है ना, एक ना एक दिन आपका टाइम जरूर आएगा, आप पीसी में बनाओगे, मैं गारंटी देता हूँ। ये बिगिनर ट्यूटोरियल है यार, ये ऐसा ट्यूटोरियल है ना जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। इसमें आपको animation के बाद, इसके बाद मेरे ख्याल से ना आप जो हैवी सॉफ्टवेयर देखते हो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, क्योंकि सब कुछ बिगिनिंग तो आपको पता ही है कि भाई कैसे होता है, कैसे रेंडर होता है, कैसे क्या होता है, सब कुछ तो आप लोगों को पता ही है। क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। मैं ओपन कर लेता हूँ एक और बार।
देखो अभी ये ओपन हो चुका है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अपने वो एंट्रिंग वाला जो था उसे मैं लेकर आता हूँ। इधर थ्री डी इम्पोर्ट पे जाते हैं, नीचे स्क्रॉल करते हैं। सो ये देखो ये रहा, इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। अब ये जैसे ही आ जाता है फिर मैं नेक्स्ट प्रोसेस करने वाला हूँ, सिंपल से सेट करने वाला हूँ। चलो जल्दी से आ जाओ, ये आ चुका है। अब मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, भाई मैक्सिमो का डायरेक्ट पूरा फोल्डर ही आ चुका है। सो मुझे वो नहीं चाहिए। एंट्रिंग सो ग्लिच करके कट चुका था, इसलिए मुझे वो पूरा फोल्डर ख़राब हो गया, तो उसको मैंने अलग से एक्सपोर्ट करके फिर इसमें लेकर जाना पड़ेगा। इधर देखो मैंने इसको क्लिक किया है, अब ये देखो आता है कि नहीं, अगर आता है तो बढ़िया है, नहीं आता है भैया फिर ये कोई काम का नहीं है। भाई ये फोल्डर हो चुका है ख़राब, सो एंटरिंग का नहीं होने वाला है। एंटरिंग का हमें दोबारा से इसे करना पड़ेगा, बट मैं नहीं करना चाहता हूँ। मैं आपको डायरेक्ट एग्जिट का दिखा देता हूँ, एग्जिट का कैसे होता है। मैं इसे ओपन करता हूँ, उसके बाद एग्जिट का कर देते हैं। एंटरिंग का अपना फोल्डर खराब हो चुका है, इस तरह आपका हो सकता है। देखो प्रॉब्लम आ रही है, बढ़िया बात है, क्योंकि आप लोगों को ये फेस करना पड़ सकता है, ठीक है। तो फेस करना पड़ सकता है तो आप लोगों को पता ही है, फिर आप लोगों को बाद में देखना पड़ेगा। अगर बाद में पूछोगे कि भाई ये मेरे को प्रॉब्लम आ रही है, बट अभी मेरे को ये चीज़ देखने को मिल रहा है, सो ये चीज़ बढ़िया है ना कि आप लोगों को पता चल जाएगा इसमें क्या क्या देखने को मिल रहा है, क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है। इसका सोल्यूशन ये रहेगा कि आपने दोबारा से जाना है, यही इसी फोल्डर के जो फोल्डर में ग्लिच है ना, इसी वाले को दोबारा से डाउनलोड कर लेना। जैसे आप दोबारा डाउनलोड कर लोगे तो आपका जो भी प्रॉब्लम है, जो भी ग्लिच है, वो क्लियर हो जाने वाला है, हट जाने वाला है। सो मैं एक बार इधर फोल्डर लेता हूँ, इसका अलग से फोल्डर ले लेते हैं यार, देखते हैं अगर इधर आता है तो ठीक है, वरना पूरा काटने के बाद आपको इसको लाना है। चेक करते हैं, नो, आपके अब पूरा काटना पड़ेगा, ठीक है, नहीं आ रहा है क्योंकि देखो पूरा मैंने कट किया। अब वापस से prisma 3D को ओपन करना है, क्योंकि ये जो ग्लिच है ना तो आपके पूरे सॉफ्टवेयर में हो जाता है। चेस वगैरह क्लियर कर देना, सो आपका क्लियर हो जाने वाला है, फिर आपको नहीं देखने को मिलेगा प्रॉब्लम। I think अब वर्क करना चाहिए। मैं वापस इंपोर्ट वाले पे जाता हूँ और उसी फोल्डर को लेता हूँ। पहले मैं एंटरिंग वाले को लूँगा, देखते हैं एंटरिंग वाले में क्या रिजल्ट आता है। I think अब वर्क करेगा, because यार हमने देखो सब कुछ अलग कर दिया था ना, सब कुछ कट कर दिया था। अब देखो ये देखो काम कर रहा है। मैं इधर क्या करता हूँ, इसकी स्केलिंग साइज को इंक्रीज कर देता हूँ, 46 डन, इसे भी कर देते हैं 46, ओके, इसे भी कर देते हैं 46। देखो यही था ना अपना, देखो जो एंटर करता है, सिंपल सा था यार, तो प्रॉब्लम नहीं आपको सिंपल सा देखो कट करना है, वापस से उसी को रिलोड कर देना, सब कुछ कट करने के बाद आपका सब कुछ सेट हो जाने वाला है। मैं वापस से होम करता हूँ, इसे डोंट सेव करता हूँ because मैंने उसे ऊपर सेव कर दिया है। अब अपना देखो ये वाला भी सॉल्यूशन निकल चुका है जो हम देख रहे थे कि नहीं हो रहा था। आप इसे वापस डाउनलोड कर सकते हो अगर आपका फिर भी वर्क ना करे तो, पर एक बार कैंसिल करके कट करके वापस ओपन कर लेना, या सेटिंग पे जाके इसके चेस्ट को क्लियर कर लेना, फिर हो जाने वाला है। ये देखो कितने सारे फोल्डर आ चुके हैं, मैं इसे पहले हटा देता हूँ यार, बाद में मुझे मुझे दिक्कत होने वाली है। सो भाई ये पूरा डिलीट हो चुका है, मैं इसे एक बार सेव कर देता हूँ ताकि मुझे बाद में वापस से प्रॉब्लम देखने को ना मिले। अब जो मॉडल हमने इधर सेव किया ना, देखो ये रहा एंटरिंग कार, जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ, अपने मॉडल को ले आता हूँ। देखो ये मॉडल आ चुका है। मैं इस पर क्या करता हूँ, क्लिक करके इसको पहले मैं साइड करता हूँ, ये प्ले करके देखते हैं कहाँ से चढ़ता है। सो ये आता है, ये क्लिक किया, ठीक है।
ओके, तुम ये है, ये इसने ओपन करना है, फिर चढ़ जाना है। एक और बार इसे हम ये, तो ये उल्टा घूमेगा इधर, इसको आप रोटेट करो ऐसे। अब थोड़ा सा इसे आगे करो, थोड़ा सा पीछे करो, एक बार प्ले करके देखते हैं। ठीक है, देखो अब सेट हो चुका है, ये पकड़ा, ठीक है, इसने थोड़ा सा ऊपर हो जा भाई तू, ठीक है। तूने ये ओपन किया, ये गया, ये अंदर गया, इसे फिर ठीक है, ये सेट हो चुका है। बट इसकी मुंडी आ रही है ऊपर ना, देखो मुंडी आ रही है, ठीक है, ये हो चुका है। अब क्या करना है, हमें इसमें टेक्सचर दे देते हैं पहले इसका, स्पाइडरमैन का कॉस्ट्यूम पर टेक्सचर देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बकवास सा लगेगा फिर। देखो हो चुका है। अब देखो मैंने क्या करना है, इसके साथ अब की फ्रेमिंग और भी हमें सेट करना होगा। वो क्या, इस कार की की फ्रेमिंग। तो कार की की फ्रेमिंग जैसे इसने इधर आया, इधर इसने इसको क्लिक किया, ठीक है, ठीक है, इसने पकड़ा, ओके, मैं की फ्रेम एक इधर देता हूँ, फिर इसने इसे क्लिक किया, फिर ये ओपन किया, ठीक है, इसे मैं अब ओपन करना होगा हमें इधर, ये किया ना, इसे हल्का सा देखो इसने ये पकड़ा इधर, ओके, अभी ये किया है। अब क्या करना है, इसे आपको उठा देना होगा, ये अब इसे उठा देना होगा आपको, कुछ ऐसे कर दो इसे। एक बार दिखाता हूँ आपको मैं, ये देखो अभी ये इसके हाथ में ही है, ठीक है, इसके हाथ में। अब क्या करेगा ये, इसे बंद करेगा, रुको, इसके साथ ही अब ये अंदर जाएगा, देखो ये हाथ में है। अब आपको इसे इसके हाथ में देखो टच करके रखना है आपने, ये ध्यान देना, इसके हाथ में टच रही है। ये थोड़ा क्लिक किया है, थोड़ा सा इसे आप नीचे करो, अब ये है, अब अंदर जाता है ये, देखो अंदर जाते जाते ये हाथ को ले गया ना अंदर, देखो ये लेकर गया है, अब ये अंदर जाएगा, पूरा ये बंद कर देगा, अंदर गया, इससे अब ये पूरा बंद कर देगा। ये थोड़ा सा इसे सेट करो अपने हिसाब से, देखो आप सेट कर लेना जिस तरीके से है, ये लगना चाहिए, हाँ ठीक है, ये बढ़िया सेट हुआ है। देखो अब इसे मैं कर देता हूँ क्लोज, एक बार प्ले करता हूँ मैं, आप लोगों को दिखा देता हूँ। अंदर चलते हैं थोड़ा, देखो एक बार, ये है, इसने खोला, ये हुआ, देखो यहाँ पर थोड़ा गलती हुई है अपने से, तो इसे हम सेट करेंगे। अभी क्या हुई है देखो, ये खोलता है, यहाँ होने के बाद ना ये बोन को आप सेट करो पहले। ये देखो ये गया, इसने पकड़ा, तो ये जो रोटेट ऊपर करके लेकर गया ये अपने से ख़राब हुई है, इसे हमने सही करना है, इसे हटाओ। अब एक बार वापस से क्लिक करो। देखो एक एक चीज़ आप सेट करना, आपको थोड़ा सा मेहनत करना, बाकी तो मैक्सिमम अपना काम कर ही दिया है और कुछ नहीं करना है आपको। अब इसे हम अंदर की साइड कर देंगे, थोड़ा सा सीधा कर देंगे बस, और ये हो चुका है। अब इसे मैं कर देता हूँ ओके। अब देखो ये खोला, ये गया, ये करके बस सेट हो चुका है। कुछ नहीं किया यार, देखो पूरा अपना ये भी animation रेडी हो चुका है। अब क्या करना है, इसे आपको रेंडर कर लेना है वापस से और आपका काम कंप्लीट। एक बार मैं वापस प्ले करता हूँ, ये गया, ये किया इसने, ये करके चल तू अंदर आ जा, हो गया। अब इतने से सीन को आपको वापस से कैमरा एंगल में सेट करना होगा। मैं चलता हूँ Starting में, तो ग्लिच वगैरह हुआ, ग्लिच वगैरह भी आपको इसी में पता चलेगा भाई ऐसे सॉल्व होता है। जैसे आप लोग बाद में मुझसे कॉन्टैक्ट भी करने से पहले ना आप लोग बोले भैया मुझे तो पता है इसका क्या सॉल्यूशन है, मैं तो जंप इन कर लेता हूँ। अब बैकग्राउंड को हमने वापस से देखो नीला कर लेना है क्योंकि हम नीला करते हुए आ रहे हैं ना, ये हो चुका है। अब एक कैमरा एंगल ये हो गया, अब ये अंदर जाता है, बट हमें थोड़ा इसको ऐसे रोटेट कर लेना आप कैमरे को, बताऊँ क्यों, देखो किस तरह लुक लगेगा ये, ठीक है। तो ऐसा कुछ लगना चाहिए यार, बढ़िया प्रोफेशनल लगना चाहिए, देखने में मजा आए। देखो अंदर जाता है उससे पहले आप इसे रोटेट करना, ये है चौरानवे पे गया था, मैं इसे हल्का सा देखो ऐसे करके रोटेट करूँगा, ऐसे करके कुछ, देखो आप वो ये हो चुका है। देखो भाई, देखो आप लोग इसकी कार को देखो, इसको आप चेंज करना चाहते हो, लाइक ये ब्लैक से नहीं, इसे आप नीला करो और इसकी जो ट्रांसपेरेंसी को आप कम कर दो, अंदर का पूरा बंदा दिखने लग जाएगा आप लोगों को, ट्रांसपेरेंट हो जाएगा ना वो। इसको मैं नीला करता हूँ, हल्का सा नीला ट्रांसपेरेंट, ओके। अपना बंदा नहीं दिख रहा है अभी, बेट अभी दिखेगा वो। ये हो चुका है। अब जाओ आप इसे सेव करके अब वापस से बैक करो, सेव एंड होम पे जाओ। होम पे जाने के बाद इस पूरे सीन को अब आपने लेकर आना है। तो उससे पहले देखो रेंडर करने से पहले आपको वापस सेटिंग पे जाना है, इसकी क्वालिटी को आपको लो है तो इसे वापस से हाई कर लेना है। अब फिर से अब आपको ओपन करना है, अब आपको रेंडर का प्रोसेस करना है। सो रेंडर अब कर लोगे तो आपका देखो सेकंड सीन भी क्रिएट हो जाने वाला है। अब सिंपल से गाड़ी को लेकर जाना, आपकी एक शॉर्ट क्लिप तैयार है एक मिनट वाली, इसमें बस एडिटिंग वगैरह करके आप अब इसे अपलोड कर सकते हो कहीं पर भी। सो मैं एक बार आपको वापस से इसमें कैमरा एंगल में जाके दिखाता हूँ अब क्यों कैसा लग रहा है। देखो जंप इन करता हूँ मैं इसमें, animation में चलो प्ले करो आप, भाई दूसरा कैमरा एंगल आ गया, ये रहा अपना camera angle, jump in, okay.
देखो वो देखो भाई, लग रहा है ना, ये देखो गाड़ी के अंदर ही बैठा हुआ है। अरे कहाँ दूर भाग रहे हो, देखो गाड़ी के अंदर बैठा हुआ है, देखो बैठ चुका है भाई। देख रहे हो कितना औसम लुक आ रहा है। इसी तरीके से आप बना सकते हो, पूरा एकदम रियलिस्टिक फील आ रहा है। तो इसे मैं सिंपल सा रेंडर कर दूंगा, मेरी वीडियो बन जाने वाली है। बट रेंडर करने से पहले कुछ और भी आपको करना होगा। जैसे मैं रेंडर एक बार क्लिक कर देता हूँ, इसे रेंडर कर देता हूँ, क्योंकि हमने आपको एडिटिंग करके भी दिखानी है, सो इसलिए मैं रेंडर को बार बार कर रहा हूँ। ये थ्री सिक्सटी तक था तो मैंने थ्री सिक्सटी तक animation तो दिया नहीं है, वन फिफ्टी तक दिया है या वन एटी तक कर देते हैं, वन एटी तक। इसे रेंडर पे क्लिक कर देता हूँ। देखो ये रेंडर जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद इसको मैं गाड़ी को सिंपल से इस बंदे के साथ आगे कैसे लेकर जाऊंगा, ये भी एक प्रॉब्लम है, क्योंकि देखो ये अब हो चुका है। सो बंदे के साथ जाए तो ठीक लगेगा ना, पर हम इस समय ना जब वो बंदे के साथ जाएगा तो हमने क्या करना है, उसमें एक animation को ज्वाइन करना होगा। बोले तो जो कार चलाता है ना वो वाला animation को रखना होगा इसमें। चाहे तो आप सिंपल से इसी करेक्टर को रख सकते हो, ऐसी बॉडी है सिंपल से इसके सारे बोन्स को आप यहीं से डिलीट कर दो। अब जैसे ही आप डिलीट कर दोगे तो ये बंदा जैसे है ना वैसे ही रहने वाला है। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं आप लोग को वो अभी प्रैक्टिकली समझाने वाला हूँ। इससे क्या होगा कि ना आपको समझ आ जाएगा कि आपको क्या क्या चीज़ें करना है। जब आप एक शॉर्ट स्टोरी बनाने जाते हो ना तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। लाइक देखो अभी ये रेंडर हो चुका है ना, अब मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। देखो सिंपल सा था, इसे मैं सेव कर देता हूँ, सेव हो चुका है। मैंने क्या करना है भाई, पहले मैं कैमरे से निकलता हूँ। अब मैं जो समझाना चाह रहा था ना, अब आपको वो मैं समझाता हूँ। अब सिंपल से इसके बोन्स में जाओ, ये बोन्स है, इसके मैक्सिमम के जो बोन है ना इसे आप डिलीट कर दो। वेट, मेरे ख्याल से पूरा करेक्टर डिलीट हो गया। वेट, अभी मैं क्या करता हूँ, वापस से इस पे जाता हूँ, इसके मैक्सिमम के बोन्स को हमने डिलीट करना है ना। से खड़ा हो चुका है क्या? I think नहीं, खड़ा नहीं हुआ है, रुको। ठीक है, ये वर्क नहीं कर रहा है, जो मैं कहना चाह रहा हूँ ये वर्क नहीं कर रहा है। कोई बात नहीं, अब क्या करते हैं, इसे मैं पहले पूरा करेक्टर को हटा देता हूँ, फिर बाद में हम देखते हैं हमें क्या करना है। इस करेक्टर को हम लेते हैं इधर से, इसे डिलीट कर दो आप, कैंसिल कर दिए, देखो ये कैंसिल हो चुका है। अब अपना करेक्टर गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, वापस इसे लो पे कहने की जगह मैं एक बार पहले अपनी चेक कर लेता हूँ रिकॉर्डिंग। ठीक है, सब कुछ डन है। अब मैं वापस अपने उसी वाले करेक्टर को लाने वाला हूँ, इसके अंदर बैठा देने वाला हूँ। देखो थ्री डी इम्पोर्ट पे मैं जाता हूँ, थ्री डी इम्पोर्ट पे जाने के बाद मैं उसी करेक्टर को लेकर आने वाला हूँ। उसमें ना उसकी जैसे शेप में जिस हिसाब से वो बैठा था उसी हिसाब से इसको बैठा के, बट हाँ मैं animation नहीं देने वाला हूँ इस बार। इस बार हमें बोन्स वाला चाहिए ना, तो सिंपल से मैं कोई भी क्लिक कर देता हूँ। लाइक ये वॉकिंग वाला था, इस पर क्लिक किया, अब इसे मैं नो कर दूंगा because क्योंकि हमें इस समय वॉकिंग नहीं चाहिए। अब मेरे को सिर्फ इसमें बोन्स ऐड किया हुआ चाहिए, जो प्रोफेशनली बोन्स ऐड हो।
भाई ये तो काम नहीं कर रहा है, बट कोई बात नहीं, चलो नहीं काम कर रहा है। अब ये होने के बाद आपको पहले मैं इसका 3D car animation वाला लेकर आता हूँ। इसी से मुझे करना होगा यार, क्योंकि बाकी तो काम कर ही नहीं रहा है। ये मैं इधर आ गया, इसे हम रोटेट करते हैं, इसे आगे लेकर आओ आप। भाई बैठ जाओ बस, तुम एक बार बैठ जाओ, तुम्हें फिर मैं दिखाता हूँ क्या चीज़ तुम्हारा काम है। बस इसका बस थोड़ा सा काम रहने वाला है, ज़्यादा इसका काम नहीं रहेगा। या फिर मैं इसे कट करता हूँ एक बार, पूरा कट करो आप लोग। अब होम पे जाओ, डोंट सेव, कुछ भी सेव नहीं करना है, जो है वैसे ही रहने देना। होम पे आओ, अब इसको पूरा एक बार कट करो आप लोग, पूरा जैसे क्रॉस किया अब वैसे आप कट कर दो। अब मैं वापस से prisma को ओपन करता हूँ। अब हमें क्या करना है, वो जो मॉडल नहीं है, हमने एक वो कार चलाने वाला भी डाउनलोड किया था, उसको हम लेने वाले हैं। और हाँ, अभी आपको मैं एक मैजिक भी दिखाने वाला हूँ, वो देखने के बाद आप लोग भले वीडियो को यहीं से कट कर देना, पर आपका मन बिल्कुल नहीं करने वाला जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ। इधर से मैं वापस इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने से पहले हमें चाहिए 3D import पे जाके एक मॉडल चाहिए ना, मॉडल जैसे कि वो क्या कर रहा था, बैठा हुआ था, तो बैठा हुआ एक मॉडल चाहिए, बस बोन्स ऐड हो उसमें, ठीक है। मैं स्पाइडरमैन पे क्लिक करता हूँ, वॉकिंग पे, इसकी साइज़ को इंक्रीज कर दूंगा, animation को मैं नो कर देने वाला हूँ। इसकी साइज़ को हमने करना है 46, 46 एंड 46। लाइक मैं इसे कर देता हूँ 46, डन। नेक्स्ट वाले को भी कर देता हूँ 46, डन। इसका नेक्स्ट वाले को भी कर देता हूँ 46, डन। ओके, तीनों का हो चुका है कलरिंग वगैरह। अब मैं इसमें टेक्सचर देना चाहता हूँ, एक बार टेक्सचर भी दे ही देते हैं यार, वहाँ पर टेक्सचर देना पड़ेगा, इससे बढ़िया इधर ही दे देते हैं हम। टेक्सचर पे गए, प्लस फाइल पे गए, स्पाइडरमैन अपना ये रहा, ठीक है, टेक्सचर ये रहा, ठीक है, टेक्सचर भी डन हो चुका है। मैं इसको पूरा उठा के इधर कर देता हूँ। उसके बाद होम पे चलते हैं, इसे डोंट सेव, अपने उस मॉडल को हम ओपन करते हैं, उस वाले जो फाइल को हम डिलीट कर देंगे, वो जो Car Animation वाला था उसे डिलीट कर देंगे, इसको कार के अंदर बैठा देने वाले हैं। उसके बाद कार्स में भी आपको बोन्स ऐड करना होगा, इसको कार के साथ जोड़ना होगा। हम दो तरीका बताएंगे, दोनों तरीका में से अगर अब के अपडेट में वो प्रॉब्लम नहीं हुई होगी तो भैया उसी प्रॉब्लम के साथ हम काम करने वाले हैं, वरना हम कोई और इसका देखते हैं। लाइक मैं इधर से मैं लेकर आता हूँ entering car, walking, start walking, ठीक है। देखो अपना मॉडल आ चुका है। मॉडल को आप इसमें, मॉडल को आपको इसमें सेट करना होगा अपने हिसाब से। लाइक मैं इसके हाथ को देखो अभी किस तरह करता हूँ, आप लोग खुद देखो। इसके कार में बैठा है, ठीक है, ये हो चुका है। दूसरे वाले को भी, भाई आगे आओ तुम, हाथ आगे करना है तुम्हें, इतना भी नहीं, हल्का सा, और ऊपर उठाओ, ठीक है। अब तुम ना थोड़ा पैर उठाओ, अब तुम पैर फोल्ड करो, भाई ये देखो कमर एकदम सीधा करके रखो भाई, इतना नहीं करते हैं, हल्का सा नीचे करो और गर्दन को भी थोड़ा टेढ़ा करो। स्पाइडरमैन हो तो मतलब कुछ भी करोगे, ठीक है। अब तुम थोड़ा सीधा ऊपर करो हाथ, थोड़ा सा ऐसे करो। ओके रिपोर्ट, क्योंकि हैंडल को पकड़ने जा रहे हैं ना ये भाई, ऊपर हो तू, ठीक है। तेरे हाथ को भी मैं घुमा देता हूँ, डन है। अब नीचे हाथ, ओके। अब इसको गाड़ी के अंदर बैठा दो। आपको सिंपल से क्या करना है, इसे अंदर के साइड कर दो। ये देखो अंदर गया। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सेट करना होगा, अपना दिमाग लगाना होगा, क्योंकि शुक्र है शीशे से आर पार दिख रहा है, वरना बाद में हमें प्रॉब्लम हो जाती कैसे सेट करते हैं मुझे भी नहीं पता। चलो हाँ भाई सब कुछ ठीक है ना, दिख उख रहा है कि नहीं? ओके भैया, अपने स्पाइडरमैन भाई को तो सब कुछ दिख दुख रहा है, तो हमें ज़्यादा दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। बट इनको अभी भी थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। क्या प्रॉब्लम हो रही है? चलो ये हो चुका है। अब तुम भाई सीधे हो, ये हो चुका है। अब थोड़ा सा इधर आओ, इस तरफ इस तरफ, और तुम थोड़ा यूं हो, ठीक है। देखो अब पूरा मॉडल अपना सेट हो चुका है। कार को देखो ये पकड़ा हुआ है, हमें कुछ नहीं करना है। अब ये कार जाने वाली है सीधा आगे की साइड, यहाँ से चलते हुए हूँ करके निकल जाएगी। और अपनी जो animation है, शॉर्ट animation है, रेडी हो चुकी है। अब देखो एक बार मैं क्या करता हूँ, आपको इसमें कार के साथ एक बार ज्वाइन कर देते हैं, देखते हैं अगर ज्वाइन में वर्क करता है तो ठीक है, वरना कोई बात ही नहीं है। मैं इधर अपना ये आ रहा है, अनहाइड हो रहा है, ठीक है, इसे हम अनहाइड कर देते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। अनहाइड भी हो चुका है, देखो ये दोनों मॉडल अनहाइड हो चुका है। पहले अनहाइड नहीं हो रहा था, अब अनहाइड हो रहा है। चलो ये भी हो गया। अब क्या करते हैं, ये रहा अपना पहला मॉडल, और कार वाला मॉडल कहाँ है? ये रहा थ्री डी कार मॉडल। अब हमको इसमें पहले मैं इसे लेकर आता हूँ नीचे के साइड, ठीक है, अभी नीचे के साइड चल चला गया होगा। ओके, इसको मैं इसमें ज्वाइन कर देता हूँ। अब देखते हैं अगर ये तीनों साथ में जा रहा है तो ठीक है। नहीं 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 नहीं, कार को पूरा कार सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। देखो अभी एक देखो कार के अंदर स्पाइडरमैन बैठ गया ना, अब वो कार के अंदर जैसे बैठा ना बेचारा, उसने वैसे ही बैठे रहना है, बिल्कुल भी नहीं हिलना है। अब मैंने एक कार की animation इधर दे देनी, कंप्लीट कर देनी, फिर अपनी वीडियो बन जाएगी। एक जीरो पे animation देते हैं और सिंपल सा देने वाले हैं एक चार सौ पे। जी हाँ, थोड़ा लॉन्ग animation देंगे यार, क्योंकि अब मेन तो यहीं पर स्टार्ट है ना। अब यहाँ पर कैमरा एंगल आपको सेट करके काम को अपने ख़त्म कर देना है और आपकी वीडियो बन के रेडी हो गई है। मैं इधर चलता हूँ, ठीक है, बहुत है।
नहीं और भी आगे यार, अब दे ही रहे हैं, थोड़ा लॉन्ग दे रहे हैं तो लॉन्ग कंप्लीट ही करके छोड़ते हैं। ये यहाँ पर दे दें 480 पे, देखो आप प्ले करके देख लो आप लोग एक बार। इसके पर ये टायर नहीं घूम रहा है ना, टायर में animation भी देनी पड़ेगी हमें। वापस से Starting में चलो, जहाँ तक इसका एंड में आया था वो एंड में लेकर ही जाएगा अब आप लोगों को। 350 तक था animation है इसके टायर में, I think animation तो नहीं होगी क्योंकि देखो हमने animation नहीं दिया है। Starting में चलते हैं वापस से। What is this, animation है इसमें? Animation नहीं है, सो इसे आप कट करो, जल्दी से कट करो। Starting में जाके पहले animation को दो। पहले की फ्रेमिंग अपनी जीरो पे हो चुकी है। अब लास्ट की फ्रेमिंग जहाँ पर ये जाता है ना, जहाँ तक लास्ट, उससे पहले ये दूसरे वाले का भी दे दो यार, ना बाद में बाद में प्रॉब्लम हो जाएगी अपने को। एक की फ्रेमिंग इधर भी सेट कर दो आप लोग, लाइक मैं इधर भी एक की फ्रेमिंग को सेट कर देता हूँ, ये मैंने इधर भी सेट कर दिया। अब जाने वाले हम आगे के साइड, उससे पहले इसके बोन्स अगर बीच में मिलेगा तो उसको आपको हटा लेना है, ठीक है। लाइक मैं इसे हटा देता हूँ, देखो ये मिला ना, इसे आप हटाओ। अब आगे भी जाओ, लास्ट जहाँ तक गया था, लाइक हमने 400 या 500 तक दी थी इसकी animation, सो वहीं तक हम चलने वाले हैं। अब चेक करो कहाँ तक गया ये, अभी और आगे जा रहा है भाई, कहाँ तक जाएगा? बस लास्ट इसका यहाँ पर स्टॉप है, सो 470 पे स्टॉप है ना। तो इधर मैं क्या करता हूँ, रोटेशन पे ट्रांसफॉर्म में जाके एक बार इसे मैं रोटेट करता हूँ, देखता हूँ कहाँ तक जाता है ये। ये हो रहा है इसका, ये जैसे ये 48 पे, तो इसे आप कर दो 500 कर दो आप इसे अपने हिसाब से जितनी स्पीड आप देना चाहो, और फिर की फ्रेमिंग दबा दो। लाइक देखो की फ्रेमिंग सेट हो चुका है। एक बार प्ले बाद में करेंगे, पहले हम दूसरे वाले पे भी चलते हैं। यहाँ पर आ चुका है, इस पे भी हम 500 दे देते हैं because दोनों का सेम है यार। अब इधर भी मैं 500 दे देता हूँ, 500 की फ्रेमिंग सेट है। एक बार मैं प्ले करता हूँ, ठीक है। प्ले करके देखते हैं किस तरह लगता है। इसकी गाड़ी के टायर जो है घूम घूम भी रहे हैं कि नहीं। देखो ये घूम रहे हैं हल्के फुल्के, देखो घूम रहे हैं ना, वो देखो पूरा ये जो डंडे इसका घूम रहा है, बड़ा पीछे के साइड घूम रहा है ब्रो, पीछे के साइड घूम रहा है। अगर आप नोटिस किए होगे तो पीछे के साइड घूम रहा है, तो हमें इसको आगे ढंग से करना होगा। वापस मैं इस पर चलता हूँ, माइनस पे जा रहा है, देखो ये माइनस पे जा रहा है ना, माइनस पे जा रहा है, दो सौ, ढाई सौ, माइनस पाँच सौ। सो यही यही प्रॉब्लम आप लोगों को भी हो सकती थी, शुक्र है मैंने पहले ही इसे नोटिस कर लिया। अब माइनस तो माइनस दस हज़ार बीस हज़ार चल जाता है, इसे मैं करता हूँ माइनस दस हज़ार, डन। इसे कर देते कॉपी, ओके ये हो चुका है, की फ्रेमिंग सेट हो चुका, माइनस दस हज़ार, ठीक है माइनस दस हज़ार। अब नेक्स्ट वाले को भी आपको भी सेम माइनस दस हज़ार ही देना है, ठीक है, उससे कम ज़्यादा मत देना। इसमें जैसे माइनस दस हज़ार दिया तो इसमें माइनस दस हज़ार देना होगा। और पीछे की animation जा रही थी माइनस दस हज़ार लॉक, ओके। अब देखो डन हो चुका है। अब अपना काम यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। आपको सिंपल से कैमरा एंगल सेट करके इसे रेंडर कर लेना और आपकी वीडियो बन जाने वाली है। एक बार मैं आपको कैमरा एंगल देकर दिखा देता हूँ कैमरा एंगल कैसे देते हैं। कैमरा एंगल पे गए, वापस से चलते हैं Starting में। Starting में देने के बाद भाई लिटरली अब जो है आपको मैं सीजीआई सिखाने वाला हूँ। सीजीआई बोले तो लाइक बीएफएक्स वगैरह को सिखाने वाला हूँ उस टाइप का। इसका बैकग्राउंड आपको डिजाइन करने सिखाने वाला हूँ कि हाई बैकग्राउंड एकदम बढ़िया से प्रोफेशनल बैकग्राउंड आप लोग कैसे ऐड कर सकते हो, जो कि काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा, मैंने बताया होगा बट वो उनको नहीं समझ आया होगा। बट अब मैं बताऊंगा, अब आपको पूरा क्लियर होने वाला है कि भैया कैसे होगा। चलो सबसे पहले मैं इधर कैमरे में आ ही गया हूँ, जंप इन हो चुका हूँ। जंप इन नहीं हुआ हूँ, पहले जंप इन होते हैं भाई, जंप इन, ओके। अभी मैं कैमरे के अंदर हूँ। अब देखो क्या करते हैं, ये आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ से हमने ऐसे करके एक कैमरा एंगल लेना है, पहला ये, अब दूसरा अपने को थोड़ा सा पीछे जाते हुए, जैसे कि 130 पे जाते हुए, ये है ना, कुछ ऐसे का लो, सिनेमैटिक शूट करना है यार देखो। पर हाँ उससे पहले ये देखो यार, इसकी आपने ढक्कन के जो खुल रहा है ना, इसको आप बोन्स डिलीट करो तो इसने आपको बहुत परेशान करना है। फिर देखो आगे कहीं है इसका बोन्स, पीछे हो गई बोन्स, ठीक है, क्योंकि 130 तक तो अपनी animation ही थी। इस ढक्कन को आप पहले क्लोज कर दो, नहीं तो ये आपको इतना परेशान करेगा, आपने भी बोलना भाई मैंने सोचा नहीं था इस हिसाब से मुझे तंग करने वाला था। ये हो चुका है, देखो अब मैं कैमरा एंगल पे वापस चलता हूँ, क्लिक कर दूँ। देखो बैकग्राउंड को भैया बैकग्राउंड याद रखना, जब भी आप animation करने जाओ जो बैकग्राउंड आपने सेट किया वही सेट करना, कुछ और मत सेट करना। बाकी एक बैकग्राउंड आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। देखो अब यहाँ से ये देखो कहाँ तक आता है कैमरे, तुम्हारे मुंह पर आ गया था ना बस, और मुंह तक तुम्हें लेकर जाना है इसे, फेस तक मुंह मुंह कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो चुका है, देखो यहाँ तक आया, बस ये आ गया। अब क्या करना है आपको, बस इधर छोड़ देना है, इधर से आपको इसके पीछे की साइड चल जाना है। यहाँ पर मैंने की फ्रेमिंग दी। अब यहाँ से हमने क्या करना है, यहाँ पर आ जाओ आप, ठीक। अब यहाँ से इसको जाने दो, ये गया। अब एक बार प्ले करके दिखाता हूँ मैं किस तरीके की सीन जो क्रिएट कर रहा हूँ। इसी तरीके से मतलब ना आप अपने हिसाब से दिमाग में सोचोगे, जब कैमरा एंगल वगैरह सेट करोगे तो आपका वैसे ही हो जाने वाला है। देखो ये गया, अब वहां पर गया। अब देखो नेक्स्ट की फ्रेम में क्या करता हूँ, जैसे वहां तक पहुंच चुका है और नेक्स्ट मैं करने वाला हूँ ऊपर के साइड से, लाइक कुछ मैं इधर से शूट कर लेता हूँ, लाइक ये हो गया। मैं इसे आगे तक लेकर जाता हूँ, लाइक ये पहुँच गया, उतनी आगे पहुँच गया है बस। अब मैं एक की फ्रेम यहाँ पर टच करूँगा और इधर पहुँच जाऊँगा इसके नेक्स्ट वाले पे। भाई साहब इस समय मैं देखो पहाड़ के अंदर आ चुका हूँ, पहाड़ का मॉडल देख लो आप लोग कैसा है। ये हो गया। अब मैं इधर आ जाता हूँ इसके एंगल की तरफ, कुछ ऐसे पे यहाँ पर आ गया हूँ। अब लास्ट देखो ये जहाँ तक जाएगा, मैं अपने कैमरे को भी वहीं लेकर जाने वाला हूँ। यहाँ पर है एक की फ्रेम मैं और सेट करना चाहता हूँ यहाँ पर, और लास्ट अपना ये यहाँ पर रुक जाता है। मैं यहाँ पर करके इसे लॉक कर दूंगा। एक बार प्ले करके आपको दिखाता हूँ किस तरह लग रहा है। एंजॉय करो आप मूवी, शॉर्ट मूवी जो बनाई है अभी हम लोगों ने मिलकर, वो आप एंजॉय करो कैसा लग रहा है। देखो वाह भाई फंटास्टिक, बहुत ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। इसी तरीके से आप शॉर्ट क्लिप इसमें क्रिएट कर सकते हो। अब बात करेंगे एडवांस के बारे में। देखो यहाँ तक तो हो चुकी है, इसे मैं रेंडर करता हूँ। रेंडर करने के बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस देखने वाले हैं कैसा होता है। उससे पहले इसे मैं एडिट करके आप लोग को दिखाने वाला हूँ। एडिटिंग वगैरह देख लेना तब जाना, क्योंकि एडिटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो फिर इसे रेंडर स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स अब स्टार्ट होने वाली है अपनी एडवांस और धमाकेदार ट्यूटोरियल, या यहाँ से स्टार्ट होने वाली है। जो यहाँ तक आ चुका है तो उसको कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि अब मैं जो आप लोगों को दिखाने वाला हूँ ना उसको देखकर आप लोग शौक हो जाने वाले हो। हाँ बिल्कुल शौक होने वाले हो, गारंटी देता हूँ hundred percent. Let's find out आखिर मैं दिखाने क्या वाला हूँ भाई। चलो दिखाते हैं आखिर आप लोग देखने क्या वाले हो। सबसे पहले मैं इधर लेने वाला हूँ एक छोटे से बॉल को। जी हाँ, इस छोटे से बॉल को लेने के बाद अब मैं इसकी साइज को करता हूँ इंक्रीज। देखो आपने ये पहले तो देखा था, ठीक है, मैंने आपको ये Starting में दिखाया था, बट इसलिए मैंने इसे थोड़ा सेव करके रखा था ताकि आप लोगों को एंड तक जो है ना, जो ये सच में animation करना चाहता है उसके लिए खास तौर पे सिर्फ उसके लिए मैं बचा के रखा था, पर अब ये रिवील होने वाला है मेरे भाई, तो लास्ट तक देखो अब क्या रिवील होने वाला है, एक्चुअली होने क्या वाला है। अब सी दिस, आखिर मैं दिखाना क्या चाहता हूँ आप लोगों को, वेट, ओके मैं इधर बैकग्राउंड को क्लिक किया, अब मैं इसको क्लिक करता हूँ। Now what a look man, क्या लग रहा है, क्या लग रहा है आप, आप लोग खुद बताओ। सो फ्रेंड्स क्या कहना है, कैसा लग रहा है? लग रहा है धमाकेदार। देखो ऊपर आता हूँ, what to think बडी, आप क्या कहना है? अब एक बार कैमरा एंगल में जाके दिखा देते हैं यार, because camera angle के बिना मज़ा नहीं आने वाला है, ठीक है। तो लेट्स मैं इधर जल्दी से प्ले करता हूँ। अब देखो कैसी लग रही है। सबसे पहले इसके बैकग्राउंड को मैं मीडियम कर देता हूँ। देखो भाई अब लग रही है ना कि हाँ सच में हमने कुछ animation किया है। लाइटिंग वगैरह आपको थोड़ा अपने हिसाब से डिफरेंट तरीके से करना होगा, क्योंकि इसमें जो है सनलाइट ढंग से वर्क नहीं करती है। हम्म, एक प्रॉब्लम है कि सनलाइट नहीं वर्क करती है, बट बाकी सब कुछ वर्क करता है यार। Everything is working but sunlight is not working. देखो सनलाइट इसके बैक में वर्क करता है तो फ्रंट में नहीं वर्क करेगा, बस इसका यही घाटा है। तो उसके लिए हम क्या करें, अब इसका भी सॉल्यूशन बता ही दो, अब यहाँ तक आ ही चुके हैं तो। Wait wait I will show you the solution. उससे पहले मैं एक बार आपको वापस से प्ले करके दिखाता हूँ। आगे के साइड है ना अपना, ओके आगे के साइड देखो कैसा लग रहा है। लग रहा है भैया पूरे तारे ज़मीन पे आ गए हैं, ऐसा कुछ सीन पानी लग रहा है। मैं प्ले करता हूँ, देखो बैकग्राउंड में एकदम ब्लैक सा है, ये नाइट सीन हो गया, ठीक है। बट अब देखना आप किस तरह लगेगा, ये जैसे ही आगे जाता है, ओ भाई क्या लग रहा है, बहुत ज़्यादा औसम लग रहा है। दो चार लाइटिंग आप इसी तरह ऐड कर दोगे तो आपका एकदम अमेजिंग हो जाने वाला है। बट लाइटिंग भी करना तो पड़ेगा ना बाबू, तो उसके लिए हमें क्या करना है, लाइटिंग के लिए हमें वापस से देखो मैंने लाइट ले लिया है। अब इसको आपके अपने कार के साथ रनिंग कराना होगा, इसे गेम खेलना होगा। चल भाई उड़ जा। ये हो गया है लाइटिंग का अपना पोर्शन आ चुका है। तीन चार लाइटिंग को आप इसके साथ ही ऐड कर सकते हो। लाइक मैं इसे कॉपी करता हूँ, कॉपी हो जा भाई, इसे पीछे करो आप, एक और कॉपी कर लो आप इसे। देखो यार अपने को ये सब करना पड़ेगा, ठीक है। इतनी सारी लाइटिंग मैं इसलिए जोड़ रहा हूँ ताकि लगे, हाँ थोड़ा बढ़िया लगे। देखो पर नाइट की लाइटिंग में ये इस तरह चमकेगा गाड़ी, बहुत खतरनाक लगेगा यार। तो चलो फिर ये हो चुका है। अब क्या करते हैं, ये होने के बाद देखो अब आपको इन तीनों को कॉपी करना है और सेम कार के अंदर डाल देना है। जी हाँ, इसे ग्रुप करो आप, I will group it and car के अंदर इसे शांति से पेस्ट कर देना है। अब देखो कार के साथ साथ ये भी चलेगा।
देख रहे हो कार के साथ साथ लाइट भी जा रही है भाई, ये होता है इसका फ़ायदा। देखो सब कुछ मतलब एक मैं आपको शॉर्टकट भी बता दे रहा हूँ कि ऐसे ऐसे सिस्टम होता है तो ऐसे ऐसे आप लोग कर सकते हो। बाकी आप बताओ बैकग्राउंड आपको कैसा लग रहा है, और ये बैकग्राउंड जिसको चाहिए ना मैं ऐसे नहीं दूंगा, मैंने आपको बताया कहाँ से डाउनलोड होगा, वहाँ से आप खुद डाउनलोड कर लो भाई, वहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो आप वहाँ से आराम से डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले इस कैमरे से निकलो यार, बहुत दिमाग खराब कर दिया मेरा इस कैमरे ने। देख रहे हो लुक देखो भाई, काफ़ी ज़्यादा फंटेस्टिक लग रहा है। अब यहाँ से देखो, आप यहाँ से कैमरा एंगल को ऐसे लेकर जाओ, कुछ ऐसे लुक दिखाओ तो कितना ज़्यादा बेटर लगेगा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा औसम लगेगा ना। इसलिए मैंने रोक के रखा था कि भाई आप लोग को मैं एंड में दिखाने वाला हूँ, ऐसे अभी नहीं दिखाने वाला हूँ। अब देखो आप रेंडर पे जाओगे तो रेंडर पे आपको जो नाइट का ऑप्शन देखने को मिलता है ना, उससे मैं आप लोग को करके दिखाता हूँ। ये जो नाइट वाला, इससे क्या होता है। अब एक बार मैं वापस से कैमरा में जंप इन करता हूँ, अब आप लोग सीन देखना किस तरह लगता है। प्ले करता हूँ मैं एक बार, देखो आप लोग किस तरह लग रहा है। देख रहे हो एक गाड़ी के साथ जा रहा है, ऊपर से एकदम ब्लैक सा है। अब लग रहा है ना थोड़ा ज़्यादा औसम लगता है। ये है नाइट इफेक्ट का कमाल। इस तरीके से आप नाइट इफेक्ट में जनरेट कर सकते हो। ये देखो इसका ये प्रॉफिट है, मतलब कोई रात का कोई सीन क्रिएट करना है, लाइटिंग वगैरह देनी है, उससे और ज़्यादा औसम लगने लग जाता है। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा ये वाला सीन औसम लग रहा है दिन से ज़्यादा। आप लोग बताओ इसका आपके, आपको इसके बारे में क्या कहना है। इस तरीके की वीडियो अगर आप एंड्रॉइड में क्रिएट कर सको तो भाई कौन नहीं देखेगा। आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, कितने पाँच घंटे भी नहीं लगे होंगे आपको सीखने में, ठीक। आप सीख चुके हो तो आप पाँच घंटे में सोचो किस किस तरीके की वीडियोस बना सकते हो। लिटरली बहुत सारी तरीके से वीडियोस बना सकते हो, काफ़ी सारी स्टोरीज बना सकते हो, एड्स बना सकते हो, या कोई बोलता है भैया मेरे लिए आप बना दो ये वीडियो, मैं आपको पाँच सौ हज़ार रुपये दे दूंगा या दो हज़ार दे दूंगा। इतना नहीं देते हैं भाई, चार चार पाँच पाँच हज़ार रुपये देते हैं कि भाई मेरी ये बना दे, तू पाँच हज़ार ले ले, तू दस हज़ार ले ले, लेते हैं भैया, देते हैं। चलो मैं इधर होम पे चलता हूँ बिकॉज मुझे अब कुछ भी नहीं करना है, इसे मैं सेव करके वापस होम पे चलते हैं। देखिए अब मैं आपको सिखाने वाला हूँ इसके माउथ की animation कैसे होती है। हमने ये सब तो सीख लिया भाई, अब सीजीआई में पहुंचे हो तो सीजीआई का पहला चैप्टर आपको पता चल गया, यह है नाइट विजन इफेक्ट। बोले तो नाइट में जो लाइटिंग वगैरह होती है कुछ ऐसा, इसका नाम मैंने खुद से दिया हुआ है, <laughs> नाइट विजन वगैरह कुछ नहीं होता, तो ऐसे ही कुछ है, ठीक है। तो ये हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कुछ ऐसा चीज जिसको देखने के बाद आप बोलोगे ये क्या है भाई, ये भी था इसमें, ये भी इसमें कर सकते हैं। लिटरली जो जो आप बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स में कर सकते हो वो आप इसमें भी कर सकते हो। ये बंदा देख लो कैसा लग रहा है, औसम लग रहा है, बट अब देखना है कैसा लगेगा भाई, रियल बंदा लगेगा एकदम। मैं आपको गारंटी देता हूँ, आप बोलोगे भाई साहब मतलब क्या क्या चीज़ें इसमें और हो सकती है। इसके ऊपर आप एक पूरे पाँच क्या दस घंटे की ट्यूटोरियल ले आओ, हम देखने के लिए तैयार हैं। आप ऐसे बोलोगे, मैं गारंटी देता हूँ यार। इसके पहले मैं टेक्सचर को एक काम करते हैं, मैं जाना नहीं चाहता उधर, मैं इधर सिंपल सा क्या करता हूँ, ओके इसे ही दे देता हूँ यार, बिकॉज यार मुझे ना टेक्सचर देना ही पड़ेगा भाई, हार के मुझे टेक्सचर देना ही पड़ेगा, क्योंकि यार टेक्सचर के बिना इसका जो शेप है, लुक है, इट्स नॉट गुड यार, तो टेक्सचर हमें देना पड़ेगा। इसके बाद मैं आपको मैजिक दिखाने वाला हूँ। वो मैजिक से होता है ना बी एफ एक्स वगैरह जो होता है, टूटने फूटने कुछ ऐसा वगैरह वगैरह, ठीक है, वैसा कुछ मैं कोशिश करूँगा इसी वीडियो में कवर करूँ, अगर मन करेगा तो कर दूंगा, वरना भैया देख लो <laughs> जो जो पहुंच चुका है उसके लिए तो बढ़िया है, पर जिस जिसने इधर स्किप किया था उसके लिए बिल्कुल भी बेटर नहीं है। इधर मैं शैडो इंक्रीज करता हूँ, चलो भैया शैडो आ जाओ। ओके, बट इनके फेस पे देखो बिल्कुल भी लाइटिंग नहीं जा रही है यार, तो फेस यार लाइटिंग तुम्हारे लिए तो हम लाइटिंग कर रहे हो और तुम्हारे फेस पे लाइटिंग ना आए तो ये खराब हो जाएगा अपना काम, ठीक है। तो बेफिक्र रहो, हमने लाइटिंग तुम्हारे लिए की हुई है। ओके, अब देखो ये कैसे लग रहे हैं। ओके, अब तुम हाथ नीचे करो यार, ये फालतू ना टी शेप मत करके खड़े रहा करो, मुझे मुझे बहुत बकवास लगता है ये, क्या फालतू, ये थोड़ा टेढ़ा करो, थोड़ा हाथ को घुमाओ, और ये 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 चीज़ क्या किए हुए है ऐसे fold, it's not good man. थोड़ा सा हाथ ऐसे करो, अब थोड़ा सा तुम भी फोल्ड हो जाओ यार, थोड़ी सी बॉडी हल्का सा, नहीं तुम उधर से निकलोगे, थोड़ा सा फोल्डिंग आओ। ओके चलो जेब में हाथ डालो, अच्छी बात है, कोई बात नहीं, वेरी गुड, अच्छे संस्कार है तुम्हारे। हम्म, ओके मैं तुम्हें जेब में ही कर देता हूँ, चलो। ओके हो चुका है। ये क्या है भाई, टी शेप में क्यों खड़ा है, तुम भी हो जाओ, मैं सिंपल सा नीचे कर देता हूँ यार जल्दी से, ये हो चुका है। क्यों मुझे अजीब से लगते हैं टी शेप में खड़े हो जाते हैं ना, बेकार एकदम बकवास सा लगता है, मुझे नहीं मजा आता देखने में इन लोगों को। चलो भाई इन्होंने पीछे हाथ डाल लिया। अब देखो यहाँ पर आपको फेस का मैं दिखाता हूँ, फेस ये कैसे बोलते हैं, क्या क्या, जैसे मैं अभी बोल रहा हूँ तो इसमें कैसे बुला सकते हैं। लाइक मैं इसके देखो इधर सेट करता हूँ ना, देखो ये चीज़ हिल रहा है, इसका थोबड़ा वगैरह हिल रहा है, ये देखो हिल रहा है ना। अब मैं इसकी आइस वगैरह हिला के दिखाता हूँ, मेरे ख्याल से आधे लोगों को तो समझ आ गया होगा भाई मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। ये देखो ऐसा कुछ, ठीक है। इसकी आईब्रो वगैरह भी हिला के दिखा देता हूँ मैं। ये है परफेक्ट बोन, ठीक है, इसे हम कहते हैं परफेक्ट बोन, यूवी रेज वगैरह ऐड करके कुछ ऐसा, ठीक है। अब देखो ये मैं ऊपर करता हूँ, ये होता है यूवी रेज का कमाल। अब सुडाकू वाली वीडियोस तो आपने देखी होगी, ये ये क्या लग रहा है, बहुत औसम लग रहा है <laughs> भाई, काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है, फनी लग रहा है, इट्स फनी। सो मैं इधर देखो इसकी मैं माउथ animation करके दिखाता हूँ कि ये जो बोलता वगैरह है कैसे बोलता है। सो ये देखो ये इसकी गर्दन हो गई, ये जो ऐसे ऐसे हो रहा है, ठीक है। बट हमें ये सब नहीं करना है यार, हम सिंपल सा आपको animation सिखाते हैं कैसे करते हैं। सो मैंने इधर क्लिक किया, अब देखो मैं बीस बीस का देने वाला हूँ, लाइक मैंने बीस पे क्लिक किया। अब थोड़ा सा इसको मैं नीचे करता हूँ, लाइक इसने ये मुँह खोला बीस पे, मैं चालीस पे जाता हूँ, इसके मुंह को बंद करता हूँ, ठीक है। वापस से मैं जाता हूँ साठ पे, नीचे आ जाओ। मतलब कि आपको इस पे फेस पे जो है ना मूवमेंट वगैरह देने, जैसे बोलने वोलने के लिए, तो फेस पे बोन्स ऐड करना होगा, ठीक है। जब आप फेस पे बोन्स ऐड कर लोगे तो आपके बोलने भी लग जाएगा। लाइक ये देखो ये बोल रहा है ना, चल बेटा <laughs> अब तुम थोड़ा नीचे हो जाओ, ऊपर हो जाओ भाई, ओके। लाइक इसका मुंह टेढ़ा जैसे करते हैं लड़कियां कुछ करती हैं। सो देखो यार स्टोरी बनाने जा रहे हो, अब मैं एक बार प्ले करता हूँ, देखो बोल रहे हैं ना, इसी तरीके से आप बुला सकते हो। सिंपल सा था भाई, कुछ नहीं था। अब ये होने के बाद अगर आप इसमें और भी जैसे मुंह टेढ़ा कर लेने वाला ऐसा कुछ, ठीक है, वैसा कुछ देना चाहते हो वो भी पॉसिबल है, सो दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसके मुंह को पहले बंद करता हूँ। भाई तुम बंद हो जाओ, ठीक है, बहुत हो गया तुम्हारा नौटंकी, अब मुझे तुम्हारी नौटंकी नहीं पसंद आ रही है, सो तुम चुप रहो। ओके चुप हो चुका है, बट बट वेट, अभी ये चुप हो चुका है ना, तो ये ऐसे नहीं चुप होगा, अभी ये मुंह टेढ़ा करेगा, लाइक कुछ ऐसा। देखो ये है, दो सौ पे क्लिक किया है, ये यू। <laughs> अब इसके आईब्रो को भी यहाँ पर उठा देता हूँ मैं थोड़ी, ये वाली आईब्रो को थोड़ा नीचे करता हूँ। ओके अब देखो वेट, देखो यहाँ पर ना हमने एक मिस्टेक की हुई है, क्योंकि हमने पीछे एक, जैसे मैंने बताया ना कि आपको animation, न्यू animation देने से पहले आपको सब कुछ सेट करना होता है। मैं इधर ही सेट करता हूँ, ठीक है, ये लगा दिया, इधर बोन्स लगा दिया। अब यहाँ पर मैं इसको अब ऊपर कर सकता हूँ, देखो ऐसा कुछ। अब देखो, देखो किस तरह लग रहा है, अब ये बोल रहा है, ठीक है, ऐसी मतलब आपको सिंपल सा करना है भाई, कुछ भी नहीं करना है। अब देखो ये देख रहे हो <laughs> क्या लग रहा है भाई, एकदम फनी सा लग रहा है। सो इसी तरह आप भी कर सकते हो। अब मैजिक की बात की थी, मैजिक कैसे करते हैं, मैजिक हम नाइट विजन में करने वाले हैं। पहले मैं इसे करता हूँ क्या, रेंडर में जाके नाइट कर देने वाला हूँ। सो मैं इधर रेंडर पे आ चुका हूँ, अब मैं इसे करने वाला हूँ नाइट, वो नीचे स्क्रॉल एंड now night हो चुकी है। अब देखो मैं इसे करता हूँ क्लोज it. अब क्या करना है, देखो ये एकदम ही ये हो चुका है ना, अब अचानक से जैसे एकदम लाइटिंग सी आ जाती है, कुछ ऐसा सीन क्रिएट करना चाहता हूँ। सो वो कैसे होता है, सो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा लाइट लेना है, तीन चार लाइट को ले लेना है। लाइक मैं एक लाइट को ले नीचे कर दिया, ठीक है। अब एक और लाइट को आप लेना चाहो तो जैसे मैं इसे ही कॉपी कर देता हूँ, कॉपी किया, इसे मैं नीचे किया हूँ, वेट पहले मैं ऊपर ही आओ, इसको ऊपर करो, लाइक ये है, ठीक है। इसको आपको क्या करना है, यहाँ पर रखा। अब दूसरा वाला भी देखो, ये हो चुका है, एक और कॉपी कर लो, ये कॉपी कर लिया, एक और कॉपी कर लो। अब तीनों को ग्रुप करना होगा। दो मैजिक करके कुछ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि जैसे अचानक से लाइट हो जाती है, लाइट आ जाती है, वैसे कैसे होता है। तो मैं इसे अब ग्रुप कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखो एक ग्रुप हो चुका है। अब मैं क्या करता हूँ, देखो जैसे नीचे करूँगा तो ये नीचे चल जाएगा, ऊपर करूँगा ऊपर आ जाऊँगा, बट इसका एक लाइट ग्रुप नहीं हुआ है। सो मैं इसको भी इस ग्रुप में डाल देता हूँ। ओके, हो चुका है ग्रुप। अब तीनों चला गया। अब क्या करना है आपको, सबसे पहले जीरो पे जाना होगा। जीरो पे, जी हाँ, जीरो पे जाने के बाद इस लाइट को ना नीचे कर देना एकदम। जैसे देखो ये मैंने किया, इसे मैंने नीचे कर दिया है। अब आपको ना क्या करना है, अब देखो प्ले करता हूँ, सौ पे आ चुका हूँ, सौ पे की फ्रेमिंग, एक सौ दस पे आके ना इकट्ठे इसके फेस तक लाइट पहुंचा देनी जैसे आपने रखनी है। लाइक मैंने ये पहुंचा दी है, देखो अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ। अब डराने वाला ये <laughs> कैमरा लेकर दिखाता हूँ, ऐसे नहीं आप लोगों को समझ आएगा क्योंकि मुझे पता है यार। देखो प्रैक्टिकल जो समझता है ना, प्रैक्टिकल में मज़ा ही कुछ और है। लाइक मैं एक बार प्ले करता हूँ, आप लोगों को रेंडर भी करके दिखा दूंगा मेरे भाई, ऐसे नहीं आपको रेंडर करके दिखा दूंगा, उसमें आपको और भी ज़्यादा अच्छे समझ आएगा और मज़ा भी आता है लिटरली। ऐसी चीज़ें जब हो सामने कोई सिखाने वाला हो और बताए ना, जब मैं सीख रहा था तो मुझे नहीं पता था भाई ऐसी ऐसी चीज़ें बन सकती है, बट मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ कि इस तरह बन सकती है। सीखो, आराम से सीखो यार, बिंदास होके सीखो। ये हो चुका है, मैं दो सौ पैसे ले जाके कैंसिल कर देता हूँ। देखो पहले ये बोल रहा है, ठीक, ये देखो भाई रेंडर पे चलते हैं। रेंडर पे मुझे पता है नहीं समझ आ रहा होगा, काफ़ी लोगों को नहीं समझ आ रहा होगा, बट मैं कोशिश यही करूंगा कि भाई जितनी इजी तरीके से आप लोगों को समझा सकूँ समझाऊं मैं। देखो अब ये जैसी रेंडर कंप्लीट होती है उसके बाद अब मैजिक देखो, इस तरीके से भी आप लोग क्रिएट कर सकते हो। लाइक भूतिया वगैरह जो क्रिएट करते हो ना, वो सब उसे मैं ले सकता हूँ सी आई वगैरह में। बी एफ एक्स भी इसी हिसाब से क्रिएट होती है, लाइटिंग से ही। अब देखो जैसे बॉल वगैरह फेंकते हैं तो उसमें लाइटिंग अचानक से आ जाती है ना, कि अचानक से जैसे तीर से लाइटिंग निकली या बिजली कड़की, ऐसा कुछ। बाकी तो हम इफेक्ट दूसरे एप्लीकेशन से यूज़ करते हैं, लाइक काफ़ी सारे हैं यार, दिमाग में अभी नहीं आ रहा है, बट मैं बताता हूँ। जैसे अलाइट मोशन हो गया, अलाइट मोशन का भी आप यूज़ कर सकते हो B F X videos create करने के लिए। इसमें आपने अपनी animation क्रिएट करनी है, उसके बाद अलाइट मोशन में जाके उसमें आप अपनी animation को बी एफ एक्स में कन्वर्ट कर सकते हो। जी हाँ, मतलब कि एक रियलिस्टिक यार काफ़ी ज़्यादा अल्ट्रा लेवल की हो जाती है जब आप एडिटिंग के साथ अपना मैच वगैरह करते हो। सच बोल रहा हूँ भाई, बहुत ज़्यादा औसम लगती, बहुत ज़्यादा। मैंने खुद भी ट्राई किया था, काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग वीडियोस बन रही थी जब हम बी एफ एक्स वगैरह ऐड कर देते हैं, एडिटिंग ऐड कर देते हैं, तो काफ़ी अच्छी लगती है। बाकी आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना। अब हम चलने वाले हैं थोड़ा एनिमल वगैरह के ऊपर भी बात कर लेते हैं। भाई एनिमल वगैरह जो वॉल करते हैं, जैसे मैंने बताया था कि मोटू पतलू की आपने जो वीडियो देखी है वैसा कुछ बताने की बात की थी, तो उसके बारे में भी आप लोग को बता ही देता हूँ कि वो कैसे होती है। अब देखो पूरी वीडियो अपनी हो चुकी है रेंडर, अब किस तरह लग रही है देखो भाई, देख रहे हो अंधेरे में अचानक से ये देखो ये <laughs> भाई भूत सा लग रहा है, <laughs> बहुत ज़्यादा औसम लग रहा है। अब मैं इधर कट करता हूँ और होम पे चलता हूँ, because मुझे खुद भी डर लगने लग गया, एक अजीब सा लगता है यार, <laughs> मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ। इधर मैं वापस से देखो इंपोर्ट पे आ चुका हूँ। अब मैंने क्या करना है, इंपोर्ट पे आ गया तो अपना एक कैरेक्टर को इधर इंपोर्ट करने वाला हूँ। कैरेक्टर को इंपोर्ट करने वाला हूँ, वेट वेट वेट, कैरेक्टर आप इंपोर्ट करने वाले हो, समझा नहीं मैं कुछ भाई, वेट करो, सब कुछ समझाने वाला हूँ, आखिर मैं करने क्या वाला हूँ। देखो सब कुछ आप लोगों को बता दिया, हाउस वगैरह, माउंटेन वगैरह, देखो animation करना। अब थोड़ा एनिमल वगैरह के बारे में भी जान लो तो बेटर है ना। अब थोड़ी सी और वीडियो बनी है, ज़्यादा लॉन्ग नहीं करने वाला हूँ। यहाँ पर हम अपनी वीडियो को ख़त्म करने वाले हैं। इसके बाद एक और सीरीज लाने वाले हैं हम, यूट्यूब का कोर्स भी लाने वाले हैं, प्लस animation की काफ़ी हाई फाई सीरीज आने वाली, सो उसको भी देख लेना आप लोगों को, पूरी डिटेल से कंफर्म हो जाने वाली कि भैया क्या क्या सिस्टम हो रहा है, सब कुछ पता चल जाएगा। अब इधर मैं देखो ये जो थर्टी एफ पी एक्स कुछ लिखा हुआ है, मेरे ख्याल से इसमें मेरा मॉडल होगा, I don't know कि यही है, बट टेक्सचर से पता चल जाएगा, हाँ यही वाला है, ठीक है। तो मैं इधर एक सिंपल सा अपने मॉडल को ले लेता हूँ, लाइक कौन सा लूँ, एफ बी एक्स, काफ़ी सारे हैं यार, I don't know कि मैं मेरे को कौन सा लेना चाहिए क्योंकि काफ़ी सारे फोल्डर्स आ चुके हैं, बट मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है। अगर इसमें नहीं आता है तो मैंने एक सिंपल से क्या करना है, जो अपना इसका ओरिजिनल फाइल होता है ना उसको देखो अनसपोर्ट कर रहा है ना, इसे मैं होम पे जाता हूँ because अब अनसपोर्ट ही करने वाला है। भाई एक बार आप नोटिस करो ये कितना ज़्यादा औसम लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहा है ना पिक्चर। इंपोर्ट पे जाते हैं, अब मैंने स्क्रॉल करना, अब इधर अपने वोल्फ एफ बी एक्स ढूंढना है, बैक आ जाता हूँ क्योंकि वोल्फ एफ बी एक्स जो है हमने डायरेक्ट इधर लेकर आना है। अब नीचे स्क्रॉल करते हैं, wolf F B X, where are you my dear friend, I think यहाँ नहीं है। नीचे स्क्रॉल करते हैं, अपने पास काफ़ी सारे फोल्डर्स हैं, ये रहा thirty three F B X कुछ ऐसा लिखा हुआ है, तो एरर लिखा रहा है, तो ये भी नहीं हो रहा है, तो मैं वापस से थ्री डी इंपोर्ट पे जाता हूँ। हमने ना इसी में ढूंढना होगा यार, इसी में कोई फोल्डर है, मुझे अभी मिल नहीं रहा है, like wolf animation, wolf with animation, wolf F B X, so ये भी है, इसे मैं ले लेता हूँ। बस प्ले करके देखते हैं, मेरे ख्याल से यही वाला है। अगर ये वर्क करता है तो ठीक है, वरना कोई और होगा। मेरे ख्याल से यही है यार, हंड्रेड परसेंट यही है, फुल कंफर्म है, क्योंकि इतना ज़्यादा लोड ले चुका है तो यही हो चुका है। अब देखो, अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कैसा लग रहा है। देखो भाई इसमें ये भी होता है, जी हाँ ये भी होता है, आप इसमें ये भी कर सकते हो, जैसे जंगल का कुछ सीन क्रिएट करके जानवर को लेकर जा रहे हो, उनको आपस में बात करा रहे हो, तो इसमें भी देखो animation सेम देना है आपको, एक एक बोन को सेट करना है, आगे पीछे कराना है, मूवमेंट कराना है, इसी तरह कराना है। सो ये कैसे होगा अब मैं आपको ये भी सिखाने वाला हूँ इसी वीडियो में, फुल डिटेल से बताऊंगा कैसे क्या क्या होने वाला है। भाई मजा आ गया, मजा आ गया, कमेंट करो भाई मजा आ रहा है कि आप लोगों को ये सब सीखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्योंकि भैया ऐसी वीडियो आपको लिटरली पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलने वाली है, मैं गारंटी देता हूँ यार नहीं मिलेगी, कोई भी इतनी बारीकी से नहीं समझाने वाला है, खुद भाई क्यों समझाएगा। अब मेरा देखो यार, मेरा आपको जैसे बताया कि मेरा एक ड्रीम है, मेरे को कार्टून वीडियो देखना और साथ में बनाना ना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अपने साथ अगर और भी टीम्स आ जाए, अब आप सब, अब आप लोग हो, आप लोग भी अपना अपना टैलेंट दिखाओगे, कुछ न्यू बनाओगे। क्योंकि देखो भाई आपको भी पता मार्केट में इस समय जॉब नहीं है। अगर हम कुछ भी करने जाएं तो भैया पहले उधर भरे पड़े हैं, बट 3D animation को करियर एज अ करियर आप ले सकते हो। कैसे? क्योंकि इसमें बहुत स्कोप है यार, अनलिमिटेड स्कोप है इसमें। आप देखो मूवीज़ वगैरह आपके दिमाग में तो आती रहती है, एंटरटेनमेंट आप लोगों को कर सकते हो, काफ़ी जगह से कर सकते हो। अगर आपकी एक भी वीडियो, अगर आपकी एक भी, अगर आपकी एक भी, अगर आपकी एक भी वीडियो पे ना अच्छे खासे व्यूज़ और काफ़ी अच्छी खासी ऑडियंस बिल्ड होगी जो आपको पसंद करने लगी ना, भैया समझ लेना आपकी तरक्की हो चुकी है, आप काफ़ी अच्छी ग्रोथ करने वाले हो यहाँ से। देखो बोन्स वगैरह मैं आपको सेट करना तो नहीं बताने वाला हूँ, because bones set कैसे करते हैं आप कर लेना, या मैं एक काम करता हूँ यार बता ही देता हूँ यार, इसी वीडियो में पूरा क्लियर कर देता हूँ भाई कैसे कैसे क्या क्या होता है, वरना बाद में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो, मैं भी नहीं चाहता यार कि कोई प्रॉब्लम बाद में देखने को आप लोगों को मिले। मैं इधर कलर कर देता हूँ यार, देखो ये हो चुका है कुछ ग्रीन सा। अब इसको मैं पहले ऊपर करता हूँ वोल्फ को। तो दो तरीके के, तो देखो इसमें animation वगैरह था, ये तो सिंपल सा है, बट इसका जो हम बॉडी का जो है ना, इसको मैं डिलीट करता हूँ, इसे कॉपी करता हूँ, इसे आगे लेकर आते हैं, फिर animation देते हैं। पहले मैं इसे हटा देता हूँ, हाइट ओके रहने दो यार, कोई दिक्कत नहीं। मैं इसके बोन्स को पहले गैप करने वाला हूँ, बोन्स, ये रहा इसका बोन्स, ओके देखो इसका बोन्स जा चुका है। अब देखो आपको बोन्स कैसे ऐड करना है, इसके बॉडी पे क्लिक करना है, सेम प्रोसेस है। आपको सबसे पहले मॉडलिंग पे जाना होगा, मॉडलिंग पे जाने के बाद आपको इसके पूरे बॉडी पे क्लिक करना है। उसके बाद देखो साइड में आपको ये देखने को मिल जाता है, इस पे क्लिक करना है। फिर आपको एक एक जगह पे बोन्स ऐड करना होगा, डिलीट बॉन्डिंग, ठीक है, ये जो भी बोला था। अब सबसे पहले एक बोन्स हम इधर ऐड करेंगे, फिर इधर ऐड करेंगे, फिर इधर ऐड करेंगे। देखो आप अपने हिसाब से जिस हिसाब से एक्यूरेट ऐड कर सको उस हिसाब से आपको एक्यूरेट ऐड करना है। लाइक ये हो चुका है, मैं वापस से पीछे आता हूँ, लाइक यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और ये पहले ही से इसमें बोन्स वगैरह ऐड थे, सो इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है। लाइक इसके जो टेक्सचर वगैरह है, बॉडी वगैरह है, वो अलग अलग हो जाए, काफ़ी जगहों पे मुझे ये बोन्स ना ऐड करना आता हो। लाइक देखो ये बाहर हो चुका है ना, सो इस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती है। तो मुझे इसके लिए दूसरे वीडियो को बनाना पड़ेगा, बट मैं कोशिश करता हूँ इसे मैं कंप्लीट करते हैं। लाइक ये बोन्स अंदर हो जा, इसे मैं इधर सेट करता हूँ। ओके, वैसे इसकी स्पेसिफिक वीडियो है, आप लोग वो भी देख सकते हो, उसमें मैंने एकदम क्लियरिटी से समझाया हो भाई कैसे ऐड कर सकते हो। अगर आपको इसमें ना समझ आ रहा हो कि कैसे क्या क्या सिस्टम हो रहा है, मैंने सिंपल सा देखो इसके बॉडी के अंदर बोन लेकर गया हूँ, देखो बॉडी के अंदर बोन है और कहीं बोन है नहीं है। मैं इसके बॉडी के अंदर बोन्स को ऐड कर चुका हूँ। अब मैंने क्या करना है, इधर से वापस से थोड़ा सा इसे मैं इधर करता हूँ because इसके थोड़ा साइड में रहेगा ना। अब ये है, थोड़ा इसे आप अंदर करो, ये हो चुका है। अब मैंने इधर से वापस उठाना, एक इधर ऐड करना है, एक इधर ऐड करना है। देखो ये कहाँ चला गया है, इसको पहले मैं सेट करता हूँ। यही होता है, बोन सेट करते वक्त आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। बाकी आपका बोन्स देखो आपको अंदर ऐड करना है, बॉडी के अंदर, बाहर नहीं ऐड होना चाहिए, ध्यान रखना है। ये हो चुका है, मैं इसे वापस से अंदर की साइड करता हूँ।
लाइक ये आ चुका है, इसे मैं अंदर कर देता हूँ अब। ओके, थोड़ा सा अंदर, ठीक है। देखो ये अंदर ऐड हो चुका है। मैं वापस इसे नीचे करने वाला हूँ, फिर नीचे करने वाला हूँ, फिर अंदर कर दूंगा। देखो ये बोन्स एकदम अंदर ऐड हो चुका है। अब इसके नेक्स्ट में भी हमें सेम करना है, लाइक यहाँ पर ऐड करना है, फिर यहाँ पर करना है, फिर यहाँ पर करना है, फिर हमें इधर करना है, फिर इधर कर देना है। देखो ये थोड़ा बाहर आ चुका है, सो इसको भी मुझे सही करना होगा। इससे पहले देखो आपको क्या करना है, ये है ना, आपको इसे ऐसे करना है। ये हो गया, ये पीछे वाला सिलेक्ट हो चुका है, ये रहा। इसे मैं यहाँ करता हूँ, यहाँ करते हैं, इसके पैर को कुछ ऐसे सेट कर देते हैं। देखो ये भी हो चुका है, मैंने इस पर सिलेक्ट किया। अब मैं वापस इधर, ये है, इसमें इधर करता हूँ, फिर इधर करता हूँ, फिर एक नीचे करता हूँ। देखो आप अपने हिसाब से ढंग से बोन्स ऐड कर लेना। मैं तो सिंपल से आपको समझा रहा हूँ कि भैया ऐसे ऐसे बोन्स ऐड होता है, बट आप अपने हिसाब से करना, ठीक है, जिस तरह बेटर बोन्स ऐड होता हो उसी तरीके से। ये तो जस्ट एग्जाम्पल है कि बोन्स इस तरीके से ऐड होता है, तो वो बोन्स ऐड हो चुका है। उसके बाद मैंने यस कर दिया था, देखो वर्क कर रहा है। बट इसका देखो ये जो आप इसे फोल्ड कर रहे हो तो इसका ये पीछे से कुछ खराब सा टेक्सचर हो जा रहा है ना, तो ये देखो बोन्स हमने सही से नहीं ऐड किया है। बोन्स सही से ऐड कर दोगे तो हो जाएगा आपका, ये भी सेट हो जाएगा। देखो बाकी सब कुछ ओके है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं आपको छोटा इसमें वर्क animation करके दिखाता हूँ वो कैसे होता है। अब क्या करना है, आपको सिंपल से animation वाले पे जाना है। animation वाले पे जाने के बाद देखो बोन्स का ये मैं बार बार नहीं बताऊंगा भैया ये ऐसे टच करना है ऐसे टच करना है। आप लोग इतना देखते हो तो आप लोग को पता है कि भैया क्या क्या सिस्टम होने वाला है। तो सबसे पहले मैं एक पे मैं की फ्रेमिंग लगा देता हूँ, फिर दस पे क्लिक करता हूँ, एक पैर को मैं इसके पीछे करता हूँ। सबसे पहले इस वाले पैर को मैं पीछे करता हूँ, जस्ट मैंने पीछे किया, ये पीछे किया हुआ है। और फिर दस पे फिर मैं क्या करता हूँ, तीस पे इसे आगे करता हूँ, सिंपल से मैंने आगे किया। फिर चलता हूँ इधर मैं साठ पे, तीस तीस का समझ लो गैप दे रहा हूँ, साठ, फिर इसके बाद नब्बे मैं आगे करता हूँ, फिर देने वाला हूँ एक सौ बीस, पीछे करता हूँ, फिर देने वाला हूँ एक सौ पचास, आगे करता हूँ, अब देने वाला हूँ मैं एक सौ अस्सी, पीछे करता हूँ, तीन सौ तक ऐसे मैंने देने की कोशिश करना है। या उसके बीच में देखो वीडियो को स्किप मत करना यार, क्योंकि काफ़ी चीज़ें होती हैं, हो सकता है मेरे साथ इधर कोई प्रॉब्लम हो जाए जो आप लोगों को भी देखने को मिल सकती है। उसका सोल्यूशन मैं इसके साथ ही बता दूंगा, ताकि आप लोगों को बाद में बार बार ना इधर उधर जाने की दिक्कत ना हो, बार बार ये ना बोलो भैया ये चीज़ ऐसे हो गया ऐसे हो गया। देखो अब देखो ये मूव कर रहा होगा, देखो हो रहा है ना मूव। अब इसके साथ अगर आप और भी प्रोफेशनली करना चाहते हो, जैसे मैंने बताया था आपको एक एक जगह बोन्स ऐड करना होता है, उससे आपकी वीडियो काफ़ी ज़्यादा औसम लगती है। मतलब कि हमें अभी इसके इस वाले बोन्स पे भी बोन्स ऐड करना होगा। लाइक ये आगे गया, हल्का सा मैं इसे ऐसे करके देखो अभी मैं दिखाता हूँ, ये हो गया ना, मैं इसे कट करता हूँ। देखो ये है, यहाँ पर पहुँचा, ठीक। अब इसके आगे ये गया था, पीछे गया, आगे गया। यहाँ पर आप अपने हिसाब से लाइक पीछे गया था, ये ये पीछे गया था ना, तो जैसे कि ये कितने साठ पे पीछे गया था, साठ पे, तो आप यहाँ से थोड़ा सा हल्का सा ऐसे पीछे कर सकते हो। अब जैसे ही आगे आएगा, लाइक ये आगे जाता है, नब्बे पे आगे जाता है ना, तो इसको आप ऐसे करके एक्यूरेट कर सकते हो अपने हिसाब से। देखो आप, मतलब कि यार लगनी चाहिए, बढ़िया लगनी चाहिए, बस आपको इसी हिसाब से करना है और कुछ भी नहीं करना है। मैं इसे कट कर देता हूँ क्योंकि मैंने सिंपल सही से करना था यार, मैंने कुछ ज़्यादा इधर गुचा मोचा नहीं करना है, समझ रहे हो ना मैं क्या कहना क्या चाह रहा हूँ। ये हो चुका है। अब इधर मैं सिलेक्ट करता हूँ, ये मैंने सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर देखो इसके पैर में अब इतना आगे जाएगा, इससे आगे नहीं जाने वाला है। अब यहाँ पर ये पीछे आया था तो यहाँ पर हमें ये आगे करना होगा क्योंकि इनका जो पैर है आप देख लेना यार, आपके गली में कुत्ते तो होंगे ही, सब वो जिस तरह रनिंग वगैरह करते हैं सो उसी हिसाब से आप भी करा लेना। लाइक ये पीछे तो एक मैं इसे ऐसे ही रहने देता हूँ, बीस पे, बीस पे नहीं दस पे ठीक है, दस पे भी ये यही था, दस पे पर ये इसे आगे करना होगा हमें थोड़ा, लाइक इतना कर दो आप। अब जैसे कि ये तीस पे गया था, इसने ये किया था, तो मैं इसे हल्का सा पीछे कर देता हूँ, लाइक ये ठीक है। साठ पे मैं आगे किया था तो इसे आगे कर देते हैं। सो ये पीछे गया था तो मैं इसे पीछे कर देता हूँ। देखो आप लोग अभी एक ही पैर घूम रहा है, ठीक है। मैंने डॉगी को नहीं देखा है, अगर कुछ इसमें मिस्टेक कर रहा हूँ तो आप मत करना वो कि पैर इधर घूम रहा है, पैर इधर घूम रहा है, उस तरीके से बिल्कुल मत करना। ये देखो इकट्ठे कुछ हुआ है ना ये, सो इसे नहीं करना है। देखो अभी कुछ ऐसे हुआ है, सो इसे आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। लाइक ये इसे हमें आगे करना होगा। देखो अभी सिंपल से मूव कर रहा है। मैं कहाँ तक किया था, नब्बे तक किया था ना, नब्बे, अब एक सौ बीस पे जाना होगा। मेरे ख्याल से मैं इसके पैर की मूवमेंट गलत कर रहा हूँ, बट आप मत करना यार, आप डॉगी को देख लेना कि वो कैसे आगे कर रहा है कैसे पीछे कर रहा है, ठीक। अब ये हो चुका है, अब मैं इसे आगे करता हूँ वापस। दूसरे पैर में जब दे देंगे animation तब जाके बराबर हो जाने वाला, तब नहीं लगेगा, पता नहीं लगने वाला है कि ये सिस्टम ऐसे हो रहा है। अब इसका ये जो टेक्सचर वगैरह हल्का सा मिस्टेक हो रहा है तो आपको समझ तो आ ही गया कि भैया बोन्स का सारा कुछ खेल है, अगर बोन्स लगाना आपको आ गया तो आप हर चीज़ कर सकते हो। एक अच्छा सा प्रोफेशनल वीडियो आप बहुत आसानी से बना लोगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। लाइक ये तीन सौ पे मैं इसे आगे करता हूँ, डन। अपनी ये वाली जो हो चुकी है ये डन हो गया। देखो ये होने के बाद मैं आप दूसरी साइड चलता हूँ, सेम आपको इसी तरह दोनों साइड को animation देना होगा, एक एक साइड को। अब मैं इधर भी दे देता हूँ, लाइक Starting में जाना होगा हमें, ये हो चुका है I think यहाँ तक हो चुका है, ठीक है। अब देखो इसके पैर ये वाला है बोन्स, ये वाला बोन्स है, ठीक है। जीरो पे कोई नहीं था, दस पे भी यही था, पर इसने चालीस पे आगे किया था तो हम इसे पीछे करेंगे, लाइक ये चालीस नहीं तीस पे ना, तीस पे हमें पीछे करना होगा, ये किया है। फिर उसके बाद साठ पे आगे करना होगा हमें, फिर नब्बे पे पीछे करना होगा, अब एक सौ बीस पे आगे करना होगा, वापस से एक सौ पचास पे पीछे करना होगा, एक सौ अस्सी पे आगे करना होगा, फिर दो सौ पे, दो सौ नहीं दो सौ दस पे पीछे करना होगा। इसी तरीके से animation देना है। देखो आगे पीछे करते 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 आपको समझ आ गया है ना कि कैसे करना है। देखो एक एक चीज़ आपको इसमें बारीकी से काम करना होगा यार जब आप animation करो, क्योंकि ये प्रोफेशनल वर्क है, ये कोई ऐसा वैसा काम नहीं है कि बस एक बार में हो जाएगा। प्रोफेशनल वर्क है, टाइम लेता है। अगर आपको फिर भी ना समझ आ रहा हो तो एक और बार वीडियो को देख लेना आप लोग, मैं गारंटी देता हूँ भाई आपको हंड्रेड परसेंट समझ आ जाएगा। एक और बार वीडियो को वॉच कर लो, एक ही बार वॉच करनी है, ज़्यादा थोड़ी ना वॉच करनी है। आप लोगों को समझ, बस समझ आया ना कैसे वर्क होता है इसमें। प्रोफेशनल काम है भाई, अगर आप इसे समझ लेते हो ना तो लाइफ सेट है, आपके पास अपना खुद का जॉब है, फिर आप खुद एक मालिक बन चुके हो, अपनी खुद एक कंपनी चला सकते हो animation की। आप उसमें भाई किसी के लिए काम करने की जरूरत नहीं है, आप वो खुद आपको बोलेगा भाई मेरे लिए ये बना दे, मैं तेरे को इतने पैसे पे करने वाला हूँ। आप चाहो तो किसी और को सिखा के भैया ये ले मैं तेरे को सिखा रहा हूँ, तू बना दे मेरे को, मैं तेरे को इतना कमीशन दे दूंगा, इतना चाहे पैसे दे देने वाला हूँ, ठीक है, ऐसा भी कर सकते हो। बट अगर खुद में इतना है भाई कि मैं कर सकता हूँ इसे, तब आप करो, कंटिन्यू रखो और इसे और सीखो। मैं इसकी और भी ट्यूटोरियल्स लाने वाला हूँ। वैसे हम ब्लेंडर वगैरह की भी बहुत जल्दी लेकर आने वाले हैं, जिसमें आपको ए टू जेड बताने वाला हूँ। एक बार का कोर्स होगा जिसमें भैया आपके पता है पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपये ले लेते हैं, फिर भी प्रॉपर नहीं बताते हैं कि ऐसे ऐसे वर्क होता है। अब आप बताओ कि इस वीडियो में जिस हिसाब से मैंने बताया इस कोर्स की कीमत कितनी होनी चाहिए थी, आप कमेंट करना। अगर यहाँ तक पहुँच चुके हो ना तो इस कोर्स की कीमत कितनी हो सकती है, कितने में ये सेल हो सकता है। अगर मैं इससे कोर्स को पैसे में पे करता भैया ये पैसे का है, इतने रुपए आपको पे करने पड़ेंगे अगर आपको सीखना है तो कितने रुपए लगते हैं इसके। अब मुझे एक बार खुद से कमेंट बताओ, क्योंकि इसमें मैंने आपको देखो एडिटिंग भी अभी बताना है, सब कुछ मैंने बताना है ए टू जेड, कैसे वर्क होता है, लाइटिंग वगैरह, जो कि हर कोई नहीं बताता। देखो ऐसे कुछ टूटा फूटा चल रहा है, इसको आप ढंग से चला दोगे तो ढंग से चलेगा, अभी तो ये पता नहीं अजीब सा चल रहा है, ठीक है। तो मैं इससे क्या करता हूँ, अब एक ही जगह खड़े होकर मूव कर रहे हैं ना, आपको क्या करना है, वॉल का आपने बोन जो सेट किया, लाइक कौन सा बोन्स है, ये वाला, ये वाला है, ठीक है। अब आपको Starting में जाना होगा इस वाले मॉडल के, देखो इस वाले मॉडल को आपको सिलेक्ट करना है, ये रहा इसका फाइल, इस पे मैंने क्लिक किया, ठीक है। अब मैंने Starting में जाना है, लाइक जीरो पे है, दस से अपनी इसकी वॉल की स्टार्ट हुई थी ना, दस ग्यारह ऐसे, तो दस पे आपको एक बोन सेट करना है, फिर तीन सौ पे जाके आपको इसे थोड़ा सा आगे कर देना है। बताता हूँ किस तरह, लाइक मैं अभी ये आ चुका हूँ तीन सौ पे। तीन सौ पे आने के बाद इससे मैं बस सिंपल सा इस पर क्लिक किया, मैं Starting में आता हूँ, जीरो पे की फ्रेमिंग देनी होगी मुझे, ये जीरो पे मैंने की फ्रेमिंग दी, एक दस पे देते हैं। अब आगे चलते हैं हम, हमें तीन सौ पहुँचना है। सो ये देखो, ये जो ऊपर इसके बोन्स वगैरह अलग हो गए हैं, इसको आप नोमैड एप्लीकेशन में जाके एक कर सकते हो, ज्वाइन कर दोगे, आपका ये भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाने वाला है। लाइक मैं इधर थोड़ा कर देता हूँ, देखो आप, लाइक मुझे इसको थोड़ा सा और आगे करना होगा। देखो ये चल रहा है ना, इल्यूजन पैदा करना है यार कि भाई हाँ बंदा ये चल रहा है, आपका ये जो एनिमल है चल रहा है। देखो इल्यूजन बस पैदा होना चाहिए। देखो मैं इसे थोड़ा सा और आगे कर देता हूँ। अब देखो आप, देखो ये चल, आप इसमें और ज़्यादा बोन्स ऐड करके और ज़्यादा की फ्रेमिंग ऐड करते तो काफ़ी ज़्यादा बेटर लगता है। अब देखो यहाँ तक आप लोगों को समझ आ गया, यहाँ से अब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि आपको सीन कैसे क्रिएट करनी है, क्योंकि वो मैंने पहले ही से आपको सिखा दिया है। अब इसे don't save करता हूँ, होम पे चलता हूँ। अब मैं आपको सिखाता हूँ आप एडिटिंग कैसे करोगे। जी हाँ, एडिटिंग का भी बता देता हूँ, फिर यहाँ पर कोर्स को हम ख़त्म करते हैं। अब सिंपल से मैं तो पावर डायरेक्टर को यूज़ करता हूँ, सो मैं उसी को ओपन करने वाला हूँ, उसी में आपको बताने वाला हूँ भैया कैसे क्या क्या सिस्टम होता है। बट अगर आप जैसे प्रोफेशनल कोई बी एफ एक्स वगैरह करना चाहते हो, सो आप अलाइट मोशन का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं इधर देखो, अब मैं इधर पहले क्या करता हूँ, इधर से मैं इसके वीडियोस में नहीं जाना है हमें, ट्यूटोरियल्स पे भी नहीं जाना है, प्रेफरेंस को मैं लैंडस्केप कर देता हूँ, जो कि ज़रूरी है यार, क्योंकि लैंडस्केप में स्क्रीन रहेगी तो आप लोगों को भी समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, प्लस अच्छा लगेगा, मज़ा आएगा सीखने में। चलो प्लस पे आ चुका हूँ। अब अपनी जो वीडियोस हमने उसमें रेंडर की है वो वीडियोस इसमें लेकर आनी होगी। सो आपकी गैलरी में डायरेक्ट सेव हो चुकी होगी, उसे आप यहाँ पर ले आओ। उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं क्या होता है। सो देखो ये रही अपनी सारी वीडियोस। पहली अपनी थी, कौन सी थी, काफ़ी सारी। पहली अपनी ये हो गई, दूसरी ये हो गई, तीसरी ये हो गई एंड चौथी ये हो गई, ठीक है। बट इसमें थोड़ा अलग अलग हो गया है। पहले तुम इसके पीछे जाओ, फिर तुम इसके पीछे जाओ, फिर तुम इसके पीछे जाओ। अपनी टोटल 45 सेकंड की क्लिप बनी, बट इसमें भी कुछ ना कुछ अपने को कट करना होगा। देखो देखो ये चलता हुआ आ रहा है, इसने इधर देखा था, यहाँ से घूमा था, अब यहाँ पर हमें इसे कट करना होगा, क्योंकि यार अपने को पूरा लॉन्ग नहीं चाहिए। यहाँ से थोड़ा कट करते हैं। अब देखो अब ये सेकंड वाला सीन शुरू होगा। अब सेकंड वाले में ना आपको इफेक्ट देना होगा, लाइक क्योंकि चेंज हो रहा है ना सीन। ये देखो ये हो गया। अब मैं एक बार प्ले करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ये लिया मैंने, देखो ये हुआ, ये देख रहा है, ठीक है। अब ये इधर से घुमा है, अब नेक्स्ट सीन पे ये आएगा, ये इधर से चलता हुआ आ रहा है, चलता हुआ आ रहा है कैमरे के जहाँ तक चलता हुआ आया है यहाँ से आपको करना है। अब इसे आपको कट करना होगा वापस से। अब अपने हिसाब से जितना स्लो कर दो, लाइक स्लो वगैरह करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। मैं अब उसमें आपको नहीं बताऊंगा भैया कितना स्लो करना है, क्या स्लो करना है, कैसे होगा। अब मैं इसे थोड़ा सा इसके पीछे जाके ना इधर से भी कट करने वाला हूँ, because ये खड़ा था, ठीक है।
क्योंकि ये खड़ा था, मुझे खड़ा हुआ सिंपल सा नहीं चाहिए। अब यहाँ से मैं इसे डिलीट करता हूँ। अब इसमें भी इफेक्ट को मैं दे देता हूँ, लाइक मैंने इस इफेक्ट को देना है। ओके हो चुका है। अब इधर से ना थोड़ी सी मैं इसकी स्लोमो करने वाला हूँ यहाँ पर मैं, क्योंकि एंट्रेंस ना स्लोमो भी रहेगा तो बढ़िया लगेगा यार, कोई दिक्कत नहीं अपने को। इसको मैं हल्का सा कर देता हूँ स्लोमो। अब देखो लग रहा है, ठीक है, कोई भी दिक्कत है, कोई भी परेशानी, कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी नहीं हो रही है, सब कुछ ओके है। देखो ये हो चुका है। अब नेक्स्ट पे देखो ये आ रहा है। अब नेक्स्ट पे ये अपना ये ओपन करता है गाड़ी को, ये अंदर जाके बैठ जाता है। देखो यहाँ पर ये सीन खत्म होता है। अब यहाँ से अपने को नवी सीन देखने को मिलती है। तो यहाँ पर आपको इफेक्ट का यूज़ कर सकते हो, लाइक ये हो चुका। दिखाता हूँ यार एक बार पूरा वापस से प्ले करता हूँ, देखो अब कैसी लग रही है। हमने शॉर्ट मूवी देखो prisma 3D के अंदर बनाया, पैंतालीस सेकंड की, कितनी ज़्यादा औसम लग रही है, एकदम रियल लग रही है। देखो इसमें आप बैकग्राउंड म्यूजिक कोई लगा दो, एटीट्यूड म्यूजिक, तो काफ़ी ज़्यादा औसम लगेगी। ये खोला इसने, ये गाड़ी के अंदर बैठ चुका है। अब देखो ये हो चुका है। अब यहाँ पर ये क्या हुआ, इफेक्ट आया। अब देखो गाड़ी चल रही है। बाकी मैंने जिस जिस तरीके से आपको सिखाया है उस उस तरीके को और ज़्यादा एडवांस करके आप और ज़्यादा बेटर वीडियोस बना सकते हो। लाइक बैकग्राउंड जो मैंने ऐड करना सिखाया था उसको ऐड करके आप और बेटर कर सकते हो। सो भाई अपना कोर्स यहाँ पर होता है फिनिश। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और हाँ ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वैसे हम एक फेसबुक का कोर्स भी लाने वाले हैं, यूट्यूब का कोर्स भी लाने वाले हैं, जो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं, जिसमें आप सीख के यूट्यूब से पैसे अर्न कर सकते हो कि यूट्यूब पे काम कैसे करना है। देखो यूट्यूब पे वैसे आपको इसकी बहुत सारी वीडियोस मिल जाने वाली है, बट उसमें से कोई भी एक भी बंदा ऐसा नहीं होगा जो आपको सही मेथड बताएगा कि भैया वर्क कैसे करते हैं, टैग कैसे लगाना है, डिस्क्रिप्शन कैसे लिखना है, वीडियो कैसे अपलोड करनी है, वीडियो की एसईओ भी करते हैं। आप लोग को पता है वीडियोस जब हम रेंडर करते हो तो उसकी भी एसईओ होती है, सो उसको एसईओ वगैरह कैसे करते हैं, ए टू जेड जो जो चीज़ें हमें चाहिए होता है ना यूट्यूब पे सीखने के लिए, सो उसका भी कोर्स लाने वाला हूँ। वो भी हो सकता है पाँच से छः घंटे का कोर्स हो, सो उसमें पूरी बारीकी समझाऊंगा भैया वर्क कैसे करते हैं, कैसे क्या क्या होता है, सब कुछ डिटेल से बताऊंगा। वो वीडियो बिल्कुल भी मिस मत करना। बाकी आज की वीडियो आपको कैसी लगी, बाकी ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताना। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अमेजिंग बहुत ही खतरनाक सी एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब अप कर लेना, क्योंकि मैंने अभी तक शायद नहीं बोला। अगर आप बोला चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, जिस जिसने लाइक कर दिया तो thank you so much, जिस जिसने कमेंट भी कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट तो बिल्कुल करो यार, क्योंकि कमेंट से ही हमें जानते मोटिवेशन मिलती है कि भैया आप और बनाओ, इस तरह कोर्सेस और लाओ। सो भाई बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने यहाँ तक हमारे कोर्स को देखा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स। वेट, अभी वीडियो थोड़ी ना खत्म हुई है, अब तो मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो आपके आगे काम आने वाली है animation में। देखो इसमें मैं अब मैं बताऊंगा आपको, पहले एक मॉडल कुछ 3D में कन्वर्ट करके दिखाने वाला हूँ। लाइक कुछ animation का जैसे लाइटिंग में दिखाया था ना, वैसे कुछ अल्ट्रा लेवल की मैं लाइटिंग आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। हाँ अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, क्योंकि अभी मैं एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाला हूँ जिसमें आपको पहले से कुछ कैरेक्टर्स देखने को मिल जाता है जिनका आप यूज कर सकते हो अपनी animation वीडियोस में। और हाँ, आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें आप अपना कैरेक्टर भी डिजाइन कर सकते हो, लाइक कोई मॉडल डिजाइन करना है तो वो भी कर सकते हो। टेक्सचर वगैरह कहाँ से डाउनलोड करना है ये भी आप लोगों को बताऊंगा, टेक्सचर कैसे बनता है ये भी बताऊंगा, और की फ्रेमिंग जो कॉपी पेस्ट का मैंने बोला था ना, उसको भी चलो आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ, तो वो कैसे होता है ये भी आपको लोगों को बता देता हूँ। इसमें फाइटिंग सीन कैसे क्रिएट करना है मेरे ख्याल से ये तो आप लोग को पता चल ही गया होगा, क्योंकि कार animation देखकर आपको आधा ज़्यादा चीज़ें तो समझ आ ही गया कि भाई करना कैसे है। और एक अर्थ animation भी आप लोगों को छोटी सी क्रिएट करके दिखाने वाला हूँ। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले मैंने न्यू पे गया हूँ, इधर मैं नीचे एक प्लेन ले लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने प्लेन सा ले लिया है, इसकी साइज को पहले मैं इंक्रीज कर लेता हूँ। ओके, इतना ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करता हूँ। अब इसमें टेक्सचर हम वही वुड का यूज करने वाले हैं। टेक्सचर देखो आप लोग क्रोम से डाउनलोड कर लेना जिस टाइप का भी टेक्सचर चाहिए। बाकी आप लोग को जैसे कोई मॉडल बना रहे हो, ठीक है, उसमें टेक्सचर देना है, सो आपको उसी एप्लीकेशन में टेक्सचर देने का ऑप्शन मिल जाता है, सो आप वहां से दे सकते हो। बाकी देखो आईफोन वगैरह भाई ने लिया हुआ है, <laughs> ठीक है। तो ये रहा अपना, ये देख सकते हो भाई, ये आ चुका है टेक्सचर। अब इसके नीचे मैं देने वाला हूँ थोड़ा सा रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन क्यों देने वाला हूँ, क्योंकि हम जिस टाइप की बनाने जा रहे हैं ना, आप भी बोलोगे वाओ सुपर, इस तरीके का हमने नहीं सोचा था कि इस तरीके की भी बनने वाली है। तो इधर मैं एक कार लेने वाला हूँ। बीच में आपको मैंने एक पिक्चर सा दिखाया था, अगर किसी का ध्यान गया होगा तो भैया उसको पता चल जाएगा भाई क्या होने वाला है। तो वो वाली कार में हमने क्या किया था, animation इस तरह किया था, क्योंकि भाई मेरे को पता है काफी लोगों ने कमेंट तो कर ही दिया होगा उस पिक्चर को देखने के बाद। चलो फिर अभी आप लोगों को बता ही देता हूँ कि हुआ क्या था वो और कैसे हुआ था। तो इधर मैं सबसे पहले इसकी साइज को 34 की जगह 1 1 कर देते हैं, because यार देखो थोड़ा बड़ा रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तब हमें लाइटिंग करने में मजा आएगा, प्लस इसकी animation जो रहेगी उसमें भी मज़ा आने वाला है। अब मैं इसे 1 1 कर देता हूँ, लाइक डन, ठीक है, ओके हो चुका है। अब तुम ऊपर जाओ क्योंकि तुम्हारा अभी काम नहीं है, ठीक है, ये हो चुका है 1 1 1 डन। अब देखो इसकी मैं साइज को हल्की से इंक्रीज कर देता हूँ, ओके। अब देखो जब आप कुछ मॉडल जैसे डिजाइन करते हो, दिखाना चाहते हो, तो उसको मेटेलिक सा दिखाना हो, ज़्यादा देखने में बढ़िया लगता है। इसको मैं सेव करता हूँ, होम पे जाके थोड़ी सी लाइटिंग को मैं हाई कर देता हूँ। इससे होगा ये कि भैया थोड़ा देखने में बेटर लगेगा, वरना थोड़ा बेकार लगता है तो अपने को भी अच्छा नहीं लगता यार। मेटेलिक्स है और कुछ लाइटिंग इसमें खास ना हो, सो not good man. अब इधर से जाके पहले मैं चेक करता हूँ, अगर हाई पे है तो बहुत बढ़िया, वरना हाई पे हमें करना होगा। यस, ये हाई पे है, तो वापस हम अपने इस एप्लीकेशन को ऑन करते हैं जो अभी हमने मॉडल को डिज़ाइन किया है। मॉडल किधर गया, यही तो है, ठीक है, इसे ओपन करते हैं अब। ओके, बट ये मॉडल किस तरह हो गया है, ये नहीं अपना मॉडल। होम पे चलो भाई, हमारा मॉडल लगता है हमने सेव किया था बट सेव नहीं हुआ है, हमने डायरेक्ट काट दिया था। कोई बात नहीं, इसी मॉडल में हम सब कुछ कर लेने वाले हैं। वापस से वही अपने वॉकिंग animation को मैं पहले डिलीट करता हूँ। अपने इस कार के जो मॉडल है इसकी मैं साइज को थोड़ी सी इंक्रीज करने वाला हूँ। 60 पे है, वैसे ही पहले की तरह हम इसे 1 1 कर लेते हैं। मेरे ख्याल से इसमें इसकी जो साइज़ है हमने काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जानी वैसी।
बट देख रहे हो ये किस तरह हो गया है <laughs> भाई। ओके डन, ठीक है। इसकी साइज़ देखो, कुछ नहीं छेड़ना है क्योंकि इसमें पहले से मैंने इसकी साइज़ को हैंडेड करके रखा हुआ है। रिफ्लेक्शन वापस हम कर देते हैं, ये रिफ्लेक्शन हम करने वाले हैं, ये इतना मेटेलिक सा, और कार में भी हम रिफ्लेक्ट जरूर करने वाले हैं because देखो कार की रिफ्लेक्शन भी होएगी ना, थोड़ा देखने में बेटर लगता है। अब इसके मैं शीशे को थोड़ा रिफ्लेक्शन देने वाला हूँ। ये अपने शीशे को मैं देखूँ उठ रहा है, ओके शीशे को मैं रिफ्लेक्शन देने वाला हूँ। इधर जाता हूँ, रिफ्लेक्शन में जाता हूँ, इसको भी मैं थोड़ी सी मेटेलिक दे देता हूँ, लाइक ओके। अभी देखो थोड़ा शीशा भी मेटेलिक सा हो गया है। इसके ये वाले जो पार्ट हैं इसको भी मेटेलिक देने वाला हूँ, लाइक ये देखो ये सारे पार्ट को। वापस हम रिफ्लेक्शन पे जाते हैं, इस पर हम थोड़ा कम मेटेलिक देंगे, अगर ज़्यादा दे देंगे तो देखो किस तरह लगेगा, ये बर्फ़ सा जम जाएगा। सो मैं इसे हल्का सा देने वाला हूँ। ओके ये भी डन हो चुका है। अब बात करते हो लाइटिंग सा जो आपने देखा था ना, उससे पहले आप रेंडर में जाओ। रेंडर में जाने के बाद ये देखो आपको नाइट का ऑप्शन देखने को मिलता है, जस्ट इस पर क्लिक कर दो, ये पूरा आपका नाइट हो जाने वाला है। अब आप लाइटिंग लेकर आओ। लाइटिंग लाने के बाद अब देखना आप कितना ज़्यादा औसम लगने वाला है। वो जो आपने सीन देखा था ना, जो मैंने आपको बीच में एक थंबनेल सा दिखाया था, वैसे ही कुछ हमने क्रिएट करना है इसमें भी। अब आप लोग देखो किस तरीके का सीन मैं क्रिएट करने वाला हूँ और इसमें लाइटिंग इफेक्ट भी देकर आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, मतलब कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग वीडियो होने वाली है। सो इसमें भी आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलने वाला है। आपने सोचा था कि आगे भी कुछ होने वाला है, मतलब कि हाई एनिमेशन है, सो आपको मैं काफ़ी कुछ इसमें बताने वाला हूँ जो आपको आगे काम है। लाइक आप एक स्टोरी क्रिएट करने जाओगे तो भाई आपके ये तो रहेगा कि अब यहाँ पर क्या करूँ, कैसे सीन क्रिएट करूँ, लाइटिंग वगैरह का कैसे यूज़ करूँ। सो इसमें आपको समझ आ जाएगा कि लाइटिंग वगैरह का यूज़ कैसे करना है। लाइक मैं इसे कॉपी करता हूँ वापस से, इसे मैंने कॉपी किया है, मैं दूसरे साइड ले लेता हूँ, ठीक है। इसे मैं इस साइड ले लेता हूँ, इसे थोड़ा सा मैं आगे करना चाहूँगा इसे। इसके कलर को मैंने डिफरेंट करना है because जो कलर डिफरेंट रहेगा तो थोड़ा अलग से दो साइड का रहेगा ना तो बेटर लगता है। अब इधर से देखो ये अलग है, ये अलग है। ओके इसकी मैं एक और लेने वाला हूँ, कॉपी करता हूँ, बट इस बार मैं इधर ले जाके इसको मैं वाइट करने वाला हूँ। ओके अब देखो आप लोग किस तरह लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है। इसमें थोड़ी सी रिफ्लेक्शन और लाइटिंग मैं सनलाइट का भी यूज़ करने वाला हूँ। सनलाइट से होगा ये कि ये जो शैडो है इसकी शैडो आ जाएगी, प्लस काफ़ी ज़्यादा औसम लगेगा। अभी मैं आप लोगों को रिजल्ट दिखाता हूँ। ये मैंने किया, इसको थोड़ा सा नीचे करता हूँ और इसकी इंटेंसिटी हम यहीं पर रहने देते हैं, शैडो को इंक्रीज करता हूँ मैं। अब हल्का सा मैं इसे लो करना चाहूँगा। Okay now it's looking very good, wow super, काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है मुझे तो, बहुत लिटरली काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। आप बताओ आपको कैसा लग रहा है। अब मैं आपको एक सिनेमैटिक सीन क्रिएट करके दिखाता हूँ, क्योंकि देखो भाई सिनेमैटिक सीन भी इसमें ऐड हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा औसम लगता है। लाइक मैं क्या करता हूँ, कैमरा एंगल को ले लेता हूँ, इधर से मैंने कैमरा एंगल को लिया है। अब कैमरा एंगल के अंदर मैं जंप इन कर लेता हूँ। अब देखो इसमें मैंने जिस तरीके से की फ्रेमिंग करनी है ना, उस तरीके से आपको भी करना होगा अगर आप सिनेमैटिक सीन एक क्रिएट करने जा रहे हो तो। जैसे कि मैं एक की फ्रेमिंग जीरो पे देना चाहूँगा। अब हाँ, तो सिनेमैटिक सीन क्रिएट हो रही है तो थोड़ा आप की फ्रेमिंग को जो है लॉन्ग रखना, लाइक डेढ़ सौ डेढ़ सौ का की फ्रेमिंग देना, क्योंकि हमने स्लोमो बनाना है, ये नहीं कि स्पीड में करना है। सो मैं डेढ़ सौ या दो सौ के बीच में रखने वाला हूँ। इससे आप लोग खुद रिजल्ट है देखना और आप लोग भी कहोगे वाह, हमने ये नहीं सोचा था कि इस तरीके का भी इसमें होने वाला है। लाइक मैं इसके इधर आ जाता हूँ। अब इसका कार का ये खुल चुका है, मैं मेरे को इसको लगता है डिलीट करना पड़ेगा, बट अभी मैं इधर थोड़ा सीन क्रिएट कर रहा हूँ, इसलिए मैंने इसे डिलीट नहीं करना है। पहले मैं इसे पूरा रोटेट कर लेता हूँ। ओके, अब मैं इसके बोन को पहले डिलीट करता हूँ, क्योंकि देखो ये ओपन सा हो गया है, मुझे बेटर नहीं लग रहा है बिल्कुल भी। मैं पीछे आता हूँ इधर। और हाँ यार, हमने ये लाइटिंग वगैरह को बाद में देनी थी, बट की फ्रेमिंग देखो, जब हम की फ्रेमिंग देते हैं ना तो कोशिश किया करो कि आप मॉडलिंग में जाके लो कर लेना, आप लोगों को बाद में प्रॉब्लम नहीं होगी, वरना <laughs> बाद में लिटरली जैसे अभी ये हल्का सा काम नहीं करता है, सो आपका भी इसी तरह हो सकता है। मैं इसे पहले डिलीट करता हूँ। ओके, इसे भी मैं डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, अब तुम आगे आओ। ये रहे दो की फ्रेमिंग लास्ट वाले, इसे भी मैं हटा देता हूँ। ठीक है, ये हो चुका है। अब एक बार मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखो किस तरह लग रहा है। इसके Starting में की फ्रेमिंग है, इसे भी मैं हटा ही देता हूँ। अब आगे चलते हैं हम, क्योंकि लास्ट में एक की फ्रेमिंग जरूर होगी तभी ये खुला हुआ है गेट, वरना ये लॉक हो जाता। और वैसे भी हमने 200 तक इसकी जो है कैमरा एंगल को सेट कर दिया है, तो हमें 200 से अब 400 तक जाना होगा। उधर क्या होगा कि हम इसके नेक्स्ट कैमरा एंगल को सेट करने वाले हैं। देखो आप जितने बेहतर तरीके से इसमें कैमरा एंगल सेट करने वाले हो, उतनी ज़्यादा अमेजिंग आपकी वीडियो बनने वाली है। मैं थोड़ा सा और आगे चलता हूँ, इधर देखते हैं कहाँ है अपना। भाई कितने लॉन्ग पे मैंने सेट किया है, ये इधर तो है ही नहीं। ओके, आगे देखते हैं। ये देखो ये रहे इसके, मैं इसे भी बंद कर देता हूँ, लॉक कर देता हूँ। ओके डन, तो ये देखो हो चुका है। अब मैं अपनी कैमरा एंगल को देखो 400 तक पहुंच चुके हैं हम, तो 400 पे कैमरा एंगल को प्रेस करता हूँ। देखो अब मैंने कैमरे में अपनी की फ्रेमिंग देनी, तो वापस मैं कैमरे वाले को जरूर सिलेक्ट करूंगा। अगर मैंने वैसी कैमरा एंगल को बिना सिलेक्ट किए अपना मूवमेंट वगैरह दे दिया, सो बिल्कुल भी वर्क नहीं करने वाला है। लाइक मैं इसे थोड़ा सा पीछे करता हूँ, अब हल्का सा मैं इसे नीचे की साइड लेकर जाने वाला हूँ कुछ इस तरीके से। ये थोड़ा सा ऊपर क्योंकि ये ज़मीन पर टच नहीं है। ओके, अब मैं काम करता हूँ, पहले कार को थोड़ा नीचे टच करता हूँ because ये ऊपर के साइड है। कार हल्की सी टच होनी चाहिए। ओके टच है, एक बार प्ले करता हूँ मैं। देखो भाई लिटरली इस तरीके के वीडियो, मतलब सिनेमैटिक सीन आप शूट करते हो, फिर इधर से आपकी गाड़ी से बंदा निकल रहा है, वो उसमें बैठ रहा है, फिर फाइटिंग करने के लिए जा रहा है, तो उसका जो लुक है ना नेक्स्ट लेवल का होता है, देखने में भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है।
मुझे तो भाई बहुत अच्छा लगता है इस तरीके की सिनेमेटिक सीन्स। आपको अच्छा लगता है कि नहीं कमेंट में जरूर बताना। अब मैं दूसरे साइड का करने वाला हूँ, उसके लिए मैंने क्या करना है, एक की फ्रेमिंग इधर लगाना है और ये डायरेक्ट मैं जिस साइड से देने वाला हूँ ना उस साइड को कर देता हूँ। जैसे कि मैंने अब इधर से देना है, अब ऊपर के सीन से इससे मैं सिलेक्ट करता हूँ। अब मैं इसे पीछे की साइड लेकर जाऊँगा तो सिंपल से मैं इधर सिलेक्ट करता हूँ। अब मैं सौ का गैप दूंगा because ये देखो मैंने पीछे का ना थोड़ा सा कट करके देना है। मैं आपको बताता हूँ किस तरह। देखो प्रैक्टिकल चीज़ें होती है, अगर मैं बताते रहूँगा तो नहीं समझ आएगा। प्रैक्टिकल में लिटरली प्रैक्टिकल में आता है भाई कि ये कहने चाह रहा हूँ। लाइक मैं इसे हल्का सा नीचे करता हूँ। अब इधर से क्या करूँगा, थोड़ा सा इसे मैं और पीछे करके, ठीक है, पीछे करके अब रोटेशन अपनी देने वाले हैं। रोटेशन से क्या होगा कि थोड़ा नेक्स्ट लेवल का लुक लगता है। पहले थोड़ा सा मैं इधर ऐसे करता हूँ, अब मैं इसको इस तरीके से कर देता हूँ। ये हो चुका है। अभी प्ले करते हैं, देखो किस तरह लग रहा है। यहाँ पर ट्यूनिंग लगा के प्लस अगर आप अपने कैरेक्टर के साथ कोई animation दे देते हो, बैकग्राउंड तो आप लोगों को पता ही है कैसे आपको सेट करना है, उसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अब ये मैंने कैमरा एंगल को सेट गलत सेट कर दिया था, इसीलिए इस तरीके से हो गया है। अब ये देखो भाई बहुत ज़्यादा औसम लगता है। अब उस वाले कैमरा एंगल को पहले हमें ठीक करना होगा, because देखो उस वाले कैमरा एंगल में हमने क्या मिस्टेक किया है, एक बार चेक करते हैं। क्योंकि वो पूरा रोटेशन हो गया था भाई, वो रोटेशन नहीं चाहिए था अपने को, अपने को सिंपल रोटेशन चाहिए था। अब यहाँ पर कोई ना कोई मिस्टेक तो हुई है जिसकी वजह से पूरा रोटेशन लिया हुआ है। लाइक ये था, इसे मैं डिलीट करता हूँ, वह प्ले करते हैं, फिर देखते हैं क्या सिस्टम आता है। ये डायरेक्ट ऊपर आ गया, इधर हमने सेट नहीं किया ना, रुको, ये तो हमें करना पड़ेगा सेट। इधर मैं लेता हूँ इस वाले एंगल को, ओके। अब देखते हैं की फ्रेमिंग में आपको या पचास का देना है या सौ का देना। देखो दो सौ बहुत दूर होता है क्योंकि हमने बीच में भी कोई animation देना होता है, जैसे कि पूरा घूम गया है ना, इधर अपने को अब सेट करना होगा इसके साइड साइड में। लाइक मैं तीन सौ बीस पे जाता हूँ, अब इतनी दूर हमें थोड़ी ना जाना है यार। अब सिंपल से मैं एक की फ्रेमिंग इधर देता हूँ ऐसे में, अब चेक करते हैं, बहुत दूर हो जाता है, ऐसे हम की फ्रेमिंग देते हैं बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाता है, तो इसलिए पचास या सौ का दिया करो। काफ़ी बार होता है कि हम एक्यूरेट नहीं सेट कर पाते क्योंकि एंड्रॉइड animation करें। देखो ये पूरा एक्यूरेट हुआ है ना, अब यहाँ पर ये वापस जाने लग गया, तो मैं इधर क्या करने वाला हूँ, अब इधर चार सौ पे जाके ना मैं थोड़ा सा इसको वहाँ पर वापस से सेट कर देने वाला हूँ। लाइक ये इधर था, वो घूम के गया था ना, तो सिंपल सा मैं इसे ऐसे कर देने वाला हूँ। अब देखो आप, मैं एक बार प्ले करता हूँ, मेरे ख्याल से सेट तो हो चुका होगा। वो दूर जो रोटेशन जाके आया था ना वो नहीं होने वाला है। अगर वो हो रहेगा तो हमारे पास एक और सोल्यूशन है, हमने उसके साढ़े चार सौ या साढ़े तीन सौ पे एक की फ्रेमिंग दे देनी है। तो देखो ये गया, अब ये थोड़ा रोटेशन में जाके ले रहा था, सो मैंने इधर एक की फ्रेमिंग देना है। लाइक इतनी दूर गया था ना, तो हमने ये ऐसे में जाके एक की फ्रेमिंग दे देनी है।
तो मैंने इधर एक की फ्रेमिंग दे दी है। अब देखो आप किस तरीके का आने वाला है, मतलब कि एक ब्लर और एक इफेक्ट की तरह होने वाला है जो हम किसी अलग से animation ऐप में देते हैं वो इसी में हो जाएगा। अ, देखो अभी क्या होता है, ये सेट हो चुका है। ये इधर से मूव लिया, ये दूसरी साइड से मूव लिया, ये वापस से आया, अभी पीछे से मूव हुआ। देखो इस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद रेंडर करने के लिए सिंपल से आपको पता है रेंडर वाले ऑप्शन पर जाके रेंडर कर सकते हो। मैं एक बार इसकी एक इमेज आपको रेंडर करके दिखाता हूँ किस तरीके से लगती है। लाइक मैंने इधर सिलेक्ट करना है, इस तरीके का देखते हैं। देखो ये थोड़ा मुझे बहुत ज़्यादा औसम लग रहा है, इतनी इतनी चीज़ को हम लेते हैं रेंडरिंग में। अब मैं सिंपल सा इधर जाता हूँ, फिर रेंडर वाले ऑप्शन पे जाता हूँ, फिर रिमूव वाटरमार्क, स्क्रीनशॉट पे जैसे क्लिक करूंगा तो देखो मुझे कुछ ऑप्शंस आ जाने वाले हैं। फिर इधर से मैं अपने थंबनेल के लिए एक स्क्रीनशॉट भी निकाल सकता हूँ। लाइक जैसे हम animation बना लेते हैं, अब हमें चाहिए कि इसी के अंदर को कोई थंबनेल हमें यूज़ करना है। सब ये स्क्रीनशॉट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है ना, दिखाता हूँ मैं आपको। थ्री डी इम्पोर्ट पे चला गया हूँ, बैक आता हूँ। ओके बैक आ जाओ, से बैक आ चुके हैं। ये देखो रेंडर वाला ऑप्शन है। रेंडर वाले में आपको देखो जो देखने को मिलता है ना स्क्रीनशॉट वाला, जस्ट आपको इस पे क्लिक करना है तो आपके स्क्रीनशॉट वाले कुछ ऑप्शंस आ जाएंगे कि आपने कहाँ सेव करना है, गैलरी में करना है या किसी ऐप के थ्रू करना है। तो मैं तो रिकमेंड करूंगा आप किसी ऐप के थ्रू कर लेना। उससे क्या होता है कि उससे क्या होता है कि आप उस ऐप में भी कुछ एडिटिंग कर सकते हो। अब मैं आपको नोमैड एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ कि नोमैड एप्लीकेशन में आप कैसे करेक्टर को डिजाइन कर सकते हो। बेसिक्स बताऊंगा, उसमें कुछ टूल्स के बारे में बताऊंगा, बस एडवांस के लिए आपको ट्यूटोरियल कुछ प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग मेरे से कमेंट में मांग लेना, मैं आप लोग को वहीं दे देने वाला हूँ। या मैंने कमेंट में कुछ लिंक्स प्रोवाइड कर देने हैं, उसके थ्रू आप देख सकते हो। आपको जो भी दिक्कत आ रही हो तो मैंने लिख भी देना कि भाई ये इसकी वीडियो इसकी वीडियो है, सो आपको वहां से पता लग जाने वाला है। सो, उस एप्लीकेशन को यूज़ करने से पहले मैं आपको थोड़ा अर्थ की animation दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं इंपोर्ट वाले ऑप्शन में जाके अपने अर्थ वाले मॉडल को ले आता हूँ। ये जो मॉडल है मैंने सिंपल सा Rig Model से डाउनलोड किया हुआ है, बट नोमैड में आप इस तरह के मॉडल्स भी क्रिएट कर सकते हो। थोड़ा सा टाइम लगेगा बट ये भी क्रिएट हो जाने वाला है। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये रहा 23 अर्थ। सो इधर से ये रहा अपना ऑब्जेक्ट, इसे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। एक एफ बी एक्स पी है टू के में, इसको देखते हैं ये वर्क करता है कि नहीं। सो ये आ चुका है, इसमें मैं टेक्सचर दे देता हूँ। उसके बाद मैं आपको ये मॉडल दिखाता हूँ ये किस तरीके का लगता है। बहुत ही ज़्यादा औसम मॉडल है सच में। आप इसे देखोगे तो बोलोगे भाई इस तरीके के टेक्सचर और इस तरीके के मॉडल आपने कभी नहीं सोचा होगा, इसमें भी आ सकता है। सो देख सकते हो। अब, अब इसमें जैसे आपने रोटेशन वाला मूवमेंट देना है तो सिंपल से मैं इस पर एक बार क्लिक कर देता हूँ और आगे जाता हूँ। मैं थोड़ा सा स्क्रीन को आगे कर देता हूँ, इधर से मैं हल्का सा रोटेट करता हूँ। ये मैं रोटेशन कर चुका हूँ, इसे सिलेक्ट कर देता हूँ। आप देखो ये रोट कर रोट, ये देखो ये रोटेट कर रहा है ना। अब मैं लाइटिंग इधर सिलेक्ट कर देता हूँ, रुको लाइटिंग दे देता हूँ। सबसे पहले मैं ये लाइटिंग पे आ चुका हूँ, लाइटिंग को मैं पीछे करता हूँ और इधर मैं सनलाइट कर देता हूँ। ओके, इसको मैं थोड़ा सा इस तरीके से कर देता हूँ जैसे कि अपना सन होता है। ओके, ये हो चुका है। अब देखो आपका ये किस तरह लग रहा है। इस तरह कुछ मॉडल्स आप भी डिजाइन कर सकते हो। मैं आपको अपना इंडिया तो दिखा दूं, देखो ये रहा अपना इंडिया जो छोटा सा है, ये देख सकते हो।
हाँ बट अपने को ये पूरा स्टेट चाहिए, यहाँ से ये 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 ये, ठीक है, ये पूरा चाहिए अपने को। <laughs> ओके, ये देखो अपना ये इंडिया ये रहा। बाकी आप देख सकते हो मैप में और भी चीजें हैं, ये सारे मॉडल्स आपको वहां पर मिल जाएंगे। अब बात करते हैं कॉपी पेस्ट वाला सिस्टम कैसे होता है। तो कॉपी पेस्ट का भी मैं आपको इसी में सिखा देता हूँ कैसे होगा। सबसे पहले मैं इसके लिए एक क्यूब का यूज करने वाला हूँ। क्यूब को मैं इधर ले आ देता हूँ। अब देखो क्यूब को क्या करने वाला हूँ मैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे कुछ ऐसे करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं उसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं, कॉपी पेस्ट का यूज़ करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं ये देखो इसको मैं नीचे करता हूँ, एक की फ्रेमिंग मैं इधर लगाता हूँ, एक की फ्रेमिंग मैं ट्वेंटी पे लगाता हूँ, फिर एक की फ्रेमिंग मैं सिक्सटी फोर्टी पे लगा देता हूँ, फिर नीचे करता हूँ, फिर ऊपर करता हूँ मैं इसे। ओके, देखो ये हो चुका है। अब क्या करना है, देखो आपको सिंपल से वापस अपने मॉडल पे क्लिक करना है। फिर क्या करना है, इसे लॉन्ग प्रेस करके रखना है। ये जो है ना आपका, आपने ये जो लिखा हुआ है इसे लॉन्ग प्रेस करके रखना है। फिर जहां जहां ये देखो ये रेड वाला है बॉक्स, इसे सिलेक्ट करके रखना है। देखो मैंने ये भी इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, वेट गलती होगी, वापस पीछे चलते हैं। वापस मैं जीरो पे चलता हूँ, एक इधर सेट करता हूँ की फ्रेम, फिर ट्वेंटी पे जाके ऊपर, फिर फोर्टी पे देखो ये फोर्टी पे नीचे, सिक्सटी पे ऊपर, ठीक है। अब मैंने क्या करना है, वापस इसे सिलेक्ट करना है, फिर जीरो से क्या करना है, कॉपी करना है। इसे लॉन्ग प्रेस करके रखा है एक, फिर देखो ये नेक्स्ट वाला आपको क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है और कहीं नहीं क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक किए, फिर नेक्स्ट, फिर सिक्सटी पे क्लिक हो चुका है। अब आपको सिंपल से कॉपी वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। तो मैं कॉपी वाले पे क्लिक कर देता हूँ। देखो सिक्सटी तक अपना की फ्रेम कॉपी हो चुका है। अब क्या करना है, आपको थोड़ा सा आगे चलना है। उसके बाद अब जैसे कि सिक्सटी एटी आ चुका है, तो एटी पे मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। एटी है, इसे मैं यहाँ पर पहले पेस्ट कर देता हूँ। ये पेस्ट कर चुका हूँ। अब देखो यहाँ से की फ्रेमिंग अपनी पेस्ट हो चुकी है। अपने सिर्फ सिक्सटी की फ्रेम तक animation था बस। देखो अब देखो सिक्सटी से आगे हो चुका है। अब मैं वापस से इस पर क्लिक करता हूँ, देखो ये आगे भी आ चुका है, जबकि हमने इधर सेट नहीं किया था। ये वन थर्टी नाइन पे है, मैं देने वाला हूँ वन सेवेंटी पे दे देते हैं। इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ। देखो जैसे मैं पेस्ट करूंगा इधर भी ये पेस्ट हो जाने वाला है। सिंपल से मैं इधर क्लिक करके रखा, कुछ देर इधर की फ्रेमिंग पे क्लिक पेस्ट कर दूंगा। देखो इधर भी पेस्ट हो चुका है, ये फिर से आगे चला गया की फ्रेमिंग। अब मैं वापस से देखो जैसे कि ढाई सौ पे कर देता हूँ, एक ऐसी लॉन्ग प्रेस पेस्ट कर देता हूँ, इधर भी की फ्रेम पेस्ट हो गया। अब देखो कितनी लॉन्ग animation होगी है। इस तरह आप कॉपी पेस्ट करके लॉन्ग animation भी कर सकते हो, जैसे कि मैक्सिमम animation आप लेकर आ सकते हो। तो इसी तरीके की जैसे कि मैक्सिमम animation जो होता है उसकी आप लेकर आते हो ना फोल्डर, तो उसमें तीन या चार सेकंड की होती है, सब कॉपी पेस्ट करके उसे भी लॉन्ग कर सकते हो। चलो अब मैं आपको दिखाता हूँ आप टेक्सचर कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो टेक्सचर डाउनलोड करने के लिए आपको जैसे भी टेक्सचर चाहिए सब क्रोम का यूज करो यार, क्रोम का पिक्सा वेब पिक्सल जैसी वेबसाइट पे यूज कर सकते हो। बट मैं सिंपल सा डायरेक्ट डाउनलोड कर लेता हूँ क्योंकि मैं टेक्सचर यूज कर रहा हूँ, वापस कहीं पर अपलोड नहीं करना है। लाइक मैंने ग्रास का टेक्सचर डाउनलोड करना है, सो the simple सा मैं लिख देता हूँ ग्रास। देखो ग्रास, फिर टेक्सचर लिख देना इसके पीछे को T A X T U R E, इधर मैं लिख दिया हूँ। अब देखो जैसे मैं लिखता हूँ तो मेरे सामने काफी सारे टेक्सचर्स आ जाने वाले हैं जिनका मैं यूज कर सकता हूँ। फिर मैं इमेज वाले ऑप्शन पे जाता हूँ। इसके बाद आपको प्रोसेस पता है क्या करना है, इसे डाउनलोड सिंपल सा कर लेना।
अब बात करते हैं कि आप मॉडल्स को कैसे डिजाइन कर सकते हो, कैसे बना सकते हो। सो उसके लिए मैं जिस एप्लीकेशन का यूज करने वाला हूँ ये आपको प्ले स्टोर पे तो मिल जाएगा, बट इसके लिए बोलेगा भैया पेमेंट तो मतलब कि पैसे लगने वाले हैं। इसका मैं आपको क्रैक वर्जन प्रोवाइड कर दूंगा। उसके लिए मैं उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल से मेरे इंस्टाग्राम पर आ जाना, मुझे बोल देना कि भाई मुझे ये नोमैड एप्लीकेशन चाहिए। सो आप इसका लिंक दे दो, मैं उधर से फिर मैं आपको प्रोवाइड कर देने वाला हूँ। देखो ये जो कैरेक्टर आप इस तरह के कैरेक्टर्स इसमें डिजाइन कर सकते हो, बट मैं आपको सिंपल से पहले कुछ ऐसे टूल्स के बारे में सिंपल ही बता देने वाला हूँ और कुछ नहीं। मैं पहले इसके हर एक मॉडल को अलग करके आपको दिखाता हूँ। इसके हर एक मॉडल को ना अलग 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 तरीके, इसके हर एक मॉडल को अलग अलग करके डिजाइन किया गया है। लाइक देखो इसके आईज अलग हैं और बाकी के पार्ट है, ये देखो इसके ये भी पार्ट अलग हैं, इसके इस पार्ट को भी अलग किया गया है, इस पार्ट को भी अलग किया गया है, देखो इसके ये वाले पार्ट को भी अलग किया गया है। हर पार्ट को अलग तरीके से आप इसमें डिजाइन किया जा सकता है। देखो इसमें आप कलरिंग भी दे सकते हो, टेक्सचर भी बना सकते हो। टेक्सचर के लिए आपको मैं दिखाता हूँ कहाँ से बनता है। इसको मैं पहले कैंसिल करता हूँ। सिंपल से देखो ये आपको देखने को मिलता है ना एक पेंट वाला ऑप्शन, उधर से टेक्सचर वगैरह डिजाइन किया जाता है। नीचे आप स्क्रॉल करोगे, लाइक मैं इस पर क्लिक करता हूँ, एक मॉडल पे मैंने क्लिक किया, नीचे आप पेंट वाले पे चलते हैं। अब सिंपल से मैं इधर क्लिक करता हूँ, ये देखो इसके टेक्सचर वगैरह को आप इधर से बना सकते हो। बाकी के देखो इधर और भी सारे ऑप्शंस देखने को मिल सकते हैं, बाकी इधर और भी ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जिनका आप यूज कर सकते हो। पहले मैं इधर सब कुछ डिलीट कर देता हूँ, आपको कुछ टूल्स के बारे में बेसिक सी नॉलेज दे देता हूँ, ठीक है। बाकी एडवांस के लिए आप मेरे से लिंक मांग लेना, मैंने इसकी वीडियो पहले से बनाई हुई है, उसमें आपको बता दूंगा कैसे क्या होती है। अगर इसी में बताने बैठा तो इसकी भी दो तीन घंटे की वीडियो आराम से बन जाने वाली है। तो मैं सिंपल सा बेसिक नॉलेज इसमें दे देता हूँ। देखो इसमें अपने को काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। लाइक आपने मॉडल बना लिया तो इधर से आप जिस भी फॉर्मेट में डाउनलोड करना चाहते हो, ओबीजे या जीएलटीएफ, इधर से आप ओबीजे फॉर्मेट ले जाके उधर सिंपल सा पेस्ट कर देना। मैं आपको दिखाता हूँ यार, एक मॉडल इधर क्रिएट करता हूँ, उसके बाद लेकर चलते हैं। स्क्रॉल करता हूँ नीचे, अपने पास कुछ मॉडल्स होंगे इसमें जो दिए होते हैं। लाइक ये देखो, ये देखने को मिल रहा है ना आपको न्यू, तो मैं न्यू पे क्लिक करता हूँ, इसे सिंपल सा क्लिक कर देता हूँ। देखो आ चुका है ये। अब इसी मॉडल को मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ, इधर कुछ टूल्स हैं। लाइक ये देखो, ये जो क्ले है इसे आप देखो कुछ इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। इधर साइड में आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इधर मतलब दोनों साइड आपका होगा, बट मैं सिंपल सा एक साइड करने वाला हूँ। अब देखो ये हो गया, इस तरीके का ऑप्शन होता है। ये जो नेक्स्ट वाला है, जैसे कि आप कलरिंग वगैरह करते हो ना, ये उसके लिए बाहर निकालने के लिए होता है। तो हमने उधर देखो एक सिलेक्ट करके रखा था, ये देखो जो सिलेक्ट किया हुआ है ना, इसलिए कलर हो रहा है। अगर हम इसे हटा देंगे तो कलर नहीं होगा। अब सिंपल से मैं नीचे देखो ये आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आप तीखा सा कुछ निकालने वाले होते हैं तो कुछ ही इसलिए होता है। मैं इसको थोड़ा सा बैक करता हूँ, इसको आप दो बार यूज करोगे तो आपको पता चल जाने वाला है क्या सिस्टम है। इसकी साइज को मैं कम कर देता हूँ। साइज को देखो आप इधर से कम करते हो, साइज हो गया, बाकी इसकी जो ये साइज है, इंटेंसिटी वगैरह आप इधर से कम करते हो। लाइक ये देखो, ये तीखा सा हल्का सा मैंने निकाल दिया है। मैं एलियन सा थोड़ा बना देता हूँ कुछ आपके लिए, लाइक इधर भी थोड़ा सा निकाल देता हूँ।
देखो मैं वैसे ही सिंपल से बना रहा हूँ, बाकी आप इसका एक्यूरेट कैसे बनाना है, कैरेक्टर कैसे डिजाइन करना है वो आप लोग वैसे सीख जाने वाले हो। आइज जैसे ड्रॉ करना है तो सिंपल से मैं इधर क्लिक करता हूँ, ये आइज के लिए आप ऐसे कर दो इसके अंदर का, ठीक है। फिर इसके अंदर एक छोटा सा क्या करना, आप स्पेयर डाल देना, आपका फिर ये आइज भी क्रिएट हो जाने वाला है। इधर कलरिंग वगैरह कर देना तो आपका ये सेट हो जाने वाला है। अब देखो आपने क्या करना है, इतना होने के बाद नीचे आपको दिखाता हूँ ये स्मूथ का ऑप्शन है, जैसे कि आपने इधर कर दिया, ये थोड़ा भद्दा सा लग रहा है ना, तो इसको आप कर दोगे तो ये स्मूथ हो जाएगा। देखो स्मूथ हो चुका है। इसके नीचे भी ऑप्शन देखने को मिलता है, लाइक ये मस्क का हो गया, ठीक है। इस पर क्लिक करते हो तो ये थोड़ा क्ले वगैरह का होता है, ये आपको ऐसे नहीं समझ आएगा, आप जब करोगे ना तो आपको खुद समझ आने वाला है। ये जैसे कि हम कलर करते हैं ना तो डिफरेंट वाला मकसद है, तो इसके नीचे वाला दिखाता हूँ, ये वाला ऑप्शन, इसमें जस्ट क्लिक करता हूँ देखो, और फिर इसके नीचे देखो ये जो ऑप्शन है, इधर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सो इसके लिए होता है ये, मैंने जैसे ही क्लिक किया तो पूरे में हो जाएगा, ठीक है। कलरिंग जैसा होता है, हाफ में जैसे ब्लैक सा शाइनिंग वगैरह होता है, ये हो गया। इसके नीचे आता है पेंट का, जैसे कि अब हमने पेंट वगैरह करना है, पहले मैं इसे क्ले को हटा देता हूँ, फिर आपको पेंटिंग का दिखाता हूँ। लाइक मैं इसे पीछे करता हूँ, ओके तुम पूरा पहले हट जाओ। देखो अब ये पेंटिंग आपको मैं दिखाता हूँ, लाइक, लाइक देखो ये हो गया पेंट का, इधर से हमने जो सिलेक्ट किया था ना ये पेंटिंग वाला हो गया, ये देखो, बट हमें इसे नहीं करना है, वापस मैं इसे बैक करता हूँ। ओके, इसका जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन आता है सिंपल सा देखो ये कुछ ऐसे हो जाता है, ठीक है, इरेज वाला मैं इसे हटा देता हूँ। देखो ये हो चुका है, ये हट गया है। ओके रिपोर्ट, देखो ये हो चुका है। अब इसके नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन देखने को मिलता है, लाइक मुझे इधर से इसके अंदर करना है, ठीक है, मैं इस तरफ का करता हूँ क्योंकि इस तरफ का थोड़ा अजीब सा है। मैं इसे लाइक ये थोड़ा अंदर के साइड कर देता हूँ, ये देखो कुछ इस तरीके से है। अब मैं इस तरह का भी जैसे अंदर का कर देता हूँ, लाइक ये देखो ये अंदर का हो गया ना, ये देखो कुछ इस तरीके से करने के लिए होता है। इसका नेक्स्ट वाला है लेयर का ऑप्शन है, लाइक इसके ऊपर अलग से आप लेयर ऐड करना चाहते हो, लाइक ये देखो कुछ इस तरीके से लेयर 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 कुछ इस तरीके से लेयर ऐड करने के लिए होता है। इसका जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये क्ले वाला है, ठीक है। देखो जब आप यूज करोगे तब आपको समझ आने वाला है एक एक चीज कैसे कहाँ पर क्या यूज होगा। मैं तो आपको सिंपल सा बता दे रहा हूँ कि आप ऐसे कर सकते हो, ये चीज ऐसे यूज कर सकते हो। बाकी ये जो आपको कुछ टूल्स देखने को मिलते हैं लाइक ये ये इसके नीचे वाले, सो इनका जितना भी यूज है ये इधर से होता है, ठीक है। इनके इधर ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, सो आप इधर से कर सकते हो। लाइक मैं इधर से थोड़ा ये एक इधर कर देता हूँ। अब इसे जैसे मैं क्लिक करता हूँ देखो एक न्यू ऑब्जेक्ट आ जाता है इधर, ये है, इधर इससे पहले मैं इधर सिलेक्ट करके रखता हूँ। ओके देखो हट गया है। अब मैं जैसे इसको भी गैप करता हूँ, ओके एक कटिंग वाला हो गया ऑब्जेक्ट। अब मैं इसे छोड़ देता हूँ, मेरे को अब नहीं करना है। मैं नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे चलता हूँ। ये होता है फिल वाला ऑब्जेक्ट, जैसे कि मैं इसे ये करता हूँ ऑब्जेक्ट, ये हो गया, ठीक है। ये देखो फिल हो गया ना, जो ब्लैक सा शाइनिंग था, मतलब कि घुमा फिरा के एक अलग अलग एडवांस टूल कर गया है, जिसके मदद से आप अपने जो ये animation है जो आप बना रहे हो मॉडल, वो और ज़्यादा बेटर तरीके से हो सके। ऑटो से मैं पहले हटा देता हूँ। लाइक ये देखो ये हमने थोड़ा सा इसे और बड़ा करते हैं, कुछ इस तरीके शेप निकालने के लिए ये। अब इस मॉडल को मैं prisma 3D में लेकर जाने वाला हूँ, उधर मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। ये देखो हो चुका है। अब इसके नीचे वाला जो ऑप्शन है वापस सेम यार, देखो एक एक चीज़ बस थोड़ा थोड़ा एडवांस है। इसके नीचे वाला भी क्ले हो गया, जैसे कि बाहर से निकाल रहा है। इसके नीचे वाला स्टम्प जो ऑप्शन है ये देखो, इसके अंदर आप और भी मतलब गहराई तरीके से नहीं करते हम कोई मॉडल वगैरह डिजाइन करते हैं, सो उस तरीके का है। अब इसके नीचे वाला भी सेम यही है यार, एक एक चीज़ मतलब एडवांस, हल्का फुल्का एडवांस किया हुआ है। नीचे आपको ट्यूब का ऑप्शन देखने को मिलता है। ट्यूब देखो क्या चीज़ है, मैं आपको दिखाता हूँ। लाइक मैंने इसे सिलेक्ट किया, ये किया, ये किया, ये किया, ये किया, अब देखो ये ट्यूब से आ गया है। इसके नीचे वाला ऑप्शन मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, ये प्लेट वाला ऑप्शन है। जस्ट मैंने देखो ऊपर आपको इसका ऑप्शन देखने को मिलता है, लाइक प्लेट हो गया, क्लोज हो गया, स्टम्प हो गया, एडिट हो गया, स्नाइप हो गया, ये कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं। लाइक मैंने इस पर सिलेक्ट किया, अब मैं सिंपल से इधर सिलेक्ट करके एक बना देता हूँ प्लेट सा कुछ। ये देखो प्लेट सा आ चुका है। कुछ इस तरीके से आप इससे डिजाइन कर सकते हो। अब मैंने क्या करना है, इस मॉडल को ना लेकर चलना है prisma 3D के अंदर, फिर आपको उधर दिखाता हूँ इसका क्या यूज है, तो उसको कैसे सेव करते हैं। बाकी ये देखो इधर आपको ये मेजर करने वाला प्लस इधर उधर ले जाने वाले कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। लाइक आपने इसके साइज को अब छोटा करना है, तो मैं सिंपल से क्या करता हूँ, इसकी साइज को मैं हल्की सी छोटा कर देता हूँ। लाइक ये देखो मैंने इसकी साइज को अब छोटा कर दिया है। अब इसे सेव करने के लिए मैंने इस फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो आपको फाइल का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो अपना फाइल का ऑप्शन आ जाएगा। फिर देखो इंपोर्ट वाले और बाकी के ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। नीचे स्क्रॉल करोगे तो देखो आपको ये GLTF, तो मैं इधर फॉर्मेट ये वाला कर लेता हूँ। आपको कलर के साथ करने की कलर के बिना करना, इधर कुछ ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, तो आप अपने हिसाब से करना। इधर मैं डायरेक्ट इस पर क्लिक कर दिया हूँ। अब ये आएगा कि भैया मैं इधर सेव कर दूँ, सो मैं इधर सेव, चलो इधर ही सेव कर देते हैं। अपना ऑब्जेक्ट का नाम अगर आप चेंज करना चाहते हो तो कर लेना। इधर मैं नोमड लिख देता हूँ, नोमड मॉडल। सो इसे मैं अब डन कर दूंगा और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। सो अपना मॉडल हो चुका है सेव। इधर से मैं करता हूँ इसे क्लोज। अब चलते हैं अपने prisma 3D application के अंदर। ये देखो अपने इधर ही मैं इस मॉडल को लेकर आने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इधर चलता हूँ, फिर 3D import पे चलता हूँ, उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। अपना मारियो वाले में था ना, तो बैक आते हैं, इधर नहीं होगा। मारियो वाला फोल्डर ये रहा। नीचे स्क्रॉल करते हैं, कहाँ गया, licence HDR Nomad, okay I think save नहीं हुआ है वो, तो मुझे वापस सेव करना पड़ेगा। वापस हम उधर ही चलते हैं। ये रहा अपना मॉडल, वापस से सेव वाले ऑप्शन पे गए, export object, Mario, Mario Spiderman, ठीक है। ये देखो ये रहा अपना मॉडल, बाहर है ये, अंदर नहीं सेव है। ये रहा अपना मॉडल, जस्ट मैं इस पर क्लिक करता हूँ। देखो इंपोर्टिंग 3D model, ये आपका नोमड का एप्लीकेशन जो आप नोमड में बनाते हो, सो वहां से आप डाउनलोड करके इधर ले आ सकते हो। उसके बाद अपने हिसाब से उसे एडिट कर सकते हो। ये जैसे इंपोर्ट होता है उसके बाद मैं नेक्स्ट प्रोसेस बताता हूँ क्या होने वाला है। कलरिंग आपको नोमड एप्लीकेशन में करना होगा। prisma 3D में डायरेक्ट फुल बॉडी कलर होता है, तो ये डायरेक्ट होने वाला है, ठीक है। तो इधर से कुछ भी नहीं होता है। मैं आपको बाकी कुछ ट्यूटोरियल्स दिखा देता हूँ जो नोमड एप्लीकेशन के हैं। वीडियो में चला देता हूँ, बस ट्यूनिंग के साथ है और कुछ नहीं। और कुछ एप्लीकेशन का जो मैंने आपको बताया था ना एआई के थ्रू होता है, सो उसकी भी मैं एक वीडियो प्ले कर देता हूँ, वो वाली वीडियो आप देखो कैसी है। बाकी देखो अपना मॉडल आ चुका है, मॉडल को पहले मैं इधर आगे करता हूँ, ठीक है। ये रहा अपना मॉडल, यही हमने डिज़ाइन किया था ना उधर, देखो ये अपना कुछ मॉडल हमने उधर डिज़ाइन किया हुआ था। तो कप वगैरह आप उधर बना के काफ़ी काफ़ी सारे मॉडल्स बन जाते हैं यार। अगर आपको खुद से बनाना है आप मॉडल बना के भी अर्निंग जनरेट कर सकते हो, ठीक है। चलो मैं आपको अब वीडियो प्ले करके दिखा, वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट में जरूर बताना। अगर आपको इसकी फुल ट्यूटोरियल चाहिए तो मुझे कमेंट कर देना। वैसे कमेंट में मैंने सबकी लिंक प्रोवाइड की हुई है, तो आप उधर से डायरेक्ट वीडियो को प्ले कर लेना और देख आपको वीडियो कैसे लगती है ये कमेंट में बताना मत भूलना। तो मिलता है अपनी नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में। आज का कोर्स इतना ही, अब अपना कोर्स यहाँ पर फिनिश होता है। अब आप आराम से मेरे को कमेंट में बताओ कि आपको कैसा लग रहा है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलता है अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।
वाला हूँ 3D animation video बनाना, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कैसे आप एआई की मदद से 3D animated videos create कर सकते हो, वो भी अपने एंड्रॉइड में। लोगों ने इसे बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बना के रखा है, बट मैं आपको एक ऐसा मेथड बताने वाला हूँ जिसे आप बहुत ही ज़्यादा आसानी से बना लोगे। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो, एप्लीकेशन को जैसे ही आप ओपन करते हो तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलने वाला है। ये जैसे ही आपका ओपन हो जाता है उसके बाद आपको क्या करना है, अलो कर देना है जो भी परमिशंस मांगती है। मैंने तो पहले ही अलो करके रखा हुआ है तो मेरे को डायरेक्ट मेरे प्रोफाइल पे भेज देने वाला है जो इसका फ्रंट प्रोफाइल होने वाला है। तो वीडियो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग होने वाली है, तो वीडियो को स्किप मत करना। जैसे ही आपका इंटरफेस आ जाता है सबसे पहले आपको एक क्रिएट वाला जो ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपके सामने एक सिंपल सा इंटरफेस खुल जाने वाला है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगा। आपको मैं दिखाता हूं, अब ये लोडिंग हो रहा है, लोडिंग होते ही आपका आ जाएगा। अब इसे यूज करने के लिए आपकी इंटरनेट स्पीड जो है अच्छी होनी चाहिए, वरना आपको बहुत ही ज्यादा दिक्कत हो सकती है। और हाँ, इस पर कुछ एड्स भी आते हैं जो आपको इरिटेट कर सकते हैं। एड सिर्फ एक या दो बार आएगी, उसके अलावा एक भी बार नहीं आने वाली है। पहले आप देखो बैकग्राउंड कितना अमेजिंग है, आपका सिंपल सा बैकग्राउंड होने वाला है, आपका कुछ भी नहीं आएगा। अब देखो आपका अपना बैकग्राउंड लाने के लिए क्या करना होगा, आपके ये जो टीवी सोफा वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, ये वाला, इस पे आपने क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपको बहुत सारे बैकग्राउंड्स दिख जाएंगे जिनका आप यूज कर सकते हो। आप जो भी बैकग्राउंड लेना चाहो, लाइक देखो इसमें कितने सारे बैकग्राउंड है जिनका मैं यूज कर सकता हूँ। अगर मेरे को स्टूडेंट वाले चाहिए, जैसे कि स्टडी वाले, बिजनेस वाले, या कोई भी ग्रीन स्क्रीन वगैरह वाले भी देखने को मिल जाते हैं। लिफ्ट वगैरह देखो लिफ्ट है ना, इसमें लिफ्ट वाले भी देखने को मिलते हैं, और भी सारे देखो जंगल वाला भी देखने को मिल रहा है। मतलब कि इसमें आपको इन्फिनिटी बैकग्राउंड्स देखने को मिल जाते हैं, साइंस लैब वगैरह वाले देखने को मिल जाते हैं। और हाँ, जैसे कि ये डॉक्टर वाला है ना, ये भी देखने को मिल जाता है। हॉस्पिटल के सीन हो गए, किचन के हो गए, काफी सारे ऐसी चीजें इसमें बनाई गई है, ऐसे बैकग्राउंड्स दिए गए हैं जिनका आप यूज आसानी से कर सकते हो। इसमें आपकी कोई भी मेहनत नहीं लगने वाली है, आपके वॉइस ओवर भी नहीं करना, मतलब कि आपको वॉइस ओवर करने की जरूरत नहीं है। अगर आप करना चाहते हो तो कर लेना, मतलब सिंपल सा यार, कुछ नहीं, आपको इसमें वॉइस ओवर नहीं करना। मैं तो आपको सिंपल सा बताऊंगा, आप वही यूज करना, आपको वॉइस ओवर करने की भी लोड नहीं पड़ने वाली है। देखो इसमें कितने सारे सीन्स दिख रहे हैं, बिजनेस वाले भी देखने को मिल रहे हैं, कार वाले भी देखने को मिल रहे हैं, जिनका आप यूज कर सकते हो। इतने सारे बैकग्राउंड्स मिल रहे हैं, इसमें कितनी सारी आपकी स्टोरीज बन जाने वाली है। इसको बनाते बनाते आप थक जाओगे, बट ये खत्म नहीं होने वाली है। इसमें अपडेट्स भी आते रहते हैं, जिसके वजह से इसमें और भी बैकग्राउंड्स ऐड हो जाते हैं।
अब मैं लेने वाला हूँ सिंपल सा कंप्यूटर रूम। पहले हम ढूंढ लेते हैं कंप्यूटर रूम का है। इसमें बहुत सारे हैं जिनका मैं यूज़ कर सकता हूँ, बट हम कंप्यूटर रूम का यूज़ करने वाले हैं। दो लोगों को लेंगे। हमारी स्टोरी भी सिंपल सी है, एक जो बंदा रहेगा उससे सवाल पूछेगा कि सक्सेस क्या है, तो सक्सेस का मीनिंग बताने वाली है। देखो पहले काफ़ी सारे बैकग्राउंड्स आ गए हैं, यूज़ तो करना चाहता हूँ बट मुझे आप लोगों को समझाना है। देखो ये आ गया ना कंप्यूटर वाला, ये देखो ये जो आपको दिख रहा है ये ये कंप्यूटर वाला, इस पर क्लिक कर देता है। अभी लोडिंग ले रहा है। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मेरा ये आ जाने वाला है। मैंने इस पर टैप कर दिया है। अब टैप करते देखो ये मेरा कंप्यूटर रूम जो आ चुका है। क्या है, सिंपल सा यार, कुछ नहीं है। देखो कंप्यूटर रूम आ गया है, कुछ नहीं था। आपके जो ऊपर लोगो देखने को मिल रहा है ना, आपको ये भी गैप करना बता दूंगा आप गैप कैसे कर सकते हो। तो वीडियो को फुल देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। चलो अपना बैकग्राउंड तो आ चुका है, अब लेकर आते हैं कैरेक्टर, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको इस पे कैरेक्टर वाला जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है नो एक्टर, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपको काफी सारे कैरेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं। देख सकते हो काफी सारे हैं। अभी लोडिंग ले रहा है, धीरे धीरे आएगा, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं जिनका आप यूज कर सकते हो, बट हमने इनका यूज नहीं करना है। हमने सिंपल सा क्या करना है, ये जो प्लस वाला आइकन देखने को मिल रहा है ना, इस पे क्लिक कर देते हैं। इस पे आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो आपका प्रोसेसिंग लेगा, प्रोसेसिंग आपका कुछ सेकंड्स का लेगा, ठीक है, उससे ज्यादा नहीं लेने वाला है। आपको वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता देता हूँ कि देखो वीडियो का आप क्लियरली देखना, ढंग से देखना, आराम से बैठ के देखना, तब आप लोगों को समझ आने वाला है, ऐसे नहीं समझ आएगा। अब देखो जैसे ही आपका आ जाता है तो अगर आप अपनी फोटो खींच के लगाना चाहते हो अपने करेक्टर का खुद का, तो वो लगा सकते हो, बट ये स्क्रीनशॉट का है, ठीक है। तब देखो यहाँ पर आपको अगर मेल का करेक्टर बनाना तो मेल का बनाओ, अगर आप फीमेल का बनाना चाहते हो तो फीमेल का बनाओ, कस्टमाइज करना चाहते हो तो कस्टमाइज कर लो। तो मैंने सिंपल से क्या करना है, मेल रखा हुआ है, आपके टकला सा आएगा, सिंपल सी बॉडी आने वाली, व्हाइट शर्ट पहनेगा, टी शर्ट पहनेगा और कुछ नहीं। अब देखो उसके बाद क्या कर रहा हूँ मैं, इस पर जैसे क्लिक कर देता हूँ। अब मैं क्या करूंगा, इस पर क्लिक करूंगा, मैं एक एक जगह क्लिक करूंगा, पहले इस पे, फिर इस पे, फिर इस पे, फिर इस पे, फिर इस पे, मतलब सभी कैरेक्टर्स पे क्लिक करके मैं इसको कस्टमाइज करने वाला हूँ। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ देखो इसके जो आएंगे मुंह के शेप्स आ जाएंगे। लाइक अगर मैं इसे गोलू मोलू बनाना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। इस पर जैसे ही क्लिक करता हूँ थोड़ा सा लोडिंग लेगा, डाउनलोडिंग का जो प्रोसेस होता है उसको लेने के बाद ये जैसे कंप्लीट हो जाएगा तो ये बिल्कुल इसके मुंह को फुला देने वाला है। आप बाकी इसे रोटेट वगैरह करके देख सकते हो, देखो लग रहा है काफी अमेजिंग। और हाँ, अगर आप बूढ़ा वगैरह बनाना चाहते हो तो वो भी हो जाता है। देखो हो गया, अंकल बन चुके हैं एकदम। अगर आप बढ़िया बनाना चाहते हो जैसे पहले था वो भी कर सकते हो। लाइक देखो ये पहले वाला हो गया, ये रहा अपना पहले वाला, ठीक है। गोलू मोलू देखो ये हो गया, गोलू मोलू गोल मटोल। अब देखो ये पहले वाला हो गया, अगर गोलू मोलू रखना है तो गोलू मोलू रख लो, पर मैंने इसे सिंपल से दादा की तरह हो गया, बट हमें इतना बुढ़े नहीं बनाने इसको, सिंपल से हम इसे गोलू मोलू रखते हैं। कैरेक्टर थोड़ा अमेजिंग होना चाहिए। चलो मुंह थोड़ा फूला फूला लग रहा है ये। अब इसके हेयर पे चलते हैं, जो नेक्स्ट वाला इसका था, हेयर आ चुका है। हेयर भी आपको बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे जिनका आप यूज़ कर सकते हो। बस आपको क्या इसे एक बार डाउनलोड करना होगा, एक बार आप डाउनलोड कर लेना तो उसके बाद आप आराम से यूज़ कर सकते हो। लाइक देखो मेरा अभी डाउनलोड हो रहा है। अब मैंने अगर कलर वगैरह देना है तो कलर भी दे सकता हूँ, जैसे हेयर को मैंने चेंज करना है, ये अपने हेयर को भी सेट कर रहा है। वाओ <laughs> ठीक है, ये थोड़ा बेटर लग रहा है। उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट वाले पे। नेक्स्ट वाले पे हमने इसकी दाढ़ी वगैरह रखनी तो वो भी रख सकते हैं। लाइक एक बार मैं इसे डाउनलोडिंग पे लगा देता हूँ, फिर चेक करता हूँ कौन सा बेटर रहेगा। काफ़ी सारे हैं, देखो ये वाला थोड़ा बेटर लग रहा है, इसी को रहने देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं इसकी आइस पे। आइस पे हम कौन सा कलर लें, ग्रीन, रेड, कौन सा आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर लेना। मैंने रेड रखा है। अगर इसकी आईब्रो वगैरह को आपको सेट करना है तो वो भी कर सकते हो। मैंने सिंपल सा रखना है, ये आईब्रो सही है। अब करेक्टर लगभग अपना डिज़ाइन हो चुका है। इसके जो गूगल्स है ये मैंने यही रहने देना है क्योंकि मुझे यही बढ़िया लग रहा था। बाकी आपने अगर चेंज चेंज करना है तो चेंज वगैरह कर लेना। जैसे कि एक बार ये लगा के देखते हैं किस तरह लगते हैं। अंकल के ऊपर सूट करेगा तो बढ़िया है, वरना हम इसे भी नहीं लगाने वाले हैं। मैंने इसे क्लिक कर दिया है, बट हमें नहीं चेंज करना है, हम इसी पे रहने देंगे। वाह अंकल तो हीरो लग रहे हैं भाई, तू ही लगे रहा है। चल अब इसके टी शर्ट पे आना, अगर आपने टी शर्ट वगैरह चेंज करना है तो वो भी देखो। ये जो आपको ये दिख रहा है ना, ये जो ऑप्शंस कुछ दिख रहे हैं, ये ये बाय वाले, तो ये तब होगा जब आप इसकी गोल्ड या प्रीमियम बाय करोगे। तो बाय कर लेना यार, पचास साठ या डेढ़ सौ रुपए का होगा अगर आपको चलाना आ जाए तो। वैसे इसमें फ्री में आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाने वाली है जिनका आप यूज़ कर सकते हो। तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को ज़रूरत पड़ने वाली है। अब पहले हम इसमें चेक करते हैं कि फ्री में कुछ है जो बढ़िया हो। मेरे ख्याल से फ्री का मैंने जो था उसे यूज़ ही कर लिया है, अब कोई भी फ्री की बढ़िया चीज़ नहीं होने वाली है। फिर भी एक बार चेक कर लेते, चेक करने में क्या जाता है। हाँ है तो ये जो शर्ट है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, इसी शर्ट का यूज़ करते हैं हम। बाकी इसमें दो तीन चीज़ें और भी हैं, ये देखो लग रहा है ना अमेजिंग, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। अगर आप इसके कलरिंग चेंज करना चाहो तो कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो, जो कि आपको नीचे देखने को मिल जाते हैं। देखो ये जो कलर के ऑप्शन है यहाँ से यहाँ तक, इसको आप चेंज कर सकते हो कलर। जैसे मुझे ग्रीन रखना है, वाइट, ये ठीक है, ये बढ़िया लग रहा है, इसे रखते हैं। बाकी पैंट का कलर अगर चेंज करना है तो वो भी ठीक है। एक बार पैंट का और भी बढ़िया बढ़िया है यार, मैंने नीचे की ओर देखा नहीं था, इतनी ज़्यादा बढ़िया बढ़िया इसको दिए हुए जो कि फ्री में है। वाह अमेजिंग यार, काफ़ी ज़्यादा ड्रेसेस है जिनका यूज़ कर सकता हूँ। मतलब कि हम एक ही कैरेक्टर को काफ़ी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, बस हमें क्या है, एक बार मॉडिफाई करना है, अपने हिसाब से डिज़ाइन करना होगा। ये थोड़ा ठीक लग रहा है। अब इसके जिन पे चलते हैं, जिन भी चेंज कर देते हैं, शूज़ भी चेंज करेंगे, थोड़ा नीचे चलते हैं। काफ़ी सारे करैक्टर्स आ गए हैं, ड्रेसेस काफ़ी अमेजिंग अमेजिंग है जिनका मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं सिंपल वाला यूज़ करता हूँ, ये नैरो पैंट, वो थोड़ा दूसरा वो देखो ड्रेस बाहर आ गई है ना तो वो बढ़िया नहीं लग रहा है। चलो हाँ ये ठीक है, ब्लैक होता तो ज़्यादा बेटर लगता। हाँ अब ठीक है, अब चलो ब्लैक हो गया। अब इसके शूज़ को भी चेंज कर लेते हैं। शूज़ भी मेरे पास काफ़ी सारे आ चुके हैं। शूज़ थोड़ा कैसा हो, ये ब्लैक वाला देखते हैं कैसा लगता है। I think better तो लगना चाहिए, अब देखने के लिए डाउनलोड करना पड़ेगा। ये बढ़िया यार, इसे लगाते हैं, ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है, इसके ऊपर जचेगा भी। वैसे पैर का दिखने नहीं वाला है, अब देखो पता तो लग नहीं रहा है, फिर भी ठीक लग रहा है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है मुझे। चलो इसी को रहने दो। अपना करेक्टर हो चुका है डिजाइन। अगर आप इसकी वॉइस वगैरह चेंज करना चाहते हो तो आप आगे से कर सकते हो, जैसे कि यहाँ से इसकी वॉइस वगैरह को थोड़ा सा चेंजेस किया जा सकता है। नाम वगैरह लिखना है, इसका नाम जैसे कुछ और लिखना है तो मैं नाम लिख देता हूँ सिंपल सा ऑडियो। <laughs> ठीक है, अपना करेक्टर देखो डिजाइन हो चुका है, ऑडियो नाम से सेव हो चुका है। अब देखो अपना ऐड जो है आ गया है। अब ऐड आपका जैसे ही है खत्म हो जाता है, ऊपर देखो आपका चल रहा है ना फोर थ्री टू वन, तो कुछ सेकंड्स लेगा, कुछ सेकंड्स का ऐड है। फ्री में यूज करो ऐप को तो भाई ऐड तो देखना पड़ेगा, उनको भी कमाई करनी है। तो ऐड जैसे ही खत्म हो जाता है फिर आपको मैं सिखाता हूँ कैसे आप animation कर सकते हो इस एप्लीकेशन के अंदर। तो एप्लीकेशन आपको मैं दिखाई दिया था, कौन सा एप्लीकेशन है, प्लेटागोन। ठीक है, तो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, लिंक को जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, कमेंट में पिन कर दूंगा तो आप डाउनलोड कर लेना। तो भाई अपना करैक्टर देखो आ चुका है, कितना ज्यादा अमेजिंग लग रहा है। इसका ये जो ये वाला करैक्टर है और इसका ये जो ये वाला करैक्टर मैंने खुद से बनाया हुआ है, जो कि काफी ज्यादा औसम लग रहा है। देख सकते हो ये करैक्टर पहले कैसा दिख रहा था, ये जो करैक्टर है, और अभी कैसा दिख रहा है। इसमें आपको बहुत सारे करैक्टर्स देखने को मिल जाते हैं जिनका आप यूज कर सकते हो। ये देखो स्क्रॉल करके आपको दिखा देता हूं मैं नीचे करके, देखो काफी सारे देखने को मिल जाते हैं। कुछ जिसमें पेड हैं जिसके लिए आपको प्रीमियम लेना पड़ेगा, बट जो है काफी सारे फ्री में देखने को मिल जाते हैं जिसका आप यूज कर सकते हो। तो हम अपने इस करैक्टर को ले लेते हैं जिसको हम बैठाने वाले हैं चेयर पे, और एक एक जो करैक्टर है एक और है उसको हम लेकर आएंगे। अब क्या करना है आपको, इधर जो कंप्यूटर वाला देखने को मिल रहा है इस पे आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है। ये जो कंप्यूटर वाला देख रहा है इस पे नहीं छेड़ना आपको, ये जो बिहाइंड the chair लिखा है ना इस पे क्लिक करना है। ये वाला ऑप्शन जो लिखा हुआ है इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपको ये देखो ऑप्शन आ जाएगा कि चेयर पे बैठाना है कि चेयर के पीछे बैठाना है। तो हमने इसे सिंपल सा चेयर पे कर दिया है, अब ये बैठ चुका है चेयर पे। अब ये देखो कितना ज्यादा औसम लग रहा है। कैरेक्टर पे हमें सिंपल सा वन क्लिक किया और कुछ इस तरीके का सीन क्रिएट हो गया है। अब आपने सीन क्रिएट करने के लिए क्या करना होगा, उससे पहले एक और कैरेक्टर को ले आओ जिससे बात करने वाला है। तो कैरेक्टर को आपने यहाँ से लाना है जो आपका नो कैरेक्टर लिखा हुआ है, नो एक्टर, इस पर क्लिक करके अब हम लाने वाले एक फीमेल का कैरेक्टर। हमारे पास वैसे डाउनलोडेड है ये वाला फीमेल का कैरेक्टर, हम इसे लेकर आ गए हैं। अब इसे आपने कहाँ पर रखना है, अब देखो ये रेड रेड मार्क आ गया है ना, ये क्यों आया है? क्योंकि ये जो कैरेक्टर अपना फीमेल वाला वो भी इधर ही सिट है, तो हमने इसे क्या करना है, बिहाइंड कर देना, मतलब कि पीछे कर देना है। ये देखो अभी जो कैरेक्टर है पीछे आ चुका है। अब आपने यहाँ से करना है एक सीन को क्रिएट, वो कैसे होगा? देखो आपको इधर कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि ये जो ए लिखा हुआ है इससे आप कुछ भी लिख सकते हो, इधर म्यूजिक ऐड कर सकते हो, इधर ट्यून्स कर सकते हो, इधर से आपको एक सीन क्रिएट कर सकते हो। ये रहा आपका, जब आप मूवी क्रिएट कर लोगे तब यूज होने वाला है। तो आपने सिंपल सा किधर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हो तो आपका देखो ये आ जाएगा कि आपने किस एक्टर को बुलाना है। मतलब कि अब बात आती है कि एक्टर को हम स्पीक कराने वाले हैं, आपस में बातचीत कराने वाले हैं। तो देखो सिंपल से हम क्या करेंगे, एक्टर पे क्लिक करेंगे तो हम बुलाने वाले सिंपल से जो बैठा हुआ करेक्टर ना अपना, इस पे, तो हमने सिंपल से इस पे क्लिक कर दिया है। तो ये करेक्टर कौन सा है आप बताओ, ये करेक्टर जो अभी बैठा हुआ है वो वाला है। अब देखो इधर आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलता है, ये नेचुरल जो है इसका क्या काम है, और साथ में ये जो माइक वाला है, ये जो आपको ऊपर देखने को मिल रहा है, ये ये इन सब का क्या वर्क है, तो एक एक करके बताऊंगा। जैसे आप इस नेचुरल वाले पे क्लिक करोगे तो इसमें आपको कुछ मूवमेंट वगैरह के ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। देखिए देखो मैं जैसे इसे दिखाता हूँ, ये देखो अभी एक सीन क्रिएट हो जाएगा। आप इसे प्ले करके देखो, देखो हो रहा है ना, अपने आप मूवमेंट कर रहा है भाई, कुछ नहीं करना पड़ा है हमें। हमें सिंपल सा इस ऑप्शंस को क्लिक कर देना, उसके बाद ये अपने आप मूवमेंट करना स्टार्ट कर देगा। इस पे मैंने क्लिक किया, उसके बाद क्या करूंगा मैं, ये जो प्ले वाला ऑप्शन है इस पे क्लिक कर दूंगा। अपना जो फर्स्ट सीन है वो क्रिएट हो चुका है। अब देखो ये पीछे देख रहा है ना, तो इससे मतलब इसने कुछ पूछा है जो कि इसको जवाब देने वाला है। अब देखो आपने क्या करना है, फर्स्ट सीन आपके पीछे देखने वाला हो गया है। अब सेकंड सीन में आपको वापस से क्या करना है, इस पे जो आपको दिख रहा है ना ये वाला ऑप्शन, इस पे क्लिक कर देने वाला है। इसमें भी आपको सेम कैरेक्टर को लेना है, जैसे कि मैंने इस सेम कैरेक्टर को ले लिया है। अब इधर आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड देखना है। इधर देखो कहीं लेफ्ट साइड लिखा हुआ, ये रहा ना, लिखा हुआ है लुक राइट लुक लेफ्ट, तो इधर मैंने क्लिक कर दिया। अब इधर ये देख रहा है। अब आप चाहो तो इधर वॉइस ओवर करके इसको बुला सकते हो, बट मुझे वॉइस ओवर नहीं करना है। मैं सिंपल सा इधर लिख दूंगा, ये जो लिखने वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है राइट डायलॉग here, तो इधर मैं डायलॉग वगैरह लिख दूंगा। अगर आपने इधर म्यूजिक वगैरह को चेंज करना है, जैसे कि होता नहीं वॉइस हाई करना है या पिच हाई करना है, वॉल्यूम कम करना है, तो आप इधर से कर सकते हो। बाकी ये जो इसका नेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, कैमरा एंगल की सेटिंग वगैरह देखने को मिलती है, सो इसे आप मत छेड़ना, जैसे यही रहने देना। ये थोड़ा एडवांस लेवल की हो जाती है, इसके बारे में बताऊंगा पर वीडियो के लास्ट में। अब जो नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है, इसमें भी आपको सेम जो जो आपने मूवमेंट इसमें ऐड की हो वो सब दिखती है। अब इसका जो नेक्स्ट ऑप्शन है फील्ड व्यू है। अब ये क्या है, ये जो आपको दिख रहा है ना इतना सारा जो आपको फील्ड दिख रहा है इतना, अभी देखो मैं जैसे इस पे क्लिक करता हूँ, जैसे इसे मैं कम करता हूँ तो ये थोड़ा और जूम हो जाएगा। जैसे कि मैं इसे जूम आउट करता हूँ तो देखो अभी कितना दूर हो जाने वाला है। अब हमें क्या करना है, कम से कम जितना मैं रख रहा हूँ इतना आपने करके रखना है, क्योंकि हमने क्या करना है, ये जो आपको लोगो दिख रहा है ना, एडिटिंग के वक्त इस लोगो को हटाना है। तो वापस हम इधर सेट कर देंगे, इसे हम कट करते हैं, अपना इतना रहन देते हैं, ठीक है। अपना फील्ड व्यू सेट हो चुका है। अब ये देखो अपना जो नेक्स्ट ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि मुझे ये वाला सीन नहीं चाहिए तो मैं इस पर सिंपल सा क्लिक करूंगा तो एक कट वाला ऑप्शन आ जाता है, तो कट वाले पे क्लिक कर दूंगा कट हो जाएगा। अगर ये वाला क्लिक करूंगा ये वाला जो डायलॉग बॉक्स है ऊपर चल जाने वाला है, तो हमें इसे नहीं छेड़ना है, सिंपल से इसे क्लिक करते हैं। अब इधर हमने डायलॉग लिखना है, तो डायलॉग हमने की क्या लिखते हैं, what is the meaning of success, जैसे इधर what is the meaning of success ये हमने लिख दिया, ठीक है। अब इतना लिखने के बाद अब ये जो कैरेक्टर है ये जो मैंने लिखा हुआ है ना, अब हाँ इसमें एक चीज है कि आपने ना ये जो मीनिंग वगैरह है ये एक्यूरेट नहीं लिखना है, मतलब कि ये जो बोलेगा ना meaning M E I N I N G, तो मीनिंग बोलेगा ये, इधर आपको मीनिंग लिखना है, मतलब कि जैसे आप व्हाट्सएप में टाइपिंग वगैरह करते हो तो वैसे ही लिखना है, ये उसी प्रकार का सुनता है और कुछ नहीं सुनने का ये। तो देखो ये हो चुका है। अब ये जो कैरेक्टर आपको मैं एक बार सुनाता हूँ कि किस तरह बोलने वाला है, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग वीडियो होने वाली है। अब आपको मैं एडवांस लेवल की बताने वाला हूँ, तो वो ध्यान से सुन लेना, तब आप एक्सिट कर सकते हो, ऐप को यूज करो। अब देखो
What is the meaning of success?
बोल रहा है ना लड़की की तरह बोल रहा है, क्योंकि हमने वॉइस को चेंज नहीं किया था, तो हमने जो आपको मैं दिखाया था कि उधर से वॉइस चेंज होता है, तो वहां से वॉइस चेंज कर लेना, तब आपका काम होगा। अब एक काम करते हैं, पहले इसकी जो पिच है वो कम कर देते हैं, ये हम कर देते हैं इतना कम कर देते हैं, ये ठीक रहेगा। अब मैं एक बार आपको बुला के दिखाता हूँ इसे। चलो पीछे देखा,
What is the meaning of success?
देखो बोला ना। अब क्या करना है आपको एक और सीन क्रिएट करना है। अब सिंपल से आपको क्या करना है, वापस से इधर क्लिक करना है, ये जो ऑप्शन देखने को मिलता है इधर क्लिक करना है, बट हम नीचे क्लिक करने के बाद उधर क्लिक करेंगे। ये क्लिक किए, अब हमने एक और ले लिया। अब इस सीन में क्या है, ये सक्सेस की मीनिंग बताएगी। अब वीडियो में एंड में आपको प्ले करके भी दिखाने वाला हूँ कि वीडियो अपनी कैसी बनी है। चलो जो नेक्स्ट हम बुलाएंगे इससे बुलाने वाले हैं, तो सिंपल से इसका नेचुरल जो है सिंपल से रहने दो और कुछ नहीं। अब इधर मैं क्या करने वाला हूँ, जो डायलॉग हमने लिया था उसे पेस्ट करेंगे, बट क्लिप बोर्ड में पेस्ट है उससे पहले मैं कॉपी कर लेता हूँ जो डायलॉग है। सो, मैंने जो अपना डायलॉग अभी देखो पेस्ट कर चुका है। अब ये थोड़ी सी स्कैनिंग लेगा, उसके बाद जो डायलॉग है इसके अंदर सेट हो जाने वाला है। सब काम जो है ऑटोमेटिकली होने वाला है। अगर आप चाहते हो कि सबटाइटल वगैरह ऐड करना तो वो भी बताऊंगा आखिर आप कैसे सबटाइटल को ऐड कर सकते हो।
Success means personal prosperity, a fine home, vacations, travel, new things, financial security.
देखो simple सा यार, कुछ नहीं। देखो आपको मैं एक बार बैक करके दिखाता हूँ वापस से जहां Starting से बोलता है। आप देखो पीछे देख रहा है,
What is the meaning of success?
Success means personal prosperity, a fine home, vacations, travel, new things, financial security, giving your children maximum advantages.
बोल रहा है ना,
Success Means winning admiration, leadership, being looked up to by people in your business and social life.
सिंपल सा यार, आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको एक्सपोर्ट का प्रोसेस बताऊंगा।
Success,
देखो ये हो चुका है। अब आपने ना तीनों में, जैसे कि इस वाले में सेकंड वाले पे मैंने क्लिक किया, इस पे और इस पे आपने सेम व्यू रखना है। जैसे कि ये जो व्यू वाला ऑप्शन है आपको ये दिख रहा है ना फाइल वाला, इसमें आपने कम कर देना है तीनों में, किसी में भी ज्यादा नहीं रखना है। अब मैं इसमें भी कम कर देता हूँ क्योंकि हमें फील्ड व्यू कम ही चाहिए, एडिटिंग के वक्त यही काम आने वाला है और कुछ नहीं। इसे डन पे क्लिक किए, अब ये डन हो चुका है। फील्ड व्यू अपना सब में जो है कम हो गया है। हम जूम इन करके जो इसे पहले जैसा कर देंगे, बट ये जूम आउट हो चुका है यार, इसे हम ये करते हैं, ठीक है, जूम इन हो गया था ये। चलो इसे आगे कर दो, चलो डन। अभी ये हो चुका है। अब मैं आपको दोबारा से एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। देखो
What is the meaning of success?
Success means personal prosperity, a fine
सिंपल सा था, कुछ नहीं था ना। अब इसमें भी साइड फील्ड भी जो है ठीक नहीं है, चलो इसे भी ठीक कर देते हैं। देखो ये भी सही हो गया है, ये भी सही हो गया है, ये भी सही हो गया है, तीनों हो चुका है आपका सही से ऐड। अब देखो आपको क्या करना है, सिंपल से जो ऊपर ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना एक्सपोर्ट वाला, ये वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हो तो आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेगा, दो ऑप्शंस पूछेगा, ठीक है। जैसे आप सेव वीडियो पे क्लिक करोगे, जैसे कि ये वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। मैं इस पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मेरे को दो तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जैसे कि ये सेव विद सबटाइटल, अगर आप सबटाइटल के साथ चाहते हो तो वो, अगर आप सबटाइटल के बिना चाहते हो तो वो। तो मैं एक्सपोर्ट विदाउट सबटाइटल पे क्लिक कर देता हूँ। इस पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये मेरा जो रेंडरिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर देगा। उसके बाद जो मेरी वीडियो है डायरेक्ट सेव हो जाने वाली है। तो चलो फिर आपको मैं एक बार वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ कि वीडियो अपनी कैसी बनी है। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। इस तरह की अमेजिंग कोर्सेज हमारे चैनल पे आती रहेगी, तो चैनल पे बने रहना और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलता है अपनी नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye friends.
What is the meaning of success?
Success means personal prosperity, a fine home, vacations, travel, new things, financial security, giving your children maximum advantages. Success means winning admiration, leadership, being looked up to by people in your business and social life. Success means freedom, freedom from worries, fears, frustrations, and failure. Success means self-respect, continually finding more real happiness and satisfaction from life, being able to do more for those who depend on you. Success means winning. Success, achievement, is the goal of life.